Hello everyone Yes So, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, सबको good morning So guys, जो है आज हम डिस्कुस करेंगे बिहार पब्लिक सर्विस कमिशन के लिए प्रिलिम्स मैराथान क्लास और इस मैराथान क्लास ये 10 गंडे के मैराथान क्लास है और इसमें बहुत सारे कोशन जो हैं आपके रिवाईज हो जाएंगे और आपको पता लगेगा कि किस तरीके से एक्जाम में कोशन आ सकते हैं आपको हो सकता है कि इसी क्लास से भी काफी कोशन आ जाएं क्योंकि आपको पता होता है और आपने देखा भी है जितनी भी previous classes हुई है मेरी जितनी भी मतलब BPSC के exams हुए हैं तो हमेशा बच्चे मुझे ये message जिरूर करते हैं कि सर आपकी marathon से इतने negotiations आई तो इस class को बहुत अच्छे से ध्यान से समझ के इस class को पढ़ लेना अच्छे से ठीक है और इस class से आपको बहुत पाइदा मिलेगा आपकी preparation में 10 गंटे की है चाहिए आप 2 गंटे देखो फिर दो गंटे देखो फिर दो गंटे देखो जैसने मर्ची आपको लगे मैंने आपको ये class पूरी तरीके से जो है ये 10 गंटे की देनी थी ठीक है तो इसलिए मैंने जो है ये 10 गंटे की class दे दी है क्योंकि काफी बच्चे जो है मुझे message कर रहे थे सब BPSC वालों के लिए भी आप कुछ कीजिए तो मैंने BPSC students के लिए खास करके Bihari students के लिए मेरे तो इन चीज़ को मैंने apply किया है and now this is BPSC marathon for BPSC marathon for for all my Bihari students किक है ये 10 गंटे की लगातार questions होंगे general studies, MCQs है start करेंगे और इस class को लेके आ रहा हूँ मैं मेरा नाम है Dr. Vipan Goyal जैसा कि आप सबको पता है बढ़ते हैं आगे अच्छा एक चीज़ आपको मैं बता दूँ बड़ी important चीज़ इस बार जो है थोड़े बहुत changes आए है तो changes आए है तो negative marking ये वो बहुत सारी चीज़े है तो ध्यान से करना attempt paper कोई जल्द बाजी में मत करना concept समझ के करना कोई ऐसा नहीं है कि बस A लगा दो B लगा दो C लगा दो ऐसा नहीं होता concept समझ के चीज़े करनी है बागी बढ़ते हैं आगे आगे बढ़ने से पहले आपको मैं बता दूँ ये different social media handles है मेरे आप telegram channel की उपर आप मेरे से जोड़ सकते हैं सारे lectures फीडिया बगारा सब कुछ मैं यहां पर share करता हूँ और यहीं पर ही सारे lectures सारे video lectures, YouTube के सारी classes paid courses की जानगारी जब कुछ भी updates बगारा होते हैं सब की चीज़े आपको यहां पर मिल जाती हैं आप मुझे Instagram की उपर भी follow कर सकते हो और प्लस इन सब के जो link है वो comment section में पिंड किये होते हैं वहां से आप देख सकते हैं description और comment section में और हमारा एक campaign है हर घर शिक्षा campaign जिसमें आप मेरे paid courses जो के 22,255 रुपे की हैं अभी हर घर शिक्षा campaign चल रही है 26 जनवरी तक 26 of Jan तक और इस 26 जनवरी तक जो है आप 499 रुपे में एक साल की validity के साथ मेरा course वो purchase कर सकते हैं तो उसके लिए आपको code लगाना है VIP 499 क्या लगाना है VIP 499 इससे आपको जो मेरा code course भी कोई भी आप purchase करेंगे जस्ट आपको 499 रुपे में आपको मिल जाएगा अब ये course है क्या कौन से courses है मेरी ये तो वो है हमारे 10,000 MC course और एक है हमारा GS course 10,000 MC course जो है वैसे आपको मैं बता दूँ 1500 रुपीज का है ठीक है और लेकिन अगर आप इसमें code यूज करेंगे कौन से वाला डाइज वी आईपी 499 तो इसमें ये course आपको जस्ट 499 रुपीज में आपको मिलेगा एक साल की वैलिटी के साथ इसमें क्या है सारे जो है प्रीवियस येर के questions हमने कर रहे हुए है चैप्टर वाइस इस course को purchase कर सकते है जस्ट 499 रुपीज में 26 जनवरी जो होगा इसका last day है इस course को buy करने का देख लेना आप लोग ठीक है तो GS course जो है हमारा एक theory course है बिल्कुल basic topic wise theory understanding जो है यहाँ पे हमारी देखने को मिलेगी और इसमें भी आपको code लगाना है VIP 499 तो यह चीज का ध्यान रखे और एक चीज मैं आपको बता दूँ यह जो हर घर शिक्षा campaign है तो यह सिर्फ इसी चीज के लिए है ताके हर घर में जो बच्चे पहले बोलते थे कि सर आपके जो courses महंगे हैं बहुत ज़दा जो है 2500 रुपीज हम नहीं कर सकते तो अभी मैंने campaign चलाई थी तो बहुत बच्चों ने enroll भी किया है तो उसीज के लिए मैं जो है मैं शुकर गुजार खुद का भी हूँ और आपका भी हूँ कि आपने वो trust दिखाया इस course में भी ठीक है तो बस जैसे आपको जो अच्छा लगे आप बहां से करें ठीक है मैं आपको बस यह कूँगा अगर आपको लगता है कि YouTube से पढ़ना है तो YouTube से पढ़ लीजे अगर आपको लगता है कि 499 रुपे इतनी बड़ी cost नहीं है अगर मैं मार्केट में भी जाऊंगा ना तो 499 रुपे तो एक book की price ही आ जाएगी तो इसमें तो सर का course भी मिल रहा है मुझे ठीक है जो भी videos अपडेट होती है वो भी मिल रहे है प्लस video solutions भी मिल रहे है English Hindi दोनों में मिल रहे है तो क्या दिक्कत है मुझे तो अगर आपको ऐसा लगता है तो आप 499 रुपे में 26 जिनवरी तक इस course को purchase कर सकते है clear सो बस guys स्टार्ट करते हैं आज का session तो चलते हैं हमारे पहले question की तरफ ओके सो देखें जी क्या है IODX जो है एक pain relief balm है इसके अंदर जो smell होती है smell होती है वो किस चीज़ की smell होती है तो ये question है जी first question चीक है so answer बताईए फटा-फट क्या है IODX के अंदर एक smell आती है relief balm है पहली बात तो जो pain relieving factors होते है pain relief के लिए जो medicine वगरा होती है उसको आप क्या कहते हो उसको आप कहते हो analgesics जैसे medicine वगरा होती है जो pain relieving के लिए होती है analgesics उसको कहते है तो इसके अंदर एक smelling agent होता है वो smelling agent कौन सा होता है so that is the methyl salicylate answer इसमें क्या बनेगा आपको A option बनेगा methyl salicylate उसको कहते है one option is the right answer one option methyl salicylate उसको कहा जाता है आप से methyl salicylate जो होता है इसको और क्या कहते है oil of winter green भी कहा जाता है oil of winter green भी इसको कहा जाता है ये भी no down कर लेना दूसरा एक चीज़ आपको पता होनी चाहिए aspirin एक medicine है ये aspirin aspirin भी क्या है analgesic pain relieving के लिए fever pain के लिए होती है अब aspirin का दूसरा नाम क्या है scientific name मतलब chemical name पूछा जाता है आपसे that is called acetyl salicylic acid acetyl salicylic acid इसको कहते है again this is the analgesics again very important factor जो आपको paper में आता है चीज़ तो ये दोनों आपको अंसर याद कर लेने हैं दोनों ही important है ये भी important है ये भी important है तभी मैंने दोनों की पिच्छन यहां पे लगा दी थी ताकि आपको पता लग जाए नेक्स बताईए जी वड़ा वड़ बताईए जी बिलकुल pain relieving है ये question देखे जी ध्यान से समझीए कोट physician of कनिश्क कौन था इसमें से कनिश्क जो है इसका कोट physician कौन था पहली बात तो कनिश्क के उपर हम बात करते हैं कनिश्क को हम और क्या गयते हैं दूसरा अशोक भी कहा जाता है जैसे अशोक ने बुद्ध धरम का परचार किया था तो ऐसे ही कनिश्क ने भी बुद्ध धरम का परचार किया था कनिश्क ने नौर्थ के उपर मतलब उत्तर पूरे वर्ल्ड के उत्तर साइड के उपर और अशोक ने साउथ साइड की उपर जो है आपका फोकुस किया था अशोक ने जो किया था अपने बेटे और बेटी जैसे महेंदर और संग मित्रा को बेजा था साउथ इंडिया के अंदर साउथ इंडिया के अंदर शिलंका के अंदर जिसे अप सिलोन कहते हैं मतलब साउथ के अंदर जो है बुद्धरम का परचार करने के लिए अशोक थे और कनिश्क जो है उथर उत्तर भारत में और उत्तर जो है इंडिया के जो उट्तर के उपर नौर्डट साइड के उपर पढ़ते हैं जैसे चाइना ठीक है चाइना हो गया और कूरिया हो गया जापान तो ये सारी कंट्री स्क्रीपद गु와्य त जो है इसने झाल ने गुट असस इसमें क्या बनेगा एड़ीज सी ऑप्शन चरक इजा करेक्ट एंसर वेरी गुड ठीक है चरक ने एक पुस्तक लिखी थी उस पुस्तक का नाम आपको इंपॉर्टंट है जैसे कि आपका वाशुमित्र वाशुमित्र कौन है यह वो परसन है जी जिन्होंने फूर्थ बुद जए इंदर रची करवा है वो Oneation is there यह वाशुमित्र जो ओ ते व चेर परसन थे चेर परसन प्रसन से यहां पर यहां पर जो डिपिडिए चेर परसन थे वो कान थे श्व गोषगोष्ए चौथे परस मतला धुडिपिडिए चेर परसन ठीक है और यहां पे क्या हुआ था इस particular council के अंदर जो बुदिजम है वो दो हिस्सों में डिवाइड हो गया था हीनियान और महायान हीनियान और महायान में डिवाइड हो गया था यहां पर लिखा हुआ है नागरजुन को अध对ुकारण सी नागरजुदिजम के इस नागरजुन फिर लिखा हुए पतंजली, पतंजली दो चीजों से नाम जुड़ता है, पतंजली एक तो आपका विदांग जैसे योगा वाला पाट आता है, उनके साथ जुड़ता है, एक बुक थी, that was संस्कित ग्रामर, पहली इंडिया की संस्कित ग्रामर थी, that is अश्ट ध्याय, अश् और इस बुक के उपर कमेंटरी किस ने करी थी, पतंजली ने, और उस बुक का नाम क्या था, पाननी के उपर जो कमेंटरी करी थी, डैड वॉस महाभाश्या, महाभाश्या जो है, वो पुस्तक का नाम था, चीक है, और इस महाभाश्या को लिखा किस ने था, पतंजली ने लिखा था तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका सी ऑप्शन बनेगा राइट ऑप्शन इस चरक इस दा राइट वान क्लियर ओगया आप लोगो शाबाश ऐसे अंसर देते रो और जोश अपना हाई ही रखना एंड तक ठीक है कि हमने पढ़ना है क्योंकि कोशन चाहे 50 करें च इसका अंसर क्या बनेगा आपका सी ऑप्शन बन गया राइट अंसर तो यह हैं जी कौन चरक तो महारिशी चरक दा ऑफ दा चरक समीता क्लियर चलिए बताइए जी अगला गोशन इन में से ऐसा कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जो एर प्रेशर को मापता है मतलब वायूदाप मापने के लिए वायूदाप मापने के लिए इसमें यंत्र कौन सा है इस्फेथा घ्रम उसमें क्या है उसर अंसर टिज उप्रटर की उपर दू masking उन पॉच्छा नाम स्लीगा endroit प्रेशर को मांपता है और प्रेशर की यूनिट यहां होतі है बार भी चाहँते हैं ठीक है क्लियर होगे आप लोगों को टॉर भी कह देते हो आप लोग टॉर ठीक है यह दिया रखना अब यहां पे इस कीज दिया रखना है और न्यूटन पर मीटर स्केर तो ही है क्योंकि फोर्स अपॉर्स अपन एरिया इस पॉल्ड आपका प्रेशर तो न्यूटन फोर्स के ओगे न्यूटन पर मीटर स्केर तो ही है अब यहां पर क्या उन्हें बर की ऊपर तीन कोशिण मुछत II की एकटर से एक और तूफान आने वाला चाहि तो आपका तुफान आने वाला है अगर दीरे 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 जो है नीचे गिर रही है तो इसका मतलब क्या हो गया बारिश आने वाली है रेन आने वाली है ठीक है और अगर बैरो मीटर की रीडिंग जो है दीरे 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 ऊपर को जा रही है तो इसका मतलब आसमान साफ है clear weather is there तो answer इसमें क्या बनने वाला है आपका yes, b option बनेगा barometer is the correct answer clear हो गया जो आपको फिर यहाँ पे बहुत सारे instrument और भी लिखे हुए है वो भी आपको याद करने है कैसे animometer animometer आपको पता है क्या करता है यह जो हवा होती है wind उसकी speed को उसकी direction को बताने वाला कौन सा होता है आपका animometer होता है और moving air is called wind अगर हवा जो है move कर रही है तो that is called आपकी wind उसको कहते हैं चीक है hygrometer की अगर हम बात करते हैं आधरता मापी यह आधरता को मापता है that means humidity को मापता है humidity को मापता है ठीक है फिर उसकी बाल लिखाओ थर्मोमेटर यूनो थर्मोमेटर तो सबको पता है आपका temperature को मेजर करने के लिए temperature को और एक question ध्यान रखिए temperature की यूनिट बहुत बार पूछे आते हैं और एक्जाम में गलत भी कर देते हो एसाई यूनिट इस केलविन एसाई यूनिट इस केलविन टेंपरिचर के ठीक है जी तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका बी ऑप्शन इस दा करेक्ट अंसर बैरो मेटर इस दा प्रोजक्ट संकल्प जो है यह क्या था किस चीज के लिए स्टार्ट किया गया था फिस रॉइस और यह कहाँ पर स्टेट lied और यह कहां पर गया था मेंगलोर के कश चीज के लिए था ये प्रोजेक्ट जो था आपका HIV AIDS को खतम करने के लिए था समझा है आप लोगों को बहुत बच्चे जानते हैं ये question का answer AIDS और HIV को खतम करने के लिए था answer इसमें C option बनेगा right answer C option is a correct answer AIDS HIV अब यहाँ पे दो तीन चीज़ें और याद रखनी है क्या AIDS की बात कर रहे हैं So first of all acquired immunodeficiency syndrome AIDS की full form क्या है acquired immunodeficiency syndrome इसका मतलब क्या हो गया कि यहाँ पे immunity की deficit हो रहा है immunity कम होना मतलब हमारे body के अंदर ऐसे cell कौन से हैं जो immunity प्रोवाइड करते हैं तो इसका मतलब AIDS के अंदर WBC cell effect होंगे पहला question WBC में आगे कौन से cell effect होने वाले हैं lymphocytes lymphocytes समझ आया clear अगर आगे भी पूछा कि lymphocyte में कौन से तो उसमें आपके T cells T cells effect होने वाले हैं तो कोई भी question पूछ सकता है आपसे ठीक है और HIV आपको पता है human immunodeficiency virus जाने कि जो आपका virus जो है यह RNA virus है जो हमारी body की immunity को कम करता है clear again immunity कम होना तो यह सारी चीज़े आपके साथ है और AIDS के लिए एक आपको पता होना चाहिए 1st December हम AIDS Day मनाते हैं और AIDS के लिए test कौन सा होता है ELISA ELISA test that is enzyme linked immunosorbent assay enzyme linked immunosorbent assay clear हो गया आप लोगों को so answer इसमें क्या बनेगा आपका C option बनेगा to eliminate AIDS HIV is the project संकल चलिए जी अगला बताईये फटाफट बताईये फटाफट इसका answer हाल जी चलिए जलिए जल्दी जल्दी बताईये इसका question question क्या गयता है state government के अंदर आपको पंचायद को बनाना है ठिक है state government जो है पंचायद बनाने का काम उसके पास होता है राज्य सरकार के वो क्या है जो राज्य सरकार बनाती है राज्य सरकार जो पंचायत बनाती है तो उसमें कौन सा आर्टिकल आता है तो स्टार्ड विदा फर्स्ट ऑप्शन आर्टिकल 33 आर्टिकल 33 के अंदर क्या होता है कि जो पार्लेमेंट होती है पार्लेमेंट जो होती है यह आपके जो र की सुरक्षा के लिए सिविलियंस के लिए जो इंपॉर्टंट होंगे तो उस केस में भी जो है अपने राइट को मोडिफाई कर सकती है और सब कुछ कौन कर सकता है आपकी पार्लेमेंट अर्टिकल 33 में लिखा हुआ है फीर आगे आपका आर्टिकल 40 आर्टिकल 40 का मतलब क्य दół में आती है dpsps पे राज्य के नितिमेंदेशक सिधान और मैंने आपको बताया था की राज्य की तीनदेशक सिधान यह आर्टिकल 40 DPSP में आता है क्योंकि आर्टिकल DPSP में 36 से 50 बनाते हैं ठीक है तो इसमें क्या होता है कि 40 में स्टेड बनाएगी आपका पंचायद बनाएगी तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका पहले तू बी ऑप्शन बनेगा बट एक चीज और ध्यान रखना यहां प इसे लेके ओ तक तो यहां पर पंचायद राज इंस्टिशन के बारे में लिखा गया है लेकिन पंचायद बनाना है उसके लिए दिशा निर्देश जो है आपको कौन देगा स्टेट देगी वह आर्टिकल 40 में लिखा गया है यह ध्यां रखना कन्फ्यूज मत कर ले ना इ आर्टिकल 48 क्या बताता है आपको इसमें एग्रिकल्चर और एनिमल हस्बेंटरी के बारे में एग्रिकल्चर और एनिमल हस्बेंटरी को पर्मोट करना उसको और्गनाईज करना अगें स्टेट के पास होता है आर्टिकल 48 में क्लियर हो गया आर्टिकल 50 क्या होता है आर्ट पंचायद के लिए आपको एक चीज और याद कर लेनी है क्या पंचायद जो है आपका एक अमेंडमेंट हुई थी 73 अमेंडमेंट कब 1992 में लेकिन इंप्लिमेंट लागू कब हुई थी 1993 में लागू हुई थी जिसके अकॉर्डिंग 29 सब्जक्ट की ऊपर कानून कोन बना सकत समझ आया जी आप लोगों को समझ आया हाँ बिल्कुल नागो डिस्टिक के अंदर जो है आपका नागो डिस्टिक अंदर पहली पंचायद बनी थी अंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा अगें जो है आपकी पावर्स अथॉरिटी जो है स्टेट्स के पास होती है सेल्फ बढाना है तो इलेक्ट्रों क्या होता है फस्ट और फोल ई-0-1 इस और दिसए आ अप और क्या कह देते हो बिटा पारिकल के नाम से भी आपको बुला देते हो लेकिन यहां पर क्या है एंटीपार्टिकल के ऊपर है इसका उल्टा इस चीज को दरशाने से पहले आपको कु this is the symbol these are the charges देखें क्या है इलेक्टरों क्या होता है इनेगटिव जिसे आप बीटा नेगटीव बीटा पार्टिकल और इलेक्टरों को रिपर्जेंट कर देते हो नेगटीव चार्ज होता है यह देखने की जुरुष्ण है यह जीज देखने की जुरूरत है पॉजित्रों क् पॉजिटिव बीटा पॉजिटिव एलेक्ट्रों नेगटिव अब ध्यां से समझे क्या है इलेक्ट्रों का एलेक्ट्रों यह है इसका ऑपोजिट क्या हो गया एंटी पार्टिकल क्या हो गया पॉजिट्रों तो इसका अंसर क्या बनेगा हमारा पॉजिट्रों बनेगा जो क गीधर मैं आती है किल यहां पर दियांद रुखिए कोश्चन क्या पुछा है इलेक्ट्रों का उल्टा तो वो क्या बन जाएगा बन जाएगा तो अंसर इसे बीटाप पॉज़िव याप लिख सकते हो और और इलेक्टरन पॉजिटी भी इसको ऐसे लिख सकते हो समझ आया जी जी बिल्कुल तो यह आपके अंसर बन गया पॉजिट्रोन आपको मैंने दिखा दिया अल्फा पार्टिकल्स क्या होते हैं जैसे हीलियम होता है यह यह अटॉमिक नंबर दो मास नंबर चार तो दीस इस हिलियम पार्टिकल और अल्फा पार्टिकल ठीक है जी चलो अंसर इसमें ए ऑप्षिन बन गया नेक्स बदाईए इसमें अंसर क्या बनेगा इन में से फिश कौन सी है इन में से मचली जो है वो कौन सी है बताईए इन में से जो मचली है वो कौन सी है फटा-फट बताना है इनमें से मचली जो है वो कौन सी है तो स्टार्ड विदा वन ऑप्शन जैली फिश जैली फिश क्या होते हैं देखे पूरा एनिमल किंडम है एनिमल किंडम में हमने बहुत डिफरेंट डिफरेंट स्पीशिज आर्थोपॉड मुलस्क नेमेटॉड प्लैटी हलमिंथेस बहु झतिव हले गए जैली फिश होते हैं देयार नाई डेटेर आएंट यह कि घटेरिया ठीक हो गया जैली फिश दाना ईडेयरिया लॉप्स्टर जीसे आपहते हैं जींगा मचली ये क्या होती है ये होती है आर्थोपॉड पॉड है ऑर एक चीज आपको कर बता दो पूरे के पूरे एनिमल सिस्टम के अंदर सबसे बड़ा फाइलम जो है जिसमें सबसे हैं वो कौन से आपका आर्थोपोर्ड है दा लारजस्ट फाइल लार्जेस्ट फाइलब तो यह तो फिश की कैटेगीरी ने नहीं में आए नहीं अभी तक सल्मन सल्मन ऑन सी यह यह ऩोती है तो यह अंसर और घया सी ओप्श्ंण वेल वेल क्या होता वेल होता है मैमल स्थंधरी क्लिउर वगया तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका सी ऑप्षिन बन जाएगा येस सेलमन इस दाफ फिश दूए कोशन और याद रखिए एक कोशन और याद रखिए मैंने अभी रिसेंटली जो है एक पेड़ कोर्स का जो मैंने आपको बताया था ना हमेशा है के लिए कुछ यह कुछ अंब पूछा था कि मस्कीटू कंट्रोल के लिए आप कौण सी फिश का इस्तेमाL करते हैं तो डाइडबीयोज posy फिश जडिसी इंपोर्टपन वडू ठीक है मतलब मचली कौंक यूसका यूस कर सकते हैं गैम्भूजिया फिश फिश फ क्लियर ओगे आप लोगों को समझाया थे समझाया तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका सी ऑप्शन बनेगा सेलमन इस दा करेक्ट चलिए अगला बताईए फटाफट जल्दी से जल्दी बताईए अगला कोशन फटाफट बताना है ओल इंडिया ट्रेड यूनियन कॉंग्रस जो है कब इस्टैब्लिश करी गई थी ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन कॉंगरस यह स्थापना कब करी गई थी फर्स्ट और फॉल एक चीज आपको ध्यान रखनी है क ठीक है ट्रेड यूनियन जैसे आप एक लगा लो स्टूडेंट उनियल लगा लो जो आज कल आम आपने देखा होगा जाओ प्रेषर प्रेशर ग्रूप का मतलब क्या होता है लाइक फॉर एकजांपल इसका इजम्पल मैं आपको ऐसे समझा सकता हूं आपने देखा होगा सारे बच्चों बच्चों ने जब हमें ट्विटर केंपेंड करी थी आप लोगों ने हमने साथ दिया था तो ट्विटर के उपर आपके एक्जाम को घुशित करवाने के लिए एक्जाम कंडक्ट करवाने के लिए रिजल्ट घुशित करवाने के लिए बहुत बड़ी केंप करना हो व्य है तो प्रेशर को मतलब क्या हो है कोई भी निति कोई भी आपके रूल से पालिसीज़ अगर आपने चेंज करवानी है तो एक प्रेशर question है इसका अंसर क्या बनेगा आपका येस नाइटीन ट्वंटी इस अंसर निसो बीस क्या बनेगा आपका राइट अंसर बनेगा इग्जेक डेट नेट कहीं पूछ लेते हैं कहीं कहीं एकजाम में स्टेट एकजाम में पूछ लेते हैं 31 अक्तूबर 1920 को ये establish करी गए थे clear हो गया और ये इसके जो पहले प्रेजिडेंट थे वो कौन थे लाला लाज पत्राए लाला लाज पत्राए वा जा फर्स्ट प्रेजिडेंट ऑफ दा All India Trade Union Congress clear और इसके पहले जैनरल सेक्रेटरी का नाम भी पूछा जा सकता है आपको पहले जैनरल सेक्र इनका नाम क्या था डैडिस दिवान चमनलाल बिल्कुल जी दिवान चमनलाल ऐसे कोशन पेपर में पूछ लिए जाते हैं इग्नोर मत करना किसी भी चीज़ को मत करना मेरी explanation में जो चीज़ें छुपी होती है न वहां से कोशन बहुत आते हैं यह कोशन आपको बहुत कम चा जे फर्स जेनरल सेक्रेटर इस दिवान चमनला अब एक चीज़ आपको और बतानी है कि जब और इंडिया ट्रेड यूनियन कॉंग्रस बनाई गई थी तो यह पहली कॉंग्रस जो मतलब पहले प्रेजडेंट जो हैं बॉम्बे में इलेक्ट किये गए बॉम्बे से थे जोशी यह बहुत बहुत प्रोमिनेंट लोग थे जो आपकी ट्रेड यूनियन कॉंग्रस को जिन्होंने बनाया था क्लियर होगे आप लोगों को यह आपको ध्यान रखना है जौसफ बैप्तिस्ता यह भी पूछ लेते हैं कई बार जौसफ बैप्तिस्ता यह भी परसन जो को बहुत अच्छे से समल लेने हैं नाम बहुत-बहुत इंपॉर्टंट है ट्रेड यूनियन कॉंग्रस बनाने में क्लियर अंसर इसमें 1920 इसा राइट वांसर ए ओप्षन तो यह है जी ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन कॉंग्रस ठीक है तो इस इस अगला बताए फटा अगर अगर यह पूछ ले अच्छा यह बताओ किस ने बनाया था तो यह eastern gang dynasty के राजा Eastern Gang dynasty गंग dynasty के राजा ने बनवाया था और उस राजा को जो नाम है वो क्या है ड़ैर्डिस नर्शिंगा देव मaroos सिंगा देविजग करेक्ट अंसर अंसर इन्हों ने बनवाया था wandering dynasty के राजा ने बनवाय था अंसर इसमें क्या बनेगा c option बनेगा शंद टेंपल जिसे आप कोणार्य टेंपल भी कहते हैं कोणार्यक टेंपल बलैक पतगोंड़ा के नाम से भी आप जानते हैं बलैक पतगोंड़ा ऑगया और फेलो कहाई ढूर्य क्रिफ्ग और इस एक बदत क्लिफेलन करने वाले कोन है मत फोकस करो आप तो लाइक कर रहे हो ना आप बहुत हो यार मेरे लिए जो आप पढ़ रहे हो 1200 बच्चा-1300 बच्चा है हमें किसी से मतलब भी नहीं है 10-20-50 डिसलाइक करने वाले करके जाएंगे जो आपका मनोबल तोड़ने करने के लिए मेरा मनोबल तोड़ने के लिए ठीक है तो बस हमें एक साथ रहना और पढ़ना आ अप अपने ब्सक्रक्रों की दिए इन चीजों के उपर मत फोकस की तो अंसर इसमें क्या बनेगा सी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर ब्लैक पगोड़ा सु दिस इस ब्लैक पगोड़ा संटेंपल को नार्क क्लियर हो गया आपको चलिए जी नेक्स देखें नेक्स बताइए फटा फट बताइए open market operation जो है what is this open market operation क्या होता है यह आपको बताना है फटा फट इसका अंसर बता यह बहुत ध्यान से important question है समझ के करना है और इसका तरीका भी मैंने आपको बहुत बार समझाया कि किस तरीके से आपको याद करना है देखें अब यहां पर मैं आपको बताता हूँ आर बी के अंदर आता है अर्बी की कंटोल में आता है आर बी जब पैसा पैसे को कंट्रूल करती है ना जाने के quantity मेजर जहां पर पैसा कंट्रोल किया जाता है उसके अंदर आता है संख्यात्मक तरीका है यह quantity measure संख्यात्मक तरीका है गोन् का मतलब यहां पर पैसे को कंटोल किया जाता है तो यहाँ पर और भी जो है open market operation करती है क्या मतलब है इस चीज का हमेशा आपको चीज ज्यानकरिया जब भी एकोनोमी का कोशन आता है और आपको वर्ड ओपन वर्ड ओपन ठीक है जहां पर जैसे लिखा हुआ होता है दुकाने मतलब क्या होगा आप जाएंगे वहां से चीजे खरी देंगे बैडे बेचेंगे जो भी है ठीक है तो इसका मतलब जहां पर प्रकूण हो रहा है तो इसका मतलब सेल परचेस कब होगा जब मार्किट ओपन होगी क्लियर हो गया अब क्लोज मार्किट अगर मैं बोल दूंँ तो इसका मतलब बंद है तो इसका एक्जांपल गया अगर आपसे पूछा open एकॉनमी जाने कि ओर मेट सीकूरोटीच करती ये कौन इशू करता करता गोथे जब एंडया को पैसे की जुर्वत होती है तो working ऑप हमारी थाइद से आप और उससे हमें पैसा आजा जाएगा जो भी इन्होंने पैसे का कंट्रोल करना है पैसे का कंट्रोल करना है जब किसी भी तरीके से आप ले सकते हो इस वर्ड को तो उसमें open market operation की याद यह वर्ड यूज करते हैं तो इसके दो नाम पूछे जाते हैं एक्जाम में क्या गमेंट security को आप जी सेक के नाम से भी जानते हैं ठीक है और दूसरा आप जानते हैं guilt edge security के नाम से गिल्ट edge security के नाम से यह चीज़ द्यान रखना और यह issue करने वाली authority only the government of India लेकिन government of India के बिहाफ पे इसका sale purchase कौन कर रहा है और यह चीज़ भी आपको द्यान रखनी है तो इसमें c option बनेगा correct answer c option कि इस तरीके से यह आपका monetary policy का एक टूल है जैसे मैंने आपको बताया लेन देन करेंगे पैसा आएगा market में पैसा मार्केट से खीचा जाएगा government of India के पास जाएगा जा आर्बी पैसा खीच रही है किसी भी तरीके से आप इस चीज़ को वर्ड यूज़ कर सकते हैं this is the open market operation जिसमें आपका bank जो है security को sale purchase कर रहा है sale purchase कर रहा है government securities को clear हो गया एक सेगेंड हां government जो है securities को sale purchase कर रहा है this is very very important question clear हो गया जी आपको चलिए जी अगला बताते हैं बहुत important question है यह वाला भी ध्यान से समझ के करना है ध्यान से समझ के करना है और दिमाग खोल के आंखे खोल the way which deals with the rituals जो आपके जो करम कांड होते हैं रिच्वल करते हो मतलब पूजा करनी की स्तरीके से करने सब चीजें वो आपके कहां पर संबंदित हैं कौन से वेद के साथ संबंदित हैं ठीक है कौन से वेद के साथ संबंदित हैं तो यह संबंदित हैं भाई किसके साथ येस बताइए फटाफट यह हैं जजूर वेद के साथ संबंदित अंसर इसमें क्या बनेगा बी ऑप्शन जहांबे आपके sacrifices बगएरा किये जाते हैं sacrificial prayers क्लियर हो गया और इसका जो उपवेद है जजुरवेद का जो उपवेद है वो क्या है जजुरवेद का जो उपवेद है इसका नाम बताइए यास अंसर इसमें क्या बनेगा धनुरवेद धनुरवेद ठीक है और धनुरवेद और जजुरवेद को पढ़ने वाले पंडित का नाम क्या था डैट इस अधवर्यू अधवर्यू अंसर इसमें क्या बनेगा आपका बी ऑप्शन बनेगा correct अंसर जजुरवेद इस दा राइट अंसर प्लियर हो गया जी आप लोगों को ह सबसे oldest टेक्स का सबसे oldest टेक्सट ठीक है और रिगवेद के अंदर आपके जो है 10 मंडल हैं दस मंडल था chapter है 10th मंडल बड़ा important है दस्वे मंडल को हम क्या कहते हैं पुरु सुक्ता मंडल कहते हैं जहां पर आपकी जहां पर आपकी वर्न सिस्टम के बारे में बात करी है जहां पर आपकी कास्ट सिस्टम के बारे में बात करी गई है वर्न सिस्टम कहते हैं नौट कास्ट कास्ट समझ कितने हईम्स हैं बताएंगे आप लोग क ceux 1025 हां सुक्तियां सबसे जाइधा सुक्तियां कि को गुन्हाओ को है डाड़ा इंद्र इंद्र भगवान को सबसे जाइधा हाइं मिले हूं है हैं 275 इंदर भगवान को और क्या कहते हैं रेन लॉड बारिश देने वाला और डिस्ट्वाइर ऑफ फोर्स महलों का तहस्नेस करने वाला और थंडर गॉड ऑफ थंडर मतलब जो बिजली गडगड आती है अगें इंदर भगवान के साथ सारी चीज़ें संबंदित हैं इंद लिखा गया है सामवेद क्या है म्यूजिक के लिए और म्यूजिक के साथ संबंदित आपका अद्वरियू को और सामवेद का क्या था चलो मुझे बताओ आप मेरे दिमाग से निकल गया अभी ठीक है यह आप मुझे बताए सामवेद का सामवेद का जो पंडित है वो पंडने वाला कौन से है बतातों मैं आपको अथर्ववेद अथर्ववेद जो है आपका जहां पर मैं ब्लैक मैजिक काला जादू टोनाम जो भी ऐसे करते है वह अथर्ववेद के अंदर है और इसका जो उपवेद है डैस शिल्पवेद शिपवेद के इसको कहते हैं क्लियर हो गया अच्छा यह करेक्ट कर लेजेए एक हजार अठाईस हैं रिगवेद के अंदर एक हजार अ ताता हूं उद्धाथम क्लियर हो गया शिल्पवेज जो है जो ऑर्किटेकचर के बारे में बात करता है छए बिल्डंगे बगएरह जो बनाते हैं इस तरीके से क्लियर हो गया जी आप लोगों को येस अंसर इसमें बी ऑप्शन बन गया पूरा वेद सिस्टम में हमने समझा दिया सुधी सार वेद ठीक है आर एस वाई एड़ रिगवेद सामवेद जजुरवेद एंड अथर्ववेद चलिया जी अगला बताईए फटा-फट बहुत सबसे शुशक स्थान जो है वो किस देश में है शुशक वर का मतलब डैजट की कंडिशन बनी हुए है तो ऐसा जगा जहां पर डैजट है वो क्सी इन में CE यह वो है आपका चिले शोई दीस इंदा साउथ przek मेरिका चीका साउथ हमेरी का कि अंय। है और यहां पर आपका ए जब यहां पर पानी नहीं है तो यह बन गया अंसर बी ऑप्शन चले इस प्लेस प्लेस आप दा वर्ड चले चले जी अगला बताएं अगला बताएं फटाफट हम्-2011 का सैंसिस बोला गया है ध्यां से समझना है सैंसिस की बात कई बार बच्चे मुझे कहते हैं कि सर इसका अंसर यह नहीं था वह नहीं था यह था एक्चुली क्या होता है कि जब भी हमारी paupulation के उपर ynचातों में कोश्चिन पजा आता तो आपको कोश्चिन पढ़णा है वह सैंसिस की बात कर रह रा है क्योंकि हमारे देश में बहुत स वी रिपोर्टा आती है ठीक है रिपोर्टा आती रहती है उसके actे आकोोड़्ीघियर कोशन प्रेम करता है अगर वह रिपोर्ड के निसार पूछे तो आपको वैसे निसार लगाना है लेकिन क्रणट अफेर का कुशन होता है तो आपको रिपोर्ड के उपर भी कूशन पूझ सकता है तो ध्यार रखना 2011 के census के according urban population जो है वो हमारे इंडिया के अंदर कितनी परसेंटेज है यह आपको बताना है पहली बात तो हमारे देश के अंदर 370 मिलियन के आसपास जो है लोग रहते हैं 377 मिलियन के आसपास शेहरी लोग रहते हैं और इसकी जो परसेंटेज है वो है आपकी 31.16 परसेंट तो तो इसका जो अंसर बन जाएगा वो आपका बन जाएगा बी ऑप्शन डैट इस 31 परसेंट क्लियर होगे आप लोगों को येस अगर आपसे पूछा जाए अब सेंसिस के अंदर जो हमारा ये सेंसिस होता है जो जनगन्ना होती है उसमें आपका एक अर्बन एरिया की डेफि 4500 की उनी चाहिए मतलब उस एडिया की मिनीमम पॉपुलीशन 5000 की उनी चाहिए दूसरी क्र इसकैर किलो मीटर में km2 नहां की नॉन एक्ग्रीकल्जर वर्क में वर्क मतलब कोई बिजनस कर रहा है इंडस्ट्री को रहा है लेंदेन कर रहा है अग्रिकल्चर ना होना चाहिए वहतला पश्तर परसेंट लोग है नवन एक्रिकल्चर में होने चाहिए तो उस एडिया को हम अर्बन एरिया कहते हैं तो अब अंसर इसमें क्या बनेगा आपका बी ऑप्शन बनेगा 31.16 परसेंट इस तरीके से आपकी परसेंटेज वाइस शहरी एरिया है तो पढ़ लेना है आपको चीक है तो दिल्ली इसदा मोस्टी अर्बनाइज परसेंटेज वाइस नेक्स्ट बदाईए पहले हैं जी बताईए बताईए फटा फट शाबाश में बताईए क्सरीर के अंदर होता है कलरवाइस हो जाता है तो इसमें कॉन सा जो है सैल इफेक्ट होते हैं फर्स्ट फॉल जो कलर बराइनेश होगए इसके अंदर हमारी आंखों की उपर असर बढ़ेगा हमारी आंखों में जो एक सेल होते हैं जिसे आप कहते हैं कौन सेल कौन सेल होते हैं इनके उपर इफेक्ट पढ़ता है बी ऑप्शन इसा करेक्ट अंसर अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूं क्या कि जो कौन सेल है आपके इसके और ऐसे इसी कारण जो है रेड कलर और ग्रीन कलर जब नहीं देखेगा तो इसका मतलग क्या होगा इन लोगों के लाइसेंस नि बनेंगे पहली बात क्योंकि रेड कलर और डिस्ट्रिंगिश नहीं कर पाएंगे यह दूसरा जो डिफेंस में जाते हैं तो उसमें मनाही होती ह तो डेट मिस निसमें बी ऑप्षिन बनेगा कौन सेल के इंदर कौन सेल के इंदर आपके यह कलर आपको नहीं दिखेंगे तो यह विए औप्षिन बन जाएंगा और अगेन यह जो डिजीज है ये एक आपका a genetic disaster order है genetic जाने के आनुवांशिक रोग है यह कौन सा आपका कर्लर बाइनास अंजर इसमें बी ऑप्शन बनेगा बाकी डब्लू बीसी में आपको बता दिया था डब्लू बीसी वाइट ब्लू ब्लू इस इसको कहा जाता है और एक चीज और है कि डब्लू बीसी के अंदर आपको चीज और पताने चाहिए इसको और क्या गयते हैं हम लीकोसैटेस इंडेस सव को कहा जाता है और ब्लं मुटो इस डेय ब्लड कैंसर पूछा जाता है पेपर में बहुत बार धो कैंसर वड का मतलब होता है डिस्लिकीमियं जिसमें आपके जो होते हैं डबलू बिसी चाहान तूटने लग जाते हैं unlimited mitosis हो जाती है uncontrolled mitosis तब जाके cancer हो जाता है that is blood cancer leukemia उसको कहते है rod cell जो होता है यह आपका rhodopsin pigment होता है rhodopsin इसके अंदर rhodopsin pigment होता है जो different colors देखने में आपको help करता है neuron जो होता है brain cell होता है brain cell जाने के आपका जो brain है वो neuron से बना हुआ neuron is the longest cell in the body सबसे लंबा cell है body के अंदर neuron और neuron को हम और क्या कहते हैं nerve cell तंत्री का तंत्र की कोशिका और यह जो होती है minimum regeneration power का मतलब क्या हो गया what is the meaning of minimum regeneration power अगर आपकी बॉड़ी के अंदर यह होता है कि neuron अगर तूट गया neuron अगर तूट गया तो आपकी body के अंदर यह repair द्वारा से होने की बहुत कम chances होते हैं और आपका जो है paralysis वगयरा कुछ भी हो सकता है मतलब मर भी सकता है कि कोई भी परसंट ठीक है अच्छा यह तो minimum है अगर आप से पूछना कि maximum regeneration power नमारी body के अंदर कहां पे होती है यह लिवर यक्रित क्लियर होगे आप लोगों को यह चलिए जी अंसर इसमें बी ऑप्षिन बनेगा कौन से लिज़ा तरक्ट अंसर सब्सक्राइब को करने में दिक्कत आने लग जाती है और वो भी रैड और ग्रीन कलर चलिए जी अगला बताईए इसमें बताईए कि हमारे इंडिया के अंदर जो है आपका सबसे शौटेस डे आपको कब दिखाईए का मतलब क्या है जो अभी आने वाला है अभी दिन आप कहते सरदियां आगी है दिन चोटे होने लग गई है तो हमारे इंडिया में खास करके हाँ इंडिया में shortest day कब आएगा जब रात नंगी होगी और दिन चोटा हो जाएगा और इसमें क्या होता है सन का effect सन जो है अगर हमारे इंडिया से बहुत दूर चला जाएगा तो दिन चोटा जाएगा और रात लंबी हो लेकि और वो condition कब देखने को आपको मिलती है वो मैं आपको बताता हूँ दिखाता हूँ आपको कैसे सब्सक्राइब को कि क्लेंता है कि जब भी हमारा जो सन होता रहं है सं क्या होता है कि विन्तर साल्सराइव लगता है जम्हारे देश में 21 दिसमर दिसमर 12 दिसमबर एक्षेक्ट डेट जो आपको पंपर की ऋनी चाहिए विंटर को डिसमबर एक्किस और बाइश दोनों ही आप कह सकते हो इस दिन क्या होता है कि हमारी जो सबको बता है बिल्कुल बीच से निकलते हैं इंडिया से तो मैं आपको सब्सक्राइब करता हूं कि इंडिया यहां पे है ठीक है इंडिया यहां पे है ऐसे इंडिया है तो इंडिया के बिलकुर मिदे से क्या निकलती है टॉपिक ओफ कैंसर जो किस लगता है जिस दिन आपका shortest day होगा और longest night होगी सबसे ज़्यादा longest night ठीक है और इस दिन जो है sun की race कहाँ पढ़ रही होती है यहाँ पे and this is called आपका Tropic of Capricorn यहाँ पढ़ रही है मकर एखा के उपर पढ़ रही है जाने के साड़े 30 degree south के उपर पढ़ रही है क्लियर होगे आप लोगों को साड़े 30 degree south के उपर यहाँ पर आपकी जो है sun की race पढ़ने लग जाती है जिसमें क्या होगा sun की रोशनी सबसे ज़्यादा यहाँ पर आएगी और जब सबसे ज़्यादा रोशनी यहाँ पर आएगी तो यहाँ पर रोशनी आएगी नहीं कम आएगी तो that's why जो है यहाँ पर 21 दिसमबर बाइस दिसमबर के टाइम पर हमारा देश के अंदर क्या लगता है shortest day longest night और इसको winter solstice किसले बोलते हैं क्योंकि सबसे ठंडवाला दिन होगा ठंडवाला दिन क्यों होगा क्योंकि संद तो सारा इधर ही चला गया समझाया डैट स्वाइग एक चीज़ आपको और बताता हूं अभी अभी जो है अगर आप क्रिकेट से थोड़ा सा क्रिकट को देखते हैं समझते हैं जा कुछ सुनते वगरा हैं अभी इंडिया और और पढ़ रही होती है बिल्कु शर्ट मतलब नॉर्मल गूम रहे हैं वहां पर तो इसका मतलब वहां पर क्या हो गया क्योंकि ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन की ऊपर क्या पढ़ रही है संकी रेस पढ़ रही है समझाया जैट स्वाए कि जब 25 दिसंबर होता है जिसे हम क्रिस होजाएगा अब यहां पर दो कोशन और दो तीन कोशन और है याद करीए येगल के अब क्या होगा एक होता है 51 जून का दिन 21 जून 21 जून 21 का दिन होता है उस दिन क्या होता है हमारे यहां पर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की ऊपर जाने कि करक возмож के ऊपर सबisions पढ़ रही होगी तो इसका मतलग क्या होगा है यहां पर लॉंग डे होगा और शौट नाइट होगी लंबा दिन होगा और रात जोगी छोटी हो जाएगी तो यह आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर का सारा खेल है अब यहां पर एक और पॉइंट लिखा हुआ है इक्वेटर इक्वेटर कहां पर है जीरू डिगरी की उपर और इसको और क्या कहते हैं आप ग्रेट सर्कल के नाम से भी आप जानते हैं अब यहां पर जब सन की किरने पड़ती हैं तो आ यहां पर कब बनता है यह 20 मार्च को 20 और 21 मार्च को और एक बनता है आपका 22 से 23 सप्तंबर को कोई भी डेट आ सकते है पेपर में तो दोनों ही आपकी सही हो जाएंगी 22 से 23 सप्तंबर को इसको कहते हैं इसको क्या कहते हैं इक्विनॉक्स कहते हैं इक्विनॉक्स का मतलब जब आपकी सन की रिष्ट्र विश्व चांग आगहाल कि ऊंगे विश्व की उपर बोब बत रही हों तो 0 रपाध रही को दिन और रात बना पर को यहां पर बन बड़ें। था तो यहां पर बनेगा आपका दिसंबर 22 को अंसर बन जाएगा चलिए अगला देखते हैं बताइए यह कोशन बताइए हाँ वही मकर सक्रांती यह वह सब बोलते हैं हिंदी में ठीक है चलिए अगला बताइए फटा-फट अंसर इसका ध्यान से समझ के अंसर बताना है कि फ्यूज वायर जो होता है यह किसका बना होता है फ्यूज वायर जो होती है यह किस चीज की बनी होती है पहले तो मैं आपको दिखाता हूं फ्यूज वायर होता कि कहां पर कौन से फ्यूज वायर होती है आपने देखा होगा यह वाला बीच में जो है इस इस फ्यूज व आपके घर में ज्यादा करंट आ गया ज्यादा जब करंट आ जाता है यह पिगल जाती है तो इसका मतलब क्या हो गया लोएस्ट मैल्टिंग पॉइंट हो गया और यह आपको इंडिकेशन दे देती है कि करंट ज्यादा आ गया आपकी जो है लोएस्ट मैल्टिंग पॉइंट मतलब क्या हो गया कि करंट ज्यादा आ गया वोल्टेज ज्यादा आ गई जिसके कारणी यह पिगल गया लुवस्ट मैल्टिंग पॉइंट होता है ठीक है सो इसलिए हम यूज करते हैं फ्यूज वायर को ताकि आपको इंडिकेशन मिल जाए कि ऐसा चीज चल रही है फ्यूज हो गया आपको इसमें वन ऑप्शन बनेगा और यहां पर चीज और याद रखिए तिन और कॉपर लिखा हुआ है तिन और कॉपर टिन मतलब एसन कॉपर मतलब सी यू अगर मैं 10% टिन डालूं कॉपर 90% डाल दो तो मैं इसको क्या कहूंगा ब्रास जिसे कहते हैं पीतल क्ल जिसे आप कहते हैं कंसे बन जाएगा क्लियर हो गया चलो कमेंट सेक्ष्ट में वाठोट को बनता है यहां पевой से बनता है लो कांसा भता क्या कहते हैं इंडस फैली सभीलाईशन और सभी यह इंडस फैली सिंवलाईशन को क्या काते है प्रोटो इस्टॉरिक पिरेड अब्रा के सिक प्राक प्राख ऄत्यासिक और षब से पहली मैटल जो डिसकवर करी गई थी पूरे वर्ड के अंदर डैट वास कॉपर कॉपर वाज फिर्स्ट मैटल क्लियर आजी बिल्कुल जो बच्चे अंसर दे रहे हैं ब्रास का वो सही दे रहे हैं चलिए अगला गोशन देखते हैं जी अपना फटाफट बताईए बता फटावड बताईए इसका अंसर क्या बनेगा शाबाश बताईए जी इसका अंसर बड़ा इंपॉर्डन कोशन है ध्यां से समझना है और अगर आपने मनी करने का मूवी देखियोगी जिसमें उसने लीड रूल किया था कंगनार नौत ने तो उसमें भी सीन दिखाया गय क्या है क्या है जब वह गवाल्य को capture करने अकेली चली जाती है गुड़े पे अकेली चली जाती है और सिंधिया को बगाती है वहां से और गवाल्य को capture करती है तो मि बताई क्या बनेगा डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट अंसर क्लियर एटी साइटी फिफ्टी सेवन के अंदर जो रानी लक्ष्मी भाई इनको हराया किसने था इसने रॉस ने हराया था और एक चीज में आपको बताता हूं रॉस ने बोला भी क्या था 1857 के रिवोल्ट में जो पूरी श बनेगा आपका डी ऑप्शन बनेगा रानी लक्ष्माई जांसी से लड़ी थी नाना साहिब जिनका नाम है दो दो पंथ और इनके जो कमंडर इंचीफ ते यह दोनों लड़े थे आपके कानपूर से क्यूंकि नाना साहिब जो है यह अडॉप्टेट चाल थे पेश्वा ब टाक्ट ओपे का औरिजिनल बन क्या है रामचंद्र पांडूरंग मॉलवी एंण से करते हैं फैजबाद से फैजबा ये लड़े थे ये लड़े थे जो निल्ली में सेंटर जब प्रपर गगा जो है किंग के हाथ में बात यही थी जब यहां पर लीटर खडे लगे थे किन स्टाट हो पर उस में अंदर इंदर कमांडर इंचीफ किसके लगे बहादूर शाह को और कहा कहते थे लगांःत टंसर बन जाएगा समझा है आप लोगों को चलिए जी अंसर इसमें डी ऑप्शन बन जाएगा सो राणी लक्षी भाई सिंधिया है इस इंडिया कंपनी टू केल दा राणी लक्षी भाई एंट तात्या टोपे यह कोशन बताओ बड़ा इंपॉर्डंट कोशन है यह मधशन यह कौन सा इंपॉर्डंट ऊच्रय जें बताइए क्मॉर्डंट इस् Columbi थैसलिया कोशन है एसे कौन से फॉरेस्ट होती है ट्रीज होते हैं जिनके लीव पत्त्र शेजन में चले जाते हैं पर्टिकुलर सीजन में चले जाते हैं मतलग क्या हो गया कि यहां पर बतलब कुछ टाइम पर पत्ते जड़ जाते हैं पर्ण पाती इसको कहते हैं यहां बनेगा राइट अंसर और यहां पर बारिश होती है 100-200 संटीमटर के बीच में जिसमें आपके बहुत सारे जो प्लांट होते हैं जो ट्रीइज टीग हो गया यह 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 आपके प्रॉमिनेंट होते हैं सी ऑप्षिन क्या बनेगा आपका राइट अंसर बनेगा यहां बहुत सारे और भी है भाई लिख लो काफी बच्छे से ज़्यादा बारिश आती है डिड़ जैसे आपके western ghaard होगे क्रिशना गुदावरी डिल्टा महा नदी डिल्टा यहांप देखने को आपको मिलते हैं जहाँ पे सारा साल जो है पानी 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 और बारिश भी सबसे जब से दिखने को आपको मिलती है क्लियर हो गया फिर उसके बाल लिखौनमें मैंगुरूव मैंगुरूव मैं आपको बताया हुआ है इसको और कहाते हैं स्वैंपि प्लाउंट स्वैंप नलंग लिट्डोरिल two और शुटोरल ठिक है आपके mangrove plants होते हैं वहाँ पे clear mangrove plants की जो roots होते हैं इतनी ज्यादा strong होती है कि जहां पे पानी भी आएगा ना उसका effect को कम कर देगा तब ही क्या होता है जहां पे tsunami वाली conditions बनती है हमारे इंडिया में खास करके तो हमने क्या किया पूरे कोशल एरिया में क्या लगा रखे हैं mangrove plant लगा रखे हैं जिसके कारण पानी जो है आपकी पानी अगर बहुत तेज भाव से भी आएगा तो mangrove plant को तोड़ने में बहुत ज़्यादा पानी की जुरुत होती है बहुत ज्यादा प्रेशर की जुरुत होती है स Kindern में कितना प्रहरों तब ग्षो घेल लैते हैं कौन मेंग्रूव प्लांट और एक हैं मेंग्रूव प्लांट के अंदर जो सुन्दर्बन ड मोर कोशुन वट जो बाईों के अंदर आता है मेंग्रूव प्लांट की रूटॉट होती है तो इसमें सांस लेने में respiration में roots के अंदर कौन सी चीज़ होती है जो सांस में help करती है mangrove के that is pneumatophores pneumatophores होते हैं जो help करते हैं सांस लेन में clear thorny plants जो होते हैं काटे दार जिनको आप zero fight कहते हैं zero fight जो desert condition में होते हैं कि वहाँ पर जो आपके stromata हैं वो कांटे की form में बन जाते हैं clear होगे आप लोगों को so these are the very important question clear जी हां बिल्कुल सो आंसर इसमें क्या बनेगा see option बनेगा right answer see option यह वही चीज़ जो मैंने आपको बताई है दैस्यूडियस आपके thorn mountain littoral यह सारे plants की टाइपस है फॉरेस्ट की टाइपस है अच्छा फॉरेस्ट की बात करी है तो इच्छा यह बताईए फॉरेस्ट के अंदर एक कोश्चन आप लिखे हमारे इंडिया में फॉरेस्ट रिजर्व जो है वो कितना है हमारे देश में फॉरेस्ट कितने परसेंटेज हैं फॉरेस्ट रिजर्व कितने परसेंट है इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट कहां पे हैं मद्यापरदेश में परसेंटेज वाइस कहां पे हैं मिजोरम के अंदर और उसके बाद जो है forest research institute कहां पर हमारा डाड़ी जिन्दा डाड़ी जिन्दा धेरा दुन उत्रा खंड़ के अंदर क्लियर यह आपको सारी फेक्टर याद रखने हैं कि छमझा आया चलिए जी आगे discuss करते हैं चलिए अगला बताइए बड़ा important question है यह वाला भी और यार तुमना ज्यादा sentiment मत हुआ करो ठीक है कि यह मुझे भी चीज़े पता है यह बच्चा पतने क्या बोलिया रहा है कि हाँ militant गलत वर्ड है यह गलत वर्ड है पढ़ने पे ध्यान दो थोड़ा सा अंग्रेजों ने हमारी देश के लिए कुछ बहुत कुछ बोला है उल यह थोड़ा सा फोकस होके पढ़ लेना चाहिए पढ़ लो थोड़ा सा अब पतानी ध्यान मत देना किसी की तरफ ठीक है मैंने दियान देने लेकिन आपको द्यान देने की जुरूरत नहीं है देखें जी माल्थीजन थियरी बता रहा है माल्थीजन का जो सिध्धान्त है यह आपको बताना है यह किसके साथ संबंदित है माल्थीजन का सिध्धान जो है वो किसके साथ संबंदित है बड़ा इंपॉर्टेंट कोशन है यह वाला चिक है पहली बात तो मैं आपको बता दूं इसमें दो चीज़े आती है क्या एक आपका अर्थमेटिक और माल्थीजन थेरी जो बताती है वो यह बताती है कि जो फूड ग्रो करता है हमारे देश में जब किसी भी देश के अंदर फूड अगर आर्थमेटिक प्रोग्रेशन में बढ़ रहा हो आर्थमेटिक मतलब जैसे 1,3,5,7,9,11 मतलब क्या होगा दोनों में दो दोगों का एप मतला दो यूने आपका खाना भाणा बढ़ रहा है घर महीने दो मन्हां दो यूने आपका खाना बढ़ रहा है Geometric progression में बढ़ती है आपकी Population, Geometric Progression का मतलब क्या हो गया भाई आपका 2 से 4 होगे, चीक है, 2 से कितने होगे, 4, 4 से कितने होगे, 8, 8 से कितने होगे, 16, Population जो है exponentially बढ़ रही है, Population आपकी Geometric Progression में बढ़ रही है, लेकिन जो खाना है वो arithmetic progression में बढ़ रहा है, आपका 2-2 unit में ब बढ़ रहा है तो हम इन चीजों को control नहीं कर पाएंगे यह चीजों को control नहीं कर पाएंगे इसलिए इसने दो चीजेक एक आगे क्या बताई कि हमारे देश में किसी मिंगी व्र्ड के हल्यव माहा वारी फैल जाए तो लोग अपने आप भी मर जाएंगे क्लियर हो गया कोई बीमारी फैल जाए एपीडामिक होजाये वोर आ होजाए यह उसने बोला पॉजीज चैल क्या होगा कि एक को तर Initiate प्रिवेंटीव चेक का मतलब है तहीं मिर्वेंटीव चेक का मतलब रहता है कि जैसे हम पॉपॉपीलेशन को कंटोल कर सकते हैं पॉपॉपॉलेशन को क्टोल कैसे जैसे बहुत सारी जो मैरीज्स होती हैं लेट मैरीजिस करो ठीक है और फिर आप बढूंद poses यूज और थो यह कोशिन बहुत बार पेपर में पूछा था कि इन में से positive check कौन सा है इस में से preventive check कौन सा है प्रिवेंटिव जिसको हम रोक सकते हैं population को हम रोक सकते हैं कैसे से रोक सकते हैं मैरीज लेट कर दो आई पिल्स खालो इस तरीके से लेकि जो आपका नेचर कर देगी नेचर ही कर देगी वह और होगी इस तरीके से तो ऐसी चीजों में आपका positive और preventive चेक होता है clear होगे आप लोगो येस समझाया आप लोगो येस अंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका डैडिस population के साथ संबंदित है क्या डैडिस माल्थी जन ठेयरी क्लियर होगे जैप लोगो समझाया आप लोगो क्लियर हो गया जी चलिए नेक्स बताइए यह आपका वह यह जी पर्ड़क्शन तो आपकी ऐसे बढ़ रही है खाने की लेकिन population देखो किस तरीके से exponentially grow कर रही है फटा-फट ऐसे एक्दम से हाइक मार रही है पॉपलेशन ऐसे बढ़ रही है गई आपातेशन थेरी बताती है मटीश्ड थ्यूरी बताती चलिए सब्धाइ आधे बदाई जी इसप्रवर्वर क्यूसरे हैं कि अगला है कॉशन क्या गहता है काम्रूप ढ audit안 यूपी सी या यृत यातीं में आया था यूपी स्ट शी आई एस के एक्जामम यह कोशन पुछा गया था मैं उसकrники फॉलेंग में पुछा था उनकल पूछ था उन्होंने काम्रोप जो होता है यह एक इंडिया का कौन सी जगां तो यह कोन सी जगांगा नाम है तो यह अस्म का नाम है तो आप्शन बनेगा राहिट अंशर यह काफी बिचे ऐुस्ज़ती ऊपशन पूछती यह असरा क्रेक्ट करते हैं तो असम की अंदर जो है आपके बहुत सारे लचेशन है कर सिंदा तो आंशर इसमें सिंद बनेगा मजूली आइलेड मजूली ऑईलेंड जो है यह एक आपका रिवराइन है रीवर से बनाया वा ब्रह्मा पुट्रागीवर की उपर है क्लिएर्य हों गया ये लोग सब्सक्रामि बोला को कहते हैं किसको असंद को कहते हैं बहुत अंग यूटr से हैं कि यूट्यूब की बहुत रहा है तब ही उसको पथा कि सरा हमें आगे वे बोलने वाले हैं okay तो अंसर इसमें क्या बनेगा सी ऑप्शन बनेगा प्राग जो तिशपुर भी किसको कहते हैं भाई असम को कहते हैं काम रूप उसका इंशन्ट नेम है चलिए यह है आपका काम रूप यहां पर आपका बनता है डैडिज मजूली आइलेंड चलिए अगला बताइए चलिए अगला बताइए फटाफट बहुत इंपॉर्डन कोशन है ध्यां से समझना है अच्छे से पढ़ना है कोशन क्या कहता है इन में से जो कॉंटिनेंटल शयल्फ होती है वह की Nick włos जो है आपकी शेल्फ होती है पहली बात तो मैं आपको बता दूं कि इंडिया की इसटराल वाले कम होती है लेकिन वेस्ट वाला इस्सा होता है वह आपका बहुत ज़्यादा ओएंडिया के अंदर और यह आपकाशे और यह आपका जो अतीक नाचर रिज रिस्ट पार्टान जॉब साइस का Beim रेवल का मेरीन एनिमल्स का यह बहुत बड़ा सोर्स होता है कॉंटिनेंटल शेल्फ और इसके अंदर सबसे दा वाइडस पूचा है सबसे चौड़ी जो है कॉंटिनेंटल शेल्फ कहां की है आक्टिक ओशन की यह कोशन भाई आपको याद रखना ही पड़ेगा आक्टिक ओ कोस्ट साइबेरियन कोस्ट जो है सबसे ज़्यादा चौड़ी है कहां पर आक्टिक ओशन के अंदर नॉर्मली जो होती है शेल्फ होती है वह आपका सबसे ज़्यादा मतलब गोंटिनेंटल शेल्फ की चुडाई उती है लेकिन साइबेरियन वाले की तो ना 51600 से ऊपर त दिखाता हूं और यहां पर यहां पर याद करिए ओशन की ऊपर पूछा आता है पैसा याद रखिए पैसा का मतलब है पैसिफिक अट्लांटिक इंडियन सदन और आप्टिक ठीक है तो यह जो ओशन होते हैं यह आपके लंबे मतलब सबसे लार्जेस्ट स्मॉलेस्ट हैं पैसा वर याद रखिए आप कौन से निकल जाएगा क्लियर और एक चीज़ आपको बताता हूं सबसे ज़्यादा जो आपके रिंग ओफायर जिसे हम कहते हैं इस आपके वाल केंग वोटन अर्थ को एक सबसे ज़्यादा आते हैं तो डानी जिसे ज़्यादा पैसेफिक और सबसे ज्यादा बिज्येस्ट आपको याद रखना है और चलिया अगला बताईए अचलिया ज़िए अगला बताईए याबाश बताईए जी बताईए अगला कोशन क्या कहते हैं स्टार का जो कलर होता है किसी भी स्टार का जो कलर होता है वो आपका किसके साथ सम्बंदित होता है स्टार का जो कलर होता है वो किसके साथ सम्बंदित है स्टार का जो कलर होता है वो किसके साथ संबंदित होता है वो उसके temperature के उपर संबंदित होता है अंसर इसमें क्या बनेगा सी option बनेगा correct answer सी option क्या बनेगा right answer बनेगा the color of the star is due to the temperature actually क्या होता है अब आपने देखा होगा एक चीज किस जो sun sun is a star star तो star ही है ठीक है टो होता है इसका मतलब क्या होता है अगर पोजितिव और है तो अ वह उसनी जिन्दगी में इतने तब किये हैं उसनी अफनी जिन्देगी में इतना कुछ हासिल किया है मेहनत से वह मेहनत क्या है आपका मतलब वही चीज तब किया हुआ अपना तब रहेगा तो क्रेंड़ पर रहेट है पयंद्द कि आप स्टोर यहां प्यंद ले लो तो एप यहां और किसी भी स्टार के पास energy आती है और energy जो होती है वो किसके कारण आती है nuclear fusion के कारण ना भी किया sun lion के कारण जो है यह energy देखने को आपको मिलती है तो answer इसमें क्या बनेगा आपका सी option बनेगा right answer yes see option बनेगा temperature is the correct answer clear हो गया आप लोगों को अच्छा एक आपसे पूछा जाता है पेपर में distance दूरी distance के unit क्या होते है वह distance के unit क्या होते है लाइट यह जो है डिस्टेंस के unit होते है जो आपके जो star वगयरा से मापते की कितनी दूरी की उपर है वह लाइट यह में मापा जाता है लाइट यह किसके बरापर होता है 9.46 into 10 raise to power 15 meter यह एक light year होता है ठीक है अगर मैं इसको मैं किलो मीटर में चेंज करना चाहूं तो मैं इसको ऐसी भी लिख सकता हूं 9.46 into 10 raise to power 12 km तो पेपर में जो खेल आप से घुमाएगा examiner किलो मीटर और मीटर में गुमा देगा और वहां पर आप गुम जाओगे तो इसलिए दोनों वर्ड लिख लेना 12 किलो मीटर में है 15 में है क्योंकि एक किलो मीटर में 1000 मीटर होते हैं clear और दूसरी बात यहां पर है कितनी स्पीड से लाइट आती है 3 into 10 raise to power 8 meter per second speed of light इतनी होती है अगर मैं यहां पर किलो मीटर में चेंज करूं तो क्या बन जाएगा 3 into 10 raise to power 5 km per second बन जाएगा समझा है यह सारा condition है और एक यूनिट और होती है distance की वो होती है क्या डैट इस पर सेक ठीक है पर सेक है पर सेक इ होती है clear होगे आप लोगों को हां सो यह आपको ध्यान रख लेना जिस तरीके से भी एक्जाम में question पूछा जाएगा answer इसमें c option बन जाएगा temperature is the correct answer Sun का जो temperature होता है surface temperature वो 6000 degree centigrade होता है और Sun का temperature मापने के लिए जो यंत्र होता है डैडिस कॉल पायर हीलियो मीटर पायर हीलियो मीटर उसको कहते हैं जो Sun का temperature को मापते हैं clear so this is related with the color of the star is the temperature जैसे जैसे temperature होगा वैसे वैसे कलर दिखाई देता जाएगा चलिया जी अगला बताईए कि समझा रहा है आप लोगों को चलिए कि इनमें से ऐसा कौन सा atomic power station है ठीक है जो हमारा इंडिया के अंदर हमने इंडिया वाले खुद बना रहे हैं इंडिजिनिसली बनाया है तो कौन सा भाई इसमें power station है अब बताईए जी बताईए हाई रखो जोश हाई रखना है पढ़ना है ठीक है कौन सा power station होता है जो इंडिया खुद बना रहा है मतलब पावर सेशन जो खुद बनाया इंडिया ने डाट इस दा कलपक्कम और यह कहां पर है यह कहां पर है तमीलाडू तमीलाडू कहां पर तमीलाडू में चिनई में ठीक है अंसर इसमें क्या बनेगा वन ऑप्शन बनेगा नरोडा की बात करते हैं तो यह कहां पर है यूपी में उत्रपरदेश में रावत भाटा जो है राजस्थान में है तारापूर कहां पर है यह इंडिया का पहला टॉमिक रियक्टर था यह कहां पर है महाराष्ट्रा मे समझ आया हाँ यह इंडिया का पहला था अच्छा चलो निफ्ली र्यक्टर की अगर मैं बात करता तो who's the father of nuclear reactor फर मी फर मी को बोला आता है father of nuclear reactor क्योंकि इन्हों ने पहला nuclear reactor लगाया था कहां पर यूएस के अंदर शिकागो यूइस स्टी में अन्सरे फाण बनेगा तो यहां पर भाई अपनी कुछ पढ़ लो की क्या है जैसे कैगा अटॉमिक पावर प्लांट है यह कहां पर करनाटक में कल पक्कम चनई के अंदर तारापुर जो है आपका महराश्ट्रा के अंदर राजस्थान अटॉमिक पावर सेशन निरोडा जो है आपका यूपी के अं पोखरंड यह पोखरंड वो टेस्ट साइट है जहां पर हमने निकुलर पहली बार एटम बाम को टेस्ट किया था 1974 में पहली बार पोखरंड वन जिसे आप कहते हैं और इसका मिशन क्या था स्माइलिंग बुदा स्माइलिंग बुदा इस दानेम और ला दूसरे वाला कब क ओशाबाश जो ऐसे ही रहना चाहिए ऐसी ही पढ़ना है बिल्कुल बिल्कुल जी कोशन ध्यां से समझे क्या गाता है कि योग ऑस आफीकल सुसाइटी ऑफ इंडिया के फांड़र का नाम बताना है थियो सॉफिकल सुसाइटी के फांडर का संस्थापक का नाम आपको बता है फटाफट बताइigail इसके founder का नाम किया है देखें पहली बात तो यहां पर Option है वो गलत लिखें गए यह दो दियांसे समगेना इसकोषन के जो Option है वो गलत लिखें गए है लेकिन घ्यां रखना है आपको क्या कि यहां पें कोशन उसने पूचा गया है इंडिया वर्ड फूचा है पहली बात तो इंडिया में कोई ऐसी थी त्योसॉफिकल ससाइटी के फाउंडर को यह नहीं ते को को टिक करना पड़ेगा पहली बात तो यह जो है यह इंडियन कल्चर को बहुत ज्यादा इन्हों ने पर्मोट किया था हमारे इंडियन कल्चर की सारी चीज़े इन्हों अपनाई थी, clear, अब यहाँ पर बात करते हैं, कि यहाँ पर, इन्हों ने, जो कौन से founder थे, इनके, वो कौन से, that is, madam, इस ब्लावस्की, clear, और एक थे, major all court, यह दो लोग थे, जिनों ने, जो है, यह, क्या start करी थी, थी, theoretical society, start करी थी, clear, madam, H.P. ब्लावस्की, and major all court, clear, होगे आप लोगों को, sorry, colonel all court, colonel all court, तो यह दो लोग थे, जिनों ने start की थी, theoretical society, यह कहां पर start करी थी, नियॉयोक के अंदर start करी थी, और यह हमारे Hinduism की उपर बात करती थी, हमारे Indian culture की उपर बात करती थी, clear, फिर बाद में क्या हुआ था, बाद में any patient ने इसको join कर लिया था, any patient ने इनको join कर लिया था, theosophical society को join कर लिया था, but she was not the founder, but she was not the founder, ध्यान रखना, पर इस question के according हमें any patient को tick करना पड़ेगा, लेकिन she was not the founder, कई बार paper में एक question आ जाता है, who was the founder of theosophical society, तीन option दे देते हैं, आगे तीन option और दे देते हैं, ABC, AB, ABC ऐसे करके, तो अगर आपको paper में बूचा गया, पहला option आगया, मैडम, बलावस्की, दूसरा बूचा, all cut, और तीसरा option डाल दिया, any patient, तो आपको क्या करना है, one and two के उपर ही tick करना है, क्लियर हो गया आप लोगों को, यह UPSC के अंदर बहुत बार paper में question आया है, और normal exam में तो आता ही आता है, चीक है, तो यह गलती से भी गलती नहीं करनी, any patient was not the founder, बट इस question के according हमें tick करना पड़ेगा, अगर यहाँ पर option डाले हैं उसने, क्लियर, क्योंकि theosophical society ने, हमारे इंडिया में headquarter कहां पर बनाये थे, मदरास के अंदर बनाये थे, clear, मदरास अधियार के अंदर बनाये थे, इन्होंने headquarter, और मदरास अधियार जो है, headquarter किसका था, जो any patient का भी headquarter, जहां पे उन्होंने क्या के रही थी, home rule league चलाई थी, क्योंकि home rule league जो है, 1916 में दो लोगों ने चलाई थी, एक थे जिनोंने headquarter के अबनाये थे, महराष्टरा पूने के अंदर, लेकिन इसके साथ ही, जो है, any patient ने भी home rule league चलाई थी, पूरे इंडिया के अंदर, और उन्होंने headquarter कहां पे बनाये थे, मदरास अधियार के अंदर, इस चीज को link करके, आपको tick कर सकते हो, कि one option इसका right answer बनेग कलकटा सेशन के अंदर, 1917 में, 1917 के अंदर, और अगर आपसे पूछा कि पहली इंडियन लेडी, डैड वास रोजिन नाइडू, कानपूर सेशन, 1925 के अंदर, डव्लू सी बेनर जी, ये हमारे देश की 1885 के अंदर, आई एंसी के पहले chairperson से, राम परसाद बिस्मिल, इन्हो ने जो है, एक गाने को बहुत ज़्यादा फैलाया था, डैड गाना, डैड इस काल, सर फरोशी की तमन्ना, अब हमारे दिल में है, डैड वास वाइदा, राम परसाद बिस्मिल, जिन्होंने इसको बहुत ज़्यादा आगे बढ़ाया था, सुभाश चंद्र बोस की अगर म ने एक सेशन में क्या किया था, पत्ता भी सिता रमया को हराया था, पत्ता भी सिता रमया को बैक सपोर्ट किसकी चल रही थी, गांधी जी की, ठीक है, कि मतलग क्या हो गया, इसमें लोग बोलने लगे थे, कि सुभाश चंद्र बोस ने गांधी जी को हराया, एक तरह से, क् जब रिजाइन किया था तो जिस सीट खाली रहे गी ला सीट उनकी खाली रहे गी तो उनकी सीट के ऊपर टैंपरेरी प्रेजिडंट कौन बैटे थे डॉक्टर राजिंदर परशाद तो फिर जब आईनसी से निकल आई सुभाष्चंदर बोस तो सुभाष्चंदर बोस जी क्या स्टार्ट किया था फॉरवर्ड ब्लॉक कमेटी स्टार्ट करी थी नाइंटीन ने बन गी इंडियनेशन आर्मी में बन गे नाइंटीन फॉर्टी थी सिंगापूर के अंदर फिर तो आगे उन्होंने काम करना अपना ही स्टार्ट कर दिया था सुभाष चंद्र बोज जी नहीं फादर ऑफ नेशन बोला था किसको बोला था मादमा गांधी को तो यह सारे फेक्टर है तो अंसर इसमें क्या बनने वाल है न कूर्प करनी के और अगर आपको निकाल लोगे तो यह तो इसमें क्या बनेगा और इससके अंसर watching सब्सक्राइब करना आपको दिमाग करना आपको पिच्चर क्लियर करनी है मैप ऐसे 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 पेपर में चलते होने चाहिए आपके हाथ भी ऐसी चलते होने चाहिए कि अहां एक पॉइंट बताया सब्सक्राइब करके आपको लिखना है कि हां इतने पॉइंट सर ने बता दिए अगर आपके वह पॉइंट्स आपके एक्जाम में क्योंकि जब आप रिविजन करेंगे ना तब आपको पता लगए कि हां आपने पढ़ा गया था ठीक है मेरी याद तब ही आएगी कब आएग शांटि और स्चेय की बात चल रही है हमारे सविधान के अंदर उसको परणोट करने की बाद चल रही है अगेन एक चीज देखिए अंतराश्य शांती बनाना और सुरक्षा बनाना यह कौन से पार्ट में लिखा होगा यह आपका स्टेट का पार्ट है और स्टेट में कौन सा आता है भाई आपका मैंने आपको बताया था डिरेक्टी प्रिंसिपल ऑफ स्टेट प क्लियर होगे आप लोगं को डिरेक्टी प्रिंसिपल हमने कहां से बौरो किये थे कौन सी कंट्री से देखके हमने अपने सविदान में डाले आयरलेंड से और सोशल डैमोक्रेसी एकनोमिक डैमोक्रेसी प्लस वेलफियर ऑफ दा कंट्री वेलफियर ऑफ स्टेट का अगला डीपीएसपी का डीपीएसपी से साथ संबंदित है फंडामेंट राइट के अगर हम बात करते हैं तो यूससे अमने बोरो किये थे बारा से लेके 35 नमबर तक आर्टिकल आते हैं फंडामेंटल डूरी जमने यूससर से बोरो करी थी आर्टिकल 51 एक अंदर आता है तो अंसर इसमें बी ऑप्षन बनेगा राइट अंसर अगला अंसर बताना है क्या बनेगा माउंट एल ब्रस जो है यह कहां पर है कि है माउंट एलब्रस जो है कहां पर है माउंट एलब्रस कहां पर है जो है वर कहां पर है कौन से अधर माउंट अलब्रस कि यह हाइएसट पिक है वहां पी वहां की हाइसट पिक है पहले तुछ लो दिखाता हूं आप लोगं को कहां पे वाई यह है वाउन्ट अलब्रस थोड़ा सा काला सा मैप I reported ठीक है तो दीस युराल माउंटेन्स कहां पे है यह मुझे कमेंट सेक्षिन में अंसर लिखके बताएंगे आप लोग युराल माउंटेन्स कहां पे है युराल जो श्रंखला है यह कहां पे है यह आपको बताना है कमेंट सेक्षिन में लिखना इसका अंसर नहीं तो कॉपी में साइट पे ल रिचस सूर्स बताना है जाने के सबसे जादा प्रोटीन के रिपेर करना हमारे चैल को बनाना प्रोटीन की कम इसे क्वाश्यर कर रोग हो जाता है मरासमस रोग हो जाता है जिसे हम पीएम भी बोल देते हैं प्रोटीन एनर्जी मैलनुट्रिशन क्लियर पट यहां पर कोशन क्या है रिचस्ट सोर्स की बाद चल रही है तो वह है सोया बीन और आपका ग्राउंड सी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर सी ऑप्शन बनेगा यह बोलते हैं बच्चे मेरे को पहले भी एक बार अंसर आया था जैसे कोशन पूछा गया था सर मीट और एग्स तो सबसे जादा है नहीं मीट के अंदर फैट भी बहुत जादा है उसके कंपैरिजन में प्रोटीन क बनेगा राइट अंसर यह स्वय बीन एंड ग्राउंड नट अगला बताओ अगला बताओ क्या है यह दिमाग खुल रहे हैं आप लोगों के जिल लोगों को पता है उनकी रिवीजन चल रही अच्छे से और जिल लोगों को नहीं पता उनको समझ आ रहे हैं चीज़े समझ बहुत बढ़िया बहुत लोगों को तो समझ है बश antics वीजन अंसर आ रहे हैं मैं देख रहा हूं लेकिन participation जो चल रही है ना धमाकेदार चल रही है और ऐसी चलती रहनी चाहिए क्योंकि अगर आप पढ़ रहे हो ना तो result आपको देखने को मिलेगा आज नहीं कल इस exam में तो उस exam में मिलेगा ही मिलेगा result हिम्मत नहीं आरनी पेपर आपको निकले निकलेगा जो सच्चे मन से पढ़ रहा है जो यहां पर बगवास बाजी करने के लिए पैठा है फिर उनका थोटा सा होते हैं मैक्रोफेजिस का मतलब क्या होता है हमारी बॉड़ी के अंदर जो भी इंफेक्शन आती हैं उनको खतम करने के लिए तो मैक्रोफेजिस का काम करते हैं कौन एडिजा कूफर सेल्स क्लियर हो गया हां बिल्कुल फैगो सिटीज फैगो साइट भी आप इसको कहा गया ये एंडो टॉक्सिं वगयरा खटम करते हैं जितने वी SpaceX आपकी बॉड़ी के अंदर आती है क्लियर हो गया अब लिवर की बात करते हैं तो लिवर से दो तिन हैपाइटाइटाइट सब्सकें पैपाइटाइट है सूब चो जान लेवा है क्लियर्वर कें अंदर यूरिया बनता है आपका लीवर hai होता है आपकी रिजरव इनर्जी होती है मैक्सिमम रिजर्ण यहन्रेशन पावर होती वो प्रोटीन बनते हैं कहां पर that is in da liver 1 जो होता है यह क्या करता है यह आपका हाई फाइब्र आधं क्या है है ब्ल क्लॉटिंग में आपको help करता है रखतका थकका जमाने में आपको करता है लेकिन अगर हम कहें कि बॉड़ी के अंदर बॉड़ी के अंदर दो होना ने चाहिए अगर तो मतलल डिंजरस हो जाएगा आपके लिए काम insulin hormone निकलता है बिटा से से अंडर होती है ठायरुक्सिंघ होर्मन निकलता है ठायरुक्सिंघ होर्मन प्रपर तरीके से आने के लिए आपको ayan consumption भूष्व ज़रूरी है अगर आप ayan का रहे हैं तो ठायरुड ग्लैंट अच्छे से काम करेंगी अगर नहीं जो डाइजेशन अंतिम पाचन फाइनल डाइजेशन और मैक्सिमम एब्सॉप्शन सबसे ज्यादा एब्सॉप्शन अप्शूशन खाने का कहां पर होता है स्मॉल इंटेस्ट्राइन के अंदर सो इसमें बी ऑप्शन बनेगा लीवर इस दा करेक्ट अंसर यह बड़ा इंप लोग उनको पढ़ने में यह बताओ यह क्या इसने लिख दिया हिंदी में यह गलति लिख दिया यारी इस नौट वशी करन वेस्टीजल का मतलब होता है कि जो हमारी बॉड़ी के अंदर प्रेजंट है लेकिन उसका फंक्शन नहीं है ठीक है और कुछ ना कुछ गलती हो ज अधाइए जी बताइए अधाइए बिल्कुल तो इसमें कौन सा वेस्टीजल और नहीं है देखें टेल वर्टीप्रेटिक हम बोलते हैं पुछ पूच कशेर कशेरू क्याते हैं इसको यह क्या होता है कोकेक्स कहते हैं हम साइंस की लेंग्वेज में कोकेक्स क्लियर तो यह यह तो आपका वेस्टीजल औरगन है नेल्स नहीं है वेस्टीजल औरगन यह इसका फंक्शन है प्रटेक्शन करना आपकी बॉड़ी के अंदर प्रटेक्शन करना ठीक है और तो यह तो है वेस्टीजल औरगन नहीं है निक्टेटिंग मेंब्रेन होती है कहां पर आईज म कि रूपकर अपर्वब्डी में जो होता है लाज इंट्रेजएंड में बड़ी आंत में होता है ठीके बड़ी आंत में ठीके समझाया आप लोगें को तो इसमें अंसर क्या बनने वाला है आपका यह को दिखाता हूं कि वेस्टीज़ औरगन हमारी बॉड़ी में फिर चलuft याद करो येएक पूछ पूछЙ तो इसमें आपको मैंने याद करना कैसे नंबर याद करना आपको साथ सो बारा पांन सो चोवन यह सीधा याद कर साथ सू बारा पान सो चोवन ये नंबर ही याद कर लो तो आपको याद रहा जाएगा साथ बारा पांच पांच चार ठीक है यह आपको वर्ड रहा जाएगा तो ध्यान रख लेना तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका बी आप्शन बनेगा नेल्स अब यहां पर आपको दिखाता हूं तो दी ज्ञादा वेस्टीजिल और यहां molar appendix जो आपका large intestine में होता है body hair जिसे आप goose bumps कहते हैं male nipples these are also the vestigial organ coaxe जिसे आप tail vertebrae कहते हैं tonsils tonsils जो होते हैं अगर आपके अंदर infection होते हैं तो tonsils होते हैं tonsils are also the vestigial organ कोई function नहीं है ठीक है हां ठीक है तो these are the vestigial organ these are very very important part जो आपको पता होना चाहिए so this is the vestigial structures on the human body बताईए जी अगला बताईए अगला बताईए फटा फटाफट अंसर कोशन क्या बोल रहा है ध्यान से समझे कोशन बोल रहा है इन में से ऐसा इन में से ऐसा कौन सा एलिमेंट है जो नेचर में प्रेजेंट नहीं होता लेकिन हम उसको आर्ड इपीशल बनाते हैं आर्ड इपीशल का मतलब क्या हो गया कि कृत्तम रूप से प्राइए लेकर नेचर में सीधा नहीं मिलता दीखे जी क्या है इसमें यूरेनियम की अगर तो यूरनियम 235 नेचर में मिलता है आपका ठीक है और उन रिजर्व सबसे जाधा कहां पे कजाकस्तान के अंदर सबसे ज़्यादा कजाक'Satan जो हैं आपके लाजिस्ट पर्डूसर ऊरय्रइम का णिर्ट进 Table हम नुकली रियक्टर में यूज करते हैं थोरियम जो है थोरियम तो मैंने आपको कितनी बार बताया है मोनाजाइट सेंड है हमारी केरल के अंदर मोनाजाइट सेंड है केरल के अंदर तो वहां पर आपका थोरियम ही पड़ा है तो नैचुरल है यह रेडियम भी नैचुरल है यास plutonium is the correct answer plutonium is the right answer clear plutonium 239 यह हम artificial तरीके से बनाते हैं clear अब यहां पर मैं आपको चीज और बजाता हूं जो पेपर में बहुत बार पेपर में कोशन आ सकता है वैसे मैंने देखा नहीं है कोशन लेकिन आ सकता है आपको atom bomb के उपर कोशन पूछ लेते हैं atom bomb परमानु bomb के उपर कोशन पूछ लेते हैं पहला परमानु bomb हिरोशीमा दैन उसके बाद नागासाकी में फेका गया था यूएस ने जपान के अंदर फेके थे हिरोशीमा 6 अगस्त को फेका था 1945 और नागा साकी के अंदर 9 अगस्त को फेका गया था 1945 में हिरोशीमा में जो बम फेका था डैट वास लिटल बॉय ही नागा साकी में फेका था fat man ठीक है लिटल बॉय के अंदर जो यूज हुआ था यूरिनियम 235 था प्लुटोनियम जो डैडिस जिन्दा फैट मैंथ इसमें था प्लुटोनियम प्लुटोनियम 239 यह आपको पता होना चाहिए समझाया आप लोगों तो तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका वन ऑप्षिन बनेगा करेक्ट अंसर अंसर इसमें क्या बनेगा अप्षिन बनेगा प्लुटोनियम इस दा करेक्ट अंसर चलिए यह जी प्लुटोनियम ठीक है इस प्लुटोनियम अटॉमिक नमबर इस नाइंटी फूर बताईए जी अगला कोशन बताईए अगला बताईए जी बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया ऐसी जोरोशोरोश से पड़ो और ऐसी रिविज lux करो ऐसे ही अच्छे 6 अंसर दो क्या बोल रहा है कौन सा ऐसे सुल्टान है जिसने बोला घृट तता कि जतनी आप क्रॉप प्यौश्ट करेंगे उसकी आदी क्रॉप जो है उसको र conveer ढ़ेगा कौन से किंगर ने बोला था जितनी आपढ़ी सिस्सा नुझे देना पड़ेगा तो कौन से ने बोला था यह यह बहुत अच्छे वाले राजा भी अपनी जंता के लिए अच्छा है ठीक है लेकिन बाहरवालों के लिए बिकार है और यह कौन पर्शन है डैट इस अलाउदिन खिल जी इस दा करेक्ट अंसर सी ऑप्षिन बनेगा अलाउदिन खिल जी का ओरिजिनल नेम है अली गुर्शप कि इनको आप दूसरा सिकंदर भी कहते हैं अप्लीयर हो गया अब अलाउदिन घ्री जो है इनों ने कहा था कि हमें तो सिर्फ कैश में सब कुछ चाहिए मतलब टेक्स भी कैश में मिलता था आप आपको जमीने मिलते थी जिसको हम कहते थे इक्ता सिस्टम कहते थे और वह सब्सक्राइब करने वाला परसन को था अलाव दिन खिल जी था शहाने मंडी की पोस्त त्यार करी कि हाँ बढ़ियों में आपकी मार्किट के अंदर जो है कुछ गडबड ना हो रही हो द्यां रखना दूसरा सिकंदर का मतलब सिकंदर सानी भी इसको कहते हैं घ्लियर हो गया तो अन्सर इंस मेंगा क्या पनेगा आपका सी उप्षिन बनेगा और इनका एक गुलाम था जीसे हम कहते हं हजार दिनारी हजार दिनारी मलिक कफूर जिनों ने का जो है प्रताप ces प्रताप तुदमिश आपको बदा दिया एकतर सिस्टम वाला और इंहोंने सिंगए स्टार्ट गिए थे कोपर जितल सिल्वर टंक का सिंगा स्टार्ट leaked तर स्टार्टेता रियल फांडर उप दिल्ली सलतनत इनको कहते हैं स्लेय गुलाम का गुलाम देदा the allá इन्हों को कहा जाता है बलबन जो है जिन्हों आपणे आपको बहगवान बोल दिया था जिले इलभाई नियाबियत & कि खुदाई और इन्होंने बल्बन ने एक बड़ा important question है जो पेपर में confusion कर देता है आपको उलेमास को उलेमास पता कौन होते हैं जो आपके religious instruction देते हैं खास करके Muslims में Muslims में religious instruction जो प्रवाइड करते हैं तो मस्जिद बगैरा के अंदर उनको हम उलेमास कहते हैं बल्बन ने बोला था उलेमास को क्या आप अपने काम से काम रखिए आप सिर्फ धर्म में आईए आपको politics में आने की कोई जरूरत नहीं है तभी तो उन्ह इन्स्रक्शन प्रवाइड करी थी इस वेरी इंपॉर्टेंट मुहमद मिन तुगलग पड़ा लिखा मुर्ख दफ वाइजस्ट फूल ऑफ इंडिया पांच काम पहला डबल टैक्सेशन दूसरा से टोकन करन्सी जो लोगों ने खुर घर पर बनानी स्टाट गर दी थी ती पांच काम ऐसे थे जिनके कारण इनको मुहमद मिन तुगलग को वाइजस्ट फूल ऑफ इंडिया बोला जाता है क्लियर सब्सक्राइब आप लोगों को हां जी समझ आया आप लोगों को यह सेकिंड अलेक्जेंडर किसी बच्चे ने पूचा कि जो अलाउदिन खिल जी है पूरे पूरे एरियाज को चैप्चर करता चला गया था पूरा देश इंडिया और बहुत सब्सक्राइब इसके अप्षं बनेगा राइट कि यह हैं जी कौन अलाउदिन खिल जी अलिकुर्षप दूसरे सिकंदर चलिए अगला बताईए कि चलिए अगला पताईए फटाफट अंसर कि शाबाश कि अच्छा एक चीज और बताता हूं आपको एक बच्चा बोल रहा है पदमावती पदमावती सबको पता है जी चीक है आपको यह मूवी भी देखी होगी आप लोग ने अलाउदिन खिल जी राना रतन सिंग ठीक है और जो चितोड़ का किला इन्हों ने जीता था किसने जीत लिए था अलाउदिन खिल जी ने और वहां पे जोहर किया था कि इन्हों पदमावती राणी पदमावत ने जोहर किया था अपने आपको जिंदा जलान जसे आप कहते हैं तो जोहर किया था लेकिन उसके बाद मतलब उस जगा का नम खिज्रावाद भी रख दिया था अपने बेटे के नाम पे लाउदिन खिल जी कि ने एक और याद रख लेना है पद्मावत पुस्तक किसे ने लिखी थी पद्मावत पुस्तक किसे ने लिखी थी पद्मावत पुस्तक लिखी थी मलिक मोहमद जाइसी ने यह मैं आपको बता देता हूं ठीक है और बगई को इ Keith में उप्सटे के ऊपर और जो हैा रिफिट का क्या इप contemplation का क्या बताता है कि वटलог कि इंडियां इंडिया इंडिया क्या है इंडिया आर्टिकल में क्या दर्शह ऑफ स्टीट्स इनस्स इसमें इसमें आपका one option बनेगा सिर्फ राज्यों के संग के बारे में बात करी गई है जिसमें सिर्फ और सिर्फ इंडिया की स्टेट्स ही आएंगी इसमें ध्यां रखना गलती से गलती के निया ही करनी क्या एक वर्ड आपसे पूछा जाता है टेरिट्रीज ओफ इंडिया एक पूछा जा आती है स्टेट्स आ गई आपकी ठीक है यूटी आ गई आपकी जा फिर हमने कोई फॉरन की कोई फॉरन जमीन जो है इंडिया के अंडर में आती है एक्वाइर करी हुई है तो वह आपकी टेरिट्रीज में आती है लेकिन ध्यां रखना आर्टिकल वन में यूनिन ऑफ स्ट क्वासी फैडरल का मतलब क्या है अर्द संगिया अर्द संगिया वर्ड का मतलब यह होता है जहां पर कुछ चीजpenं आपकी अकॉडिंग सैंटर स्टेट और आपकी लोकल गवर्मेंट के पासिपावर है लेकिन सब से जाएजाँ आज आईगी तो सब की पावर खत्मोंगी कहां पर चली जाएगी सेंटर में कहते हैं हमारे देश में सेंटर स्टॉंग है और राज्यों के अंदर डिवीजन भी है मतलब पावर्स की डिवीजन भी करी गई है तो यह सारे आपके साथ जूड़ते हैं लेकिन आर्टिकल वन में यूनिन ऑफ स्टेट्स के बारे में बात करी गई है तो यहां पर द्यान रखिए आपका यूनिन ऑफ स्टेट्स में यूनाइट यह थोड़ा सा पिच्छा गरत लगी यह आपका यूएस वाला लगया बट चलो चूड़ो यूनाइट सेट्स यूनिन ऑफ स्टेट्स को कहते हैं आप स्टेट्स ऑफ इंडिया की हाँ हाँ बिल्कुल चलिए जी अगला बताइए कोशन क्या गहता है इनमें से ऐसी कौन सी ऐसी यूनिन टेरिट्री है के अंदर शासित परदेश है जहां पे पंचाईती राज एक्जिस्ट नहीं करता नॉट एक्जिस्ट कहां पे एक्जिस्ट नहीं करता देखें पंचा था 11-1 स्केडूल समझाया था मैंने 11 अनुशूची और 73 सशोधन बताया था मैंने आपको 1992 में जो लागो किया गया था 1993 में लागो में लागो किया था नागालन मेघालया और मीजोरम Meghaaloha मेजोरम नागालन इन तिनों जगा के उपर भी क्या नहीं है अपकी डाडीज आफकी पंचायत का कॉझरफ नहीं है तो answers में क्या बनेगा एक सी option बनेगा ड करेक्ट all डी चलिए जी अगला बताएई है बड़ा इंपॉर्टन कोशन है गलती नहीं करने हैं आपको यह कोशन में अभी रिसेंट ली उसमें 10,000 mcq वाले कोर्स में करवाया था मैंने इन में से ऐसी कौन सी डजीज नहीं है जो वाइरस से नहीं होती कौन सी डजीज है इसमें से सभी आपको पता होना चाहिए क्या ट die hiragία, सब्सक्राइब दाता हुआ के सब्सक्राइब शुकूरेज का में है शुथ एसमें प्सकीच द्सक्राइब कर दंता तहए और गेंट बूसरों होता है एक बडेक्तिरिया के कारण प्सक्राइब क्या बनेगा आपका one option बनेगा टीबी जो होती है बवाइन एनिमल से भी फैल सकती है मतलग दूद देने वाले एनिमल से भी अगर उसको टीबी हो रखियो तो आपकी बॉड़ी के अंदर भी जा सकता है टीबी का बैक्टीरिया तभी तो हम करते हैं दूद का पास्ट्री करन इसका मतलग क्या होता है कि दूद को ऐसे टेंपरेचर के उपर गरम कर दो कि आपका जो बैक्टीरिया है सारे खत्म हो जाएं लाइक आपका 62.8 डिग्री सेंटिग्रेड सेल्सियस में आपका 30 मिनट के लिए 71.7 डिग्री सेंटिग्रेड आपका 15 सेकंड के लिए तो यह आपका टेंपरेचर होता है पास्ट्रेशन ऑफ मिलिका जो लुइस पास्ट्र ने बताया था क्लियर अंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा मैं आपक चिकन पॉक्स वैरिसेला जॉस्टर वाइरस वैरिसेला जॉस्टर वाइरस क्लियर आपको याद रखना है कि समझ आया आप लोगों को हाँ कि वैंने से ला जॉस्ट्र वाईरस डेंगू जो होता है आपका डेंगू वायरस है अ क्लियर डेंगू को हम और क्या कहते हैं ब्रेक बोन फीवर लाइंगो के अंदर प्लेटलेट्ट्स होते है वो कम हो जाते हैं डेंगू को फिलाने वाला मच्छर जो होता है डैदिस Aedes aegypti है है ठीक है पोलियो होता है पोलियो वायरस होता है और इसको हम कौन सी वैक्सिन कहता है साख वैक्सी हाँ सेबिन साख साख वैक्सिन समझाया आप लोगों को तो यह सारे फेक्टर आपको याद रखने है नेजर को यह आपको लोगों को तो यह आपको ध्यान रखना है क्लियर जी साय है क्लियर लोगों वेलगुड रो रुर्च मेरे चीतो ४सक्ताश अ बिल्कुल जी यह जो मैंने माइड मैप ना काफी बचे मेरे से पूछ ते थैंसर आप तो में उसको काली करो लेकिन को कॉपी को तो एसे चलते आ रहें एसे निदे देखे सारा दिमाग वहीं पर गूम जाए कि इसमें क्या क्या चीज़े आएंगी समझाए आप लोगं को कि यह आपको ध्यान रखना है चीक है कि चलिए जी कि बिल्कुल जी बिल्कुल चलिए आगे देखिए यह टीवी में आपको बता दिया था हम नेक्स बताई ये कोशन है बनारस हिंदू युनिवस्टी बी एच यू बनारस हिंदू युनिवस्टी के फाउंडर का नाम बताना है क्या है बनारस हिंदू युनिवस्टी के फाउंडर का नाम बताना है क्या है बनारस हिंदू युनिवस्टी के फाउंडर का नाम है डैडिस बी ऑप्षिन मदन मोहन मालविया जी के साथ में जिसने साथ दिया था डैडिस एनी पेसेंट एनी पेसेंट जो कहां से आई थी आयरलेंड से आई थी और बाकी इनके जो चीजें हमारी फैक्ट जुडते हैं वो मैंने पिछले कोशन में आपको बता दिये थे मदन मोहन मालविय जी को महा माना भी बोलते हैं मदन मोहन मालविय जी का जो नाम है सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो 1932 के गांधी अंबेदकर पैक्ट के साथ संबंदित है जहां पर आपका दस साल के लिए जो है रिजर्वेशन प्लस सीटें बढ़ाने की बात करी गए थी कहां पर आपके इलेक्शन वगएरा के अंदर वहां पर चीक है और एक चीज़ आपको ध्यां रखना है कि गांधी अंबेदकर पैक्ट हुआ था जिसे आप पूना पैक्ट कहते हैं 1932 में जिसमें दो यह option बनेगा correct answer clear यह पता नहीं सू कुमार दे कौन है but I don't know सू कुमार सेन आपको मैं बता देता हूं सू कुमार सेन यह पहले एलक्शन कमिशनर ओफ इंडिया थे हमारे पहले एलक्शन कमिशनर ओफ इंडिया डॉक्टर राजेंदर परशाद हमारे देश के हमारे देश के पहले राष्ट्रपती थे जब देश आजाद होने वाला था तो उस टाइम पर अंत्रिम इंटेरिम गवर्मेंट बनी थी उस इंटेरिम गवर्मेंट में डॉक्टर राजेंदर परशाद जो है फूड एंड एग्रिकल्चर मनिस्टर थे clear और कॉंसिशन असेंबली के पर् आता है मोतिलाल नहरो 1928 के अंदर एक रिपोर्ट आया थी डैड़ास डैडिस नहरु रिपोर्ट जो कॉंसिशन की रिपोर्ट थी वो मोतिलाल नहरु जी ने बनाई थी मोतिलाल नहरु जी सवराज पार्टी आपको पता है 1923 के अंदर जिसके पहले प्रेजडेंट कौन थे मोतिलाल नहरु क्लियर हो गए आप लोगों को जो फांडर में थे तो आंसर इसमें बी ऑप्षन मालविया इस दा राइट अंसर मदन मोहन मालविया को यह जी मदन मोहन मालविया जो आपके इन चीजों के साथ संबंदीत है चार बार आपके जो हैं प्रेज़ेंट र इस लिखा गया है computer needed to know Appreciate entry छो एकॉस्जफ होते हैं जो 108 है हमारे दीजड़ा 108 है मारे अधिज्ड इनको 2014 में भारत रतन मिला था बारत रतं जो है हाईयस सिवीलन अवार्ड हैं हमारे अगला बताईए जी फटाफट जो शाई रखना है पढ़ना है अंत तक टिके रहना है जिसने कुछ लेना है जिन्दगी में वो टिका रहेगा जिसने कहा है कि हम सुबह उठके पढ़ेंगे वो सुबह कभी नहीं आती कोशन द्यान से समझे क्या कहता है इनमें से वेस्टन घ पंछाए जो कौनसी रिवर है वो ऊरिजिने नहीं होती नहीं बोला है ध्यानसरे समयना है कि कौनसी रिवर जो है ओरिजिनेट नहीं होती यह कूशन है आपका not पूछा है समझाए आप लोगों को not पूछा है तो यहाँ पर देखते हैं पहले कावेरी रिवर कावेरी रिवर स्टार्ट होती है कहां से ब्रह्मगीरी रेंज से ब्रह्मगीरी रेंज कहां से है वाई यह आपका करनाटक में 800 km कि यह आपकी मतलब इसकी लेंग्ध है सारा साल बहती है, South India के अंदर एक ही river है, जो सारा साल बहती है, that is Kaviri River, that's why इसको हम और क्या कहते हैं, Perennial River भी बोलते हैं, मतलब South India के अंदर Perennial River कौन सी है, Kaviri, North India की सारी rivers ही Perennial है, Indus ले लो, Ganga ले लो, Ganga, Brahmaputra, Yamuna, सारी river है, सारा साल बहती है, लेकिन South India के अंदर एक ही river है, जो सारा साल बहती है, that is Kaviri, clear, और 800 किलोमेटर का जो है आपका ये length है, कावेरी river water dispute बहुत बार विपर में पूछा जाता है, चार राज्यों के अंदर इनका water dispute है, करनाटक, केरल, तमिलाडू, एंड पूडू चेरी, तो ये आपको याद रखना है, चार में आपका कावेरी water dispute है, गुदावरी जो है आपकी सबसे बड़ी नदी है, South India की, Penusular India की, प्राइद विपिया, भारत की, दक्षिन भारत की सबसे बड़ी नदी, जो नाशिक से निकलती है, नाशिक महराश्रा से, 1465 km की ये आपकी, 1465 km की इसकी लंबाई है, क्लियर होगे आपको, येस, और उसके बाद आगे आपकी जो कृष्ञा रिवर, कृष्ञा निवर जो है, महा बलेशवर से start होती है महाराष्टा से clear महा बलेशवर से start होती है 1400 किलोमेटर की इसकी length है दूसरी सबसे बड़ी South India के अंदर दूसरी सबसे बड़ी river महा नदी जो है ये भाई आपकी कहां से Western गार्ट से नहीं start होती ये start होती है आपके Eastern गार्ट से महा नदी जो आपके 36 गड़ से start होती है उडिशा में आपका वो बनाती है that is a hiraku dam बनाती है तो अंसर इसमें क्या नहीं बनेगा आपका डी ये आपका गलत अंसर है क्योंकि not पूछा था उसने क्योंकि Western गार्ट वाला हिस्सा जो होता है आपका इंडिया का अगर मैं मैं आप कहता हूं तो ये आपका Western गार्ट है जिसको आप सहाधरी भी कहते हैं जैसे महाराष्ट्रा हो गया गोँ महराष्ट्रा गया करनातक गया ठीक है और केरल वाला पार्ट गया वह सबसे पहली बार आंसों यहां पर तकर आती है जो बारिश परबदों से अथे होती है उसको आप क्या कहते है ओरोग्राफिक रेंफॉल कहते हैं चीक है तो इस आर इंपॉर्टेंट फैक्ट क्लियर होगे आप लोगों को तो अंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर आपको दिखा देता हूं तो यह है आपकी महानदी रिवर महानदी रिवर जो देखनों को मिला ठीक है हीरा को डैम एक चीज़ा और आपको बताता हूं डैम्स आर्दक टैंपल्स ओफ मॉडन इंडिया डैम्स को टैंपल कहते हैं मॉडन इंडिया का जोहाला नहरुजी ने बोला था यह ज्यान रखना ठीक है समझ आया आप लोगों को और तुम्हें सम कर रही है जो टाइट होगी क्या हो रहा है कि चाचा नहरु बोले थे अच्छा जी चाचा नहरु चलिए जी अगला बताएए कि हाँ पढ़ना है भाई पढ़ना है पढ़ना है पढ़ना है कि चलिए कि बीच-बीच में थोड़ा सा मैं बात बीच में इसलिए कर लेता हूं ताके आपको दिशा भटकने ना दूँ ठीक है इसलिए आपको जगाता रहता हूं पढ़ लो चलिए अगला गोशन क्या गयता है महार सत्यागरा महाराष्ट्रा के अंदर हुआ था किसने स्टाट किया था बताइए जी यह एक्चुली क्या था जो अंटचिबल्स जिसे हम छुआ छूट कहते थे अब तो है नहीं हमारे देश में अंटचिबल्स आर्टिकल 17 में कॉंसिशन में लिखा हुआ है अबॉलिशन ऑदा अंटचिबिल्टी उननीसों पच्पन के एक्ट में बोला गया थ ठीक है पर यहां पर माहड सत्यागर्य यही था कि जहां पर अंटचिबल्स को चुआ चूट जब हमारा देश में चलता था तो उस टाइम पर जो पब्लिक टैंक होता था पब्लिक आपका पानी जो यूज करती थी वहां पर उनको पहुंचने नहीं दिया जाता था माहड म बनेगा इसी कारण 20 मार्च को हम और क्या कहते हैं सोशल इंपावर्मेंट डे कहा जाता है इस वेरी वेरी इंपॉर्टन कोशन जाने के समाजिक सशक्त दिवस बोला जाता है क्लियर समझा है आप लोगों को बीम्राव अंबेदकर इज्जा करेक्ट अंसर क्लियर बीम्राव अंबेदकर जी जो है इनका एक पेपर था डैडिस कॉल्ड मूक नायक याद रखना और इस साल इनके जो है 100 साल कंप्लीट हुए थे यह पूछा जा सकता है ठीक है बीम्रा अंबेदकर ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयर परसन थे ड्राफ्टिंग कमेटी के अंदर साथ लोग थे यह भी आपको याद रखना है तो अंसर इसमें क्या बनेगा सी ऑप्शन बन जाएगा राइट अंसर महात्मा गांधी मैं अंटचिबल के लिए बात करूंगा क्योंक अल इंडिया अंटचिबिल्टी लीग जो स्टार्ट करी थी वो महात्मा गांधी जी ने स्टार्ट करी थी 1932 के अंदर और इन्हों ने एक पेपर भी लिखा था हरी जन मात्मा गांधी जी ने चीक है सदार बल्लबाई पटेल जी का सर्दार वर्ट जो है बार्दोली सत्यागरह से आया था 1928 गाऊं की औरतों को महात्मा गांधी जीली को बोला नीची जाती ऐसे वर्ड यूज किये गए हैं अदर्वाइज अब तो हमारे देश में हैं इन्हीं अंटचिबिल्टी का सारे समाने सब इक्वैलिटी है आर्टिकल 17 में बोला गया कि अंटचिबिल्टी को हमने रिमूव किया हुआ है जो तीवा यूनिटी डे जो होता है एक्ता दिवस यह हम सेलिब्रेट करते हैं यह बल्लवाई पटेल जी की बर्थ अनिवसरी के उपर जो 31 अक्टूबर को होता है समझ आए आप लोगों को येस समझ आगे आप लोगों को जी बिल्कुल जागते रहना है और पढ़ते रहना है और भटकना नहीं है आंसर इसमें सी ऑप्षिन बनेगा राइट अंसर यह है जी इस तरीके से यह आपको बोला गया था ठीक है देखिए यहां पर क्या बोल रहे हैं ब्रह्मन कुत्ते का किय दूशित पानी भी पी सकता है मगर दलित का छुआ भी नहीं डॉक्टर अंबेटकर से पहले यह स्थान था हमारा हिंदु धरम में मतलब इस तरीके के वर्ड होते थे वाई उस ट्राइं पर यूज होते थे ऐसे वर्ड ठीक है कि यहां पर जो डॉग है यह पानी पी रहा ह है चलिए अगला बताइए है चला हो ड़ा बताईए फटा-फट की अचले गार्न अग्रिकलच्चर तकट में कि लाम से बुलाया जाता है के बताईए जी जार खंड में किस नाम से बुलाया जाता है ठीक है बताईए जी slash and burn agriculture को हम और क्या कहते थे इसको हम कहते हैं जूम कल्टिवेशन इसको और क्या कहा जाता है slash and burn method slash and burn method भी कहते हैं अब इसमें क्या होता है कि जो agriculture है agriculture land के patches बना लिए जाते हैं इस तरीके से पहले इसको agriculture करेंगे जैसे agriculture होगा इसको जला देंगे ठीक है फिर ये वाला patch को यूज करेंगे और इसको जला देंगे फिर ये वाला इस तरीके के शिफ्टिंग करते रहते हैं इसको shifting cultivation भी कहते हैं slash and burn method भी कहते है लेकिन कोशन यहां पर यह है कि जारखंड में किस नाम से बुलाया जाता है जारखंड में बुलाया जाता है इसको कुरुवा के नाम से अंसर इसमें क्या बनेगा आपको B option बनेगा और ऐसे एक paper में question आते हैं कि slash and burn method को कौन सी country में क्या बोलते हैं कौन से स्टेट में क्या बोलते हैं समझाया तो अंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका B option बनेगा कुरूवा इस दा करेक्ट अंसर और यहां पर मैंने सारे के सारी लिख दिये हैं और इसको चाहे स्क्रीन शॉट ले लो चाहे इसका चाहे इसको पढ़ लो नॉर्थ इस्ट में जुमिंग बोलते हैं मनिपूर में पैमलाओ चतिसगर में दीपा अंडेमा निकुर में दीपा मध्या परदेश में बिवार धहिया अंदर परदेश में पोदू पेंडा उडिशा में कॉमान बरिंगा वेस्टर्न गार्ड में कुमारी यह सारे नाम है और यह पूरे व कोशन पूछा जा सकता है यह वाला और मैं थोड़ा सा इसको जूम कर देता हूं ताकि आपको स्क्रींशॉट लेने में कोई दिक्कत ना आए ठीक है देख लेना भाई यह थोड़ा सा क्योंकि पिक्चर के पिक्सल वगयरा फट जाते होते हैं तो इसको ले लेना इसको स्क आर्मी का जो सौंग है कदम कदम बढ़ाये जा खुशी के गीत गाये जा क्योंकि जब भी लड़ाई लड़ी है कुछ भी किया है एक मोटिवेशन आपको पीछे चाहिए होती है तभी मैं आपको बीच बीच में बोलता रहता हूं पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो तो कि आ मैं आपको बताता रहता हूं उस चाहिम पे ताके आपको भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिलती रहे और आप भी ऐसे बन सको कि आप पढ़ लो और आपका एक्जाम क्लियर हो जाए ठीक है और चाहे एक्जाम क्लियर ना हो लेकिन जिन्दगी में बहुत सारी सीज़ें सीखनी दिया था जी अंसर इसमें क्या बनेगा जी बि ओफिन बनेगा यासर राम सिंग ठाक फर उप सब्सब्स पर से थे और इसके 1943 में सिंगापूर के अंदर सारा काराबार अपने हाथों में ले लिया था तब जाके इनको आजाद हिंद फोज और इंडिनेशन आर्मी का नाम बोला गया था तो आपसे ये कोशिन पूछा जाता है कि सुभाश चंद्र बोज जी ने जॉइन कब किया था आई अने को 1943 के अं राइट अंसर क्लियर हो गया जी आपको येस डी ऑप्शन इस दा राइट वान ये जी सॉंग सो देखो जी म्यूजिक राम सिंग ठाकुर चीक है ये म्यूजिक दे रहे हैं और इस तरीके से चलता है जी आपका काम नेक्स्ट बदा ये हाइस्ट डेंसिटी हाइस्ट डेंस ब्रहぁं के जंग arri calling सबसे जादा घंत्व जो है वह कौंशी स्टेट में हैं डेंसिटी का मतलब क्या होता है कि एक स्क्वियर किपलोमेटर में कितने लोग आते हैं जैसे कि हमारी पूरे डेश कीब बोली जाए पूरे देश का घंतव की बात बोली जाए तो 382 382 person आते हैं पर स्केयर किलोमेटर में पर स्केयर किलोमेटर में हमारी जोबने है tons 382 लेकिन यहां पर सबसे ज़्यादफ है वो कहां fraud धना बिहार यहेस ग्यारा सु छे परसन आते हैं यहां पे पर स्केर किलोमेटर में 11106 क्लियर जी तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका बिहार इस दा करेक्ट अंसर दूसरे नंबर पे आता है आपका वेस्ट बेंगॉल वेस्ट बेंगॉल में भी बहुत ज़्यादा बीड है वेस्ट पूछ रहा वो गनत्व बोल रहा है एक स्केर किलोमेटर में कितने लोग आते हैं उत्तर परदेश का एरिया बहुत बड़ा है उत्तर परदेश के अंदर पॉपुलेशन भी बहुत ज़्यादा है लेकिन जो आपकी यह उसकी एक स्केर किलोमेटर में लोग बहुत कम आते ह एरिया भी ज़ादा है पॉपशन भी जादा है लेकिन बिहार के अंदर पॉपविशन ज़ादा है एरिया कम है जिसके कारण एक स्क्रीट क्लियो में बहुत ज़ादा लोग आते हैं ग्यारा सो छे तो 1 इसमें सी ऑप्षिन बनेगा right answer कलियर होगे आप लोगं को सबसे कम कहां पर अरुनाचलय परदेश में और नाचलय परदेश एक ऐसा राज्या है जहां पर सिर्फ 17 पर स्क्राइब किलोमेटर में 17 लोग आते हैं समझाया तो यहां पर देखे यह देखो उत्तर परदेश का जो एरिया है वो कितना बड़ा है ठीक है और यहां पर देखो बिहार इतना सा है बिहार इतना सा है उत्तर परदेश का एरिया देखो कितना है समझाया आप लोगं को हाँ चलिए जी ये कोशन बहुत बार पेपर में आया है ये कोशन मतलब पेपर में बहुत बार आया है बिहार को एक अलग राज्या गोशित किया गया था कब हाँ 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 बताइए बिहार को कब किया गया था तो यह क्विश्ट बताईए जी क्या है बिहार का गठन पिहार को इंडिपेंडनेंट एंडिया की स्टेट घोशिद कप किया गया था 1912 में गोशिद किया पाकिस्तान कब बना था 1947 में बंगलादेश कब बना था 1971 में यह थोड़े से कोशन है जो आपको कन्फ्यूज करते हैं पेपर में अंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा अब आपको एक चीज और बताता हूं क्या कि जब हमारी बेंगॉल पार्टिशन होना था 1905 में गोशित किय दिया था उस रहीं पे जो किंग आये थे जॉर्ज फिफ्ट जॉर्ज फिफ्ट वॉजज फिफ्ट वॉजज था किंग एंड दा वाइफ उनकी वाइफ आई थी कुई मैरी हमारे देश में तब हमने जनगन मन गाया था उनके लिए तो वह बहुत ज़्यादा खुश हुए उनसे किया और यह एक यसने किया था डेट तो पेपर में यह उनली का प्याइब औस अघुकल कर था को बूशता अनौस कब वुदा था तो 11 लिखेंगे और होगे तो यह ध्यान रखना है भाई आपको समझाया यह गड़बड नहीं करने प्रमें तो इसमें प्मी अप्षिन बनेगा Centius राउजञ पिकितल सु चलिए अगला बताई मैं अगला बताईए फटावर अंसर क्या बनेगा इसका शावाष मेरे चीते क्योंकि चीटा भी पीता है चलिए कोशेन है नहीं मेरा चीटा पढ़ता है matamorphic rock जो है वो क्या है यह geschल मैटव क्रांख रॉक जो है वो कौन सी है अब क्या होता है कि हमारी volcanoes वगैरा होते हैंperson उजाते हैं चीक है मैगमा निकलता है पहले रॉक्स कौन सी बनती है आपकी इग्नियस रॉक्स बनती है मतलब मैगमा ऐसे फैल जाता है फिर मैगमा जो होता है वह आपके से क्रिस्टल बनने लग जाते हैं तो इस इस कॉल्ड सेडिमेंट्री अव साधी चटानी जिसे आप कहते हैं फिर बनता है भाई इसकी उपर हवा हवा पानी संलाइट हीट कुछ भी एफ्ट पड़ता है तब जाके आपकी क्या बनती है रॉक्स मैटामॉर्फिक रॉक बनती ह में से कौन सी है तो डैट त्य श्रक शेट अपर मेटामॉर्फिक रॉक में से कौन सी है तो डेट इस असलेट इस में पर लोगयों पर चुरक अंसर इसमें आप बने इस क्या से ाप्श्न बने अपर केब कर सेंडिमेंट्री रॉक्स कि सेडिमेंटरी रॉक कहते हैं और सेडिमेंटरी रॉक अफसादी चटाने जू होते हैं यहां से ही आपका ओएल नैच्रल गयस बगएरा सब कुछ यहां से निकलता है ठीक है लेकिन जो स्लेट है आपका स्लेट यह आपका मेटामॉर्फिक रॉच का ऊंसेप्ट है समझा है समझाए आप लोगं को सेडिमेंटरी है भाई यह ओप्षिन बनेगा राइट अंसर, क्लियर होगा आप लोगं को तो अंसर इसमें देखे जी क्या होगा कि इसमें क्या होता है जो शेल गैस होती है यह आपकी सेडिमेंटरी है लेकिन मैटमॉर्फिजम किस तरह से बढ़ रहा है इस त तरीखे से मैटमॉर्फिजम आपका बढ़ता चला झा रहा है और यहां पर देखो यह पत्थर अपने घरों मेंभी देखा होगा पत्थर जो फॉर्ष पे लगा होता है समझाया आप लोगं को हाँ है ठीक है हाँ यह आगे आगे आपके वो डिस्टरबिंग फैक्टर सर यह कर देना सर वो कर देना सर हम नोट्स नहीं बनाएंगे बस आप पढ़ाते चले जाओ सर आप जो कोशन देते हो वो भी आप कॉपी में लिखके दे दो सर आप जो किसने डिस्कवर किया था बताइए जी बताइए बताइए फट फट शाबाश डिया ने को डिस्कवर किसने किया था डिया ने को डिस्कवर किसने किया था इसमें सारे नाम इंपॉर्टेंट हैं सारे के सारे नाम इंपॉर्टेंट है तो बताइए जी हां बताइए जी बता पहले मैं आपको दिखाता हूं इमेज तो इन्हों ने देखो किस तरीके से ऐसे स्टॉक्चर को डिस्कस किया था वाट्सन क्रिक ने क्लियर इस तरीके से डिन इस डबल हेलिकल स्टॉक्चर डिन यह मैंने पिच्चर भी अपने पेड़ गोर्स में भी लगाई थी ठीक है तो एडिनिन थाइमिन साइटोसिन गवानिन और यह जो बॉन्ड होते हैं दे आर कॉल हाइडोजन बॉन्ड डबल हेलिकल स्टॉक्चर होता है यह इस तरीके से इन्होंने दर्शाया था क्लियर किसने डैडिजा वाट्सन एंड क्रिक ने तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका भी इनको बोला जाता है ठीक है फिर आपका आगया जोहैंसन जोहैंसन ने बताया था जीनवर्ड के से बतायाथ हरग हर गोबिंद-कुराना यह इनका नाम किस के साथ जुरता है हर गोबिं-कुराना का इन्हों ने च another code के बारे में बात करी थी और इन्हों ने बताया था PROUTEIN SINKSYS के बारे में बताया था ठीक है की प्रोटीन कैसे बनता है क्लीर होगे आप लोगों पूछे जाते हैं DNA से RNA बनने के प्रोसेस को आप क्या कहते हैं ट्रांस्क्रिप्शन कहा जाता है ट्रांस्क्रिप्शन क्लियर RNA से प्रोटीन बनने के प्रोसेस को आप क्या कहते हैं ट्रांसलेशन क्या कहते हैं ट्रांसलेशन कहा जाता है चीक है सो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका ए ऑप्षिन बनेगा राइट अंसर वॉट्संड एंड क्रिक इस दा राइट अंसर यहां रामू भाईया राम पटेल जी बिल्कुल सही कह रहे हो आप लोग बिल्कुल नाइटोजन बढ़ जाता है पी प्लांट से नाइटोजन वाला प्लांट है आप मेरे पेड कोर्स वाले यूजर लग रहे हैं तभी आपको इतनी चीज़े पता हैं कि राम पटेल राम पटेल पढ़ लो बहुत बढ़िया अच्छे से पढ़ रहे हो अप लो और आपने बहुत अच्छे से अंसर दे रहे हो मुझे लग रहा है शायद आपको इतनी जो बाते पता है ना आपने मेरे पेड कोर से सब रट लिया है चलिए अगला बताईए बॉडी का टेंपरेचर रेगुलेट किया जाता है तो कोशन यहां पर यह है कि बॉडी का टेंपरेचर इन में से कौन सा पार्ट जो है आपका रेगुलेट करता है बताईए जी बताईए बॉडी का टेंपरेचर का पार्ट जो है आपका कौन सा रेगुलेट करता है बिलक को हम क्या कहते है thermostat thermostat बोला याता है समझाया yes thermostat is the correct answer thermostat is the right answer clear जी बी option बनेगा right answer बी option is the right answer hypothalmas चीक है और temperature hypothalmas thermostat बोलते हैं hypothalmas क्या करता है कि जितनी भी हमारी organs के अंदर जितने के जितने भी हमारी body के अंदर kormones निकलते हैं pituitary gland से पियुष ग्रन्थी से master ग्रन्थी से तो वो सारे hypothalmas से होके निकलते हैं ठीक है hypothalmas जो है आपका sorry hypothalmas से जितने पिटईट्री gland से होके निकलते हैं सही बोला मैंने hypothalmas जो है आपका hunger control center भी है और ये आपका thrust प्यास वाला center भी है ठीक है तो answer इसमें क्या बनेगा बी option बनेगा थेलमस जो है आपका ये hypothalamus के बाद वाला हिस्सा होता है थेलमस को आप क्या कहते है heat and cold center but that is not related with the body temperature body temperature के साथ hypothalamus समद्धित है clear cerebellum के अगर मैं बात करता हूं cerebellum cerebellum को हम क्या कहते है little brain कहते है छोटा दिमाग कहते है ठीक है और यहां पे body के अंदर सबसे ज़्यादा alcohol जो है cerebellum की उपर effect करती है क्योंकि cerebellum जो है सीधा खड़ा रहने में आपको help करता है अगर मैं ऐसे घड़ा हूं ऐसे घड़ा हूं तो मुझे help कौन कर रहा है brain का part that is cerebellum अब जब वह जूलता चला जाता है जूलता चला जाता है वह कौन करता है cerebellum में effect हो जाती है alcohol clear यह आपको याद रखनी है ठीक है जी आप लोगों को समझ आ गया और उसके बार लिखाव मैडूला अबलॉंग्टा जो है यह आपका जितनी भी involuntary action होते हैं हमारी बॉड़ी के अंदर involuntary action का मतलब क्या आता है खांसी छीगना कफिंग स्नीजिंग पलक जपकना ठीक है और दिल का काम हाट का काम सारा मैडूला ब्लॉंग्टा काम करता है रेस्पिरिशन ठीक है सांस लेना वो सारा मैडूला ब्लॉंग्टा के अंदर आता है अंसर इसमें क्या बनेगा आपका बी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर हाइपो थैलमस सो बॉड़ी टेंपरेचर रेगुलिशन इस तरीके से चलती है जो कौन करता है आपका हाइपो थ को इंटर जो होती है यह क्या करती है अंसर बताएं मोंटर का क्या होता है नेक्र चलाने के लिए पफले बटन आपने दबा तो लॉसके अंदर लेक dryPor यो सतराट कर दिया पहले आपने लेक्रिक क्णा करना इंचांट सब्म उहां लेक्रिट एनरज़ी टो 1202 पैदा कौन करता है आपका C option that is electric motor is the right answer समझाए आप लोगों को answer इसमें C option बननाएगा right answer एक चीज मैं बता हूँ आपको मैं आपको चीज बताता हूँ काफी बच्चे मतलब इस questions के परह होके थोड़ी सी बात बताऊंगा अभी बच्चे ने काफी बच्चे कहते हैं कि सर आप ठकते नहीं हो आप क्या करते हो देखें मैं बहुत healthy खाता हूं बहुत ज्यादा healthy खाता हूं ठीक है मतलब मैं fat वाली चीज़ें नहीं खाता वह अलग तसके खाता है कि थोड़ा सा मेरा काम ऐसा चल रहा है ठीक है वो इसलिए को कि मैं बैठ के काम बहुत करता हूं पड़ या भी बहत करता हूं ऐसा नहीं है ये काने में बहुत करता हूं उसके खाना चाहिए जो डिन यह चाहिए है less आपका अच्छा होना चाहिए आप थोड़ी बहुत भी एक्साइज कर रहे हो वाकिंग कर रहे हो आप बहुत रिचार्ज फिल करोगे मेडिटेट करो ठीक है मेडिटेट नहीं कर सकते एक्साइज करो आपकी बॉड़ी खुलनी चाहिए औक्सीजन प्रॉपर तरीके से पहुंचनी चाहिए आपके ब्रेन में क्या होता है कि जब आप पढ़ाई करते हो आपकी ब्रेन के अंदर ऑक्सीजन कम चली जाती है के लिए अगर आप पढ़ भी रहे हो ना मैं सिर्फ यह कोंगा आप आदा घंटा वॉक कर लो नहीं आदा घंटा एक्साइज कर लो जो मर्जी करो ठीक है बत अपने बॉड़ी को थोड़ा बहुत इदर उदर चलो चलते रहने से क्या होगा आपकी बॉड़ी के अंदर जो करनी होता काम भी करो और उतनी पॉजिटीवीटी से करो पॉजिटीविटी रहे गी आपके मंन में काम में सब चीजे अच्छी होईग गे सब जहान अच्छा लगने वाला है आपको थे टिक है तो इसी लिए पढ़ते रो कि समझाया या अप लोगों को समझ आया आप लोगों को हाँ चलिए जी तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका सी ऑप्षिन बनेगा राइट अंसर तो इस अलेक्टिक मोटर वकिंग आपको पढ़ने की जुरुत नहीं है चलिए जी अगला बताईए चलिए जी अगला बताईए अल्ट्रासाउंड वες तो ज्वल krijn और नौट यू ज्व जो हैैं हहं ओल्ट्रासाउंड वेव जो है किस चीज़ के लिए नहीं यूज होता अब कोशें यहां पे ध्यान रखिए जो अल्टरा साउंड वेव्ज होती है इनकी क्या होती है इनकी जो फ्रिकेंसी होती है वह ग्रेटर देन 20,000 हर्ड्स होती है 20,000 हर्ड्स से ज्यादा ठीक है अल्टरा साउंड तरंगों की इतनी भाई फ्रिकेंसी होती है अब यहां पे जो बैट है चमगादर यह क्या करता है अब इसमें क्या होता है कि जो चमगादर है वो शिकार के पास जो है आपकी ऐसे अल्टरा साउंड वेव मारेगा जैसी वो म दूसरा है depth of the sea bed by ship यहां पे भी यूज होती है sonar method sound navigation and range sound navigation and range इसमें चीज़ यूज होती है ठीक है उसके बाद लिखा हुआ है आपका उसके बाद लिखा हुआ है तू डाइग्नोज डिफेक्ट डाइग्नोज डिफेक्ट डिफेक्ट इन इंटरनल और्गन्स ऑफ दूमन Space ये गलत है ये गलत है क्के इसके अंदर हम क्या use करते हैं radar इसके अंदर क्या use करते हैं ऐरो प्लाइन को यह गहारा करने के अतर रिड़ार रेडियो एंगल section and range यह आपको ध्यान रखना है आनसर इसमें आपका ड्यूप्शन बने मगा कि यास डी ऑप्ष्शन बनेगा राइट अंसर किलर हो गया आप लोगों को तो इसमें डी ऑप्ष्ण बनेगा करेक्ट अंसर काफी लोगों को नीद आने लगए है तो आप भाग सकते हैं जलदी जलदी बागिए और क्लास में आने के ज़रुत नहीं है ठीक है के लिए आपका एनिमल सेल के अंदर के लिए आपकी बॉड़ी के अंदर जो है वो कौन सा ओर्गन होता है एक सेल सांस कहां से लेता है एक सेल जो है वो सांस कहां से लेता है वो लेता है Mitochondria से, कहां से, Mitochondria is the correct answer, Mitochondria को आप powerhouse of the cell भी कहते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ATP molecule बनते हैं, Adenosin, Tri-Phosphate, Mitochondria के अंदर DNA भी होता है, Mitochondria को आप cellular respiration का center भी है, so answer is B option, ribosome के अगर मैं बात करता हूँ, तो ribosome को आप क्या कहते है, protein factory of the cell कहा जाता है, protein factory of the cell, ribosome के अंदर होता है, RNA, यह आपको ध्यान रखना है, ठीक है, endoplasmic reticulum जो होता है, अंप्रधव्य जली का, दो तरीके की होती है, smooth endoplasmic reticulum, और rough endoplasmic reticulum, smooth वाला जो होता है, य lipid और fat, rough वाला बनाता है, protein, lysosome को क्या बोलते हैं, आतम घाती, जिसे हम क्या कहते है, suicidal bag of the cell, और इस process को हम क्या कहते है, autophagy, अपने आपको खतम करने वाला, चीक है, और intracellular digestion, cell के अंदर ही सब चीजों को खतम कर देता है, infection वगएरा को, इसलिए हम intracellular digestion भी इसको कहते हैं, समझाए आप लोगों को, so answer इसमें क्या बनेगा, जी आपका B option बनेगा, right answer, mitochondria is the correct answer, mitochondria, यह है जी देखो, इस तरीके से process चलता है, यह crystal formation है, ऐसे, ठीक है, crystal formation है, ATP synthesis होती है, inter-membrane space है, आपका यहाँ पे intracellular digestion होती है, DNA molecule यहाँ पे बनते हैं, तो इस तरीके से formation चलत ले जी, अगला बताइए, lipid मतलब fat होते हैं, lipids मतलब fat, बसा, जिसे आप कहते हैं, lipid मतलब fats, बसा जिसे आप कहते हैं, question बोलता है, इन में से fundamental duty जो है, कौन सी नहीं है, मौलिक कर्तव्य इन में से कौन सा नहीं है, मौलिक कर्तव्य जो है, article 51-A के अंदर लिखे गए है, 51-A के अंदर fundamental duty का concept लिखा गया है, जी आपका, not a fundamental duty पूछ रहे हैं, चीक है, USSR, Russia से हमने इसको borrow किया था, स्वान सिंग कमेटी की recommendation से, 42nd Amendment Act 1976 के according एड करी गई थी, 10 fundamental duty पहली बार एड करी थी, और 11 fundamental duty हमने, 86th Amendment Act 2002 में हमने एड किये था, तब जाके हमने इस चीज को एड किया, और जिसमें 6-14 साल के बच्चों को पढ़ाना parents की duty होती है, तुमी ने बता दिया, अब कोशन यहां पर यह है कि not a fundamental duty पूछ रहा है, तो पहला point देखे, to hold the sovereignty, protect the sovereignty, बिलकुल जी संप्रूप्दा को बनाए रखना और उसकी सुरक्षय करना, यह हमारी fundamental duty है, abolition of the titles except the military and academy, यह गलत है जी, यह आपका right to equality में आता है, अंडर article 18, जो आपका FR का part है, fundamental right का part है, तो यह आपका option गलत हो गया, to promote the harmony and brotherhood, भाइचारे को बढ़ाना, सर्वाब को बढ़ाना, यह भी आपकी fundamental duty है, respect करना, national flag की, national song की, सब चीजों की respect करना, यह भी आपका point सही है, तो answer इसमें क्या बनेगा, आपका, बाकी जो चीज़ें हमने discuss करी है, national anthem, flag हमने जो है, respect करनी है, देश कभी भी चाहिए, देश को कभी भी defend करने की जुरुवत पड़े, हमें जाना है, और हमारे जितने भी national freedom struggle में, जितने लोगों ने हमारे देश के लिए लड़े हैं, उनको उनकी चीज़ों से हमने inspire होके अपने देश की उन्नती करनी है, और defend करना है अपने देश को sovereignty, unity, brotherhood बगारा बना के रखना है, हमने rich culture को protect करके रखना है, भाईचारा बना के रखना है, और proper तरीके से lakes, forests, rivers इनको protect करके रखना है, और humanism, humanity के लिए काम करना है, public property को आपने बचाना है, और हमेशा जब भी आप काम करेगे, तो देश की भलाई के लिए आपको काम करना है, तो these are the fundamental duties, clear होगे आप लोगों को, तो ये आपको यद्यार रखना है, जल्दी से बताईए जी अगला question, शाबाश, पार्ट फौर के, पार्ट फौर जो किस लुए बच्चे ने बोला, पार्ट फौर ए के अंदर आता है, बाई वो, पार्ट फौर ए के अंदर आता है, fundamental duties, पार्ट फौर तो आपका किस के लिए है, directive principle के लिए, पार्ट फौर A is the fundamental duty, समझ आया, चलिये जी, चल्दी बताइए फटा-फट पर सोने वाला सोएगा पड़ने वाला पड़ेगा प्रेजिडेंट रूल जो है आपके कौनसे अर्टिकल में कौनसे अनुछेद में गिवन है हमारे देश के प्रेजिडेंट रूल को हम और क्या कहते हैं प्रेजिडेंट डूल को हम क्या कहते हैं State Emergency राज्या का अपात का लिंशीती और इसको और क्या कहते हैं मैं क्रेजिडेंट रूल स्टेट एमजनसी एंड वन मौर इस दियर कोंसिटेशन अधानिक एमजनसी भी इसको कहते हैं इसमें होता गया है अगर स्टेट जो है आपका ठीक डंग से काम ना करे तो गवर्णर जो होता है राष्ट्रपती को कहा के इस प्रेजडेंट डूल लगवा सकता है जा फिर क्या किया चलती-चलती सरकार में किसी सीम ने रिजाइन कर दिया तब भी आपका क्या हो गया कि अन छे महिने के बाद वो कितना एक्स्टेंड हो सकता है हमेशा छे महिने के बाद अगर एक्स्टेंड भी हो रहा है तो अगले छे मिने अगले छे मिने अगले छे मिने ऐसे चलता जाएगा कोशी यहां पर ध्यान सकिए पहली बार छे मिने में लगए अगर एक्स्टेंशन करन लगा था 1984 के टाइम पे ठीक है 1980s के टाइम पे लगा था तो उसमें क्या हुआ था पंजाब के अंदर एमर्जंसी चार से पांच साल तक चली गई थी ठीक है जब इंद्रा गांदी जी की डैथ हुई थी तो उसमें बहुत सरी चीजें इन्वॉल्ड थी सारी चीजें तो उस आपको amendment करनी पड़ेगी तीन साल से वह फिर als आधा मीना वता सोरी 6 मिनें बढ़ेगा 3.30 साल होगा अगर 3.30 साल में भी खत्म ना हुई तो आपको 6 मिनें आगे और बढ़ाना पड़ेगा तो उसके लिए फिर amendment करनी पड़ेगी तो इस तरीके से आप amendment कर करके आप आगे बढ़ सकते हैं तो लेकिन पूछेगा नहीं एक्जामिनर की हां कौन सी अमेंडमेंट हुई थी पंजाब गेस के अंदर कैसे क्या कुछ भी नहीं पूछेगा बड़ आपको एक लाइन पता होना चाहिए कि तीन साल के बाद अगर आपको एक्टेंशन करनी है तो अमेंडमेंट संशोधन करना जुरूरी है तो यह किस में लिखा हुआ है आर्टिकल 356 के अंदर जो है आपका प्रेजिडेंट डूल के बारे में लिखा गया है समझा है आप लोगों को येस तो उसके बाद जो है आपका 352 352 है नैशनल एमजनसी रा बाहरी से बाहर की जो कंट्री वो अग्रेसिव रखी है और एक लग सकता है आपका इंटर्नल डिस्टरबेंस के कारण इंटर्नल डिस्टरबेंस आंत्रिक अलस्तूलन चल रहा है तब भी हमारे देश में नैशनल एमजनसी लग सकती है आर्टिकल 360 जो है फाइनैशन एमज सब्सक्राइब नहीं हुआ 370 जो आपको पता था जम्मो कुष्मीर के लिए स्पैशल स्टेटस था यह हमने रद कर दिया खतम कर दिया है ठीक है समझा गया आप लोगों को येस अंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका यह ऑप्शन बनेगा डैट इस 356 प्रेजिटेंट लिया है dna 1984 तो है दक देखनें को मिल रहा है कि कितनी कितनी चीजी हमने 35 में कंट से लिएं तो यह सारी की सारी चीज़ें ऐसीं बताता है जो हमने बात करी कि गवर्णर राश्ट्रापती को बता देगा और राश्ट्रपती पर अपना क्लियर हो गया कि आम ड्रबीलियन वर्ड था पहले हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल यह जो वर्ड है इंटर्नल डिस्ट्रबेंस ठीक है अंत्रिक संतुलन यह अब जो चेंज हो गया है 44th amendment act 1978 के according change हो गया है किसके अंदर आम ड्रबीलियन सैन्ने विद्रो के अंदर समझ आया अब क्या है तीन कारणों से आपकी नैशनल बजनसी लगती है एक वार के कारण एक external aggression के कारण और एक आपका आम ड्रबीलियन के कारण इंटर्नल डिस्ट्रबेंस वर्ड हटा दिया गया है internal disturbance word हटा दिया गया है समझाया चलिए हाँ हाँ बिलकों सही कहा था जिससे बच्चे ने भी बोला था नाम ने में पढ़ पाया बट हाँ जिसने बोला वो सही बोला था armed rebellion is the correct one internal disturbance को 44 संशोधन के द्वारा हमने चेंज कर दिया था समझाया जै आपको yes हाँ बिल्कुल सही बोला आपने यह चीज द्यान रखिए यह हो गया अगला जलते हैं नेक्स्ट तो बता ये जिए अगला गोशन बताइए अगला बताईए जिफटा फट मैं बहुत खुश हूँ वैसे लो जो लाइव बारा सो बच्चा देखाए पीछे लाइव जो आता ना वह स्क्रीन वाले आते हैं कि जिसने स्क्रीन खोल रखी है और वह स्क्रीन नहीं आती जैसे काफी बच्चे मोबाइल से देखते ना तो वह लाइव में शो नहीं करता होता लेकिन बैक्ग्राउंड में चल रहा होता है मैं 100% कह रहा हूं आपको य बीस हजार बच्चा देख रहा है इस ट्राइम पर क्यूंकि यह क्लास इतनी इंपॉर्टेंट है वह उस बच्चे को भी पता है कि एक लास कितनी इंपॉर्टेंट है ठीक है तो फोकस होके पड़ो भाई मज़े से पड़ो जिंदगी का मज़ा सिर्फ पंड़े में हैं और आपको मैं बता देता हूं एक्जमपल 1H1 2H1 3H1 यह होते हैं आइसोटोप यह हाइड़ूजन के आइसोटोप है 1H1 जो है आपका प्रोटियम का है 2H1 जो है डूटिरियम का है 3H1 3Tm का है इसमें क्या होता है सेम आपका एलिमेंट होना चाहिए अटॉमिक नंबर सेम 1 1 1 अटॉमिक नंबर सेम लेकिन मास नंबर वो आपका डिफरेंट होना चाहिए तो यह होता है आपका आइसोटोप समझाया सो जिसमें क्या है सेम अटॉमिक नंबर है और मास नंब यह आपका a option बनेगा समझाया जी आप लोगं को a option बनेगा right answer same atomic number but different mass number one option is the correct one very very important question है अब यहाँ पर isotope है एक आपसे पूछा जाता है आइसो बार आइसो बार में क्या होता है mass number same होता है mass number same होता है एक होता है isotone जिसमें neutron same होते है neutron जो same होते हैं ठीक है neutron same होते हैं तो isotone बन जाता है so answer इसमें वहाई option बनेगा right answer समझाया आप लोगों को yes हमें matter नहीं करता कितना हो गया कितना नहीं हुआ वह matter नहीं करता कितने बच्चे आ रहे हैं कितने बच्चे नहीं आ मैंने हमेशा आपको एक चीज बात बोली है यह तो मेरे मुझे को खुश हो या तो मैं बता देता हूं कि हाँ इतने बच्चे देख रहे हैं ताकि आपको पता लगे कि यह 20,000 ही बच्चे जो बैठे देख रहे हैं यही कंपीट करेंगे एक्जाम में एक दूसरे को जो भी सी चल रहे हैं दिल्ली पुलिस वगएरा के सीपी वगएरा के तो मैंने कितने स्क्रींशॉट शेयर की हैं सर आपके एक्जाम में हर पेपर में कोश्चन आ रहा है हमने अच्छे से किया वह पता क्यों आते हैं क्योंकि वह बच्चा डंग से बढ़ रहा है और यही बच्चे क्लियर करते हैं जिस दिन रिजल्ट आएगा न कोई भी एक्जाम का रिजल्ट आएगा तो मैं आपको दिखाऊंगा स्क्रींशॉट्स जो इंस्ट्राग्राम पे टेलीग्राम पे मैं पोस्ट करता हूं उससे पता क्या होता है क्योंकि आपको एक एनरजी मिलनी चाहिए कि यार नहीं यह मेरे साथ ही पढ़ रहा था मेरे साथ पढ़ने में इसने एक्जाम क्लियर किया तो आपको भी पढ़ना है और आपको यह नहीं देखना कि कौन क्या है क्या नहीं है पढ़ते रोबस ठीक है यह देखो जी यह ही है अच्छा डूटीरियम है यहाँ पे 2H1 एक चलिए अगला देखिए शोला ग्रास लेंड शोला ग्रास लेंड जो है यह क्या है बताईए जी बताईए जी शोला ग्रास लेंड जो है कहां पर देखने को मिलते हैं शोला ग्रास लेंड जो है कहां पर देखने को मिलते हैं हाँ इंभे शोला फोरस्ट कहां पर दे मिलते हैं यह जो होते हैं एक्षर्य ट्रॉपइकल मौन्टेंफ इस रहे प्रेश छोती हैं यह इसम ट्रॉपिकल वैस्ट के दो कि आता हैं प्रेश हो गया आप लोगों को तो अंसर इसमें क्या बनेगा येस अंसर इसमें क्या बनेगा वन ऑप्शन इसकी कैपिटल है ठीक है और एक चीज़ आपको और बताता हूं अंडेमान निकोबार आइलेंड के अंदर एक जेल है घले जेल काले पानी की शजावली जेल होती थी उडेमान निकोबार में हिमालयज जो है आपकी यंघ फोल्ड मौंटेड है और अच्छा अमारे इंडिया में ओल्ड फोल्ड मौंटेड कोनसी है इसकी सबसी उची चोटी कोंसी है गुरू शिकल चाल्च स्थान में क्लियर होगे आप लोगों को यास इसमें क्या बनेगा यह फरेश वाटर परसेंटेज आफ के अंदर कितनी है इंडिया मतलब अर्थ की उपर जल ताजा मीठा पानी जल कितना फूरा इंडिया पूरा वर्ल्ड में 70 प्रक्रसेंट किया है पानी है उसमें से धाई परसेंट जो है आपका फ्रेश वाटर जो है जो है फ्रेश वाटर है 2.5 परसेंट 2.5 परसेंट आपका फ्रेश वाटर है आपको दिखाता हूं इमेज दिखाता हूं इसमें देखिए देखे फ्रेश वाटर कितना है आपका धाई परसेंट है अधर से लाइन जो है 0.9% है और oceans के अंदर कितना है 96.5% है आपका total global water ठीक है total global water अब यहाँ पे क्या है अब इसमें 2.5% को हमने आगे डिवाइड किया है fresh water में 2.5% worldwide है लेकिन इसको हमने 100% कैटागीरी में डालके इसको हमने डिवाइड किया क्या कि fresh water सबसे ज़्यादा कहाँ पे मिलता है glacier में जहाँ पर बरफ है उसके बाद groundwater में ठीक है इस तरीके से आपको देखने को मिलता है लेकिन जो surface के उपर मिलता है वो 1.2% मिलता है अब जो surface के ऊपर मिलता है हमें वो ground ice जो बरफ वगारा जम जाती है lakes में होता है फिर आपका atmosphere में देखने को मिलता है समझाये आप लो is in the glacier and ice caps this is super important question glacier or ice cap में देखने को मिलता है clear हो गया सो अंसर इसमें धाई परसेंट बनाएंगे राइट अंसर धाई परसेंट चलिए अगला बता ये अगला बता ये इसका अंसर बता ये फटा फट धाई परसेंट इस दा करेक्ट अंसर वुलर लेग जो है हमारे देश के अंदर जो है वुलर लेग जो है हमारे देश के है जिसके हम ले सकते हैं आइस कैप से ग्राउंड वाट जो है आपका बरफ वगएरा से जहां से पानी वगएरा आता है ठीक है एक्सेसिवल वन परसेंट है लेकिन परसेंटेज ऑफ फ्रेश वाटर कितनी है धाई परसेंटी है यह चीज दिया रखना चलिए इस कोशन का अं जो जाइलम के अंदर होती है जाइलम जो है वाटर करनक्टिंग डिशू होता है दिन के टाइम पे पानी जो है आपका मुवमेंट चलती है उसके पीछे मेजर ड्राइविंग फोर्स कौन सी है पर मुख ड्राइविंग फोर्स जो है बल इसमें से कौनता है कौन सा है कि जो कि खाई जी अगला कोशिन देखें जी क्या है जाइलम जो है आपका ड्राइविंग फोर्वर्ष बतानी है movement of water के लिए major driving force जो जाइलम की इन में से कौन सी है कि जो पाई आपका पानी को खीच लेता है तक है ठास्पीरेशन क्लिए आप लोगों को येस अंसर बनेंगा आपका बी बनेका गईघेटेशन जो होता है गटेशन क्या होता है पत्ते की अगर मैं बात करता हूं पत्त तो पते के जो होता है यहां से एगर पानी ऊड़ रहा है तो पूरा सर्फेस से उड़ता है पानी पूरे सर्फेस से उड़ता है पानी फोर्टो स्थीस्य प्रकास चाहिए सन्लाइट चाहिए chlorophyll चाहिए carbon dioxide चाहिए water चाहिए photosynthesis हो जाएगे glucose बन जाएगा ठीक है answer इसमें क्या बनेगा आपका B option बनेगा transpiration is the correct answer transpiration clear हो गया आप लोगों को तो यहां पर दिखिए जी क्या है आपका so यह one क्या है water absorbed by रूट दूसरा जो है आपका पानी इसमें travel किया तीसरे में क्या है transpiration के तुरू उड़ गया तो यह पानी travel किया रूट से ठीक है ऊपर की तरफ और यहां से पत्तों से पानी उड़ गया डैडिस कॉल्ड जो है transpiration की तुरू अब यहां पर जो चीज होती है यह पानी उपर जा रहा है रूट प्रेशर की तुरू यह कौन सा प्रसेस होता है आपका osmosis osmosis के तुरू उपर पानी जा रहा है clear यह आपको ध्यान रखना है next बदाए जी यह बड़ा important question है बड़ा कोशन है क्योंकि आज कल हमारे देश में पूरे वर्ल्ड के अंदर pollution pollution की बाते चलती रह रही है तो pollution का ही आपको concept समझाना है कि क्या है तो यहां पर pollution की बात चल रही है कि बताइए जी बताइए कि शाबाश अगला बताइए डैवलब नेशन के अंदर दो ऐसी सबसे ज़्यादा air pollution की गैसी हैं जो हमारे देश में किसी भी देश में डैवलब कंट्रीज के अंदर सबसे ज़्यादा खतरनाक हैं सबसे ज़्यादा खतरनाक इन में से कौन सी है जो recent study हमें पताती है तो बैं दो गैसी में कारवन ओ्रक्त हैं और आपकी यह मेंनेंजर प्लाइब निलते हैं और यह हमारी बड़ी के एंदर 200 time capacity है oxygen से ज्यादा हमारे blood के अंदर capacity oxygen करने की है oxygen carbon dioxide में सबसे ज्यादा oxygen combine करती है लेकिन oxygen से भी ज्यादा एक ऐसी gas है जो हमारे blood के अंदर hemoglobin के साथ globin part के साथ combine कर सकती है that is the carbon monoxide this is very important clear 200 time capacity है और दूसरा बात है यहां पर ozone ozone जो है आपका pollution करती है क्योंकि मैंने आपको बताया था दो चीज़े होती है एक होता है और एक होता है आपका bad ozone good ozone और bad ozone में डिफरेंस क्या होता है good ozone जो है आपकी कहां पर होती है स्टेटोस्वेर समताब मंडल में लेकिन जो bad ozone है यह कहां पर होती है ट्रॉपस्वेर में शौब मंडल में जितना भी pollution उपर से जाता है हमारे दर्ती से उठत के उपर जाता है वह ट्रॉपस्वेर में आके जम जाता है जिसके कारण जो है साथ घ्रिंघंट ग्रिंफट एफेक्ट और यक lush Tea होता है हमारा इंटमौस्वेर पूरा गरम हो जाता है और डे पैड हो से यह जितने भी नेटरी चीजये होती है यहां से दåउन से मिलती है तबी क्या होता कि कहते थे पहली बारिश में नहाना नहीं चाहिए तका निए क्या है आपकी बैडोजोंट जितने भी सलफषर नाइ्टरस कमपॉंड है वो सारे के सारे धर्ती में आ जाएंगे उतर के क्योंकि तभी हम क्या कहते हैं acid rain का concept आप कहते हैं acid rain acid rain में दो चीज़े होती है आपकी sulfur oxide dioxide और nitrogen dioxide होता है clear तो answer इसमें क्या बनेगा आपका बी option बनेगा right answer clear होगे आप लोगों को समझ आ रहा है आप लोगों को ठीक है answer इसमें B option बनेगा correct answer B option तो next बताईए जी क्या बनेगा अगला कोशन बताईए जी क्या बनेगा salaries and allowanceants जो है आपके high court के जजिस के यह किसके वेतन जो है यह बत्ते जो होते हैं कहां पे चार्ज किये जाते हैं बताइए जी बताइए जो होती है जजिस के हाई कोट के जहां से समझना है यहां पर वड़ क्या हुआ है हाई कोट की जजिस की सेलरी ठीक है यह कहां से मिलती है यह मिलती है आपको इसमें बुम बनेगा क्रेक्ट एक चीज आपको याद रखने है क्या यहां पर ऑफ इंडिया भारत की संचित नीदी इसमें क्या होता है इसमें आपके चितने भी सूप्रीम कोट के जजिस होते हैं सैलरी पैंशन वगारा है यहां से मिलती है is ज्वासीए हाइब वाले मिलती है थे से मिलती है लेकिन हाइब को मिलती है फंड और इंडिया से मिलती है चाही से आप लोगों को आगे आगे एक और कोशन याद रखना है हाई कोट जो है एक हाई कोट दो या दो से राज्यों से ज़्यादा हो सकती है किसी भी जैसे पंजाब और हर्यान हाई कोट बहुत सारी स्टेट्स की और भी है ऐसे कॉमन है साथमा संशोधन हुआ था सेवन्थ अमेंडमेंट एक नाइटिन फिफ्टी सिक्स जिसमें बोलते हैं कि एक राज्य की कॉमन हाई कोट हो सकती है एक से ज़्यादा राज्यों की कॉमन हाई कोट हो सकती है पच्चिस हाई कोट है अभी हमारे देश के अंदर और एक union territory जहां पर पहली आपकी क्या बनी थी that is high court बनी थी that is the Delhi 1966 में high court बनी थी दिल्ली के अंदर clear होगे आप लोगों को तो answer इसमें क्या बनेगा आपका B option बनेगा अब यहाँ पर क्या होता है दो चीज़े आपको याद रखनी है एक होता है consolidated fund of India बारत की संचित निदी एक होता है आपका contingency fund of India अक्समिक्ता निदी जो emergency के लिए use करते है consolidated fund of India का article 266 होता है हमारा normal जितना भी normal business होता है देश का पैसा आता है पैसा हम लगाते हैं वो consolidated fund of India में लिखा जाता है यहाँ पर normal पैसे आते हैं लेकिन emergency के लिए यहाँ पर emergency में पैसा रखा होता है contingency fund होता है 267 में लिखा होता है यह 500 क्रोड रुपया यहाँ पर पढ़ा रहता है जो किसके अंडर होता है प्रेजिडेंट के प्रेजिडेंट कभी भी चाहें इस पैसे को कैसे भी यहाँ से पूछना पड़ेगा पार्लेमेंट से पूछना पड़ेगा समझाया तो यह आपके फेक्टर है यह आपको याद रखने हैं क्लियर हो गए आप लोगों को तो अंसर इसमें बी ऑप्षिन बनेगा राइट अंसर तो अंसलिडेटिट फंट ऑफ ता स्टेट सूपर इंपॉर्डटन कोशन आ यह वाला फटा फटा अंसर बताएं इसका कि बताईए जी यह वाला कोशन बहुत बहुत इंपॉर्डट है कोशन द्याँ से समझे क्या कहता है हमारा जो है पार्टीशन अव बैंगॉल हुआ था ठीक है बंगाल बिवाजन की बात चली थी बैंगाल बिवाजन जो है आपका अनॉंस कब किया गया था कि हां हमने इसको decision किया था कि हम इसको बिवाजन करेंगे ध्यां से समझे जब बिवाजन की बात हुई थी तो अलग थी पास एक्ट तब हुआ था और cancel भी कर दिया गया था ये तीनों चीज़े different आती हैं देखे जी जो पहले अनौस किया गया था वो 19 जुलाई को किया था 19 जुलाई 1905 को अनौस किया गया था 16 अक्तूबर 1905 को बेंगाल partition हुआ था 1911 में इन्होंने cancel कर दिया था समझ आया सो अनौस पूछ रहा है तो अंसर इसमें क्या बनेगा बी option बनेगा बंगाल बिवाजन के साथ लौड करजन जो है वो आपके संबंदित हैं लौड करजन तो अंसर इसमें क्या बनेगा बी option बनेगा सी option घर से टिक मत कर देना क्योंकि यहां पर पूछा है भाई अनौस कब किया था ठीक है गोशना कब करी गई थी तो अंसर इसमें क्या बनेगा बी option बनेगा समझ आया अनौस पूछा है मैं बार-बार कह रहा हूं बेंगाल partition हुआ कब था 16 अक्तूबर को खतम कब किया गया था 1911 में अनौस कब किया गया था 19 जुलाई को किया गया था यह ध्यान रखना मैं बार-बार आपको कह रहा हूं गलती मत करना गलती होगी पेपर में आपको जिन लो हमारे देश को ही डिवाइड कर दिया था ठीक है मतलब डिवाइड रूल की बातें यहां पर स्टार्ट होगी थी आपकी बंगॉल से ही चलिए अगला बताइए अगला बताइए फटा फटा अंसर इसका जी बिल्कुल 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 शाबाश ऐसी बने रहो ऐसी पड़े रहो पड़े नहीं पढ़ते रहो ठीक है तब जागे कुछ होगा आपका एक्जाम क्लियर कर पाओगे बिल्कुल जी एक्जाम तभी क्लियर होगा अगर आप पढ़ रहे हो अच्छे से पढ़ रहे ह शाबाश चली जी इसका अंसर बताईए कोशन क्या गह रहा है 24th Amendment Act जो है आपका 1971 का है ठीक है हाँ 1971 का है और उसके बाद जो है amendments लिख रखी है कि इसमें यह बताना है कि आपका सही है या गलत है सही बताना है और गलत बताना है क्या है इसमें ठीक है तो पहले है 24th Amendment Act 1971 तो यह तो आपका बिल्कुल भी 24th Amendment Act 1971 को हुआ था यह बिल्कुल पॉइंट सही है जिसमें आपका बोला गया था कि पार्लेमेंट के पास पावर है संसत के पास पावर है अमेंड करने की किसी भी पार्ट को किसी भी चीज को अमेंड कर सकता है बिल्कुल जी ठीक है फिर उसके बाद लिखा हुआ है 31st Amendment Act 1973 यह भी आपका पॉइंट सही है इसमें क्या हुआ था हमारी जो लोकसभा की सीटे हैं 525 से कितनी कर दी गए थी 545 कर दी गए थी यह भी आपका option सही है यह दूसरा अमेंड मेंट एक 1985 यह भी आपका पॉइंट सही है 10th schedule दसमी अनिसूची एंटी डिफ्रेक्षन लॉओ दल बदलने की विरुद कानून यह पास किया गया था तो चारों की चारों स्टेटमेंट आपकी correct है तो इसका मतलब all are correctly paired सभी सारे के साथ सारे जुड़े हुए हैं सभी सारे साथ जुड़े हुए हैं तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका येस सी option बनेगा राइट अंसर सी की option बनेगा correct अंसर बन जाएगा ठीक है ओल आर दा correct अंसर चलिए जी अगला देखते हैं अगला बताईए फटा फट ठीक है अगला बताईए इसका अंसर क्या बनने वाला है यह कोशन बड़ा सिंपल सा है लेकिन पता है आप कोशन देखे छोड़ दोगे इतना सिंपल अगर आप पढ़ते हो समझ के पढ़ते हो तो आप उनस्रिस का लगा दोगए कैसे लगा दोगे मैं आपको बता देता हूं कैसे लगा दोगे तो Pửय लीडियार आपकट elephant रिजर्भी है और आपका नैशन पाक भी है यह है कहां पे के अंदर कहां पे के अंदर फीर हैं नचिक माँ पिसमीर में दिटिकरोट में राजस्थान में चाहाना कहां पर यह बाव्यूद तो आपके जैसा बेवकुफ कोई नहीं होगा क्योंकि अगर अब भी नहीं लगा सकते हैं तो गलत है फिर तो अपका बढ़ना बेकार है अगर आपको जगा पता है यह सारी चीज़े पता है कहां कहां पर तो लगा दो या सीधा साउट से नौर्थ की डिरेक्शन में लगाना एंपी के बाद ऊपर जाएंगे थोड़ा सा राजयसान आएगा ठीक है फिर बनेगा आपका तीसरा फिर बिल्कुल नौर्थ वाला हिस्सा डैडिस चम्मू कुश्मीर 1432 बनेगा तो इसमें क्या बनेगा आपका कि सी ऑप्शन बन जाएगा ठीक है हाँ 1432 शाबाश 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 चलिए यह बनेगा आपका सी ऑप्शन बनेगा चलिए अगला बताईए अगला कोश्चन है एजुकेशन वर्ड है जी ठीक है यह कौन सी अमेंडमेंडमेंट के अकॉर्डिंग हमने कंकरेंट में समवर्ती सूची में डाला था समवर्ती सूची में पहले क्या थे 47 सब्जक्ट होते थे समवर्ती सूची होता है सेंटर और स्टेड मिलके दोनों कानून बनाते हैं इस पे 47 सब्जक्ट थे अब इनके टोटल 52 सब्जक्ट हो गए हैं क्यूंकि हमने स्टेट लिस्ट से स स्टेट लिस्ट से पांच चीज़े उठाई और यह हमने कहां पर डाल दी आपकी कंकरेंट लिस्ट में तब जाके बावन होगी और स्टेट लिस्ट में पहले 66 सब्जक्ट होते थे अब कितने रहें 61 रहें और यह एडूकेशन वर्ड जो है यह पांच सब्जक्ट जो है पा सब्जक्ट जा लए थे और यह बहूंसे हैं दिखरण तब स्टेक्ट में बहुत आपको बताया है कौन कॉन से इड्यूकेशन बेकन मेसर के ऑर नहीं तरह णोब administration of justice administration of justice ठीक है और कौन सा वर्ड एड किया था येस protection of birds and animal protection of birds and animal ये वर्ड हमने एड किये थे ठीक है और ये 42 संशोधन के according हमने एड किये थे तो answer इसमें क्या बनेगा D option बनेगा 42 संशोधन को हम mini constitution of India भी कहते हैं 44 संशोधन में आपको बता दिया था मुराजी दिसाई जी के टाइम पर पास हुआ था राइट व प्रपर्टी को लीगल राइट इन्होंने बनाया था internal disturbance को आम डर्वीलिन वर्ड भी इन्होंने चेंज करवाया था clear होगे आप लोगों को तो तो इसमें क्या बनेगा जी आपका अंसर इसमें डी ऑप्षिन बनेगा डी ऑप्षिन इसाप करेक्ट अंसर तो यहां पर देखें जी युनल लिस्ट जो आपके जी आपके सेंटर और स्टेड मिलके कान बनाते हैं clear होगे आप लोगों को तो यह आपको याद रखना है नेक्स बताईए यह बड़ा इंपॉर्डन कोशन है यह इंट्रस्टिंग कोशन है बहुत इंट्रस्टिंग कोशन है यह न्यू और इंडिया सर्विसिज अंडर आर्टिकल 312 क्रेटेड बाई हूं बहुत इंपॉर्डन कोशन है इंट्रस्टिंग कोशन है यह गलती कहां से होती है वह मैं कि आपको बताऊंगा कि कहां पहां पर गलती करते हो आप है यह कि यह दै अखिल सेवां क lettuce कि आ deux कि आप किस में लिखा ही है कि इसे सब को पता यह इप अब क्या होता है यह ने आपको last marathon में भी बताया था all India services जो होती है वो आपके 312 में लिखके लेकिन इनका बिल स्टार्ट होता है वो कहां से स्टार्ट होता है राज्यसभा जब तक राज्यसभा नहीं चाहें तब तक all India services नहीं बन सकती राज्यसभा जो है दो बटा-3 majority से बिल पास करती है उसके में राज्यसभा भी लिखा हो और आपका पार्लेमेंट भी लिखा हो तो ऐसे कोशन में आपको राज्यसभा की ऊपर टिक करना होता है ठीक है अगर राज्यसभा नहीं आता तो अंसर बन जाता पार्लेमेंट क्योंकि बनाया किसने अल्टिमेटली किसने बनाया है पार्लेम बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट वान तो यह है जी आपका राजय सभा सचे सर्विसीज इंदा आर्टिकल 312 अच्छा चलो दो कोशन मैं बताता हूं फाद फादर ओफ ओल इंडिया सर्विसीज अखिल भारतिय सेवाओं के जनक किसे बोला जाता है बल्लबाई पटेल जी को ठीक है और आप मुझे कमेंट सेक्षन में लिखके बताएंगे ओल इंडिया सर्विसीज में कौन सी सेवाएं आती हैं कौन सी सेवाएं आती हैं यह आपको बताना है ओल इंडिया सर्विसीज में कौन सी सेवाएं आती हैं एक हिंट देता हूं आई एस ठीक है दो और आती ह वह आप comment section में लिखके बताएंगे नाम full form में लिखके बताएंगे comment section में अंसर नहीं दोगे लेकिन अपनी copy पर जरूर लिख लेड़ा जो all India services में तीन सेवाइं आती है वो तीन सेवाओं के नाम आपको लिखने आए चीक है चलिए अगला बताईए अगला बताईए फटफटछast दन्वाइस लेवल द्यूरिं दा टेक ऑफ प्लेस टेक ऑफ इसमें साउंड कितनी आती है यह आपको बताना है देहाएंगे इakने बेल साउंड आपकी जो साउंड होती है वो हंडड़ डैसिबल के पास होती है 105 के आसपास होती है तो हम इसको 100 टिक कर सकते हैं सो वन ऑप्शन बनेगा राइट अंसर ठीक है हाँ वन ऑप्शन बनेगा राइट अंसर बिल्कुल जी बिल्कुल 105 के आसपास आती है तो इसमें हम टि कितनी सुन सकते हैं 120-30 decibel तक हम अराम से सुन सकते हैं उसके बाद तो आपके कान के पड़ते फटेंगे ठीक है सो अंसर इसमें क्या बनेगा वन ऑप्शन बनेगा जी बिल्कुल वन ऑप्शन बनेगा करेक्ट अंसर इंडिया का मल्टी पर्पस प्रोजेक्ट इन में से कौन सा है इंडिया का मल्टी पर्पस प्रोजेक्ट जो है आपका इन में से कौन सा है इंडिया का मल्टी पर्पस प्रोजेक्ट पहला तो मैंने आपको बताई दिया था हीरागु डैम था हीरागु डैम महानदीर के उपर महाणनदी रिवर की उपर उडिशा में लेकिन यहां पे क्या है यहां पे स्पेलिंग मिस्ट्रेग यह थोड़ी सी इस इस दा बाखंड नंगल यह इस not बाख़ाण नंगल इस बाखला बाखडा नंगल स्पैलिंग मिस्ट्रीक होगी थी यहां पर थोड़ी सी ठीक है तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका वन ऑप्षिन बनेगा बाखडा नंगल इसदा करेक्ट अंसर 17 रिवर के उपर है जी हिमाचर परदेश में बिलास्पूर डिस्ट्रि जिसको आप यह कहते हैं भाणा बन्गाल का शोक वर्ड यूज़ किया जाता है दामोदर के लिए तुंगबरर की बात करता हूं तो हम धीवर यची आपको बताना है तुंग बद्रा रीवर के साथ ही एक डिस्टिक पढ़ता है करनाटक का जो इस साल 31 डिस्टिक गोशित गया गया है विजयनगर विजयनगर पढ़ता है चीक है विजयनगर किंडम भी थी वो भी ऐसे पूछ ले जाता है कि विजयनगर किंडम जो है किसके पास ही त बात करता हूं तो नागरजना सागर कहां पर है बाई कृष्णा रिवर की उपर है और आंद्रपरदेश में है ठीक है तो यह सारे फेक्टर आपको याद रखने हैं सो वन ऑप्शन क्या बनेगा राइट अंसर बनेगा समझाया आपको येस जिसे आप हम पी कहते हैं बताईए क्या बनेगा कोई भी टेक्स जो है आप ना तो लगा सकते हैं ना वसूल सकते हैं विदाउट एनी पर्मीशन किसकी पर्मीशन के भीना आपना टेक्स लगा सकते सकते हो ना वसूल कर सकते हो और इसमें कौन से आर्टिकल में लिखा गया है 265 में लिखा गया है 265 में अंसर इसमें क्या बनेगा D D option बनेगा correct answer Parliament is the right answer D option this is super important यार यह कोशन आप गलत कर सकते हो यह कोशन आप पक्का गलत कर सकते हो memory glands जो है वो किसकी modification है memory glands जो स्तन गरंतिया होती है यह आप जो है यह जो है किसकी modification होती है तो ध्यां रखना memory glands जो होती है यह दिखाता हूं पहले तो so memory gland is this one ठीक है so memory gland is this one यहां से आपका जो mother के अंदर जो milk आता है तो इस तरीके से gland से जो है प्रॉपर तरीके से milk देखने को मिलता है तो this is a lactiferous duct lacti word कि इसके लिए use होता है milk के लिए and this is the lactiferous sinus जो mother के अंदर होता है so this is super important part ठीक है लेकिन यह ध्यां रखना जो memory gland है यह होता क्या है यह आपका actually sebaceous gland होती है sebaceous gland यह modification sebaceous gland की sebaceous gland से sweat निकलता है sebum निकलता है clear हो गया sebum और sebaceous sebum और sweat निकलता है तो इसलिए इसका जो अंसर बनेगा वो बनेगा आपका बी option बनेगा समझाए आप लोगों को so this is super super important question of ocean sebaceous gland clear sebaceous gland कहते हैं यहां पे ध्यान से समझे क्या है यहां पर sweet को आप मेंबरी ग्लैंड को कहते हैं बट मोर्डिफिकेशन क्या हुआ जो है आपकी वह सीबेशिस ग्लैंड की ही मोडिफिकेशन है चीज़िक है दो है देखिए अगर अगर वाई ना आये न तो मुझे बता देना cell change कर देंगे लेकिन cell फूल है अभी बट कई बार होता है कि एकदम से गायब हो जाते हैं सेल पता भी नहीं लगता खुद को नहीं पता लगता चहल कितना जो है निकल रहा है अपना चार्ज निकाल रहा है तो answer इसमें क्या बनेगा भाई आपका बी आप्षिन बनेगा समझाए आप लोगों को Yes answer इसमें बी आप्षिन बनेगा करेक्ट एंसेर क्लियर हो गया जी आपको next चलते हैं अगला गोशन कोरम requirement इंदा राज्यसबा राज्यसबा के अंदर जो को खूरी होता है इसका मतलब क्या होता है कि आपको एक minimum number of lord चाहिए minimum number of people चाहिए अगर आपको सदन चलाना है अगर सदन के चलाना है तो minimum member of number चाहिए होता है और वह minimum member क weren't because of the house 근데 out of the house आपको चाहिए होता है अगर आपके पास इतने members हैं तो आप उसको quorum क्याते हैं और आपका सदन चलता है राज्य सभा के अंदर सीटे जो है वो 245 है लोग सभा के अंदर 543 है ठीक है तो अब एक चीज़ देखिए जी क्या होगा 245 का अगर आप एक वड़ा दस करेंगे 24.5 तो इसका मतलब 25 बन देखिए गा चीज़ है तो लोग सभा में 55 मेंबर हो जाएंगे कोरम में और यहां पर 25 तो अंसर इसमें क्या बनेगा वन ऑप्शन बनेगा राइट अंसर यस वन टेंथ डैट इस 25 इस ता करेक्ट अंसर 25 अगला बताईए अगला बताईए फट अफट अंसर क्या बनेगा कोशन बोला है इंडियन क्निप्री में सविधान के अंदर न में कौन सी इसी जो आध के, प्राप्ठ नहीं करी कई गई इन में कौं सी भाशा है तो यह आपको बताना है नाös देखे जी भाषा की जो माननेता है पहले भाषाएं कितनी थी जब हमारा सविदान बना था 14 भाषा को माननेता थी फिर अब उसके बाद हमारी कितनी भाषाएं हो चुकी है 22 भाषाएं हो चुकी है 22 भाषाएं हो चुकी है क्लियर होगे आप लोगों को येस अब उसके बाद अमेंडमेंट हुई बहुत सारी अमेंडमेंट हुई बट आपको लास्ट अमेंडमेंडमेंट याद रख ले नहीं है जो लास्ट अमेंडमेंड हुई थी बहुत है आपको याद रखना है वैसे तो चौधा से पधर 15 से तीन एड़ करी गई फिर उसके बाद चार होई तो बाइस वाली याद करो कि बाइस जब हुई थी तब तो इसमें चार लैंगुरी ती वह लिख देता हूं यहां पे जैसे बोडो है मैथली है और दो तो यह थ तो यह चार भाशाओं को आपने एड़ किया था यह वाली अमेंडमेंड के कोडिंग 92nd के अकॉडिंग क्लियर हो गया सिंधी जो एड़ करी गई थी वो 21st अमेंडमेंड के अकॉडिंग एड़ करी थी 21 संशोधन के अनुसार एड़ करी थी जब 14 से 15 होई थी ना पंद्रवी लेंगोईज हमारी कौन सी थी सिंधी थी पंद्रवी लेंगोईज जो 21st अमेंडमेंड आक्ट 1967 के एकॉडिंग एड़ करी गई थी पार्सी भाशा को अभी माननेता नहीं मिली ऑफिशल लेंगोईज भे तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका डी ऑप्शन बनेगा येस डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट अंसर चलो मैं और भी बता देता हूं 15 यह होगी 16 17 और 18 भी बता देता हूं कि कौन सी तीन लेंगोईज आड़ करी थी 71st अमेंडमेंडमेंड अक्ट हुआ थ अंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा पार्सी इस दा करेक्ट अंसर पार्सी यह है बाई सारे की सारी आपकी ओफिशल लेंगोईज इस है क्लियर चलिए कोश्चन है बड़ा सिंपल कोश्चन है तो हां इंग्लिश नहीं है इंग्लिश नहीं है नामदाफ नैशनल पाँक कौन से राज्या में हैं नमदाफ नमधाफर नेन एंट्स नामधाफ हinek बोगिभा राश्रे उधान किस राज्या में स्थित है तो डिसजिंद अरुण परदेश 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 यह एक मॉलिंग नैशनल पार्ग भी है यह भी आपको दियान रखना है सिक्केम के अंदर जो है आपका कंचन जंगा नैशनल पार्ग है उत्तरा खंड में तो बहुत सारे हैं जैसे कि आपका बेली ओ फलार है ठीक है और यहां पे आपका जिम कॉर्बेट नैशनर पाँक है जिब कॉर्बेट नंदा debuted ठीक है वैल्य ओ फलार नीशन¹ पाँक है और पशु विहार और देवी गंगोत्री name पाँक यहां आपको मिलते हैं करनाटक के अंदर भी बहुत सा रहे हैं जैसे अंशी नैशनल पाक है बांदीपूर कुद्रे मुख तुदी जार्दा नैशनल पाक बानेर गाटा नागर होल तो वो करनाटक में है तो अंसर इसमें ए बी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर और नाचल यह अजयाकन नामडाफ नामडाफ नैशनल पाक टाइगर इजब भी है यह कहां पर अरनाचल परदेश में इंपोर्टन वान इन में से ऐसी कौन सी गरंथी है ग्लैंड्स हैं जो हमारी बॉड़ी में ग्रोथ हार्मोन को प्रद्यूस करती है व्रिधी हॉर्मोन का मतलब क्या होता है व्रिधी हॉर्मोन का मतलब होता है क्या कि जब हमारी बॉड़ी के अंदर ग्रोथ बढ़ती है जब हम आगे बढ़ हो था कि हमारी हाइट मीडियम रह जाए अगर हमारी हाइट जो समेटरोपिक हॉर्मन अगर हमारी बॉड़ी से बहुत ज्यादा निकल आए हाई अमाउंट में निकल आए तो उसको क्या कहा देते हैं जीजेंटिजम क्या देते हैं क्या कहते हैं जीजेंटिजम क्लियर हो गया अगर कम निकलाए तो उसको हम कैटे है बोनापन ड्वारफिजम और अगर जादा निकलाए प्लस जो ठोड़ी है जिसे हम कहते चिन चिन भी बाहर को निकलाए चिन पट्यूडद ठीक है तो उस चीज़ को आप क्या कहते हूँ एक्रोमिघली समझ आए आप लोगों को तो इस कोशन का अंसर क्या बनेगा आपका पिटूट्री ग्लैंड पिश गरंथी से यह स्टोमेटो ट्रॉपिक हॉर्मन निकलता है समस्ट इसको कहा जाता है क्लियर इसमें स्ट्व पर होती है वक्रक्षक के उपर और यहां से निकलता है और इंपिणै भी कहते हिन नमों से विलाया जाता है ये हॉर्मोन जो है इसमें किया होता है heart weed बढ़ जाती है pancreas agnesia mix gland कहते हैं insulin वगÈरा यहांसे निकलता है thyroid gland endocrine gland है neck के अंदर होती है thyrox С alongma निकलता है सारे आपको मैं बता तो उसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर के यहाँ बेजिए आपकी प्रित्री ग्लैंड इस अप्रित्र ग्लैंड इस अप्रूट्र क्लियर हो गया यह बड़ा इंपोर्ट है यह मैंने आपको जो अबी लास्ट मिने वीडियो डाली थी हमारे उसके अंदर पेड़ कोर् पीनल ग्लैंड पीनल ग्लैंड के बारे में बताया था यह हमारे स्लीपिंग पैटन को कंट्रोल करती है स्लीपिंग पैटन को स्लीपिंग पैटन का मतलब बता है क्या कि हमारा रेगुलेशन कितना गंटा हम सोते हैं हमारा शरीर हमारे जो कहते हैं कि इसी टाइम सोना है हमे एक indication देता है ठीक है तो वो हमारे sleeping pattern को penile gland control करती है penile gland सबसे smallest gland है हमारी body के अंदर gland की बात कर रहा हूँ यह चीज ध्यान रखना clear हो गया आप लोगो येस तो this is a important part clear हो गया चलिए जी next ये मैंने अभी आपको explanation में समझाया था अगर आप ढंक से सुन रहे हैं मेरे question को पढ़ रहे हैं ध्यान से पढ़ रहे हैं तब आपको यह answer पता लग जाएगा दिखें जिनको लगता है कि हमने बहुत ज़्यादा पढ़ लिया तो वो जा सारा seat का ही खेल है break bone fever किसे कहते हैं break bone fever कहते हैं किसको डेंगू को डेंगू को break bone fever कहते हैं डेंगू वाइरस एडिज एजिप्टी फैलाता है अभी मैंने आपको explanation में समझाया था देखने को औपको मिलता है African countries में अभी क्थे जब आफरीका वगयरे ट्रेंगर करते न तो आपको य chemo फीवर का injection लगवा के जाना जरूरी है जरूरी है ठीक है mandatory है तो यह हो सकता है वहाँ पर आपको कभी भी तो इसका जो injection होता है ना तक है तो ऑंसर में आपका डेंगू एज हो जाते हैं ये फिक्तर के सब्सक्राइब एंता ढ़िए शांडेटिंगू के अनदर एक चीज आपको बता देता हूं प्लेटए siitä मैं आपको बताए था बाकि यापको पता है कि आपका ब्पीध कम गया हैड़ और ढूने बोन्स के अंदर दर्द वोने लग जाएगा आपके ठीक है मसल जॉइंट पीन होने लग जाए वोमेट रैशी जोने लग जाएंगे बॉड़ी में यह सारे आपको देखने को मिलते हैं कि यह यह शाबाश कि बताइए अगला बताइए कोशन है अकबर नामा पुस्तक जो है वो किसने लिखी थी अकबर की औरे वाजिवा क्या बात है ठीक है दमन दिवू से भी पढ़ रहे हैं बच्चे शाबाश मज़ा गया करनाटक से भी पढ़ रहे हैं चलिए शाबाश यार मज़ा गया जम्मू से भी बच्चे पढ़ रहे हैं बैप पढ़ लो क्योंकि यही काम आना है एंड में जिंदगी में हमेशा पढ़ाई ही काम आएगी कहीं पर भी आप खड़ोगे अबुल फजल नहीं लिखी थी तो अंसर इसमें क्या बनेगा सी ऑप्षिन बनेगा आइने अकबरी और अकबर नामा पुस्तक इन्होंने लिखिया सी ऑप्षिन करेक्ट बन गया जहां पे बहुत सारे नाम और भी हैं जैसे अब्दुलकादर बदाउनी अब्दुलकादर अब्दुलरहीं खाने खाना अब्दुलरहीम खाने खाना ये क्या किया था तरकिष पर्शिल में बबरनामा को चेंश किया था दो ये लिकाए लिखी नेका घाल में इसको ेंज कर दिया था समझा है आप लोगं को औरे तेंक यू सो मज सो मज सो मज सो मज इतना प्यार देने के लिए अरवनाचल से भी वच्चा देख रहा हैं बिहार से बच्चा देख रहा है वेस बैंग उडिशा से तो देखती देखते हैं बहुत सारे बच्चे, I'm blessed कि आप मेरे student हो और इतनी दूर-दूर से आप पढ़ रहे हो, मैं अपने आपको बड़ा खुशनेसीब समझता हूँ, कि हाँ, इतने बच्चे पढ़ रहे हैं, और कहीं से किसी का selection होता है, दिल को बड़ी खुशी मिलती है, बच्चे पढ़ते रो, बस यही आपको मैं कहूंगा, यह मेरी भी दूआ है, कि आप selection हो जाए, कि ही भी हो जाए, किसी भी option बनेगा correct answer, अबुल फजल इजा right answer, c option बनेगा right one, यह देखे जी अकबर नामा अबुल फजल आई ने अकबरी वगएरा इन्होंने लिखी थी, चलिए जी, अगला देखिए, अगला कोशन है, अब एक चीज़ मैं आपको बढ़ता हूं, अब मत बोलो, कि मैं यहां से हू मैं यहां से हूं, मैं end में पूछ लूँगा, आप कहां कहां से हैं, अभी थोड़ा सा focus करो, पढ़ाई के उपर, इन चीज़ों में मत जाओ, पढ़ाई के उपर focus रखना ज़रूरी है, क्योंकि आदा एगंटा हम class over देखते हैं, कि अगर हमारी continue होती है, ठीक है, तो मैं पक्का पूछूँगा, कहां कहां से हो, मैं सब के नाम भी लूँगा, ठीक है, कि आप अगर कहां से हो, अभी पढ़ लो, अभी पढ़ लो पहले, ठीक है, चलिजी, तो अगला question देखे जी क्या है, तेभागा movement जो है, 1946 के अंदर होई थी, यह जो है movement, तेभागा movement जो ह लिए यह Bengal में हुई थी, क्योंकि आपको पता है कि जब अंदोलन हुए थे, tribal movements बहुत सारी हुए थी, पेजन movements बहुत सारी हुए थी, देश को आजाद कराने की movements बहुत सारी हुए थी, तो Bengal में भी यह तेभागा movement देखने को आपको मिली थी, तो answer इसमें क्या बनेगा, आ text, अगला बताईए, sport producing plant is, sport को कौन produce करता है, sport producing plant is, इन में से sport कौन produce करता है, sports को produce करने वाला, बिल्कुल, बिल्कुल, हम, इसमें से कौन सा है, देखें, इस sport जो होते हैं, जिससे आप कहते हैं, black bread mold कहते हैं, black bread mold, इन के उपर sport produce होते हैं, तो answer तो आपका क्या बन गया, आपका, डी option बन गया, पहली बात तो, इसका नाम दूसरा paper में कई बार आ जाता है, ठीक है, that is called rhizopus, rhizopus, yes, stolonifer, इसका scientific name कई बार paper में वो डाल देता है, इस तरीके से, तो यह चीज द्यान रखना, ठीक है, rhizopus, stolonifer, इसको कहते हैं, अधरवाइस, इसको black bread mold के नाम से भी जाना जाता है, आंसर इसमें D option बनेगा, नहीं नहीं, sports नहीं, वहाँ पर नहीं, so D option बनेगा, D option बनेगा, ठीक है, बिल्कुल, चलिए जी आगे चले, चले आगे बड़े, चलते आगे, next है जी, यह देखो, sport NGO sports, यह देखो, कहां पर आइजोड होता है, देखा, जो मैंने आपको बताया था, पुरेंजियो मतलब sports producing, तो इस इस राइजोड पस टोल निफेर, ब्रेट के उपर, फूदी जो लग जाती है, ब्लैक ब्रेट इसको कहते हैं, ब्लैक ब्रेट उपर आपका काला काला सी आगी है, तो ये ही आपका sports producing होते हैं, नेक्स बताईए, वाइल अपॉइंटिंग दा प्राइम निस्टर, दा प्रेजिजिटन स्लेक्ट, इस इस सूपर इंपॉर्डटन, एक्स्प्रेनेशन नहीं ध्यान रखने, ये स्टेटमेंट्स रो हैं, ये confuse करेंगी, आपको कैसे confuse करेंगी ध्यान रखना, वाइल अपॉइंटिंग दा प्राइम निस्टर, दा प्रेजिजिज़न स्लेक्ट, राष्टरपति जब स्लेक्ट करते हैं, प्राइम मिनिस्टर को किसको स्लेक्ट करते हैं, ध्यान से समगना, मिलीडर आपस की यहां पर जीती होई में तो मेरे साथ सब्सक्राइब और आप मतलइ किहाँ मैंहीं बिज़िपी से वी लोंगरते हूं तो मेरे साथ काथ पार्टि जुड़ी है और पार्टी जुड़ी है तो वह अलाइंस बनाके नहीं गलत यह भी अलाइंस नंबर आप आपको नंबर चाहिए गें मतलब नंबर से है नंबर उखने में नंबर अगर जादा है आपके पास तो आपके जो है आप प्राइम meanरें मेंट कर सकते हैं जिसके पास उलाइंस जो है आपकी पर्टी की मिंशाभू जादा होंगे अनदर लोग होगी वही जीतेगा बाहर मैटर नहीं करता कि आपके पस अलाइंस है क्या है क्या नहीं है मेजोर्ती मैटर करती है पहुमत डिपकर रिपर है तो इसमें क्या बनेगा आपका सी ऑप्शन बनेगा थोड़ा सा कन्फ्यूजिंग कोश्चन है यह आपको ध्यां रखना ठीक है ध्यां रखिए तो उसमें क्या बने आपका सी ऑप्शन बनेका कर्एक्ट सब्स्सक्वरूबं सल एंगे रहें जो है आपके प्लांटि कें अंधा स्टोव रहते हैं वो कौन सीं फ़रूर होते हैं वह वो स्टोड़ होते हैं कि की form में स्टार्च दा correct answer answer इसमें B option बनेगा right answer maltose जो होता है जिसे आप क्या कहते हैं malt sugar लाइकोजन जो होता है ये होता है reserve energy आपकी और मैंने आपको बताया था कहां पर होती है muscles में और liver में store होती है ये glucose जो होता है आपका instant source of energy होता है तुरंत उर्जा का सत्रोत अंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका येस बी ऑप्षिन बनेगा स्टार्च इस अ करेक्ट अंसर स्टार्च स्टार्च इस अ करेक्ट अंसर कि श्टार्च स्टोरेज इंद पोटैटो न्ट और मैंने आपको बताय था कि स्टार्च को find out करने के Pump time Coach अंसरो Sag आयोडीन आयोडीन टेस्ट होता है स्टार्च को find out करने के लिए ये भी मैंने आपको बताया था ठिक है चलिए जी अगला कोशन बताईए ये कोशन आपने पढ़ा होगा सुना होगा लेकिन आप गलत कर सकते हैं ध्यान से समझे कोशन को कोशन बोलता है सबसिड्री अलाइंस साइक संदी पढ़ो पहले कोशन को फिर मैं आपको बताता हूं इसका कॉंसेप्ट क्या है कोशन क्या कहता है सबसिड्री अलाइंस था साइक संदी ये किसने स्टार्ट किया था लौड वैलेस लेने कब स्टार्ट किया था सेवंटी नाइंटी एट में पहली स्टेट जो कैप्चर करी थी साइक संदी के अंदर वो हैद्राबाद थी लेकिन कोशन क्या पूछ रहा है कि हैद्राबाद का निजाम कौन था जिसने ये संदी करी थी पहली बात तो साइक संदी का क्या था साइक संदी का काम ये था कि हम आपके हम आपके राज्या में रहेंगे ठीक है आपको सहायता प्रवाइड करेंगे लेकिन बदले में आप जहां जहां ट्रेड करेंगे आपकी टेरिटरी के अंदर ठीक है वह में डूटी फ्री होनी चाहिए लेकिन हम आपको सहाइधा प्रवाइड करेंगे बी ऑप्शन बनेगा निजाम अली खान इजदा करेक्ट अंसर निजाम अली खान था हाँ निजाम अली खान था प्लियर और इनका दूसरा नाम क्या है कई बार पेपर में दूसरा नाम भी डाल देते हैं आसफ जा टू आसफ जा दृत्या भी इनका नाम आ जाता है पेपर मे वैंसर में परनेंगा उप्षण में या निजाम उप्षण मडंगत अनसर दो क्या लोखया। है तो अनसर बनेगा आपका बिजान था उसमि प्सक्राइब निजाम ली खान इदान सर यह सकते में लिवाद को दो तो यह है भाई देखो यह थे फिर अबद आया थे तरीके से पूरा एंटर करवाया गया इस तरीके से सब्सिड्री एलाइंस क्लियर चलिए अगला बताएं डी कंपोजर जो है आपके वीकल मैटर की उपर रहते हैं मतलब जो भी हमारा मतलब मल्व परित्याग होता है उसके उपर उसके उपर जो रहने वाले आपके decomposes कौन से होते हैं यह आपको बताना है तो उसके उपर जो जीवित रहते हैं that is called coprophagic उसको कहते हैं coprophagic answer इसमें क्या बनेगा a option coprom word का मतली भी क्या होता है जो dead or decaying matter की उपर रहते हैं समझाया yes option is one option coprophagic is the right answer coprophagic so यहां पर देखिए जी गिने पिक्स जो होते हैं यह यह coprophagic होते हैं जो dead material की उपर अपना fecal matter की उपर जो है आपका not dead fecal matter की उपर जो है जिंदा रहते हैं खाना खाते हैं fecal matter मल परित्याग के उपर जो भी गंदमंद होता उस पर नेक्स्ट बदाए यह सूपर important question है यह बड़ा important question है कोशन बोलता है कि यह कुछ मैंने यहां पर लिख दिये थे ठीक है यह मैंने लिख दिया था जान बूझके आपको याद करने के Context में बट यह है क्या lives है क्या वह आपको बताने यह लिव जो रहते हैं यह किस में लिख आपको शेलक जो होते हैं यह किसमें आपको help करते हैं यह आपके बैंगल मेकिंग में help करते हैं थर्ड ठीक है फिर आगया it's called कीरा जारी हर्ब कीरा जारी हर्ब जो है आपका जो आपका energy booster जो इंडियन व्यागरा यूज करते हैं ठीक है मतलब sex stimulating जो आपका अपका बढ़ा देता है और वह आपका कीरा जारी हर्ब से बनता है ठीक है इस इंपोर्डन यह आपको पता होना चाहिए और इंडियन व्यागरा है आपका it's called couscous gas चीक है यह भाई होती है जो आपके घर में जो है रूम को कूल वगएरा करती है तो यह बनेगा आपका 24312 तो यह बनेगे आपका c option 4312 is a correct answer समझाया जी येस बिल्कुल जी c option बनेगा c option बनेगा correct answer 4312 is a correct answer next बताईए ये वाला कोशन बताईए जी कार्डेमम हिल्स जो है यह कौन सी mountain range में प्रवत्य श्रंखला में आपकी स्थित है कौन सी प्रवत्य श्रंखला में कार्डेमम हिल्स देखने को आपको मिलती है दिखाते हैं पहले आपको इंडिया के अंदर साउथ मुस्ट हैं डाडेमम हिल्स क्लियर काडेमम हिल्स जो है आपकी केर वाले पार्ट में आती है और इस वाले पार्ट को हम क्या कहते हैं वैस्टन घाट कहते हैं अप लोगों को फिर लिखा हुआ है यहां पर अनाइब मुरी जो है यह सबसे उची चोटी है हाइस्ट पीक है कहां की वैस्टन घाट की पश्यम घाट की जो है सबसे उची चोटी का नाम क्या है डाडेडिज अनाइब मुडी क्लियर हो गया काडेमम हिल्स बिलकुल साउथ मोस्ट हैं और यहां पे आपकी बहुत सारी जैको सारी बहुत सारी फोटोस लगा लग जाए ताकि आपको पता लग जाए तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका यह वैस्टन घाट इस अरावली रेंज की अगर मैं बात करता हूं तो अरावली जो है आपकी ओल्ड फोल्ड माउंटेन है और इसकी सबसे उची चोटी का नाम क्या है गुरु शिखर राजस्ता चाहन के अंदर पीर पंजाल रेंज एसंगा इसरण गार्ट और वेस्टन गार्ट कहां पर मिलते हैं antiilगिरी मा Cheng in दिस अप इस आप ब्रू आउंटेंज के नाम से वी जानते है तो वहां पर आपका मिलता है जैंगिरी मांटें बलू मांटेन के इंदर एस्टन गार्ड और वेस्टरंगार्ड मिलते हैं क्लियर होगे आप लोगो यास चलिए जी यह कहां हो गया एक से एक सेगेंड रोकिये जी कहां जाने डोकुमेंट में कहां गया कोश्चन हमारा हो जाते हैं कभी-कभी गड़ पड़े अब डूनना बढ़ेगा हमारा कोश्चन यह है और यह डिलीट हो गए मेरे से हैं कि वेट कीजिए दो मिनट दो मिनट वेट करना पड़ेगा थोड़ा सा मैंने कोई बटन बुटन जाला ही दबा दिये कि यहां से कि वेट कीजिए ठीक है और थोड़ा सा बटन बुटन में गलत दबा दिये 29 वाला यह 28 कौन सा दबाना है कि यह कि इसी में करूती नहीं नहीं नीचे और अगर हो है कि अगर करें नए बोर देका आपिस हें अगर कॵर NO । वह हो जाता है न में किटकेट ब्रेग में यह वाई यह हो जाता है वैसे किटकर में हो जाता है यह वह दा आए फिक है चलिए जी कि चलिए अगला कोशन बताइए कोशन क्या गहता है ओजोन डिप्लीशन के अंदर ओजोन की डिप्लीशन के अंदर जो है आपका ओजोन डिप्लीशन के अंदर जो है कौन सा ऐसा कैमिकल है जो ओजोन जो है ओजोन के अंदर जो है डिप्लीशन में आपका कौन सा जो है पता मेरे को हसी क्यों आई है एक बच्चा कहता एक बच्चा कहता सर आप घर जाओ मुझे सोने दो अरे मेने कौन सा रोग रख है बाई सोजा तो और तेरे पास सोड़ा बैठा हूं मैं ठीक है मैं तो वैसे वी वर्चुली पढ़ा रहा हूं तो अपना फोन बंद गर दे तो तो देखिए सबसे ज्यादा मेजर को आपका क्लूरो फ्लूरो कार्बन सी एफसी जिसे आप कहते हैं अंसर इसमें क्या बनेगा आपका ऑप्शन बनेगा ठीक है यस ऑजोन डे कब होता है सोला सेप्टमबर को होता है गुड ऑजन बैड ऑजन मैंने आपको बता दिया था पिशली कुछ कोशन में बता दिया था आपको और आपको जितने भी आपको पता होना चाहिए कि ऐसी कौन सी जो है आपकी डैट मीज ग्रीन होस गैसिस जो ओजोन कर सकती है ठीक है तो उसमें तो उसमें आपके six green house gases आती है तो उसमें जो है आपका carbon dioxide, methane, nitrous oxide, sulfur hexafluoride, hydrofluorocarbon, पर fluorocarbon, ये छे green house gases है जिनको माननेता मिली हुई है, ठीक है, ठीक है, हाँ, ये आपको जो है माननेता मिली हुई है, छे green house gases को, लेकिन इसके इलावा भी green house factor, दो तीन चीज़े ओर शू करती ह है, जैसे के water vapor करते है, water vapor, infrared rays, ozone, ये भी करते हैं, ये चीज़ यहां रखना, बट हमने इनको green house gases में include नहीं किया हुआ, बट ये green house effect भी show करते हैं, समझाए आप लोगों को, yes, answer इसमें one option बनेगा, और एक चीज़ आपको और बताता हूं कि 1986 के अंदर पहली बार ozone hole देखने को आपको मिला था, कहां पर Antarctic के अंदर, फिर हमने क्या गिया था, Montreal Protocol sign किया था, Montreal Protocol 1987 के अंदर, ताके हम ये सारी जो सबस्टांस हैं, जो ozone hole करते हैं, तो इनको हमने बंद कर देना है, ठीक है, हाँ, समझा है आप लोगों को, येस, फिर लिखा हुआ है, rayon, rayon जो होता है, ये क्या होता है भाई, artificial silk, artificial silk इसको कहते हैं, artificial silk, और ये कहां से बनता है, cellulose से, cellulose से बनता है, समझा है आप लोगों को, जी, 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 बिलकुल, तो answer इसमें क्या बनेगा, आपका, ये option बनेगा, that is chlorofluorocarbon, chlorofluorocarbon is the correct answer, ये है आपके सारे मैंने आपको बताया था, सबसे dangerous rays जो होती है, वो UVC होती है, अच्छा अगर, ये भी पूछा जाता है, अगर आपके ozone hole हो जाए, ozone hole हो जाए, तो अविस रिवाद है, जो sun की किरने होंगे, हमार धरती के उपर आएंगे, सबसे dangerous क अब क्या होता है, कि आपकी body के उपर क्या फर्क पड़ सकता है, इनसे क्या फर्क पड़ सकता है, तो क्या होता है, दो चीज़ें फर्क पड़ेगा, एक तुम आँखों की उपर, cataract, देखना ही बंद हो गया, ठीक है, दूसरा, skin cancer, skin cancer, ये ध्यान रखना है आपको, ये चीज़ें ध्यान रखनी है, clear हो गया, ये थे आपके, that is ultra valid वाला concept, next बदाईए, who invited Babar to the India, simple question है, लेकिन हमें explanation की तरफ द्यान रखना है, Babar पहले आया कहां से था, फर्गना district से आया था, अफगानिस्तान से, ये को बुलाने के लिए दोलत खान लोदी, और प्लस, जो है, राना सांगा, इन्होंने कहा था कि आओ, हमारे इंडिया के अंदर, तो अंसर इसमें A option बनेगा, इब्राहिम लोदी के उपर अटैक करने के लिए बुलाया था, पहली battle इन्होंने पानिपत की लड़ाई लड़ी थी, पानिपत का पहला युद्ध, कब हुआ था, 1526 में, क्योंकि तोप खाना पहली बार लेके आया था, हमारे देश के अंदर, तोप खाना, चीक है, तोप खाना लेके आया था, और at the end जो है, इसके उपर अटैक करके, पूरा देश इन्होंने capture कर लिया था, तो अंसर इसमें A option बनेगा, यहां पर लिखा हुआ है, यहां पर फिरोज खान यह कुछ गलत है, चीक है, जाम खान, सिकंदर लोदी ने एक शहर बनवाया था, आगरा, यह आपको ध्यान रखना है, और land को मापने के लिए एक यंत्र था, इन्होंने बनाया था, यह आपको ध्यान रखना है, तो these are very important facts, तो अंसर इसमें A option बनेगा, दौलत खान लोदी ने बुलाया था, तो यहां पर देखे जी, मिवाड का राजा राना सांगा ने भी बुलाया था, राना सांगा के अगेंस जो लड़ाई लड़ी थी, किसने, बाबर ने लड़ी थी, वो कौन सी लड़ी थी, 1527 वाली, ठीक है, बैटल ओफ खानवा, राना सांगा को लगा था कि यहां पर आएगा, ठीक है, और देश में लूट पार्ट करके चला जाएगा, लेकिन बाबर यहां पर रुकी गया, बाबर यहां पर रुकने का मतलब क् उसने, तभी जो है, 26 वाली लड़ाई इतनी इंपोर्टन नहीं है, जो 27 वाली लड़ाई इंपोर्टन है, बैटल ओफ खानवा ज्यादा इंपोर्टन है, यह द्यां रखना है आपको, क्लियर हो गया जी आप लोगो, हाँ, चलिए अगल्या बताईए, मुगल इंपायर के जो है, कम होने के चांसिस, जाने के डेकलिनेशन के कारण, मतलग खतम होने के चांस क्या थे, तो खतम होने के मुगल इंपायर के जो नीतिया थी, औरंग जेव की, औरंग जेव की नीतिया क्या थी, एक तो वो इंडिया की उपर, नौर्थ साइड की उपर फोकस करने लग था जब तक औरंग जेव था तब तक तो कोई भी झाया लेकिन जैसी राजा बन गया पूरे देश का तो वह नौ फोकस करने लग पंजाब फॉपर पंजाब आपका नौर्थ साइड तो सारे फोकस नौर्थ हिंडिया के उपर हो गया सौसेसर जो है आपके कम होगे जिसके कारण छोड़ छोड़े राजा कड़े हुए नितिया अच्छी नहीं थी कटर पंती थी जिसके कारण जो है यह सारा रूल खतम देखने को आपको मिला ठीक है तो यहां पर क्या है यहां पर क्या है यह औरंग जेव की कटरता फैंटिसिजम यह भी पॉइंट स तtoi शांक ऑन्हवसाय सार में आलंकिर का टाइटल था जिंदा पीर का टाइटल था कि नेक्स बदाई आए इसमें बी-option बनेगा राष्ट प्रेजिड्ट के उपर कोई भी काम जुड़ा नहीं हुआ बस इनको कहा देते हैं कि आप राज्यसबा कारवार संबालिये तो इसी के कारण जो है आपका वाइस प्रेज़ेंट ऑफ इंडिया पार्ट पार्लेमेंट प्लियर वह नहीं है वह एक बंदा है किसका पार्ट है वह आपका पार्लेमेंट का पार्ट है किम्यशनेमेंट इक है प्रोटी को पता है वोकिसी से संने पार्ट है कंशने Says Central है हमारी भॉडि नीड होती है हमें खाने से खाने पड़ते हैं लोन अनवस्चक जो हमें जो हैम ज़ूरत नहीं हमारी body खुद बनाती है तो answer इसमें c option बनेगा right answer proteins जो बनते है carbon hydrogen oxygen और nitrogen से बनते है nitrogen is the essential part for the protein clear vitamin word जो किस ने दिया था funk ने दिया था carbohydrate जो होती है वो sugar को कहते हैं हमारी 50% of energy जो होती है 50% से ज्यादा energy जो हमारी body में आती है वो carbohydrate से आती है समझ आया तो c option बनेगा आपका right answer yes c option क्या बनेगा right answer बनेगा यह है amino acid का part amino group होता है और carboxyl group होता है और यह बनाता है भाई amino acid का structure next बताईए अगरा question बताईए फटाफट शाबाश ecosystem word का मतलब क्या होता है what is the meaning of ecosystem जहां पर हम लोग non living चीज़े living and non living चीज़े रहें और हमारा relation हो environment के साथ that is called ecosystem ठीक है तो इसका मतलब the biotic community and the non living element यह आपका क्या बनाता है आपका ecosystem बनाते हैं समझ आया जी आपका yes ecosystem बनाते हैं और इसमें यह बहुत सारी चीज़े हो सकती है pond एक तलाब जो होता है वह ecosystem बना सकता है forest बना सकता है चीक है एस्टुरी तो इस आप डिफ्रेंट ecosystem इस आप डिफ्रेंट ecosystem living and non living component यहां पर देखने को मिलते हैं तो उसमें क्या बनेगा आपका तो इसमें बनेगा आपका डिफ्रेंट बनेगा डिफ्रेंट यहां पर देखें जी कहां पर हैं दिखें नैच्रल ecosystem में क्या आता है जैसे forest होगे यह कोशन पूछे जाएंगे ऐसा नहीं है कि फालतू में निकाल के चले जाओ नैचरल लिको सिस्टम कौन सा होता है जिसमें आपका लैंड ग्रास लैंड होगे डैजर्ट हो गया फॉरेस्ट हो गया माउंटें हो गया पॉंड लेक इस तरहीके से आर्टिफिशल क्या होंगे जैसे आपके गार्डन होते हैं पार्क्स बगारा बनाते हो क्रॉफिल्ड नौन लिविंग का पार्ट का इंट्रेक्शन देखने को आपको मिलती है नीश जो होता है ना जो बच्चे ने अभी बोला एकोलोजिकल नीश इकोलोजिकल नीश क्या होता है एकोलोजिकल नीश का मतलब होता है कि आप फंक्शन क्या कर रहे हो आपका फंक्शन आप अगर याद करना है कि इनका नाम कौन सा था सबसी यंग पेशवा थे ये जब बैटल आफ पानिपत की लड़ाई लड़ी गई थी पेशवा उसठाहिम पे थे सद्क शिव रउ भाव बहू और प्लस एमसा अब्दाली उए थी तब उसके बाद यह लास supe एक पेश्वा थे और इनका नाम था डिज्ट इस माधव राव अंसे इसमें गया बनेगा C option बनेगा येस, C option बनेगा, माधव राओ is the correct answer, not Bucky, माधव राओ is the right answer, माधव राओ थे youngest one, this is the माधव राओ, clear हो गया आप लोगो, पेशवा गया होते हैं, प्राइम निस्टर, जो आपकी अश्ट परधान सरकारती मराथा इंपायर की, चीक है, उसमें मराथा इंपायर में एक सबसे उची पोश्ट होती थी पेशवा, that is Prime Minister, बताईये जी अगला, Permanent Settlement, इंडर्ड्यूस करिये गया, इंडिया में, कब? Permanent Settlement, Permanent Settlement को हम और क्या कहते हैं, जमिदारी सिस्टम, 1793 के अंदर, और ये जो है सिस्टम किस ने स्टार्ट किया था, Lord Cornwallis ने, अंसर इसमें क्या बनेगा, C Option बनेगा, राइट अंसर, जमिदार बीच में आगे थे, जमीनों के लिए, ठीक है, Lord Cornwallis ने स्टार्ट किया था, कहां पर स्टार्ट हुआ था, ये Bengal के अंदर, मेंली Bengal के अंदर, अंसर इस C Option, ये वो ही परसन है, फादर आफ सिविल सर्विशिज इन इंडिया, वर्रन हास्टिंग, रेगुलेटिंग एक्ट सेविशिज सेमिटी थी का, लॉर्ड वैलेसले, अभी डिसक्स किया था, सब्सिट्री अलाइंस, साइक संधी, रॉबर्ट कलाइव, जिनों ने बैटल आफ जो है, पहली लड़ाई लड़ी थी, कौन सी थी वो, 23 जूस सत्रशु सतावन, डैटिज प्लाशी का यूद, कि से अगेंस्ट, प्लाशी का यूद किसके अगेंस्ट लड़ा था, डैटिज दौन का अंसर क्या बनेगा, बनेगा, लॉर्ड कॉर न व्लरइस, व्लॉड ग्रॉड बनेगा, लॉर्ड कॉर्ण वॉर्र बोलता है drinking water के अंदर pollution है पानी पीते हो तो उसके अंदर pollution भी है परदूशक भी है इन में से कौन से परदूशक है जो हमारे पानी के अंदर खराब करते हैं तो इसमें कौन कौन से हैं आरसैनिक बिल्कुल है जी आपका ठीक है स्वार्बिटोल नहीं होता स्वार्बिटोल आपका स्वीटनर होता है artificial sweetener मीठा करने के लिए फॉल्राइड बिल्कुल होते हैं फॉर्मल ड्याइड नहीं होता यूरीनिम बिल्कुल होता है तो वन ठीक और फाइव ये बनेगा और करेक्ट आंसर सी यॉप्शन बनेगा राइड ऑन साहँ त्रीपाइड समझा यह एवान थ्रीफ फाइव यूरीनियम पानी में देखने को तो आपको पता है फ्लॉराइड के लिए मैंने आपको बताया था स्केंटल फ्लॉरॉसिज हो जाता है टिक है युरीनियम जो देखने को मिलता है खास करके जहां पर थर्मर पावर प्लांट होते हैं वहां की आसपास भूमी के अंदर जो है यह युरीनियम content thorium content देखने को आपको मिलता है जो dangerous होता है हमारा arsenic भी factory वगरा से निकलता है तो answer इसमें C option बनेगा 135 is the correct answer next बताईए cloning what is meaning of cloning cloning का मतलब क्या होता है यह क्या चीज होती है cloning मतलब क्या होता है कि अगर आप एक artificial तरीके से जो है बिल्कुल same identical genetically identical मतलब क्या होगा कि genes same होनी चाहिए तो अगर आप बच्चे को produce करते हो that is called cloning cloning जो होती है जो पहले क्लोन बनाया था डैट वस डॉली ship जो बेड़ बनाई थी डॉली शिप बनाई थी चीक है तो इसका मतलब क्या होता है दे आरता genetically genetically identical organism genetic same होना चाहिए समझाए आप लोगो बी option बनेगा genetic same होना चाहिए और अधर से कैसे दिखता है वह नहीं होना चाहिए अंदर से मतलब बॉड़ी से जीन्स सेम होनी चाहिए तो अंसर इसमें रखना किस तरीके से हमने फर्स्ट यह ऐसे ऐसे करके ऐसे डोली शिप बनाई थी डॉनर था सुरूगेट मदर थी यह लैम था इस तरीके से प्रॉपर तरीके से बच्चा क्रेट किया गया था ठीक है यह चीज दिया रखना तो इसका मतलँ अहर मतलँ होगया तो क्या होगा गैसिं सॉलिट अंसर इसमें डी ऑप्षिन बन जाएगा सो अंसर शीधा सीधा निकलाया समझाया या आप लोगं को यस अच्छा लिकुड के अंदर गयास जैसे कोल्द्रिंग में कोडिंग के अंदर क्या होता है लिकुड होता है लिक उसके अंदर क्यास होती है ठीक है और सॉलिड प्लस लिकुड जैसे सोल होता है डैट इस सॉलिड इन लिकुड सोल लिकुड लिकुड जिसे आप कहते हैं पायस इमल्शन पायस जिसे आप कहते हैं दूद दूद के अंद याद करने केने नहीं यह कुछ वैक्टर आपको याद रहे लिक्विट काल कि कहिरे लिकविद्प्री इंडर इमलशन जैसे माइनिज वगार होती है समझ आ रहा है समझ आ आप लोगम को चलिए अगला बता ये वॉल्ड यो होते हैं फोल्ड हां फोल्ड माॉंटें ये अंदर वह किसका नोकर फॉल्ड का मतलब क्हalt क्या होगा किसी चीज को अदर की तरफ लगा है जैसे सब क्या ने से आपका इस तरीके से कंपा लगा इस तरीके से इस से दना लगा इसे दना लग को बनता गया ऐसे वोलर होाउटे बंदे यहेंग ऐसे हिमाल्यास का ओरीजन कहां से देखने को मिलता है टेथे सी से ओरीजन देखने को मिला था ठीक है ओल्ड फॉल्ड माउंटेंस अरावलीस जहां अरावलीस थी उसकी सबसी उची चोटी गुरू शिकर तो इसमें क्या बनेगा आपका डैडिजा कॉंप्रेशनल फॉर्सी संपी हो जाता है उसकी अब यहां ध्यां रखना है मैगंश्व कवा रहा है डिजास्टर का डिजास्टर तो उसकी ओविस के हो जाएगी कम हो जाएगी समझ को इसका मतलग क्या हो गया कि कहने का मतलद जितना जितना बड़ा event होता जाएगा time उसका जो है रेर होता जाएगा natural disaster में अर्थकोएक सबसे ज़्यादा आता है अर्थकोएक अगर मैं कहूं कि जादा से जादा मैगनिटूड में भड़ता चला जा रहा है लेकिन साथ के साथ उसकी कि फ्रिकेंसी जो होता है कि कम होती जाएगी क्यों क्योंकि वो कम टाइम में ज्यादा फैल रहा है फ्रिकेंसी कम होने का मतलग क्या है कि कम टाइम में नैच्रल डिजास्टर जो है बहुत ज्यादा होता चला जा रहा है तो अगर डिजास्टर बढ़ता चला जा रहा है तो फ सिदा अंसर याद कीजी 2005 डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट जो है आपका पूरा का पूरा जो है मिनिस्ट्री ओफ होम अफेर्स के अंदर आता है और वैसे इसके चेर परसन को रहते हैं प्राइमिनिस्ट्र ओफ इंडिया ठीक है लेकिन डिपार्टमेंट किसके अंदर आता ह है आपका मिनिस्ट्री ओफ हॉम अफेर्स के अंदर आतां है अगला बताइए यह अभी हमने को सबस्किल सी JOE छो प्राइम निस्ट्र को आपका करते हैं जब उसके पास लोकसभा का पार है तब जाके जो है होता है responsibility एक होता है individual व्यक्तिगत इंडिविजर रिस्पॉंसिबिल्टी एक होता है collective responsibility ठीक है जो यहां पर क्या लिखा हुए council of minister council of minister के नदर मंत्री प्रश्यत है सारी लोग बैठे हैं अगर मैं कहूं कि यहां पर एक-एक मंत्री है एक-एक मंत्री तो इसका सिर्फ और सिर्फ राष्ट्रपती को जाने के वह सिर्फ और सिर्फ राष्ट्रपती को जवाब देगा ठीक है एक-एक मंत्री अगर मैं को कि सब के लिए लोग सभा के लिए को कि चुना किसने किसने हैं लोगों ने तो बहां बैठेंगे हैं कहां पर लोग सभा में इसके अंदर 15% of the look suba seat कौनसी amendment के according add किया गया था यह 91st amendment act 2003 के अंदर add किया गया था कि मंत्री परिशद के अंदर 15% लोग सबसीटों के लोग हमें चाहिए समझाए आप लोगों समझाए आप लोगों को तो इसमें क्या बनेगा जी आपका one option बनेगा लोग सभा इसा करेक्ट अंसर लोग सभा एक्स कोशन देखें जी क्या गयता है बैक्टीरियल डिकॉंपोजिशन है बाइलोजिकल माटीरियल की अंडर अनरोबिक कंडिशन जाने के जिवान अपगटन हो रहा है अनरोबिक अनरोब क्या कहते हैं बिल्कुल fermentation किनवन कहते हैं CH4 जैसे बनती है जिसे आप क्या कहते हैं बायोगास तो यह अनरोबिक कंडिशन में बनती है इंदा एपसंस ऑफ औक्सिजन प्लियर अपको बता है भाई फर्टिलाइशन का मतलब क्या हो गया सपर्म और एग्स मिलते हैं जाइग करते हो और आपकी जो खाद बनती है बैक्टीरियल फंगस वांब अर्थ वांब वगएरा से सारी चीज़े करके कंपोस्टिंग बनाई जाती है जो हमारी एरो एरोबी कंडिशन में यह ध्यां रखना एरोबी कंडिशन में होता ही ऑक्सिजन की प्रेजंस में होता है कंपो इस दिखाया गया है ग्लुकोस से जो बनता है पाइरुवेट या इन उसके बाद लेक्टिक एसिड इथाईल अलकोल लेक्टिक एसिड एनरोबी कंडिशन में हमारी मसल्स के अंदर बन जाता है जब आपकी मसल्स में पेन होने लग जाए न तो उसका मतलब क्या कि आपकी इसको आपकी इसमें सही पॉइंट कौन सा है ये गोशन थोड़ा सा ट्रिकी गोशन है लिएंट देखते हैं क्या देखें किया है पॉइंट देखें क्या गयता है कोशन है डाइजसेक्टा चाहिव ठोंटे यह चाहिए होती है कि इसके लिए cotton के लिए important होती है cotton के लिए cotton आपकी हो जाती है इसमें ठीक है लेगिन paddy crop के लिए आपको कौनसी चाहिए होती है जडोड मिट्टी चाहिए यह पॉइंट गलत हो गया black sugar soil are free of for the green यह यह भूठ गलत हो गया क्योंकि ब्लाक स्वाइल यह आपकी यह भी कॉटन के लिए चाइछ जैसे आप दो स्कूंसे पूछ नाbang वाइल लो है तो बाखने तक पूछना था यह स्थी पॉंट यह पॉइंट सभी प्याज के खेते लिए चाहिए ओडिये और सेंडी अच्छा सेंडी लूमी उसने अधरवाइस सेंडी स्थे मैं आपको बता है कॉटन के लिए इंपॉर्णट है यह गलत है कॉटन के लिए भी आपको बताया था BLACK SWоיל आपको चाहिए काली मिट्टी तो इस अंसर ऑफ युण सा नहीं है is not a permanent member of the United Nation United Nation आँए पांच पर्मेननने सब को पता है है और मैंने आपको याद करा हूँ है फ्रैकर वर्ट मतलब फ्रांस रश्य चाय इंग्लिश इंग्लिश मतलब है चाइना अमेरिका सा देखो कौन सा नहीं प्रमینंट के पास China, France, Russia, UK एड US के अंदर National Security Council का paired होते हैं पर्मनेंट 5 member, Society Council में total 15 member होते हैं, 5 आपके permanent होते हैं जो मैंने आपको दिखा दिये है दस होते हैं non permanent, जो non permanent होते हैं वो 2 साल के लिए चुने जाते हैं, 2 years के लिए चुने जाते हैं, 5 permanent के पास veto power होते हैं लेकिन नॉन पर्मेनेंट के पास only voting rights होते हैं, only voting rights, clear, अब यहाँ पर United Nations Security Council को हम क्या बोलते हैं, Police Man of the World, Police Man of the World बोला जाता है, समझ आया, एक ये statement आती है, और एक आपको पुछा जाता है, International Police के organization के headquarter, that is in the France, Interpol जिसे आप कहते हैं, Interpol, that is a different one, Interpol is different one, Police Man of the World, Security Council के लिए एक phrase use किया जाता है, Interpol is different, जो पूरे international police को control करती है, France के अंदर headquarter है, जहांके headquarter है, France के अंदर, Lyon के अंदर इसके headquarter है, Interpol के, समझ आया आप लोगं को, तो इसमें answer आपका क्या बनने वाला था, जो भी था, Japan, ठीक है, question है, इन में से जो है, कौन सा person जो है, engage नहीं हुआ, social and religious reform में, social and religious reform in India में, इन में से कौन सा person involved नहीं है, ये पूछ रहे हैं, ठीक है, अब एक चीज़ बताओ, जब आपको पता है कि 19th century, 19th century के अंदर जो है, आपका social and religious reform आये थे, सब को पता है, बिल्कुल आये थे, ठीक है, दूसरी बात ये आती है, कि इसमें से, इनका उदेश्या क्या था, society में जो inequality बगहरा थी, उसको ठीक करना है, religion wise, जो भी आप जाती वाद, religion wise धर्म का करते थी, जो वही बड़ा धर में, ब्राह्मन बड़े हैं, ये बड़े हैं, अंटेचेबल चोटे हैं, बैकवर्ड क्लासी चोटी हैं, ये सब चीजे करते थे, इन चीजों को खत्म करना, तो उसमें ये बहुत सारी लोग involved हुए थे, कि social and religious reform movement के अंदर, बहुत सारी समाज, राजा राम महान राय तो थे, क्योंकि एक चीज़ देखे, राजा राम महान राय जी ने स्टार्ट किया था, ब्रॉम्हो समाज, ब्रॉम्हो समाज 1828 के अंदर, इन्हों ने 1829 के अंदर जो है, आपकी सतीप्रथा को खत्म करवाया था, और इंग्लिश एजुकेशन को भी इन्होंने परमोशन करी थी, यह मतलब यह चाहते थे कि इंग्लिश एजुकेशन आए हमारे देश के अंदर, और ऑवियसी बात है, यह आपकी सोसाइटी को इन्युकेलेटी, जो है उसको दूर करने के लिए कर रहे थे, राजा राम मोहन राई जी को हम और क्या बोलते हैं फादर ओफ फादर ओफ फादर ओफ इंडियन रेनेसां इंडियन रेनेसां अब फादर ओफ इंडियन रेनेसां वर्ड का मतलब क्या होता है रेनेसां वर्ड का मतलब क्या होता है रेनेसां वर्ड का मतलब क्या होता है रेन मैं आपको बताता हूं यहां पर राजा वर्ड लिखा हुआ है राजा इनका एक टाइटल है यह टाइटल किस ने दिया था अकबर दूत्या ने अकबर दूत्या ने अकबर दूत्या ने दिया था क्योंकि राजा राम मोहन राए अकबर दूत्या के कहने के ऊपर जो है लंड राहम मौन राहे जी को हम क्या बोलते हैं modern man of India किस ने बोला था इनको modern man बोला था जोहालाल नहरुजी ने किस बुक में discovery of इंडिया में भारत की खोजकेंद्रे बोला था पंडित इश्वय चंद्र विद्यासागर के अगर हम बात करते हैं तो इन्हों यहां पर इश्वय चंद्र विद्यासागर उसमें involved थे मतलब विड़ो की दवारा से शादी करी जाए तो यह परसन वहां पंडित वाल ते जोती बाफुले ये सबको पता है मैं आ आप बताया था सत्या शोधक समाज है सत्य शोधक समाज और ही सावित्ट्री महराश्रा में इन्हों got स्वार गे어서 इंद्रेन विमेन एजुकेशन के लिए विमेन को ससाइटी में जो है स्टेटस हाई करने के लिए इन्होंने बाते करी थी यह तो थे तीनों के तीनों थे तो चौथा परसन जो था यह परसन इन्वॉल्ड नहीं थे इस भारत इंदू हरिश्चंद्र यह आपके कोई भी सोशिल एंडरि लिट्रेचर बोलते हैं हरिश्चंद्र जी को समझ आया आप लोगों को तो अंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका डी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर मेरी क्लास में पढ़ रहे हो चाहिए आप पहली बार पढ़ रहे हो मैं बहुत डिटेल पढ़ाता हूं अगर आप उ सोशल रिजिस रिफॉर्म ओमेंट यह देखे यह जोतिबा फुले जी है ठीक है राजा राम होन रहा है स्वामी विवेकानन विवेकानन जी ने क्या स्राट किया था रामाकृष्ण मिशन ठीक है और बाकि मेरे को इतनी पिच्चस पता नहीं है और आरे समाज डैटीज आर बाश्य भूमी का यह सब जो है डैडी जी की है जैनल सरस्वदी जी का ओरिजिनल नेम क्या था मूल शंकर ठीक है और यह भीम राओं अंबेदकर जी ने क्या किया था बहिश्कृत हितकर्णी महासबा अंटचेबल के लिए इन्होंने स्टार्ट करी थी तो यह सारे के सारे परसें इन्वॉल्ड थे आपके सोशल रिफॉर्मर्स के थे बोड़े इंपॉर्टन कोशन है यहां पर ठीक है चलिए अगला कोशन देखते हैं जी क्या कहता है फड़ा फट बताइए जी अंसर क्या बनेगा छ अगर अच्छी लगते तो लाइक है फो और जो भी आपको जो भी अच्छा लगता है जैसे भी अच्साम टे क्या अ कष्च हूँक ठीक है और milk of magnesium का जो फॉर्मूला होता है यह पूछा जाता है पहले अंसर टिक करते हैं अंसर इसमें क्या बनेगा magnesium hydroxide so this is a mg OH2 magnesium hydroxide इसको कहा जाता है ठीक है अंसर इसमें क्या बनेगा आपका one option बनेगा correct answer अब दूसरी बात आती है आपका ammonium hydroxide की ammonium hydroxide NH4 OH ठीक है मैंसे formula बगएर नहीं पूछा जाता magnesium hydroxide का यह याद करना है यह magnesium hydroxide का formula याद करना है bracket में OH है और OH को complete करके उसके पैरों में 2 omg OH2 ammonium hydroxide की बात करते हैं तो यह आपका cleansing agent की तरह use किया जाता है clear और sanitizer में भी यूज होता है sanitizer बगएरा में भी यूज होता है यह आपको द्यार रखना है clear होगे आप लोगों को यस ठीक है और फिर आगे आपका sodium hydroxide एन नहीं होच sodium hydroxide कहां पर यूज होता है साबुन में sodium hydroxide कहां पर यूज होता है आपका साबुन के अंदर समझाएं आप लोगों को क्योंकि मैंने आपको बताया था साबुन जो होती है वो sodium और potassium iron होते हैं आपके fatty acid के और मैंने आगे आपको क्या चीज़ बताई थी sodium और potassium में कैसे difference करते हैं कि potassium मैंने एक चीज़ बताई थी कैसे याद करना है यह पाक? क्या होता है? अब हमाला बंदर ऑलि यह थीज़ साबुन होती है उसके अंदर क्या होता है पोटाशियम तो जो प्याज का वो जो मतलब मुलायम वाली पार्ट आती है ना वो भी किसके कारणाती है पोटाशियम के कारणाती है ठीक है लेकिन यह ध्यान रखो मैंने मुलायम वाली पार्ट बोला है लेकिन मैंने वह नहीं बोला कि जो जब प्याज काटते हैं तो रखना है चीक है और उसके बाद है calcium hydroxide C-A-OH-2 calcium hydroxide C-A-OH-2 ठीक है है हाँ तो यह CAO-H-2 यह किसमी यूज होता है आपका Root painted make root canal feeling ये यूज किया जाता है तो इसका अंसर क्या बंगे आपका one option magnesium hydroxide जो हमने discuss किया है ठीक है प्याल से नहीं नहाना ठीक है तो यह आपका milk of magnesium magnesium hydroxide चलिए आगे यूज करते हैं कोशन करते हैं कोशन देखे जी क्या गयता है ठीक है ज्यान से अंसर दिजिए इसका अंसर दीजिए फू वस्ता प्रोरोग दा-lowक-siva को लोक सिर्ट को मतलब क्या कहते है कि जब आपका drinking करने के लिए डिस्कॉंटियू करने के लिए प्रो und का मतलब इब मतलब कि नियूंट कहा हो गया कि अगर मैं कुछ करोगी जैसे हमने क्लास रख दी मैराथन क्लासिज थीक है अब अगर मैं इस क्लास को डिस्क वैसेंग करूंगा नहीं बोलना नहीं चाहिए कहते हैं अनकी सरसोती माता बैठी होती है तो कई रहें दो यह नहीं बोलेंगे कुछ भी लगा लो मतलब कोई एक्टिविटी कर रहे हो ठीक है वह अपका प्रोरोग सेशन उसको कहते हैं और यह प्रोरोग जो है आपका पावर जो होती है यह किसके पास होती है आपकी प्रेजडेंट के पास होती है सो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका डी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर ठीक है यह नहीं भाई नहीं स्पीकर नहीं बनेगा यह प्रोरोग की बात कर रहे हैं ध्यान रखो यहां पर एक चीज़ आपको और बदाता हूं यहां पर कंफ्यूजन आप जब खा किया है सपोस करो मैंने बोला इस सेशन को जो हमारी क्लास चल रही है मैंने पांच मिन लें स्टॉप किया है तो आप बिल्कुल ऐसे बैढ़ आप मैंने कहा कि सपोस मेरी बात सुनो आप सुनने लग जाओं गया से और शुपो और हमने कुछ नहीं बोल रहे कुछ भी बात निचल रही मैंने यह पांच मिनट बाद में उसका स्टाट करता हूं तो वह पांच मिनट जो ब्रेक है ना पांच मिनट का ब्रेक है that is called edgenman जब आप किसी चीज के लिए ब्रेक देते हो ॉसको कहा जाता है तो edgenman जो करता है वो करता है जया है पर षपिइकर करता है और चेर्मन लोक कौन होता है speaker तो अरजन्मेंट कौन करता है स्पीकर लेकिन डिस्कॉंटिन्यूर प्रो रोग करता है आपका प्रेजिडेंट करता है अगर मैं कहूं dissolve करना dissolve करना मतलब क्या हो गया लोग सबा के अंदर जो सब्सक्राइब करेंगे समझ आप लोगं को अरे तुम तुम आगे की तरफ मत भागा करो मैं आपको बताओं पहले इसको तो सुन लिया करो कि मैं बोल क्या रहा हूं पहली अपने कोशन मत्ते टाइप करने लग जाए गरो आधी इनर्जी तो आप वहां पर ही अपनी यूज कर देते हो कि नहीं मैं सरसे आगे वाला कोशन पूछना है तुम पूछते तो रहा जाते हो लेकिन जो मैं बता रहा होत होती है राष्ट्रपति के पास प्र glitter की और की ओधिए अलगा समझाए आप लोग को तो अंसर इसमें क्या बने का आप आपके पहले मुस्लिम प्रेजिडेंट थे और इनकी जो डेथ थी ओफिस में मतलब इनके कारहकाल में देखने को आपको मिली चीक है फकुरुदीन अली एहमद बड़े इंपोर्टन है फकुरुदीन अली एहमद जो है जब हमारी इंटर्नल एमर्जंसी सरी नैशनल एमर्जंसी लगी थी इंटर्नल डिस्टर्बंस के कारण जो परधान मंत्री जो है इंद्रा गांदी जी ने लगाई थी तो उस टाइम पे फकुरुदीन अली एहमद वाजा प्रेजिडेंट क्लियर और जैल सिंग हमारे पहले सिक प्रेज और एप जी अब जी को सब जती हैं यह हमारे मिजाइल मैंन और इंडिया मिजाइल मैन ओफ इंडिया तो मतलब और भी कोशन homo सकते हैं बट मेरे दिमाग में जो आये थे मैंने आपको बता दिये घब आएंगे तो आएंगे तो यह प्रेश Catch रस्थ करते हैं तो वर बताईए अगला गोशन जी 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 बिल्कुल अगला स्ट टाउवाद टायूइजम जो है एक ट्रेडिशन है फिलोसफी एंचेंट ट्रेडिशन फिलोसफी एंड रिलिजिएस बिलीफ डीपली रूटेड इन एक ताव जो है यह एक प्राचीन परंप ना रिवाज डूनिया का एक वर्ड वियु जव बताते हैं ये बताते हैं और यह किस डाइंश्टी त्याम्टिंस गया था है यह एक च्टाइनिस रिती ड्यृज और आपका दुनिया का नजारा जो भी व्यू बताते हैं वो है तो अंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा तो मैं आपको दिखा देता हूं यह है ताइजम यह एक एंशन टैडिशन है फिलोसफी है जो चाइनिस कस्टम और वर्ल्ड व्यू को बताती है और ताइजम को हम और क्या कहा देते हो सब्समें एक जगह से एक दूसरे से जुड़ी हुई है और पूरा का पूरा आपका जो है मतताववाद को विश्वास रखते हैं चीनी लोग तो यह बात करते हैं इस तरीके से चले जी अगला कोशन देखे जी और अंसर बताईए अगला कोशन देखिए और अंसर कर तो जिसमें हम बात करते हैं कि फॉर एक्जंपल चाइना की बात करते हैं चाइना कोई लेकल सकते यह होगी आपको समझ जल्दी आ जाएगा जैसे दिवाली होती है तो आपको पता है वो घरों में लड़ियां लगाते हैं और वो लड़ियां जो होती है वो 10 रुपे 15 रुपे 20 रुपे तक की आ सबस्जर्क में लेके चल रहा हूं तो क्या होता है कि उनको पता है कि इंडिया में टो फीलаны होती है तो हो सब्सक्राइब तो वह क्या करेंगे एंडिया वाले लोग क्या करेंगे कि जो वह आप ना तो वह आपके देश में कर देंगे लाइक फॉर एक्जमपल जितनी उन्होंने प्रड़क्शन करनी थी वह कर दी लेकिन उनके पास एक्स्टा भी बची जिसके कारण उन्होंने क्या किया जो उनको 10 रुपे की पढ़ रहे थी इंडिया में उन्होंने 5 रुपे किया दस रुपे की बेज द प्रेफरेंस किसको दोगे आप चाइना वाली को प्रेफरेंस को दोगे वह अलग बात है कि हमने चाइना बाइकॉड बगारा कर रहा है वह चीज़े लग है लेकिन कॉंसेप्ट में समझीए तो गौर्मेंट क्या करती है दस रुपे वाली की उपर टेक्स की उपर टेक्स की पर टेक्स लगाती है ता कि जो है आवारा इंडियन पर्डूसर बचा रहा सके और दस रुपे की जो प्राइस होती है वह वह हो सकता है कि सत्रा अठ्रा के आसपास कर दे कि आपके दिमाग में एक साइकोलोजिकल जो है आप देखो कि यार मैं इंडियन पर्डॉक्ट खरी Dumping Duty, Anti-dumping Duty भी इसको कहा जाता है, इसका मतलब डंपिंग बर्ड का मतलब क्या हो अपने maximum profit कमाना है, तो विदेश की, जो यह मार्किट है उसको खराब कर दो, So that is called Dumping, तो इसमें अंसर क्या बनेगा डेखो, फटा फटा अंसर बताओ क्या बनेगा सो इसका, तो इसका यह स्टील बगारा की एक्जम्पल ले सकते हो बिलकुल ले सकते हो नहीं यार सैस्ट तो अलग चीज होती है सैस होता है आपका टेक्स होता है इंडिरेक्ट टेक्स होता है सैस इस अलग चीज होती है तो यहां पर डंपिंग चीज है जी डंपिंग की बाद चल रही है तो यह यहां पे जो है आपका B option बनेगा right answer ठीक है so answer is B custom duty वगरा लगाते हो आप तो यहां पे देखे जी क्या है it refers to the products good at less than the cost price जितनी उसको cost लगी उससे आपने कम फेक दिया और यह क्यों होता है क्योंकि due to the increase in the production क्योंकि आपने चीज़े ही बहुत जादा produce कर दी है और excess production than requirement जितनी आपको चाहिए थी उससे जादा आपने produce कर दिया रोंग estimation of sale आपको लगा था कि हाँ मैं इतना बेच दूँगा इतनी से निकल जाएगी लेकिन उतनी निकली तो आपने क्या क्या विदेशों में जाके बेच दिया अडवांस एंड अपडेटिंग टेकनोलोजी अविसरी बात है आपके पास टेकनोलोजी जो है अडवांस में थी या कुछ भी था आपने production यह बहुत जादा कर दी इस चरीके से जो है आप चंपिंग करते हो बार्केट में विदेशी मार्केट में फेक देते हो और उसके उपर आपका टेक्स लगता है समझाए आप लोगों को येस चलिए अगला देखिए देखे यह उन बच्चों को कुछ नहीं समझ आएगा मैं आपको बता दूं उन बच्चों को बिल्कुल स इंडियन सीविल सर्विसीज जो है आपकी जो है इंडियन सीविल सर्विसीज जो है आपकी जो है इंडियन सीविल सर्विसीज जो है आपकी गवर्नर जनरल ने स्टार्ट करी थी तो किस गवर्नर जनरल ने स्टार्ट करी थी यह आपको बताना है इंडियन सीविल सर्विस मैं आपको दो कोशिंट करवाई था एक मैं ने आपको याद करवाई था इंडियन सिख्ल इस के जनब कौन से रहीता है इस लेकिन इसको इसे के कर वाय था लौड कोर्नवाय ता तुछ इसलिए उपन फादर आफ लोकल फादर आफ इंडीन सिविल सर्विसिस किसे कहते हैं को कहते हैं नो डाउट फाउंडेशन इन्हों ने रखी थी लेकि इन्हों ने modernize कर दिया था पूरे का पूरा तरीके से एक कोशन मेंने आपको बताया था All India Services के बारे में अक्हिल भारतिय सेवाओं के जनद कौन है All India Services ये कौन है बल्लाभाई पतेल यादा आपको मैंने बहुत बार बताया हुआ है बनाने के लिए और यह हो गया जी चीक है यह हो गया लॉड का नाम कहां पर जुड़ता है आपका पर्मरेंट सेटलमेंट ऑफ बंगॉल बंगाल का स्थाई बंदोबस्त के साथ और जमीदारी प्रथा के साथ जमीदारी सिस्टम के साथ इन्हों क्या किया था जमीदारों को प्वाइंट कर दिया था टक्स के लिए 1703 के अन्धर और यह बेंगाल में स्थार्ट किया गया था बेंगाल के अंदर क्लियर हो गया बेंटि की बात करते हैं Lord William Bentig, मैं आपको बताया था सती प्रथा, सती प्रथा में no doubt की राजा राम मुहरायी जी ने भी काम किया था, लेकिन Governor General Viceroy कौन थे उस चाहिंपे, वो थे Bentig, Lord William Bentig, तो Bentig ने क्या किया था, सती प्रथा को खतम करवाया 1839 में और हमारे देश में English education भी Bentig ने introduced करी, 1835 में English Education भी इंटर्ड्यूस करी लेकिन आपको मैंने बताया था Father of English Education in India किसे कहते है Father of English Education in India किसे कहते है Lord Macaulay को क्योंकि recommendation किसे ने दे थी Macaulay ने लेकिन introduce किसे ने किया था Bantic ने किया था so that's why Macaulay is called the Father of English Education in India कर्जन की बात करते हैं कर्जन तो पता ही होगा सबको partition of Bengal 1905 में और partition जो है 16 October 1905 में start हुआ था और खतम कब कर दिया था इन्होंने 1912 में 1911 में Bengal partition cancel कब किया गया था 1911 में जब इन्होंने announce कर दिया था कि हम capital shift करके लिए जाएंगे announce capital shift कब हुई थी 1911 में लेकिशिफ्ट हुई कब 1912 में ध्या रखना announcement पूछा तो 1911 में हुई थी capital shift करने की हुआ कब 12 के अंदर Lord Harding दुट्या थी Lord Harding दुट्या थे उस टाइम पे बारा ग्यारा बारा के अंदर डलहुजी की बात करते हैं तो डलहुजी ने क्या दंग से नहीं हो रही उसको capture कर लिया गया था पर बाद में छोड़ दिया गया था और अवद क्लियर और अवद से कौन लड़ा था बेगम हज्रत महल लड़ी थी याद आप लोगों को बताया हुआ है मैंने कितनी बार तुम्समाज आ रहा है एं कि तुम्हें समझे उमज़ ये कॉरन वाली्ष पस इनको क्या देखना हां अगी चलते हैं अगला कोशन देखे जी क्या गहता है when does the sun shine vertically on the equator विशु ब्रेखा के उपर जो है sun जो है विशु ब्रेखा equator के उपर वो ते रहा है sun की रेज equator के उपर कब पड़ती है कब पड़ती है अके Commissioner है ईसे होरा ऑफ विकना है तो विशिवरेखहा कि उपर संकी रेज परदें हैं पहले तो आपको पता है कि जो मैंने आपको समझाया कि इक्वेटर क्या होता है तो इस ही को ही हम क्या कहते हैं गरेट सर्कल कहा जाता है बडा स federal जसे आप कहते पढ़ती हैं और संदी कि जो yap यहां पे जब वर्टिकली पढ़ती है यहां पर दो बार poured हैं यह दो आइस बार टुवम पढ़ती हैं एक आपकी 21 मार्च को भी परती है और पर सकता है कोई भी देट उसकती है आपकी पर लगता है equinox what is the meaning of equinox equinox का मतलए equal day and night equal हो जाते हैं दिन भी 12 गंटे का और रात भी 12 गंटे की तो that means equinox लगता है यहां पर दो equinox कब लगते हैं 20 या 21 मार्च को एक लगता है 21 या 22 सेप्तमबर को ठीक है और यहां पर 20 किस मार्च को लगता है spring equinox जिसे आप क्या कहते हैं वर्नल वर्नल एक्विनोक्स ठीक है और इसको और क्या कहा जाता है हाँ बसंत विशुव भी कहते हैं इसको हिंदी में बसंत विशुव कहते हैं क्लियर 21 और 22 सप्टमबर को कौन सा लगता है यहां पर यह लगा स्प्रिंग और यह वाला जो लगता है डैड़िज ओटम ओटम एक्विनोक्स क्लियर होगे आप लोगों को ओटम एक्विनोक्स येस जिसे हम क्या कहते हैं शरद शरद विशुव कहा जाता है तो अंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका स्वाइस से या तवाइस साल में दो बार जो है यहां पर आपकी लाइट पड़ती है मिलकूल जी लएट दो बार पड़ती है यहां पर तो अंसर इसमें सी ओप्शन बनेगा करेक्ट अंसर और एकुमिन आक्स जो लगता है आपका 21 और 22 मार्च एक्विटर की उपर मतलब पढ़ती है सन की लाइट और 22 से 23 सप्टमबर को जो पढ़ती है यहां पर वर्टिकली पढ़ती है इक्वेटर की उपर यहां पर यहां पर ठीक है अब एक चीज़ आपको याद रखनी है एक जब आपका जून 2021 को सॉल स्टाइज होता है यहां पर लगती है बाई 21 और 22 जून को जब आपके नदन हैमिस्वेश के अंदर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की उपर यहां पर करकरेखा की उपर जो है सन की रेज पढ़ती है तो यहां पर लगता है आपका समर सॉल स्टाइज मतला सबसे ज्यादा गर सब्सक्राइब बताओ जब सन के रहे सीधी पढ़ रही होंगी यहां पर दिल लंबाई होगा ना अब इसका मतलब जब समस्क्राइब लगता है नदन हमिस्वेर में उत्री गोलार्द में तो यहां पर दिन क्या हो जाएगा डे लॉंग और नाइट शॉट कौन से दिन को यह है आपका 21 जून को ठीक है और 21 जून को हम क्या बनाते हैं इंटरनेशनल डे ओफ योगा ठीक है क्योंकि सन भी बहुत ज़्यादा टा यहां पर लगता है विंटर सॉल्सराइस नदन हमिस्वेर में अब एक चीज़ बताओ हम कहां पर है उत्तरी गोलार्द में है ठीक है हम कहां पर हैं जैसे आप इंडिया इंडिया का मैप ले लो इंडिया पूरा ग्लोब अगर लेते हैं को यहां पर मैं दिखा नहीं सकता ग्लोब अगर लेते हैं तो इंडिया जो है नदन और इस्टन हमिस्वेर में आता है तो इंडिया का जो कॉंटेक्स है वो हमारा नदन हमिस्वेर बाला है तो बाइस दिसंबर को हमारे यहां पर क्या हो रही है विंटर सॉल्सराइस कब लगता है विंटर सॉल्सराइस करें पर पड़ रही होती हैं बिल्कुल South किमें कहां पर डधिजिंदा पर Sun पड़ रही होती है और इस टाइम पर हमारे उत्तर में नदन हम सबडिकर रहे और रहेगा सबस्क्रतेंच में इसे हम क्यों घ्रिपड़ला करतें परसे prendre अगर dizer water रहे हैं जाने के डख्षिन्द मेंато यह मनाते हैं कहां पर घरमी में क्यों क्योंकि उस टाइम पे अभी आप देखो और छील च्पर में रहे हैं औरस च्षिं घुलार्द में पढ़ता है के पास बड़ रहा अपका तो यहां हो जाएगा इंडिया में क्या बढ़ दिन लंबा और रात पहुत है ऐग्ला कॉंसेप्ट तक है जी बिल outreach चलिए अगला बताए लिचेन और लाइकन कहते हैं यह यह जहां पे लाइकन को बेनिफिट होता है एक दूसरे से एक पता से लाइकन लाइकन जो होता है ये यह और फंगस का है क्या होता है मिश्रन होता है शेवाल और कवक का function मतलब जुडने से क्या बंता है आपका लाइकन बनता है दो तीन CH21 यहां पे चुपे हुए हैं वो हम का रत जुए कि हम इसे पहले तो ओब question ंपूर या सकता अब यहां पे कोशन और निकल दा क्या कि जब मैंने आपको कहा कि इन दोनों को बैनिफिट हो रहा है इन दोनों का बैनिफिट हो क्या रहा है यह आपको बताना है हां ठीक है इन दोनों का बैनिफिट क्या हो रहा है यह आपको बताना है ग्रोलों का मिचर्ट हो गया यहां पर दूसरी बात यहां पर यह है, कि जब आपको हवा के अंदर लाइकन दिख रहे हैं, हवा के अंदर अगर लाइकन दिख रहे हैं, तो इसका मतलब क्या हो गया, अगर हवा के अंदर लाइकन दिख रहे हैं, तो हवा आपकी क्या है, प्योर है, शुद्ध है, प्योर हवा है, अ आपका air pollution अब दूसरा यह है कि एर के अंदर आपको सबसे ज़्यादा दिखने को क्या मिलेगा एर के अंदर आपको दिखने को मिलेगा sulfur sulfur pollution सबसे ज़्याद देखने को आपको मिलेगा कि जब लाइकन हवा में है नहीं ठीक है दूसरी बाग यहां पर कोशिन आता है लाइकन पार्क का सो लाइकन पार्क अभी न्यूज में भी था लाइकन मेंने करंट फेर में भी डिस्कस किया था आप से लाइकन पार्क स्टार्ड कहां पर किया गया है आपका उत्राखंड में उत्राखंड के अंदर और उत्राखंड में ही आपका मॉस गार्डन मॉस पार् समझ आए आप लोगों को समझ आ रहा है आप लोगों को येस इसमें वन ऑप्षिन बनेगा करेक्ट अंसर करेक्ट अंसर इस वन ऑप्षिन तो यह वही चीज है जी जो मैंने आपको बताई है यह देख लो बस पढ़ लो एक बार सो मैं तो अगला पॉइंट करूंगा भी कि सार्क एग्रिकल्चर सेंटर जो है वो से शहर में हैं 66 कहां कुशन 100 पर्संट आप गलत करने वाले हैं क्योंकिक्पर में यह तो शायद अधामेरे बोलने है तिक्क्या करना है काट मंदी जो कि आपका गलत होगा फिक है यह गलत हो जाएगा को कि यहां पर हाँ South Asian Association for Regional Corporation यह आपका full form है और यह कब बना था 8 December 1985 को यह date याद रखना exact date पूछी जाती है वेपर में सार्क के headquarter कहां पर काटमांडू के अंदर है सार्क के headquarter कहां पर है काटमांडू के अंदर है बिल्कुल सही ठीक है और हाँ बिल्कुल और इसके अंदर आठ देश है यह आठ देश कौन से हैं यह मैंने आपको बदाया था याद कैसे करना है यह वर्ड से सारी याद हो जाएंगे बंग्रादेश बुटान श्रिलंका पाकिस्तान अफगानिस्तान इंडिया और नेपाल तो यह आठ देश है सार्क के लेकिन यहां पर एग्रिकुल्चर सेंटर पूछा गया है तो वह उसका हेड कॉर्टर क्या है आपका ध्हाका तो यह बनेगा बी ओप्शन यह सार्क का इंटिट्र सेंटर जो है tangygiak क्या इंटि इट में स्टार्ट में स्टार्ट किया गया था लेकिन सार्क 85 में स्टार्ट हो था एग्रिकुल्चर सेंटर 88 में समझाया आप लोगों को समझाया आप लोगों को हाँ बिल्कुल बिल्कुल चीक है हाँ तो यह बनेगा जी आपका राइट अंसर इस बी ऑप्शन बी ऑप्शन बनेगा बिल्कुल बिल्कुल और अग्रिकल्चर सेंटर के जो हैड है वो सेग्रेटरी जनल है SM बक्तियार SM बक्तियार जो है SARC Agriculture Center के क्या है Director है और SARC के जो Secretary General है वो कौन है बताईए इसाला रुवान इसाला रुवान ठीक है R U W A N H नहीं है इसमें R U W A N इसाला रुवान ये इनका नाम बहुत बड़ा है इसाला रुवान वीराकून विराकून भी है इनका नाप पूरा-पूरा विराकून चीक है और ये कहां से बिलॉंक करते हैं शिलंका से और ये जो है सेक्रेटी जर्ल है किसके सार्क के समझा है आप लोगों को समझा रहा है आप लोगों को हाँ तो उसमें बी ऑप्षिन बनेगा करेक्ट अंसर कलियर हो ब hash दैद भगया ठी और क्लोम्बो किसकी जिलेंके और दूसरी की क्या है वर्दनेव पूरे क्यते आफार इसके बाद इसलामाबाद पाकिस्तान तो एसमें प्रिप्षिन बनेगा राइट गर समझ आ रहे हैं आप लोगं को तो सब्सक्राइब अगला बताईए अगला बताईए फटट फट कि यह वेप्ड नएक जिए कि यह अप्ट अपना पता नहीं कुछ हो ना जाए बड़ मैं दिखा सकता क्योंकि स्क्रीन खिल जाती है क्योंकि टैच से चलती है ठीक है बैब डिका मतलब ऐसे पंची के पैर होते न वह वाले वाले वैब ठीक है सबता है उस तरीके से एसे करके ठीक है और विए न at होता है और रिंकल स्किन रिंकल पढ़ रहे होते हैं और प्रोमिनेंट जो और आपकी इस तरीके से देखने को आपको मिल दिया सो उisterky एंसे नहीं कि द्सिंग्विश कर सकेंगे हम यह मरा नक है और यह मरा शोल्डर है में अब्र को इस तरीके से चलती ए और यह Fr 한다 his Weave heave बनेगा मैं आपको हर बाद एक चीज़ बताता हूं बहुत ध्यान से समझ के बढ़िए ठीक है इस कोशन ऐसे ऐसे पेपर में कोशन आते हैं कि जब आपको एक्स्परनेशन आपको नहीं समझ आई ना तो गडबड़ कर दोगे बहुत ध्यान से समझ के बढ़ो कि जो मैं लेकिन एक चीज़ आपको और बताना है female body के अंदर ये जो होता है female body के अंदर जो Turner syndrome होता है यह आपका a मतलब इसमें chromosome की ऊपर दिक्कत होती है इसमें 45 chromosome होते हैं 45 chromosome instead of 46 otherwise हमारी body में 46 होते हैं अब इसमें 45 रहाते हैं Turnar Syndrome में Turnar Syndrome में होता क्या है जो 결árl 44 प्लस X 8 होता नहीं लड्कियों का मतलब जो क्रॉमॉजोम का ऐसे होता है इसमें क्या होता है कि एक एक ही क्रॉमॉजॉम जो है आपका एक एक स्कॉमॉजोम जो है जoure ये गाएब हो लड़कों के अंदर beard आना ठीक है और ऐसे ही female body grow करती है तो अगर मैं कहूं कि वो body grow नहीं कर रही female body और उसमें यह tunnel syndrome देखने को आपको मिलता है तो बच्चा पडियूस नहीं कर पाएंगे बच्चा पडियूस नहीं कर पाएंगे tunnel syndrome के अंदर down syndrome क्या होता है है down syndrome होता है 21st chromosome के अंदर दिक्कत 21st chromosome जो है इसके अंदर हो जाती है trisomy हो जाती है और down syndrome को हम और क्या कहते हैं mongolism mongolism भी बोला जाता है इसके अंदर जो है आपके मतलब सोचने समझने की शक्ति mental retardation चीजों को capture करना प्रपद्रेगे से यह प्रॉब्लम हो जाती है ध्यार रखिए जो tunnel syndrome था वो किसमें दिक्कत हो रही है आपके sex chromosome के अंदर sex chromosome में दिक्कत हो रही है लेकिन यहां पर 21st में changes आ रहे हैं और 21st वाला क्रोण death ascend क्या हैए आपका autositude को patos Coach को में आपको अगर नहीं पता मैं बता देता हूं 46 का मतलब क्या होगा है 23 फिर होते हैं तैस पेयर अप तैस पिर में जो 22 पार होते हैं यह क्या होते हैं आपके पार ऑकर अप्छेफ क्रोणाlo sex chromosome गोता है आपका sex chromosome जो होता है छो होता एक्स गर्ली निए तो उसमें होपर कोई ना कोई दिक्कत होती है जो आपको exam में paper में पोच लिक थाती है तो down syndrome 21 ذ Gleich को मोजोंग की दिकत है Clean filter syndrome जो होता है यह मेल में होता है अब इस में क्या होता है जैसे 44 प्लास एकस वाई होता है बोई हसके अंदर क्रोमोजों इसके यदा होता है 44 प्लास एक्स एक्स वाई हो जाता है मतलब X chromosome एड़ हो गया तो क्लिनफ इल्टर सिंड्रों में टोटल क्रोमोजों कितने होगे 47 जिसे हम कहते हैं किनर्स किनर्स ठीक है जिसमें हम लड़का लड़की में लेकिन ध्यान रखना है थ क्लीन फिल्टर सिंड्रहम और गेईज् Gesellschaft में बहुत डिस्ट है कई बार लोगों को समझ नहीं आयता है। यह क्या है चीज़े थे क्लिन फिल्टर सिंड्रहम जो है आपकी जो जो है genetic disease है लेकिन गेईजम जो होता है वो hormonal imbalance होता है यह चीज दियां रखना है आपको confusion नहीं करने दोनों में तो clean filter syndrome जो है आपका 44 plus xxy that means 47 chromosome गेईजम is different thing जिसमें आपका hormonal imbalance होता है वो अलग चीज है और फिर आगया cry-do-chat syndrome cry-do-chat syndrome में क्या होता है जो पांचवा chromosome होता है हमारा पांचवा उसकी एक short time होती है वो delete हो जाती है जिसके कारण जब बच्चा यह बंदा जो अगर बोलेगा जा चीखेगा तो ऐसे लगेगा कि एक बच्चे की आवाज आ रही है तो cry-do-chat syndrome जब रोता है तो ऐसे लगता है कि यहाँ एक बच्चा रो रहा है इस तरीके से तो यह सारी कि सारी जो है दिक्कतें आपको देखने को मिलती है समझाए आप लोगों को जी तो अंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर टंडर सिंटों यह जो बच्चे मेरे को बोलते रहते हैं सर नेक्स्ट तो ऐसे यह मैं बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट अंसर क्लियर जी चलिए अगला कोशन देखें जी क्या गयता है तो क्रोमोजोम दिक्कतें कभी भी ठीक नहीं होती मैं आपको चीज बता दू क्रोमोजोम दिक्कतें कभी भी ठीक नहीं होती जैनेटिक है भाई जैनेटिक चीज़ों को कैसे कर लोगे आप लोग कईयों के बाल उट जाते हैं कईयों को डायबटीज हो जाती है तो कैसे ठीक कर होगे चलो वो तो मतलब हैरीडिट्री होगी तो ओटो सम्मल दिक्कते आप ठीक कर लोगे आप जो यह रैड डॉर कलर का गलर ब्लाइडनेस कैसी ठीक कर लोगे जिसमें आपको रैड डॉर ग्रीन कलर नहीं पता लगता यह चीज़े ठीक नहीं होती है जैनेटिक डिजीज हो ग disaster कर सकते हो चल कि ओवरेस जो है यह आपका सेवन स्केडूल साथि अनसूची में है और यह कौन लिस्ट में देखने को आपको विता संवर्थी सूची में कौन सी में आपको देखने को मिलता है यह आपको बताना आप वहिड़ेस के ऊपर आपके साघ्विल के युश्ट स्टेट भी लॉग बनाती है और यह आपका आता है समवर्ति सूची में कुंक्र requis में डेखने को मिलता है समवर्ति सूची में तो इसमें direction बनेगा राइट अंसर समझा अब लोगों को इसमें अब लोगों को डी ओप्षान अब जो कं의 के कितने सब्जेक्ट की जिस पर Central State दोनों कानूं बना सकती है 52 52 है पहले कितने थे जब हमारा सविदान बना था तो अब कितने थे 47 थे 47 से कितने होगे 52 होगे तो इसका मतलब कितने एड़ हूए 5 एड़ हूए समझ आया तो यह 5 जो एड़ हूए थे स्ट लिशिट में स्टे के अब इसमें में कीतने हैं 62 तो स्टेट लिस्ट में अभी कितने हैं और स्टेर्ट लिश्ट में अभी कितने हैं 52 है अब गोशन यहाँ पर आपको यह भी पूचा seconds यह जो पांच सब्जेक्ट एड किये गए कंकर्ण लिस्ट में यह कौनसी अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग एड किये गए तो 42nd अमेंडमेंट एक्ट 1976 के अकॉर्डिंग एड किये गए 1976 क्लियर होगे आप लोग को जो आई-बी का एक्जाम देने जा रहे हूं आप क्यों के वाली है वहां पर यहां यह कूशन ऐसे आएगे यह पूछेगा कि कौन सी लिस्ट में है क्या लिस्ट में यह पूछने वाला यह पूछेगा यह बताओ पांच सब्जक्ट में ये चार option है ये बताओ इन में से कौन सा नहीं है फिर आपको याद आएगी मेरी ठीक है फिर आपको गोगा यार शायद पढ़ लेते शायद पढ़ लेते ठीक है तो ध्यान रखो ये चीज़ेगा तो ये जो पांच सब्जक्ट एड किये गए थे ये पांच सब्जक्ट कौन इसे एड किये गए थे एड्जुकेशन फॉरेस्ट और प्रोटेक्शन ओफ वाइल्ड अनिमल्स प्रोटेक्शन ओफ वाइल्ड अनिमल्स एंड प्लांट्स ठीक है तीन ये होगे 123 फॉर्थ है आपका अड्मिस्टेशन ओफ जस्टीस चौथा और एक रह गया कौन सा रह गया एड्जुकेशन फॉरेस्ट पॉट हां पांच वहां रह गया आपका वेट अंड मेजर तो यह आपके पांच चीज़े याद कर पांच चीज़े जो हैं आपकी कहां गया यह तो यह पंच चीज영 जो मैं Sinichoke फॉर्टी सेगिंड में के अकॉर्ड़िंग यह 5 याइड करी आपकी डिपनंगे तो चाहिए अपको Satya होता रहता है यहाँ पर जिसके कारण जो है वह आगे आगे बढ़ती रहती है ठीक है चलिए जी तो यह अंसर इसमें क्या बन गया आपका डी ऑप्शन बन गया राइट अंसर कंक्रेंट लिस्ट जाने के समवर्ति सूची क्लियर यह वह ही चीज है जो मैंने आपको बताई है अच्छे एक चीज बताओ अगर आपसे पूचा जाए फढ़ाई वह कानून जो है नया कानून है कोई भी हो सकता है उनलिस्ट में जिए ़हां और उसको हम किस इसे दिस में डालते हैं रिवावर जो रेज़िटरी पावर बावर होती है और शक्तियां वो किसके पास आती है पारलेमेंट के नॉलेज भी चेक कर सकते हो इस कोश्चन से पहली बात तो काफी लोग बोलते हैं कि जो दूद है वो आपका complete food है चीजिक है तूद को हम complete food नहीं कहते क्यों नहीं कहते क्योंकि दूद के अंदर सारी लेकिन दो चीज़े नहीं होती वह दो चीज़े कौन से नहीं होती एक तो विटामिन सी नहीं होता और दूसरा आयरन नहीं होता समझा है आप लोगं को दूद के अंदर दो चीज़े नहीं होती बाकि सब चीज़े होती है एक विटामिन सी एक आयरन क्योंकि पहली बात तो सि जितने भी चीश है एसडिक वगया उसमें सब आपका विडामिन सी होता है सब को पता है लेकिन वहां पर क्या होता है प्लांट में मिलेगा एनिमल में मिलेगा क्योंकि मैं आपको बताई इस आरगा सारा वहां पर मतलब फूट से मिलता है और दूसरी बात यह है यारें भी नहीं होता लोहा भी नहीं थे उसके अंदर तो अंसर इसमें टिक करो पहले तो क्या बनेगा आपका यह ऑप्षिन बनेगा राइट अंज़ा ठीक है विटामिन सी की ऊपर हम डिसकॉस कर सकते हैं कि विटामिन का दूसरा नाम क्या है ascorbic acid is Corbic acid इसको कहा जाता है ascorbic acid this is very very important vitamin C is ascorbic acid clear होगे आप लोगे को चीक है vitamin C कमी से कौन सा रोग हो जाता है scurvy क्या होता है जो दांत तरह ना दानत मसूले उसमें blood निकलने लग जाता है so that is called vitamin C सिसकर भी रहो और सब्हुंट झालता है कि सबसे चीज का होता है तो वीटामीन का लोस आस्वी में 10 का प्रखिंद तो उसमें ऑप्सिं इन्हें जाएगा समझा आप लोगं को समझा है आप लोगं को येस अंसर इसमें अप्यान बनेगा कर्थ अंशर वीटामीन अगला कुशन बताओ नेम दा कमिशन डाट केम टू इंडिया इन 1928 तो रिफॉर्म दा इंडियन कॉंसिशन सिस्टम बताईए जी इसका अंसर बताईए फटाफट फटाफट बताना है इसका कुश्चन का अंसर क्या बनेगा 1928 के अंदर हमारे देश में एक कमिशन आया था उसका नाम क्या था देखे जी पहली बातों इससे पहले आपको बैक्गराउंड में जाना पड़ेगा मॉन्टैक्यू चैम्सवर्ड रिफोर्म आये थे यह सबको बता है 1919 में जिसे आप गर्मेंट आफ इंडिया एक्ट भी कह देते हैं 1919 वाला जब इन्होंने कानून बनाया था ड्यार की द्वेशासन की बाते करी थी तो इन्होंने बोला क्या था कि हम आपको 10 साल के लिए प कोल दया कि हम इन कानून को 10 साल के लिए और एक दस साल के लिए जाएंगे तब रिपोर्ड बनाएंगे popcorn जो आतार में आया था तो 1928 में सक्या यह रखना जब था 28 में भारत में आया था तो यह कॉंसर सिस्टम हो गया अंसर इसमें क्या बनेगा पहले तो डी ऑप्षन डैट में साइमन कमिशन आया था अब जब साइमन कमिशन आया था तो सभी ने बाइकॉट किया इसका बहिशकार किया वाई क्यों बहिशकार किया क्योंकि इसके लगा लिए अब जो next अगले साल के लिए कानून लगा तो उसमें हमें तो होना चाहिए क्योंकि हम नी हमीं तो बताएंगे वहां पे कि 10 साल के अंदर हमने क्या जीला है तो यह इस चीज के लिए बहिशकार किया गया था अब साइमन कमिशन जो है जब आया तो एक परसन की य सांडरस ने लेकिन और किसने दिया था स्कॉट ने ओडर दिया था ध्यां रखना स्कॉट ने ओडर दिया था और सांडरस ने लाठी चार्ज किया था ठीक है अब इस चीज का बदला कौन लेने आया था बगह सिंग राजगरू सुक्दे में बगह सिंग बगह सिंग ने ब बनाए हैं दुबारा से बना सकें तो उन्हीं पर्चों के उपर काट के इन्हों ने जब सब लिखा मूवी बगारा देखी होगी आप लोगों ने तो पता लगया था कि हाँ यह स्कॉट को मारने वाले थे तभी सब यहां पर खड़ा नहीं हो सकता कोई नोव इंडिया एक्ट इस वेरी वेरी इंपॉर्टन अब कोशन यहां पर यह आता है कि पिट्स इंडिया एक्ट में क्या था पहली बातों पिट्स इंडिया अक्ट आया कब था 7084 में 1784 में आया था इसमें दो चीजे बनाई गए थी और दूसरा Court of Directors समझाए आप लोगों को Board of Control और Court of Directors बनाए गए थी अब Board of Control वाला जो था इसमें कौन थे पॉलिटिकल यहां पे पॉलिटिकल मेंटर सॉल्व होते थे और Court of Directors में जितने भी कमर्शिल होते थे जितने भी आपके civil cases होते थे मिलिटरी चीज़े होती थी वो Court of Directors में होती थी सिविल एंड मिलिटरी वो यहां पे देखने को मिलता था जितने भी पॉलिटिकल मुद्दे होते थे वो Board of Control संबालता था यह आपको याद रखना है यह क्या हो गया स्क्रीन का चल रही है लाइव चल रही है है मेरे को ऐसे तो यहां पर अंसर क्या विच में हुआ है देखो स्क्रीन उस पर देखो YouTube पर ओके ठीक है तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका डी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर साइमन कमिशन इस अक्रेक्ट अंसर और बीच में ब्लिंक हुआ है कोई दिक्कत नहीं मेरे साथ भी हो गया कुझ कई वार क्या होता है स्क्रेण थोड़ी सी ब्लिंक कर जाती है ये बी ये भी किया रुक जाती है पता नहीं अपने हो जाता है इसको ठीक है और कई बार क्या होते है क्योंकि लंबी लास मेरी वाइस भी मतलब बैटरी वगएरा भी खत्म हो सकती है हो सकता है यूटुब की साइट से कोई दिक्कत आ जाए तो मैं यहीं रहूंगा क्लास होता है कि एक दो मिनिट में बाद स्टार्ट हो जाती तो ऐसा नहीं है कि हमारी क्लास बंद हो गई तो वेट करना अगर कुछ ऐसा होता है तो ठीक है चलिए जैंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका डी ऑप्षिन बनेगा करेक्ट अंसर यह था जी साइमन गो किनारे लगे थे यहां पर नेक्स्ट वाइड एक कैनन रिक्वाइल आफ्टर दा फाइरिंग यह देखा होगा आप लोग ने मुवीज बगारा में तो पोगारा ठीक है जैसी गोल आगे गया तो यह पीछे को ऐसे जली जाती है ठीक है तो रिक्वाइल बापिस क्यों हो जात कैश करो तो इसका मतलब दिवार पर मारे एक्शन किया दिवार ने रियक्शन दिया आपके हाथ में फिर आगी तो जितने भी चीज़े होती है अगर कोई कोई चीज रहे तो जब तक को खोंड़ ढखाया तो यह होता है ऐपका अगर आगे की सका होगा अगर momentum change हो गया है तो आपका second law लगता है यह चीज़ आपको ध्यां रखनी है ठीक है हाँ इनर्शिया भी कह देते हैं जड़कत्व का सिधानत भी उसको कहा जित कह दिया जाता है तो आंसे इसमें C option बनेगा right answer C option Newton's third law यह वही है action and reaction Newton's third law this is important question again this is again important question it's called कलारी पया इसकलारी पयाथ हां यह किस राज्या का बहुत ही कला है माइस्ट नॉट मटीरियल आट या इस मार्शिल यह मार्शिल आट है नॉट मटीरियल आट इस मार्शिल आट कई वर टाइपी में दिक्कत हो जाती है इस मार्शिल आट मैं दिखाता हूं आपको picture यह है इस तरीके से लड़ते हैं ऐसे मार्शिल आट जिखाते है अपने चिछा दो यह किस जगह यह आपका consistent का है यह में दो state का है केरल और रमिल्लादू में थोड़ा बहुत थिक हाँ ठीक है हाँ डी ऑप्शन वनेगा राइट गरें स지만 इसले हुआ को यहां पिवक्नाट नागर लेंड्स से में अपको एक चीज बताई हुए हैं हमने अभी युनेसको ने वर्लड सिस्टि र seldom के अंदर गुशित कर दिया गया है पंधा टाइगर कर всем कहा है मद्यापरधेष में और यहां पर ही आपकी पन्ना माइंज भी है कि हem पन्ना माइन्स पन्ना माइन्स किसके लिए फेमस हैं डाइमंड के लिए डाइमंड के लिए समझाया और हमारे देश में कोलार माइन्स भी है कोलार माइन्स कहां पे हैं करनाटक में जो किसके लिए फेमस हैं गोल्ड के लिए ठीक है याद रखना और टैक्सेट तो अंसर इस का है multi organism जो हो हैं कोशे जीव हैं वो ग्रू करते हैं अब एक चीज बता। हम किसमें आते हैं में मंंति हमारे बाड़ी के अंदर जोहें और बनाते हैं सेल मिलके तीशॊआ डिशुआ मिलके याफा बज़्ों करना है लेकिन हमारे बॉड़ी के अंदर Controlled Division होती है यह चीज़ दिया रखना हमारी बॉड़ी के अंदर Controlled Division होती है Controlled का मतलब क्या हो गया कि एक टाइम पर जाकर रुख जाएगी जैसे हमारी इसके टॉपिक में बाद में आता हूं पहरे तो यहां पर देखते हैं मल्टी और्गनिजम ग्रोव बाई सो इस इस दा अंसर इस सेल डिवीजन अंसर इस डी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर सेल डिवीजन जो होती है इसको हम और क्या कहा देते हैं माइटॉसिस माइटॉसिस भी कहा जाता है माइटॉसिस जो होती है यह हमारे बॉड्टी सेल में होती है बॉड्टी सेल में ठीक है और यह आपको बता रहा था कि हमारी बॉडी में अगर uncontrolled cell division हो जाए जाने कि uncontrolled mitosis हो जाती है तो उसको हम क्या कहा देते हैं cancer कहा जाता है cancer की study को क्या कहते हैं oncology cancer की study को क्या जाते हैं oncology और इसके लिए genes are responsible कौन जी होती है oncogenes इसके लिए जो जीन्स रिस्पॉंसिबल होती है उसको क्या कहते हैं उंको जीन्स कहा जाता है समझा रहा है आप लोगों को तो अंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट अंसर डी ऑप्शन इस दा राइट वान वैरी वैरी इंपॉर्टन यह सारा कुछ डिस्कुस कर चुक है आप के घर में क कहना कुछ बनते हैं और सारी चीजें मतलब जो भी आप अप घरों में खाना बनाते हो तो Nosthty कह होते हैं वो kimg यूटेंसिल Minsu करह बने होते हैं यह आको बदाना क्या बनेगा आपका राइट अंसर बनेगा येस डी ऑप्शन और इसको और क्या कहते हैं पी टी एफ इफ इवी वर्ड यूज किया जाता है पेपर में ये वर्ड भी आ सकता है आपको पी टी एफ इस पॉली टेट्रा पॉली टेट्रा फ्लोरो इथीन समझाया हां पॉली टेट्रा फ्लोरो इथाइलीन इथाइलीन फॉली टेट्रा फ्लोरो इथाइलीन भी कहा देते हैं तो ये भी आ सकता है वेपर में और टैफलोन भी मेंली वैसे टैफलोन आता है लेकिन टैफलोन बना किससे यह आपको पता बना होता है that is poly tetrafluoro ethylene से बना होता है clear हो गया आप लोगों को येस ठीक है तो अंसर इस डी ऑप्शन अब यहां पर लिखा हुआ एक polystyrene polystyrene जो है यह किसमे आता है आपका जितने भी इलक्रोनिक्स चीज़े आती है ठीक है ऑटो मुबील के पार्ट्स आते हैं ट्वाइज बगएरा बनते हैं बहुत सारी चीजों में आपका polystyrene यूज किया जाता है तो यह आपको द्यान रखना है तो अंसर इसमें ठीक है तो अंसर इसमें डी ऑप्षिन बनेगा करेक्ट अंसर डी ऑप्षिन ठीक है अरे पढ़ लो भाई पढ़ लो यह देखो वही चीज में आपको जो बताई थी इसका शॉर्ट फॉर्म क्या हो गया पीटी एफटी पॉलिटेटरा फ्लोरो इथाइलीन एंड इस इस काल्ट टेफलोन यह नहीं पूछेगा यह मत्याद करने लगया ना कितने कारबन है यह कुछ मत्याद करना ठीक है यह नहीं पूछेगा आपसे नेक्स बताईए जे अगला फटाफट बताईए जल्दी बताईए फटफट कैबिनेट मिशन आफ 1946 वाज लेट बाई कैबिनेट मिशन 1946 का किसके द्वारा लीड किया गया था पहली बातों कैबिनेट मिशन जो आया था हमारे देश में वो किसकी रिकमेंडेशन से आया था यह पता होना चाहिए किसने बेजा था अब यह कौन है कलमेंट एलीघों है यह उस मेर्टेन के प्राइमनिस्टर थे कौन सी पाटी से लेबर पाटी से बिलौन करते थे ती क्या है यहां तक मैं स्थ क्यूष्ण पूप में करते कहें को सस्थ करका ने दिक células प्रूट प्रेजों ने मान लिया था कि हम अपने देश का हमारे इंडिया क्या बनाएंगे तो सब चीजे कैंसल होगी प्राइमिस्टर चल रही थी और उसके बाद पार्टी चेंज वही डिटेन के प्राइमिस्टर का उन बने क्लिमेंट एटली बने तो यह क्या कह रहे हैं कि देश को पूछो इनको क्या चाहिए ठीक है अपना यहां पे वो अपना प्रपोज लेके गए और इन्हों ने बताया कि हम फैडल कॉम्मेंट बनाएंगे जाने कि संग्य सरकार बनाएंगे अगर कोई संग से बाहर रहना चाहती है तो रहे लेकिन ऐसा नहीं है कि हम अलग हो रहे हैं अलग कर रहे हैं किसी को वह उसकी मर आ देता हूं शेत्री कि लौरेंस ठीक है स्टेफर्फ गरेपस और तीसरा परसन था यृबी अलेक्जेंडर को शेम्ढे अलेक्सेंडर समझाया है और इसमें जो सब्षै कॉन द ए पर पिस को होगा है याgam हो बवेसली बात है में ARE लेट किसके दवारा किई जाएगी तो अंसरे इसमें सी ऑप्शिन बनेगा समझाए आप लोगों को अंसरे सी ऑप्शिन बनेगा अब बाकि बहुत सारे प्लैंज हैं वो हम डिसक्स करते हैं थोड़ा थोड़ा बताऊंगा मैं इसमें लॉड लिंथी को जो थे आपका अगस्ट ओफर में आया था 1940 में और अगस्ट ओफर की बाद आपको मैं बता दूँ यह पहला ऐसा चीज थी जब अंग्रेजों ने माना था हम आपका सविदान बना के देंगे हम तो बहुत पहले से बोलते आ रहे थे लेकिन अंग्रेजों ने पहली बार कब माना था अगस्ट ओफर में जब उस टाइम पर गवर्नर जेनरल कौन थे लॉड लिंथी को थे मांट बेटन का प्लैन आपको पता है तीन जून 1947 और इसको ड्की बर्ड प्लैन भी कहते है और क्रीजून का प्लैन का मांट बेटन इसको बोला आता है तो इसमें बोला गया था और पाकिस्तान को अलग करेंगे 15 अगस्त को ठीक है और इन्हों ने बोला था कि देश को आजाद करेंगे हम 15 अगस्त को आजाद करेंगे और इंडिया इंडिया और पाकिस्तान डिवाइड किया था ठीक है अधर्वाइस आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि जब जब इन्होंने माउंट पेटन से पहले जो ब्रिटिश प्राइम ने एक डेकलरेशन करी थी इन्होंने डेकलरेशन कब करी थी 20 फरबरी 20 फरबरी 1946 इन्होंने एक डेकलरेशन दी थी कि हम इंडिया को आजाद करेंगे 1948 में आजाद करेंगे लेकिन बीच में माउंट बेटन पैन आ गया माउंट बेटन जो लास्ट गवर्न जरनल ऑफ इंडिया और इसने बोला कि हम इंडिया को 15 अगस्त को यह आजाद करने वाले हैं तो यह कॉंटेक्स पूछा जा सकता है आपसे तो यह चीज आपको क्लियर होनी चाहिए तो आंसर इसमें सी ऑप्षिन बनेगा राइट अंसर समझा आप लोगों को कि समझा रहे हैं आप लोगों को येस जी जी वह आजाद करने वाली जो देट थी वह तो पक्का पता है मुझे यह बताओ जब उसने डिकलेयर किया था उन्होंने बोला था है एक बच्चे ने मुझे बता दिया जिग्यासा ने मुझे बताया कि 20 फरबरी है एक्जेक डेट इस 20 फरबरी ठीक है मैं आपको बताया था मैं थोड़ा सा अकॉर्डिंग किसके पास पावर होती है एमर्जनसी गोशित करने की एमर्जनसी गोशित करने की पावर किसके पास होती है हमारे सविधान के अंदर पहली बात तो एमर्जनसी की बात है दो कोशन आपको पतावने चाहिए एमर्जनसी प्रोविजन्स हमने ली थी गर्में नो जाते हैं मुट्रेयर और झाल यहाँ नेट यहाँ न एक आपके सविद्धान के आंदर जो है इन चीज़ों को डिक्लेयर करते हैं तो अंसर इसमें बी-ॉप्ष्ण बनेगा कर्क्ट अंसर प्रेंट करते हैं बिल्कुल चीक हैं अब एक चीज आपको याद रखनी है एक्सटरनल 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 एक कॉंसीशन एम जंसी 356 में जिसे आप राश्टी आपात का लिंसीति भी कहते हो फाइनेशल वित्या वाली आपकी 306 में हैं कॉंसीशन एमरेजनसी को प्रेज़दिन डूल भी बोलायाता है और उस्टेट एमरेजनसी ठीक है हमारे सवी धान में कभी भी फाइनेशन एमरेजन क्योंकि नहीं हुआ क्यूंकि हमारे देश में फानेंशनेमर्जंसी की डियों बहुत कम है जोगों के पास अभी वी बहुत सारा पैसा है ठीक или कनलना किि से和व लगता रहता है और दूसरी बदों पर यह 1971 में 1971 में इंडिया पाकिस्तान की वह ति फिर 1975 में इंतर्नल इमर्ज इंटर्नल disturbance के कारण आंतरिक औशन्ठूलन के कारण लघा था जब परधान मंत्री निकलता है हमेशा बत प्रधान मंत्री यहां पर कौन थी इंद्रा गांधी जी ने यहां पर लगाया था इंटर्नल डिस्टर्बेंस के लेकिन यार रखना फिर वर्ड इंटर्नल डिस्टर्बेंस जो चेंज कर दिया गया था वह आम्ड रेविलियन में चेंज किया गया था यह कौन से इसा है अंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा प्रेज़ेंट इस दा क्रेक्ट अंसर समझ आया जी येस इंद्रा गांधी जी ने किया था राश्रबती हमारी रामनात कोविन जी नेक्स बताइए कोई भी अगर एक बदलाव होता है कि पिर तो मैं आपको बताता हूं पेपर की दर把它 करो ठीक है की पेपर चल रहा है आपका फिर अटेंप्ट करो और कि यह राए घू कोशन है कि एक चेंज हो रहा है और उसमें कोई भी सबस्टांस नहीं नहीं बन रहा उसको हम क्या कहते हैं कोई भी नया सब्स्टांस नहीं बन रहा उसको हम क्या कहते हैं जहां से समझने कोश्चन निव सबस्टांस नहीं बन रहएं उसको हम क्या गएते हैं हमेशा फिजिकल चेंज कहते हैं जैसे कि आइस बरफ यह बरफ ट्विखल के पानी बन कि उतना पानी बन जाएगा कोई भी सबस्टांस और नहीं नया सबस्टांस बना कैमिकल चेंज होगा तो ऑविसली बात है चेंज होगा उसके उपर कैमिकल रियक्शन बगएरा देखने को आपको मिलेंगी न्यू सबस्टांस बगएरा बनेंगे रस्टिंग जंग लगना यह तो ही है लोहे के उपर जब जंग लगता है तो लोहे के उपर जंग लगता है तो दो च दातू का जाने कि लोहे का वेट क्या हो जाता है इस चीज को दूर करने के लिए प्रोस्यास होता है जिसे हम क्या खैते हैं गलबनी करन ठीक है और यह बिजली दातू चड़ाने की क्रिया ऐसे समझा रहा है आप लोगं को यह option बनेगा यह option और इस लेक्चर के अंदर में ने बहुत सारी कोशन जो है हमने 10,000 जो हमारा mcq paid course है ना उसके लिए है मैंने जो हमारा 10,000 mcq course है ना उसके जो पड़ा है ठीक है तो भाई यह फिजिकल चेंज है जो इसमें कोई भी चीज नहीं बनती नेक्स देखेंजी नेम ऑफड़ एसेडिन ग्रेप जो अंगुरों में इन में से कौन सा अमल पाया जाता है यह आपको बताना है सभी बता देते हैं क्या कहां कहां पर क्या होता है लेक्टिक एसिड जो होता है यह तो मिल्क में है दूद के अंदर फॉर्मिक एसिड चींडियों के अंदर एंड्स एसिटीक एसिड का दूसरा नाम पूछा जाता है पहले तो इसका फॉर्मूला CH3 COH इसको कहा जाता है ठीक है और यह आपको देखने को मिलता है विनेगर म पाया जाता है अंगुरूमें टाट्रीक विएस पाया जैता है अंसर्में डी ऑप्छिन बनेगा की असर समझाय आप लोगो जी की डी ऑप्षिन बनेगा राइट अंसर यास्स व्यूब को टार्टरीग ऐसे डिजाक और दूसरा यहां पर कोश्चन याद रखिए क्या वाइन का गुष्चन पर में उचाया था जो वाइन होती है उसके अंदर भी टार्टरीग असंदर हो जो वाइन बनती है अंगूरों से बनती है ठीक है याद रखे तो अंसर इसमें इस दा येस ठीक है तो अंसर इसमें डी ऑप्षिन बनेगा राइट अंसर डी ऑप्षिन तो यह मैंने आपको बता दिया है चलिए जी आगे नेक्स कोईशन देखें जी क्या कहता है यह बटा इंपॉर्टन कोईशन है दा नंबर ओफ डैथ हम इन्हें पॉपलेशन ड्यूरेंगे गिवन पिरिड इस कॉड्ड किया कहते हैं कुछ लोगों की डैथ होगी है एकडिवन पिरिड के अंदर तो उसको हम क्या कहते हैं मौर्टालिटी कहा जाता है क्या गयते हैं मौर्टालिटी कहा जाता है तो 지원 इसमें कि मैं यूएस से आया हूँ देश में हमारे इंडिया में आया हूँ तो मैंने इंडिया के अंदर क्या किया immigration किया समझा है आप लोगों को तो अगर मैं इंडिया का हूँ और मैं यूएस जा रहा हूँ तो मतलब में अपने देश को छोड़ा और मैं emigreation कर रहा हूं जनगी परवासी बतलब बाहर जा रहा हूं ठीक है अगर मैं इंडिया का होके बाहर जा रहा हूं तो that is emigration और बाहर का होके देश में आ रहा हूं करना ऐसे नहीं मिलना वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने बता रखा है कि कहां से कैसे मिलना है क्या प्राइस है वहाँ पी जाके देखिए कोड वगएर डिसकाउंड वगएर बता रखे हैं तो क्लास में इन चीजों को मत डिसकर कीजे क्लास में सिर्फ पढ़िए अभी ठी अभी बीच में कोई बाते मत करो ऐसी वैसी पेड़ कोर्सिस यह वो मैंने स्टार्टिंग में बता रख है और एंड में भी मैं बताऊंगा आपको तब सुन लेना तो अंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर और कोई भी डाउट होता है आप मुझे इस्टाग्राम पयपर है वेजिटेबल फाइबर जो है बनस्थपती फाइबर का आधार क्या होता है चलग मैं कि तो अगें जो सेलूलोस की बनी होती है सेलूलोस को हम डाइजेस्ट नहीं कर पाते क्योंकि हमारी बॉड़ी के अंदर एक इंजाइम नहीं है एक चीज़ आपको और बढ़ाता हूं जो वेजटेबल यह जैसे वह होते हैं काउ वगयरा वो यह वेजटेबल फाइबर्स को बहुत अच्छे से पचा लेती हैं क्योंकि उनकी गट के अंदर क्या होता है आपका सेलूलेज इंजाइम होता है तब ही वह डाइजेस्ट कर पाती है तो इस कोशन का इसमें क्या राइट अंसर भाई मैं आपको चीज बताओं बहुत धंग से पढ़ लो पेपर आएगा हमारे ही पेपर आते हैं यह नहीं है आप लोग मुझे कहते हो ना कि सर आप पेपर छापते हो मैं पर पता क्यों लगता है आपको पेपर मैं चापता हूं क्योंकि मैंने इतना डिसकस क कर दिया होता है डिटेल में जाके यार कहां तक गुष्च पाएगा examiner कहां तक जा पाएगा और अगर आप मेरे से पढ़ रहे हो ना धंग से पढ़ रहे हो तो आपको धरने की जुरूती नहीं है आएगा पेपर में हर एक्जाम में आएगा मैं आपको कह रहा हूं बस धं बनने वाले कौन है यह देखो ठीक है चलो आगे देखो तो भाई यह है सैलूलोस यह हमने डिस्क्रस कर लिया चलिए आगे डूरिंग फर्मंटेशन ऑफ शुगर दग कंपाउंड विचिज ऑल्वेस फॉर्म डेइज चीनी के कीनवन के दुरान हमेशा जो है आपका इन मे यह से कौन सी जो चीज है आपकी बनती है शराब बनती है फर्मंटेशन फर्मंटेशन क्या प्रोसेस होता है पहले तो एनरोबिक एनरोबिक का मतलब क्या होता है इन अपसेंस ऑफ औक्सीजन की एपसेंस में एनरोबिक प्रोसेस होता है जिसमें आपका शुगर जो होता है छाहियसे से हम इताईल ल्कोहल कहा जाता है तो अन्सर से पहले तो बी आप्षिन बनेगा इसको टिक करते है अब इसमें को बनता है वह देखते है यह क्या करता है जो गलुकोज क्रोश में छाहिए क्लोग Believe को इस्जन में और इसमें शराब के साथ कार्बन एक्सेट बाहर निकलती है लेकिन प्रडक्ट क्यों सा बनता है आपका इथाइल अलकोहल बनता है यह इस तरीका का प्रोसेस होता है लेकिन एक चीज दिया रखना इसमें इंजाइम बहुत बार पेपर में पूछा आता है तो जाइमेज इंजाइम होत प्रक्टोज में जब टूरता है तो आपके दो चीज़ें डिवाइड हो जाता है एक गलुकोज में और एक आपका फ्रक्टोज में ँख ए और इसमें एक इंजाइम होता आधि इंवतेज poorly करते हैं फ्रक्टो में कर देता है फ्रैक्टोज जो होता है यह прив बी ऑप्षिन बनेगा राइट अंसर इथाइल एलकोहल एज़ा करेक्ट अंसर इथाइल एलकोहल समझ आया जी चलिए अगला कोशन देखो समझिए इसका अंसर दीजिए जितनी देर तक मैं खड़ा हूं ना यहां पर एक भी बच्चा जानाने चाहिए यहां से समझाया अगली बार क्लास नहीं लूंगा ऐसे फिर मैं बता रहा हूं आप लोगों को की फो डिसकवर्ड सर्कूलेटरि सिस्टम हमारे जो परेसंचार परिसंच्रन तंत्र की संचार प्रम यहां परिसंचरन तंत्र किस ने लिए आए इनन में से बताई यह बढहें यहां इसदक की इसके भी आप और मैंने आपको बताया था ब्लड का कॉंसेप्ट दिया था लैंड स्टीनर ने और एक आरेच फेक्टर बताया था वो लैंड स्टीनर के साथ एक बंदा और था जिसे हम क्या कहते हैं वीनर यह याद रख लिजे थोमस एडिसन थोमस एलवा एडिसन जिसे ने बल्ब की और इनोंने माइक्रोग्राफिय नाम की पुस्टक में लिखा था मायक्रोग्राफिय नाम की पुस्टक में इसनों ने लिख ठाक है किसने रोबट हुक ने समझायाँ आप लोग पो यस अल डिस्कवर किया था उन्होंने यस पील्कुल जिए ठीक है और लों सबोरकिया से भाई बॉल्स जार्स लो। यह प्रेशर्च धिगिए प्रेशर ए Kunden अब्ड टाल यह यह पBobाइज को क्यों सब्सक्राइब फिङ hätte में अगर हम टेंपरिच्चे सब्सक्राइब एक क्यों की रह deny से क्या ट। बाऌस समज़ता है आप लोगो से टो इस सारे अंसर बन गए है आपके अंसर इसमें B option बनेगा करेक्ट अंसर से थीक है जी यह है आपका concept विलियम हार्वे ने दिया था वेंज जिसके अंदर oxygen absent होती है जाने के carbon oxide वाला blood होता है इसके अंदर और रिसके अंदर oxygen वाला blood होता है पल्मरी आर्टरी के अंदर जो है आपका ऑक्सिजन नहीं होती कार्बन एक्सेड वाला ब्लड होता है चलिए आगे डिसकस करते हैं अपने नेक्स्ट कोश्टन में कि अगला कोशन बताईए फटाफट कि अगला बताईए जी फटाफट कोश्टन कि डैश इंफ्रेंस दाव वैदरिंग एंड हमस इन दा स्वाइल फॉर्मेशन तो कौन से चीज प्रवावित करती है कौन से चीज जो है आपकी इस चीज में प्रवावित करती है यह आपको बताना है स्वाइब पहले बात तो आपको पताना चीजए वैदरिंग मतलब क्या होता है जैसे इस मिंटी में होता है लेकिन स्कील के ने यह मतलब क्या हो गया ड्राइन ड्राइनस आने लग जाती है तो क्या होता है स्किन उतरने लग जाती है अपने आप जब स्किन उतरती है तो उस चीज़ को हम क्या कहते हैं सेम स्वाइल के स्वाइल के अंदर क्या होता है कि उपर वाली परत हटी नई चीज़ें बहार निकल क हूं पहले आपको बता होना चाहिए कौने फ्युआ को इफक्ट करते हैं सबसे ज़्यदा जो देखी सारे इफक्त करते हैं रॉक्त करते हैं है उसकी प्रॉकटी क्या है उसका प्लाइदि माइक्रोअर्गनिगे में पर प्लांड एनिमल होंगे सब चीज़ें होंगी माइक्रोर्गनिजम होंगे तो हूमस बनेगी जिसे हम कहते हैं खाद वाला प्रोसेस बनेगा ठीक है तो वह आपके डिपेंड़ करेगा उसकी उपर वह क्लाइप सबसे जो इंपोर्टन सेंट में सेंटीमिटर से उपर बारिश होती है वहां पर हरयाली रहती है जैसे हमने इंडिया के कॉंटेक्स में डिस्क्स करते हैं वेस्टन गाट सहादरी जहां परवत परवतों से टकरा के बारिश हो जाती है वहां पर सारे कि सारी क्या बनस्पती है मतलब वेजिटेशन है बाइडिवर्स्टी जैविक बिवित्ता है प्लांट अनिमल दोनों है आप नौर्थ इस चले जाओ वहां पर बारिश आती है वहां पर भी क्या है आपका टेंप्रेचर कंडिशन प्रॉपर दरीगे से वैसी हैं डिफरेंट हैं और बारिश यह सारी कंडिश है किस चीज की उपर मेंली इफेक्ट होता है स्वाइल का क्लाइमिट का सबसे ज़्यादा इफेक्ट देखने को आपको मिलता है समझाया आप लोगों को येस क्लियर जी टेंप्रेचर बड़ेगा तो आपकी स्वाइल की फॉर्मेशन जो है आपकी चेंज होगी रेट आफ ठीक है वो जगेंगे जब आपके रिजल्ट आ जाएंगे कौन सा फाइबर जो है जिसे हम क्या कहते हैं आटिफिशल सिल्क क्रित्रिम रेशम जो है किसे कहा जाता है यह आप बताएए फटा-फट यह कहते हैं आप रेउन को कहा जाता है तो अंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा और यह रेउन जो होता है आटिफिशल सिल्क यह बनता है सेलूलोस से बनता है अंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका बी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर समझाया जी उसके बाद है पॉलिएस् बूल होता है ये भी है चीक है नाइलोन पैराशूट बगएरा और जितने भी रस्तियां बगएरा बनती है नाइलोन बगएरा की बनती है तो इसमें अंसर क्या बनेगा रियॉन बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट अंसर अर्टिफिशल सिल्क पहला सिंथेटिक फाइबर है आटिफिशल सिल्क कहते हैं चमकता है ये ठीक है सेम प्रॉपर्टी होती है जैसे नैचुल फाइबर की होती है और चीपर देंदा सिल्क जाने के सस्ता होता है सिल्क से सस्ता होता ये रियॉन आटिफिशल सिल्क नेक्स बताईये जी अगला कोशन बताईये कोशन यह है जो मुजिकल टोन होती है मुजिकल साउंड आती है पडियूस होती है जो भी आप इंस्ट्रूमेंट यूज करते हो वह किस चीज की उपर डिपैंड करती है आप एक चीज देखो आप ऐसे मत सोचो कोशन मत सोचो आप आप इसको इमेजन करो जैसे आपने मूविस बगएरा में देखा होगा तो वह क्या होती है इस तरीके से आती है न मतलब जब भी हम थिकनेस है और मतलब शापनेस बगएरा कहां पर आ रही है यह सब चीजे जो है इससे टोन क्वालिटी होती है आपकी म्यूजिक की यह किसके उपर डिपेंड करती है आपकी कहां पर वे ओवी है इसमें डी अप्शिन बनेगा राइट अंसर समझा आप लोगं को येस बी ऑप्शिन बनेगा क्रेक्ट अंसर क्लियर जी आंपलिटूट जो होता है यह इंटेंसिटी आफशांट इसकी वह पर डिपेंड करती है अप्लिड की उपर ठीक है फ्रिकंसी ऑफ दा पताना चाहंगा एक उता है पिच एक इपैट पिच वर्ड क्या होता है पिच वर्ड से क्या करते हैं हम। अगर मैं इक उकूल वॉल्यम आ रहे हैं जैसे एकट हाँ दूसरा सब्सक्राइब दो इक वॉल्यम आ रहे हैं 가장 पीच से हमें पता लग जाएगा मतलब pitch of the sound जो है determine करती है दो sounds को determine करती है कहां से दो आवाजे आ रही है तो इस question का answer इसमें क्या बनेगा डी option waveform of the sound is the correct answer चलिए अगला question बताओ फटाफट अगला question बताइए जी फटाफट अंसर बताइए इसका the longitude of the mainland of India extend between जो हमारी धर्ती का longitude होता है यह कितना होता है यह सबको पता होगा वैसे तो ठीक है यह धर्ती का जो longitude होता है यह कैसे होता है 68 degrees seven minute east से लिए 97 degree 25 minute इस तक होता है तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका one option बनेगा करेक्ट answer one option is the right one बट आपको दिखाता हूं मैं picture तो आपको पता लग जाएगा तो यह है आपकी picture ठीक है 68 degrees seven से लेके 97 degree 25 इस तक यह देखने को होगा ठीक है आठ डिग्री चार मिनट से लेके 37 डिग्री छे मिनट तक यह नॉर्थ वाला पार्ट है ठीक है तो यहां पर आपको दिख रहा है भाई आपका latitude तो इस तरीके से यह डिग्री फोर मिनट से लेके 37 डिग्री छे मिनट 68 डिग्री सेवन डिग्री और 97 डिग्री 25 मिनट यह आप देखने को मिलता है यह concept clear दूसरा आपको यहां से position पुझा आता है कि अच्छा यह बताओ जो यह length है यह वाली यह कितनी length है North से South कितनी length है यह है बत्ती सो चौदा किलोमेटर 3214 किलोमेटर और यहां से लेके यहां यहां से कितनी length है यह सो यह है आपकी 2933 किलोमेटर क्लियर जो सबसे वेस्टर मोड पश्यम वाला पार्ट है वो है आपका गुजरात और इस्टन वाला पार्ट है आपका अरुनाचल प्रदेश ठीक है अरुनाचल प्रदेश सबसे जो उपर वाला पॉइंट आपका नॉर इसको कन्ययकोंमारी कहते हैं लेकिन हमारे देश का जो बिलकुल इंडियन स्टैंडर् मेरीडियन यह 82 degree five minutes, 82.5 degree East में पड़ती है यह वाली Greenwich मिन टाइम से GMT से आपने ऐसे दिखा होगा ऐसे लिखा हुआ एक डिगरी चार मिनट के बराबर होता है इसको calculation करोगे आप 330 मिनट बन जाएंगे और 330 मिनट को डिवाइड करोगे घंटों में 5 घंटे 30 मिनट बन जाएगा जाने के हम GMT से लंडन से 5.5 घंटे आगे हैं समझाए आप लोगों को हम लंडन से 5.5 घंटे आगे हैं यह आपको concept समझाना चाहिए और इंडन स्टेंडन मेरिडन टाइम जो है यह क्रॉस कहां से करती है यह पांच स्टेट से निकलती है कौन-कौन सी यूपी MP यह देखो यूपी वाला पार्ट यहां पर हो गया MP वाला पार्ट हो गया चतिसगड और उसके बाद उडिशा यह आपकी जो राजय है इसमें देखने को आपको मिलते हैं यूपी MP चतिसगड और आंध्रापरदीश यह पांच राज्यों से होके निकलती है यह आपकी इंडन स्टेंडन मेरिडियन समझाया आप लोगों को समझा रहा है आप लोग इस देखें है अगला कोशन बताओ फटाफट अंसर अंसर हो स्टॉट्टेटर्स आप नालंदा महवीरा नालंदा महवीरा जो है आपका बुदिश्च सेंटर है किसने बनाया था बिहार में है यह याद रखना घ्यार में है तो यह बनाया था कुमार गुप्ता ने इसमें सी ऑप्षिन बनेगा राइट अंसाल विहार के अंदर एक युनिवस्टी और थी डैट इस विक्रम शीला और ये भी बोधिस्ट लिटरेचर वगएरा वहां थे और ये किस ने बनाई थी धरम पाल ने बनाई थी धरम पाल ने एक चीज और बुद्ध धरम को मानने वाले हमा घ्रम शीन युनिवस्टी और नंधा उनिवस्टी को खतम किसने किया था वह किसने खतम किया था बकतियार खिलजी ने यह बकतियार खिलजी कब खतम करके गया था बिहार में 1130 मेखना में 1193 के com arah यह किसका सेना पती था यह कुतूबदीन एबग का सेना पती था और क optimize यहां पर हमारे देश में स्टार्ट कियाता स्लेव डानल जो है आपका गुलाम भंश झिसे कहाते हैं लाहौर वासध कैपिटल ठीक है और और कुट्वदिन एबक ने कुवाउत उलिस्लाम जो है पहली विल्डिंग बनाई थी दिल्ली के अंदर पहली building बनाए थी यह आपको पता है सारी चीज़े अशोग जो है अशोग ने बुद्ध्धरम का परचार किया था महेंदर बेटा महेंदर और बेटी संग मित्तरा को बुध्धरम का परचार करने के लिए शिलंका में बेजा था सिलोन में बेजा था ठीक है और अशोग ने तीसरी बुदिषट कांसल करवाई थी और जगा कौन सी थी पाटलि पुत्र और यहां पर यहां पर अशोग मतलब की काउंसिल में थरड उदिश्ट काउंसिल में तीसरी पुस्तक लगी थी जिसका नाम था अभुधाम पिटक अभुधाम पिटक ठीक है और अशोग बुद्र में कनवर्ट करने वाला पर्शन कौन था उपागुप्त क्लियर समझ आप लोगों को यह concept समझ आ रहे हैं आप लोगों को एस ठीक है और हरी हर और बुक्का यह दो बंदे थे इन्हों ने क्या स्टाट किया था विजे नगर इंपायर विजे नगर को हम और क्या कहते हैं हम पी और विजे नगर अभी 31st 31st ठीवर्स्ट ठीवर्स्ट डिस्टिक बना है करनातक का ठीक है 31st और 35 30 1000 ठीक है तो विजे नगर को नेया एक डिस्टिक का भी धाशा दिया गया है अभी कहां पे करनातक में और विजे नगर जो है किस रीवर के किनारे पे है तुंग बद्रा तुंग बद्रा रीवर के किनारे पे है ये भी आपको याद रखना है समझा है आप लोगों को ठीक है ये आपको क्लियर होना चाहिए ये सारी चीज़े जो मैं आपको बता रहा हूं क्लियर जी हाँ विजयन अगर जो है 31st डिस्ट्रिक है मैंने अभी चेक भी कर लिया है हाँ बिल्कुल 31 डिस्ट्रिक है आपका कि समझा आया आप लोगो को कि समझा आया जी आप लोगो येस तो यह सारे अंसर बन गए आपके जो मैंने बनाने थे यहाँ पर तो यह है नालंदा यूणिवर्स्टी खतम करी गई ठीक है लेक्स कोशन है मैटल को अगर हमने वायर्स के अंदर तोड़ना है उसको हम क्या कहते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं ड़क्टिलिटी कहा जाता है तो अंसर इसमी क्या बनेगा आपका राइट अंसर एक उता है आपका मैलेबिलिटी इसका मतलब क्या होगा है ड़क्टिलिटी का मतलब होगा कि इसको वायर में डाल दिया अगर हम में कहते हैं विदाउट डैमेज उसको आप वायर में चेंज कर रहे हैं तैड इसको डॉक्तिलिटी नेक्स्ट बताई है अगला बताई है फड़ाफट घांधी जी ने एक सर्वोध्य स्टाइट किया था यह सबका उध्य करना उध्यद्य करने अप अंपले ड़ाइए करना फिर इनों ने concept दिया सर्वोद्या कि हां एक सुसाइटी को नहीं हमें पूरी सुसाइटी को ऐसे बनाना है ethical values के उपर खड़ा करना है कि जो सब जगा के उपर सब ब्राबर हो और सब का उद्या हो इसमें सी उप्षिन बनेगा स्थी और भाई सरवोद्या सत्यागरह नहीं है अच्छा अगर सरवोद्या सत्यागरह वर्ड यूस किया है तो यह गांधी जी टूल्स थे यह गांदी जी के टूल से अपनी उन्होंने जो चीजें मानि योई थी नॉन्वाइलनस इस टूल कि हा यह तो उनके पास होना चाहिए तो इस question का जो answer बनेगा वो क्या बनेगा जी आपका option बनेगा right answer very very important clear महात्मा गांधी ने एक question यहां से और बन सकता है कि महात्मा गांधी ने जो यह सरवोध्या का जो concept है यह एक book से परभावित होके लिया था और यह book कौन सी थी यह जॉन रस्किन की पुस्तक थी जॉन रस्किन की एक पुस्तक इन्होंने पड़ी थी जिसका इनको यह उपर effect हुआ और सरवोध्या concept वहां से निकाला इन्होंने और बुक का नाम क्या था unto this last अंडू this last ठीक है यह पुस्तक का नाम था जहां से इन्होंने concept निकाला था यहां से कोशन और बदाता हूं आपको एक आपको पूछा जाता है सरवोध्या प्लैन यह गांदी जी के साथ कोई संबंदित नहीं है अगर कोशन का अकेला था सरवोध्या तो गांदी जी के एक concept बताया था सरवोध्या का वह था planning commission के context में समझाया आप लोगों को गडबड नहीं करनी को समझाया और भाई concept समयना है गडबड नहीं करनी कहां कहां पर जो चीजें जो मैं घुमा रहा हूं न वह एक्जामिनर घुमाएगा एक्जाम में आपको ठीक है concept की उपर चलत चलिए अगला बताइए यह तो बताओ अरे कहां पूछ लेंगे वह हम से हमारे वाली question पूछेंगे और क्या पूछ लेंगे वह लग से हमसे देखे जी एक adult man है उसके आर्बीसी हैं कितने होते हैं blood के अंदर millions में होते हैं सबको पता है और यह होते हैं 5 से 5.5 million अंसर इसमें क्या बनेगा आपका a option बनेगा right answer यस पांच से 5.5 million देखने को आपको मिलते हैं आपके adult humans के अंदर आर्बीसी आर्बीसी जो होते हैं red blood cells इनका दूसरा नाम क्या होता है erythrocyte erythrocyte इसको कहा जाता है red blood cells ठीक है दूसरी यह बात यहां पर यह है कि आर्बीसी का जो में काम होता है oxygen carbon dioxide की transportation करना ठीक है दूसरा बाड़ यहां पर यह आता है कि आर्बीसी आर्बीसी के अंदर nucleus नहीं होता किंदरक नहीं होता लेकिन दो species ऐसी है जहां पर आर्बीसी के अंदर किंदरक देखने को मिलता है nucleus देखने को मिलता है डैडववस camel और Lama कैमल और लामा दो ऐसी स्पीशिस हैं जिनके आर्बिसी के अंदर नूकलेस देखने को आपको मिलता है वन मोर कोशें इस देर चीक है अंसर इसमें ए ऑप्षिन बनाएंगे करेक्ट अंसर ए ऑप्षिन आर्बिसी का लाइफ स्पैन कितना होता है 120 दिन 120 दिन के अंदर खतम हो जाते हैं नेक्स बदाईए अच्छा मैं टाइम दू ओके टाइम ले लो कोई दिकत नहीं मुझे तो टाइम लीजेँ पूरा टाइम लैजे मैं culturalिए सब्लकुलों कोई दिकत नहीं मुझे तो फड़ा फड़ा बताओ अगला कोश्चन क्या बनेगा कि दा वोकल कोड़ इन मैंन आर अब आउट वोकल कोड़ जो होती है यह कितनी लंबी होती है हमारी बॉड़ी के अंदर यह अप्रॉक्सिमेटली है मैं 20 mm लगाएंगे हमें इसका अंसर क्यों लगाएंगे वो मैं आपको बताता हूं त्योकि फिमेल बॉड़ी के अंदर अलग है और मेल बॉड़ी के अंदर जो है अलग होती है फिमेल बॉड़ी के अंदर जो हूती है वो साड़े 12 ये लेकर 5 में चाहते तक होती है ये मे piss में मिलती संप्छें आया तो पर 50 ये निया झाहें या तो इसको और फिर ये नहीं है और ये भी होती है और ये वाली इतनी होती है मिलके अंदर ठीक है और आप से यह भी कूछ आ सकता है कि मेल और फीमेल बौड़ी के अंदर सब्सक्राइस कतना है तो आप अन्सडра करोगे पांच एमम का disappointment प्रेंस होता है मेल के अंदर पांच mm लंबी होती है वोकल कोड याद रखिए वोकल को होतीं है आपकी जहां से आपकी व्रइस आती है कि वे बाक्स कि समझा या जी व्य आप्श्न ठीक है यह वोकल को यार यह वाला यह गला जहां से अवाज आती है यह देखो 17 mm से 25 mm हो गया फिमेल बॉड़ी अंदर साड़े बारा से साड़े साथे सत्रा हो यह मैंने आपको बताए था यह जो आप कहा रहे थे ना दिखाओ यह अंदर जहां से आवाज आती है आपके नेक्स अगला कोशन बताओ फड़ा फट अगर आप टाइम चाहते हो तो मेरे को कोई दिक्कत नहीं है टाइम लो आप अंसर दो बस मेरे को तो यह है मैं अराम से करवाओंगा मेरे को के दिक्कत नहीं है किसी एनिमल्स के अंदर जो है आपकी इंब्रॉइनिक लेयर आपकी दो लेयर के अंदर देखने को आपको मिलती है टू लेयर होती है उसको हम क्या कहते हैं यह आपका कोशन है दो लेयर के अंदर किसी भी सेल को अरेंज किया गया है इसको हम क्या आंसर कहेंगे ठीक है सो मैं आपको दिखाता हूँ एक पिच्चर तो उससे आपको क्लियर हो ज दिखते हैं दूसरे नंबर पर होती है आपकी मीजोडर्म यह वाली ठीक है और तीसरे नंबर पर होती है आपकी एंडोडर्म जो अंदर वाली सबसे अंदर वाली होती है अगर मैं को हूँ किसी परशन को डिप्लोब्लास्टिक है डिप्लोब्लास्टिक परसन है कोई मतलब और गैनिजम है लेकिन यह तो गैस्टूला वगएर वाली स्टेजिस दिखा रखी है बट अधरवाइस किसी के अंदर दो लेयर है और दो लेयर में कौन कौन सी होगी एक्टोडर्म और एंडोडर्म उसके अंदर मीजोडर्म नहीं होगी तो उसको क्या कहेंगे हम डिपलोब ट्रिपलोब्लास्टिक जिसमें तीन लेयर होती है एंडोडर्म जो आपकी बिल्कुल अंदर वाली इनर मोस्ट है और अगर मैं कहूं यहां पर एक्टो है एक्टो मतलब जो सबसे बाहर है समझाया आप लोगो समझाया आप लोगों को येस ठीक है येस क्लियर हो गया जी सो अंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका एप्षिन बनेगा राइट अंसर एप्षिन क्लियर और एक चीज़ मैं आपको बता दूं अगर आप सीरियस टूटेंट ना यह फालतू के जो बिच्चे में कमेंट आ कमाये जाएंगे ठीक है तो उस चीज में ध्यान दो अपना पढ़ने की तरफ ध्यान दो यह खेलो मस्तियों में ध्यान मत दो अगर खेले मस्तियां करनी है तो कहीं और चले जाओ यहां पर पड़ो अपना यह पैसे कमाने आपको कि हां जी आप यहां तक पैसे कमा सकते हैं यह पैसे कमालों कितने कमालों गे 1500 बस जौब खडिया 40-50-1000 कि आपके सामने उसके तरफ ध्यान दो जादा से जादा ठीक है यह पुरुसकार देंगे यह पुरुसकार देंगे हमें मेरे बच्चों से पुरुसकार लेके जाओगे तुम चलिए जी अगला कोशन देखी कि क्या गाता है विछ फंडिमेंतर राइट इन इन इंडियन Constitution अंक्लीज़ एक्डकल एकक्सेस अशॉप्स न if अधाय लống में लेमार सथा से थारे कोशन ध्यान से समझें क्या गयता है कि अगर आपको शौप बाथिंग घाट होटेल के अंदर इकुल एक्सेस आपको प्रवाइड करनी है ठीक है तो उसमें कौण सा आइट है इसमें कौण सा राइट आएगा पहली बात तो यह कौण सा फंडैमेंटल आइट है आर्टिकल 15 अनुछेद 15 है article 15 है समझाया आप लोगं को article 15 है समझाया article 15 है यह किसमें आएगा right to equality में आएगा समानित तक आदिकार option बनेगा राइट अंसर clear और यह किसमें आता है article 14 से लेके 18 तक आता है यह बाला part clear जी आगे देखिए गफिन राइट ठीक है एक आपको मैंने बताया था एक्स्प्राइटेशन वाला शोशन की वरूद अधिकार यह आता है 23-24 तक और एक रह गया आपका रेमेडी वाला कॉंसिशन रेमेडी वाला और 32 वाला राइट आता है आपका जहां पर रिट वगेरा डाल सकते हो तो इसमें अंसर देखो राइट अंसर सी ऑप्शन चले जी आगे देखिए यह हम डिसकस नहीं करेंगे यार यह बहुत बड़ा कॉंसेप्ट है पूरे के पूरे फंडामेंट राइट है जस्ट आपको यह पताना चाहिए पार्ट 3 के अंदर आर्टिकल 12 से लेके 15-35 तक होते हैं इसको आप मैगना है उसको थैस्ट नहीं होता अगर आपसे पूचा ऐसे कौन से राइट हैं जो सिर्फ और सिर्फ हमारे इंडियन्स को मिलेंगे अगर बाहर वाराबूरा परसन हमारे देश में आजाता है उसको वह मिलेंगाय उनको नहीं मिलेंगे सिर्फंहारे राइट है 15 16 19 29 और 30 15 16 19 29 सिर्फ हमारे राइट यह आपको ध्याँ रखना है क्लियर होगा आप लोगो यह तो यह concept आपको ध्याँ रखने हैं यह चीज़े आपको पढ़नी है नेक्स्क बता अगला खोशन जी क्या कहता है अगला कोशन बताइध विए फट रवेट मैं क्या गैथ अगला कोशन बता जी क्या कÑता है मोस्ष रेलेवट युआ जो आपका कौन सा है अगला कोश्य बदाए यह मोस्ट इकोलोजिकल रेलेवेंट इन्वार्मेंटल जो है इसमें कौन सा है प्रास्थत की रूप से प्रासंगिक प्रयावर्नी कारक कौन सा है देखिए अगर आपको याद हो अभी मैंने आपको बदाया था स्वाइल का स्वाइल का एक्जम्पल दिया था स्वाइल के अंदर भी temperature का सबसे वड़ा इंपॉर्ड़न रोल है रेइनफॉल का इंपॉर्ड़न रोल है जो आपका क्लाइमेट का पाट आता है हमारे उपर भी हमारी जीने के ऊपर भी environment का सबसे ज़्यूजादा पढ़ेगा और उसमें भी सबसे ज्यादा इफ स्थेक्टर्स की ऊपर आपका effect करेगा तो ईसमें बी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर बी ऑप्शन अग्स बताओ जी अगला कोश्ण बताओ चाइना जो है हमारे इंडिया के साथ कौन सी जगा पे बाउंडरी शेयर नहीं करता नौट शेयर कौन सा जो बाउंडरी है वो शेयर नहीं करता यह आपको बताना है कौन सा बाउंडरी शेयर नहीं करता यह आपको बताना है यह आपको क्लेर होना चाहिए दिमाग में कौन सी प्रणाचर प्रदेश यह पांच राज्या जो है यह आपके बाउंडरी शेयर करते हैं किसके साथ चाइना के साथ बाउंडरी शेयर करते हैं तो पहले जम्मु किश्मीर था अब आपका जम्मु किश्मीर की जगह के उपर लदाक वाला पार्ट आएका समझाया तो यह ंड लाइन मंक्मॉहन लाइन इजदा बोर्डर बिट्रिन इंडिया एंड चायना खरोग्या है लोगों को येस याद रखे बिलकुल-बिलकुल- Eles हाँ बिलकुल ये टिकैं एक और मैं बदाता हूं इंडिया और चायना के बीच में ने चांग June來 हुई है पंच शिल पंच शीलं ट्रीटी ये कब साइन होई थी यह आपको पता होना चाहिए एक्सएट डेट पता होना चाहिए 29 एपरल 1954 को इसमें इंडिया और चाइना की ट्रीटी साइन हो थी संदी साइन हो थी जिसमें इन्हों बोलाता कि हम शांती पुर्वक रहेंगे हिंदी चीनी बाई भाई इन्होंने वर्ड यूज किये थे किसी के काम में इंटरफेरेंस नहीं करेंगे मुचल बैनिफिट देंगे एक दूसरे को चीक है और शांती पुर्वक रहेंगे एक दूसरे के साथ तो पांच चीजे इस तरीके की इन्हों ने बोली थी जिसके कारण जो है आपका बतल शांती से बने रहेंगे यह इनुने वर्ड यूज किये थे हाँ रिस्पेक्ट करना एक दूसरे को यह सब चीज इनुने यूज किये थे तो अंसर इसमें a option बनेगा correct answer समझाया हिंदी चीनी बाइबाई इन्होंने वर्ड यूज किये थे ऐसे तो यह मैंने आपको बता दिया है चलिए जी आगे देखते हैं इन में से लीस्ट प्रैफर्ड टेकनीक जो है अगर आप मुंसिपल के सॉलिड वेस्ट को निकालते हो तो इन में से सबसे कम पसिंददा तक्री कौन सी है कौन सा टेकनीक जो है आपका सबसे कम यूज करती है तो बताइए जी कौन सा आपका लीस्ट लीस्ट जो है आपका प्रैफर्ड टेकनीक है देखें इन सीरेशन जो होता है जैसे आपका कोई भी चीज होती है जिसको आप जला देते हो लोहे वगारा जो आग वग यह अधर कमपोश्टेंग जिसेंग खाद बगारा बनाते हैं वर्मी कमपोश्टिंग कहते हैं इसके अंदर जो है आपके अर्थ-warm वगजारा यूज किया जाते हैं अर्थ-Warm किकल खाद वगारा बनाने में ये भी आपका यूज किया जाता है लैंड फिनिंग गड्डे मे कर देते सॉलिड़ीफाइइ कर देते हूं एसे जोड के इसने सॉलिड़ीफाइइ कर दिया और आपका यह प्रदक्ट बना दिया और यह आपका लीस्ट प्रेफर्ट रहती है तो अनसर इसमें क्या बनेगा डी आप्शन बनेगा राइट अंसर समझाया जी येस सो अंसर इसमें क्या बनेगा इसमें अंसर क्या बनेगा अरे बता तो दिया उसको solidify करना मतलब waste product को जोड़ जोड़ के जोड़ जोड़ की क्या बन लिए हमने solid बना दिया उसको हम क्या करते हैं ब्रिकटिंग कहा जाता है तो अंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट अंसर डी ऑप्शन ठीक है जी डी ऑप्शन इस राइट अंसर तो कोई भी अगर आप यूज करते हो कोई भी चीज यूज करते हो तो आपको प्रिवेंट करना है कि उसको चीजों को मतलब ना खराब करो अगर खराब हो गी ह वगारा वर्मी कंपोस्टिंग वगारा में चीज़ें को यूज कर सकते हैं यह आपके मैंतर्ड यूज किये जाते हैं नेक्स्ट बदाइए बताईए जी अगला पताईए कोशन क्या बनेगा अमेरिका को डिसकवर किस ने किया था अमेरिका को डिसकवर किस ने किया था अमेरिका को डिसकवर किया था का ड़ेड्प कर्सिस्टोफर घर्ट दिसकावर किया तो एक्सैडिस में ऑप्षिन बने गा र्युआ करेक्ठ रंसर द magically इनका नाम कीजिए इननों ने मताया सब मदेनियों को तर में इन्हों ने बताया था तो डबल हलिकल स्ट्ट्ट्चर जो बताया था वो 2 एंड कृक्स ने बताया था लेकिंगी खोज जो है वो फ्रेडरिच कुछ नहीं पता एक्जामीनर का दिमाग कभी खराब हो जाता है तो पता होना चाहिए चलो अंसर इसमें डी ऑप्षिन बनेगा करेक्ट अंसर डी ऑप्षिन ठीक है यह जी इन्होंने डिस्कवर किया था कोलमबस ने ने ये यह किसके साथ संबंदित है यह यह किस के साथ संबंदित है यह आपके population के साथ संबंदीत है population के साथ ही संबंदीत है answer इसमें d option बनेगा अब यह population के साथ कैसे संबंदीत है माल्थीरजन ने बोला था कि जो population है वो आपकी grow करती है कैसे geometric progression में geometric progression का मतलब 2 से होगे 4, 4 से होगे 8, 8 से 16, 16 से 32 population ऐसे grow करती है लेकिन साथ के साथ इन्हों ने बताया जो खाना है food है वो arithmetic progression में grow करता है arithmetic में अब यह arithmetic का मतलब क्या है एक हो गया तीन हो गया पांच हो गया साथ हो गया 9 हो गया 11 मतलब सब में difference ब्राबर लेकिन यहां पर क्या हो रहा है यह तो डबल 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 चल रहे हैं आगे आगे ठीक है तो इसका मतलब population आपकी geometric progression में grow करती है और आपकी food जो है arithmetic progression में grow करता है और यह बताया था माल थीजन ने बताया था एक उन्होंने बताया था preventive check यह कोशन बहुत बार आता है यह positive check कौन से होते हैं preventive check कौन से होते हैं यह पूछा जाता है अगर मैं कहूं माल थीजन के according इन्होंने बताया था positive check वो होते हैं जैसे अभी विमारी फैली होई है कोविड-19 बहुत लोगों की death होगी तो इसके according यह positive check है यह पूछा जा सकता है question आपसे war लडाई हो जाए मर जाएंगे बहुत सारे लोग मर जाएंगे सैनिक मर जाएंगे तो इनके इन्होंने बोला था कि positive check है वार हो गया epidemic फैल गया बिमारी फैलगी सूखे पढ़गे बाढ़ आ गई तो यह सारे लोग इतने सारे जब मर जाएंगे तो वह किस माल थीजन के प्रिवैंटिव चेक्स में यूज कर सकते हो point समझाया आप लोगं को पॉजिटिव चेक और प्रिवैंटिव चेक का आपको अपको एक क्लियर हो गया थो यह माल थीजन ने बताया थो उसमें क्या बने आपका D option बने गा करेक्ट अंसर clear हो गया जी बिल्कुल contraceptive पूल से ये सारी चीज़ें ये सारी क्या करेंगी बच्चा पैदा नहीं करेंगी ऑ늬री का सकते यह सारे के सारे ऑप्रशन भी कर सकते हो जिसके कारए पॉपलेशन कंट्रोल किया जा सकता है अपने लोगो फैमिली प्लानिंग बाट क्यों यह वर्ड है बच्छे दोही अच् ग्रोग कर रही थी समझाया आप लोगों को तो ये आपको पता होना चाहिए समझाया आप लोगो येस बिल्कुल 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 ठीक है तो अंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट अंसर चलते हैं जी आगे यह हमने डिसक्स कर लिया जी फूड आर्थेमेटिकली ग्रोग अचाहिए पॉबलेशं जोमेट्रेकली ग्रोग करती है तेम इक्सट बदाए इसा सूपर इंपॉड़न कॉशन बताईये जी बताईये फटा-फट है कि थो गए बॉन जो है एक्स्प्लोड कर रहा है कहां पि मून की उपर ठीक है मून की उपर rot cade走 और चोनेगे आप उसकी जो सुनेंगे कितनी देर बाद सुनेंगे धर्थी के ऊपर कब सुनेंगे इस बताओ मून है मून के पास क्वी इत्मॉस्फिर नहीं होता क्वी मॉस्फिर नहीं नहीं है मीडिima भी नहीं है और जहाइभा जो होती है उसको चाइए होता है medium cross करने के लिए जब मीडियम ही नहीं होगा था भाई आवाज कहां से सुने की बिलकुल सुनाइब नहीं तो बंब जो है मूल के ओपर एक्स्पोड अगर कर रहा है हमें कोई भी साउंड नहीं सुनाई देगी क्योंकि कोई उसका पायू मंडल नहीं है कोई उसका आइटमोसफियर नहीं है साउंड को ट्रेवल करने के लिए मेडियम की जुरुत होगी यहां पर कोई मिडियम नहीं है तो एंसर इसमें किया बनेगा यू कैन नौट हिएर दा साउंड तो अंसर इसमें डी ऑप्षिन बनेगा गाप सबस्कारइब है आप लोगं को है सो अंसर इसमें डी ऑप्षिन बनेगा राइट असर येस डी ऑप्षिन कि नेक्स देखो कि कोशन यह है यह 16 नहीं है 1917 1917 1917 में महात्मा गांधी जी जो है कहां गए थे और वहां पे उन्हों के लिए जाने के हमारे जो आपके किसान भाई हैं उनके लिए इन्हों ने प्लांटे इस सब्सक्राइब इन सब्सक्राइब कर रहे थे उसके लिए जो किया गया था 1917 में तो यह 17 में आंदोलन किसके लिए किया गया था प्लांटेशन के लिए और यह कहां पर हुआ था तो यह हुआ था चंपारण के अंदर अंसर इसमें क्या बनेगा सी ऑप्शन बनेगा चंपारण है कहां पर बिहार के अंदर है 1917 में किया गया था इंडिगो कल्टिवेशन नील की खेती इसको हम और क्या कहते हैं तीन बटा बीस जाने के तीन कथिया लगान भी इसको कहा जाता है जबरदस्ती कल्टिवेशन करवाते थे जिसके कारण स्व बनेगा राजकुमार शुकला है करा the राजकुमार शुकला बलाने लेका गए ते का सबरमती आश्रम से डणी पहुंचे थे दोनों गुजरात के अंदर है सिक्स बारा मार्च से लेके छे एपरल तक उनीस सो तीस में ठीक है यह इन्होंने सत्यागरा किया था गांदी जी के साथ 78 लोग थे और एक ते गांदी जी टोटल थे 79 पीपल समझाया लोगो को यह से लिए यह बिल्कुल और 303Up इन्होंने रस्तागवर किया था चौबीस दिनों के अंदर 200 प्रमत इसन्यच्राइशन हम गांडी जी जब इंडिया में आये थे आपके गुजरात के अंदर इहमदाबाद के अंदर तो साबरमधी आश्रम बसाया था चोरी-चोरा हत्याकान जब गांदी जी ने नॉन कॉपरेशन मुवमेंट लॉंच करी थी तो उसके बाद हुआ था पांच फरबरी 1922 के अंदर पुलिस चौंकी को जिला दिया था यहां पे तो यह सारा कुछ देखने को आपको मि पारने का कि लिए अच्जोंदि चाला तब हाइस दिन निए चला था आपका जो है सत्य ह्ट है चूविस दिन चला था 28 दिन निए चला था तो नेक्स देखिए और सेनि qurstar जुक्त होती है वो किसकी बनी होती है मैंने आपको इसको था इसको एक ट्यून में याद करवाया हुआ है क्या Si ale Si ma nifay याद कर सियाल लिभे यह आपको याद करवाय था मिने ठीक है si ale si ma nifay तो मैंने आपको बढ़ाय Chris Crust personnes within की बनी होती है और जो पूर होती है वह निवनिफ्य की बनी होती है silicon aluminium silicon magnesium यक्या होते हैं क्रस्ट के पार्ट होते है और मिलफे जो होता है निकल और आयरन यह पार्ट होता है क्रस्ट पूछा है तो क्रस्ट में देखो जिए इनमें से कौन सी चीज है सिलीका तो ही है और कौन सा पार्ट बनेगा एक सगेट सिलीका और मेगनीशन हां सिलीका और मेगनीशन पार्ट बनेगा अंसर इसमें ए ऑप्षिन बनेगा करेक्ट अंसर क्लियर हो गया जी आप लोगो ए ऑप्षिन बनेगा राइट अंसर येस बिल्कुल, बिल्कुल, how here action बनेगा correct answer इसमें confuse मत हो जाना यहां पर option ने manganese भी दे रखा है इसमें confuse मत हो जा जाना गलती से भी paper में ऐसी confusion देते हैं आपको तो answer इसमें option बनेगा right answer अंचर यह वही चीज़ है directing जो मैंने आपको बताई है Continental Crust Oceanic Crust Oceanic मतलब ओशन के पास Continental मतलब धरती वाली क्रस्ट वाला पार्ट चिक है तो यह होती है सियाल सीमा निफ्य जो मैंने आपको बताया था सेम को यहां पर लिखे गई है एक नेक्स वह आई यह सेम को आ गया तो इसका टिक करोगे न आप आप टिक करोगे इसका इसका मुझे बताने की जुरुत है पर इस सक तो इसका अंसर करो फट थाफट क्या बनेगा जियाल सीमा निफ्य इसका अंसर क्या बनेगा चोभीज दिन उसमें बनेगा करेक्ट अंसर को समझाए यास अंसर एक चाहा है टूंस काफी लोगों को यहीं नहीं पटा कि मेंने आपको इसके हैं थाउजड प्रण। डिसकस किये हैं आप मैंसे इतने बच्चे ना मतलब पता नहीं कहां रहते हो नहीं रहते मुझे नहीं पता 1000 करंट अफियर मैंने आपके साथ डिसकस किये हैं जिसकी PDF में टेलिग्राम चैनल की ऊपर दे रखी है और वीडियो आपकी यूटूब चैनल की ऊपर पड़ी है पढ़ यार यहां वहां पर जाके क्या मतलब समझनी आता कि क्या करते रहते हो तुम लोग चलो ऑप्षिन बनेगा राइट अंसर ठीक है चलिए जी आगे डिसकस करते हैं अच्छा एक कोशन आपको और पूछा जाता है यहां से मैं आपको इस चीज सब्सक्राइब में गांधी जी के साथ गांधी जी के साथ एक लेडी थी मतलब जो मतलब कहते हैं यह जब 500 रुपे का नोट होता था ना पुराने वाला उसमें वह जो जिसमें गांधी चल रहे हैं पीछे काफी लोग आ रहे होते हैं 78 पीपल पीछे गांधी जी के उसमें जो पहली एक lady है उनका नाम पूछा जाता है paper में क्या हो कौन है वो तो वो सिरोजनी नाइडू है सिरोजनी नाइडू है जिसे हम नाइटिंग इंडिया भी कहते हैं भारत कोकिला यह पहली भारत की लेडी थी जिन्होंने आई-एंसी में रिपरेजेंट किया था इंदिन ल जो है जब आपका दूसरी दूसरी राउंटेबल कॉन्फरेंस थी उसमें भी विमिन सेक्षन को किस ने रिपर्जेंट किया था सरोजनी नाइडू ने क्लियर यह ध्यां रखना सो अंसर इसमें यह ऑप्शन बनेगा राइट अंसर नेक्स बता हो जी फटाफ़त बताई यह अगला कोशन बताओ इसका कितना हो यकलोमीटर आपको देखने को मिलता है कितना मिलीयचाइर क्मिटर आपको एरिया देखने को मिलता है शिदा-ödший याद करते हैं ज्यादा इसमें घरबर नहीं करेंगे तो अंसरश में चीथा सी बन कंट्री कौन सी आपकी रशिया ठीक है दूसरा कैनेडा यूएस दीसे नंबर पे आता है चाइना चौथे नंबर पे आता है बाकी मैं आपको डिसकस करूँगा मेरे कोशन यह भी डाला है कि उसको सीरियल ओर्डर में लगाना तो इंडिया का जो साइज है सात्वा लाजस्ट है इतने आपका स्केर किलोमेटर एरिया है टू-पound42 पेरसेंट इस सूपर इंपोर्डल कोशन यह बहुत-बहुत इंपोशन है कि पूरी गलोब का इंडिया कितना पर्रसेंट बनाता है और इंडिया की इंडिया की जू मेन लैंडे ये वालिद Jennifer वाली लैंड है वो 15,200 किलोमेटर है धर्ति वाला एरिया और अगर आप से पूचा कि कोस्टल एरिया बताओ जो तर्टिया रेखा है वो कितनी है अगर मैं बात करता हूं इंडिया की यहां पर इस मैप की बात करता हूं यहां पर ऐसी जो मैप हमारा बना हुआ है ऐसी तो इस 60-100 किलोमेटर लगा दोगे अगर आपसे पूचा कि पूरी ओल ओवर इंडिया बताइए तो 7516.6 बता दोगे वैसे भी जब वो कोश्टन डालेगा आपको ऑप्शन में दोनों में से एक ही गिवन होता है वहां पर तो आपको पता लग जाता है कि इसने कॉंटेक्स्ट क्य क्या बूचा है आपसे ठीक है तो यह चीज आपको द्यान रखनी है कि हां कि क्लियर जी और धर्थी वाला एरिया देख लो 15200 किलोमेटर रही है कि अगला बताओ जी कि अगला बताओ फड़ाफट नुकलर फ्यूजन में ना भी क्या संलेयन परमानू संलेयन के अंदर जो होती है वो क्या चीज होती है याद करो सुबह की गलास अकर 9 बज़े वाली गलास लियोगी मैंने पूरा कॉंसेट आपको समझाया था दो चीजी होती है एक तो फ्यूजन होती है जिसे आप संलेयन में कहते हैं एक होता है फीजन जिसे हम क्या कहते हैं विखंडन दोनों में डिफ्रेंस क्या होता है यहां पर फीजन में चीजे टूट जाती है एक चीज जो है दो चीजो होती है वो क्या बन जाती है बड़ी बन जाती है और एक बिक मटीरल बन जाता है फॉर एक्जामपल सन जो होता है सन मतलब सन मतलब सूर्या सूरज ठीक है तो सन के पास जो एनर्जी आती है सन के पास जो एनर्जी आती है वो कहां से आती है उर्जा कहां से आती है नुकलर फ्यूजन से क्योंकि सन क्या है स्टार है हाइडोजन का बना होता है हाइडोजन हाइडोजन मिलके क्या बनाते हैं Helium बनाते हैं और बहुत ज़्यादा इनरजी आती है क्लियर Hydrogen Bomb जो होता है Hydrogen Bomb तो वह भी आपका nuclear fusion की उपर based होता है फीजन क्या होती है आपकी दो तरीके की फीजन होती है विखंडन एक होता है नुकरण रियक्टर और एक होता है आपका अटामीख डूल जो अटामिक बॉम होता है वहांपर आपकी अंकंट्रोल होती है जैसे न्यूकलर ऑम लिटल बॉंग फैके गये थे लिटल बॉइभि outta गया था लिटल बॉय फिगा गया था हिरोशीमा की उपर फैट मैं फिगा गया था आपका नागा साट की ऑपर 6 अगस्त को हिरोशीमा नागा साकी की उपर नौ घस्त को clear और यह बंप एक थे यूस ने जापान गी और वहां पर जो चीज हुई थी डैडवास अनकंट्रोल्ड एट अनकंट्रोल फीजन अनकंट्रोल विखंडन ठीक है और नुकलर रियक्टर में अगर हम बात करते हैं तो यहां पर बात यहां पर यह आ रही है कि नुकलर फ्यूजन का जो पार्ट बनता है वह कौन सा है चीक है तो यहां पर दो नुकलर ही जो होते हैं यहां पर क्या बनते हैं है वी नुकलर बनाया जाता है तो अंसर इसमें क्या बनेगा सी ऑप्षिन बनेगा करेक्ट अंसर समझाए आप लोगों को येस सी ऑप्षिन बनेगा करेक्ट अंसर हाँ हिरोशीमा 6 अगस्त को ना होना चाहिए डी टू ओ यह आप से पूछा जाता है हैवी वाटर है हैवी वाटर इस डी टू ओ डुटीरियम ऑक्साइड क्लियर होगे आप लोगों को येस कि समझ आया जी कैसे स्टॉप होते हैं अगर आपने हवा में छोड़ दिया फिर कंट्रोल नहीं होगा क्योंकि आप देखो हिरोशीमा नागसा कि में अभी डी ने प्रॉब्लम जाती हैं उनको क्योंकि हवा में न्यूट्रोंस गूमी जा गड़ाती हैं तब जाके चीज़ें को कंट्रोल में लिया जाता है ऐसे नहीं होता चाहिए चलिए अगला बता यह कि फटाफ़ट बताऊ अगला कोशन गया बनेगा फायर एक्स्टिंगिशर जो है इनमें से वह कौन सी गैस निकालते हैं फायर एक्स्टिंगिशर जो इंदर बेकिंग सोडा भी होता है बेकिंग सोडा ठीक है और बेकिंग सोडा गहां सा होता है एक और याद करो एक याद करो सोडियम कार्बोनेट सोडियम कार्बोनेट सोडियम कार्बोनेट और यह क्या होता है आपका वाशिंग सोडा कपड़े दोने वाला सोडा ठीक है यहां रखे नाइटोजन गैस कहां पर यूज करते हैं नाइटोजन गैस यूज करते हैं जैसे लेज वगारा के पैकेट होते हैं उसमें के लिए क्लोरी नियूज की जाती है कार्बन मॉनोकसाइड जो होती है यह जितने भी आपके जो भी गाड़िये बगएर उससे धुवान निकल रहा है कारबन मॉनोकसाइड की 200 टाइम कापैस्टी होती है आपके ब्लड के साथ कमभाइन करने की यह भी आपको याद रखना है भी आप बताओ फड़ा पर इसका अंसर क्या बनेगा अगर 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 फड़ा फड़ा बताईए मैं पेड कोर्स के अंदर किसी बच्चे नने भी' सेम κोशन है, सेम बहें कुछ घर क्या घर साथ यहां पर यहां पर दालता हुट मैं अपने कोर्स में करता हूं क्यूंकि बात है उपको थोटा सा एक यपका डिफिंट वो आपको परवाना पड़ेगा न उन्हेंने पेड किया है उस चीज के लिए और घर चलाने के लिए पेड़ तो करना ही पड़ेगा न कोर्स तो और सीधी सी बात है मैं हमेशा आपको कहता हूं कि कभी भी पैसा की है अपने लिए खरो दूसरों के लिए नहीं है यह याद रखना और अपनी आपने उपर इंवेस्टमेंट करना सबसे अच्छी श들이 है सबसे ज्यादा अच्छी इंवेस्टमेंट है कपड़े भी खरीट खरीट को olması अपने डौगी के लिए तो नहीं खरीट कर लखना डॉकी के लिए तो सोचेंगे इसको क्या खिलाना है इसको क्या कप्ड़ को और Hazter नहीं कुर्सेट कर mir concern की कि और क्लास लेते हो आप आफ लाइन ऑफ लाइन आफ लाएन सब्सक्राइब आपको अछल लगता है आप किरें अपने Politics करना भू downt है यह चीज द्यां रखना कि तुम पकड़ते वह तो यह बात को घर चलाने के लिए यार ओविसली बात है सब चीज़े जुरूरी है अब कंपनी तना खर्चा कर रही है तो कंपनी अपने जेव से थोड़ा डाले कि सब सभी चीज़े ठीक है चलिए जी अगला कोश्चन देखें जी कोश्चन क्या कहता है अमेंडमेंट में कोई बदलाव डालना है तो उसके लिए अमेंडमेंड करते हैं अमेंडमेंड का प्रोसीजर जो है हमने साउथ एफ्रीका से बोरो किया था अमेंडमेंड जो है आपके आर्टिकल क्रेक्ट अंसर यएस य य ऑप्ष्ण मनेगा क्रेक्ट अंसर समझाया जी हाँ दी ओप्षन ठीक है अच्छा एक चीज और देखो एक चीज आपसे ये पूछी जाती होती है विटो पावर पूछी जाती है कि यह बताओ विटो पावर जो होती है हमारा राश्ट्रपती वीटो पावर डाल सकता है वो दो बिल के केस में बिलकुल वीटो पावर नहीं डाल सकता वो दो बिल कौन से हैं एक तो constitutional amendment बिल संशोधन वाला बिल और एक होता है आपका money बिल जिसे आप कहते हैं धन विदेग बिल जो आर्टिकल जो है LG के अंदर होती है दो dissimilar size gamete होते हैं अगर उसको जोड़ दिया जाए उसके माधियम से sunland कर दिया जाए तो इन में से कौन सी चीज़े जो होती है आपकी देखने को मिलती है यह बताना है आपको दो dissimilar है समझाया दो dissimilar जो है आपके gametes है यह आपको यूज कर रहे हैं तो इसमें कोशन बताना है कि कौन से gametes यूज किया जाते हैं fusion होने के लिए तो बाई एक चीज़ देखो दो dissimilar है तो यहां पर क्या बनेगा मैंने आपको दो दो चीजी हमेशा बताई है यहां पर जो आईसो वर्ड होता है उसका मतलब क्या था सेम एनाई तो का मतलब होता है डिफरेंट तब चीज़ देखो यहां पे दो डिसी मिलारा साइज सही लिए रख मैं दिसी मिलर तो अन我要 मितलब यह बन गए आपकाμεंद दो सिमिलार और सी मिलर जबन गए आपका अपका आइसोगेम वाला अगर सेम similar होगा तो आईसोगेमस बनाएंगे और अगर डिफरेंट होगा तो अईसोगेमस बनाएंगे यहाँ पे दिखाता हूं आपको पता लगेगा यहाँ देखो दो साइज के हैं। तो storage यहां पर यह एक और एक सुर्म है यहां पैघ चीज धर के समझार को अगर मैं करूं कॐं यहां पर स्पर्न है आपका मोबाइल है मोबाइल का मतलब क्या हो गया चलने वाला चलने वाला हिंदी अधर चार भें को करते है तो उसको हम क्या कहते हैं उग मस कहा जाता है समझत आप लोगों को क्लियर हो रहा है आप लोगों को यस ठीक है तो इस कोष्ण का जो अंसर बनेगा वह बनने गा आपका बी option is the correct answer बी ऑप्शन चले जी अगला बताइए किसी की तरफ ध्यान नहीं देना बच्चे जाने जाने तो पांसो बच्चे रहा जाएं सो बच्चा रहा जाएं दस बच्चे रहाएं आप अपना पढ़ते रिजिए इंडिया इस डाइश लार्जेस्ट कंट्री इंद वर्ड यह कोश को मैं बताता हूं पहला और दूसरा नंबर किसका आता है रश्या पहला नंबर आएगा कैनेडा दूसरा नंबर आता है और तीसरा नंबर आता है चाइना का और चौथा नंबर आता है यूएस का ठीक है चाइन ऑसरी तीसरा नंबर आता है यूएस का चौथा नंबर आता ह चाइना का चिक्स आता है उस्टरीलिया का साथ हमातheid इंडिया का ठीक है और पांच मैं जो आता है वह आता है ब्राशीप तो यहां पर आप UA ग्रें ऐसे देखने को आपको मिलती हैं बड़ा सबसे बड़ी लार्ज़स्ट की बार चल रही है यहां पर तो सबसे लार्जस्ट जो है आपकी रोड़ा आती है एरिया में चल रहा है यहां वेजा था क्योंकि देखे एक चीज में आपको बढ़ाता हूं कई कोशन ऐसे होते हैं जो मुझे पता है कि मैंने आज कल में करवाने हैं तो मैं उसका रिप्लाइक कभी भी नहीं करता हां कुछ बहुत ज़्यादा मतले लगता है कि हाँ यह शायद मैं लेट करवाऊंगा बता हूं यह किसी बच्चे ने पूछा था मैंने जवाब नहीं दिया था क्योंकि मुझे पता था मैंने मैरथन के अंदर डाला हुआ है कोशन तो यह कोशन देखो जी अब जिस बच्चे ने पूछा था ब्रिटिश अचीवड पॉलिटिकल पावर इन इंडिया आफ्टर हाँ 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 गलत गर रहे हो पॉलिटिकल पावर पूछ रहा है दो पावर आई थी इनके पास एक आई थी पॉलिटिकल पावर एक आई थी एड्मिस्टेशन पावर पॉलिटिकल पावर तो तब आगी थी जब इन्होंने बैटल ऑफ प्लासी लड़ी थी समझाया और ए में सत्रा Danke ten आपका देखने को मिला था आपको शीड़ा है । कभी आप कि जोड़े से न गुमाने वाले कोश्चिन होते हैं मतलब मोटे कमेद जिसमें दिमाल सर्ट Mile मैं इस टाइम डालता हूं पता क्यों डालता हूं क्योंकि इस ताइम आपको नीद आ रही होती है कोशन देखें आपके नीद खुले गी अब ठीक है अब नीद नहीं आएगी आप लोगों को कि यह क्या हो रहा है हमारे साथ तो तेज जोन 1757 के अंदर बैटल प्लासी का यू जाफर जो है वह आपके सिराजु दोला के साथ था और सिराजु सुशन का कॉंटेक्स समझेये यह लड़े क्यों थे धोनों लड़े क्यों ते एक्चुली रीजन क्या था जब अंग्रेज हमारे देश में आये थे तो उन्हें ने क्या किया था जगा-जगा से राइट ले लिए थे कि हमें duty-free trade करने दिया जाए जिसे आप क्या कहते थे दस्तक राइट कहते थे चीछ है और यह क्या आता था duty-free यह जो राइट मिलते थ अगर वह राइट मैं यूज करने लग जाओ वह गलत होगा न कंपनी को राइट मिला हुआ लेकिन मैं यूज करने लग जाएगा तो ओविसली बादाए conflict होगा तो सेम चीज यह हुई थी यहां पर कि इन्हों ने क्या कि था spokes मिले हुए थे लिकिन लोगों ने लोगों ने यूज करने स्टार्ट कर दिये थे यहां पर जिसके कारण सिराजु दोला ने क्या किया एक सो एक सो तेइस चुला नंबर आई डूंट नो एक सो सत्रा सो चपन के अंदर सूलजर्स को जेल में डाला एक सो तीस सोलजर्स को पूरे के पूरे जो हैं मर गए ब्लैक होल ट्रेजडी इनको कहा जाता है ब्लैक होल ट्रेजडी का बदला लेने के लिए रोबर क्लाइव इसके साथ लड़ पड़ा था जिसमें मीर्जाफर ने सारी चीज़े इनको बता द है समझाया हद में रा करो तुम बच्चे हो तुम स्टूडेंट हो कि समझाया आप लोगों को यह बगवास बाजी मत किया करो कौन क्या है कौन क्या है हुँ हुँ चलिए तो अंसर इसमें बैटल ओफ प्लासी ठीक है कि समझाया आप लोगों को तो बैटल ओफ प्लासी वाज राइट अंसर तो यह सारी चीज़ें आपको देखने को मिली थी यह आपको पता होना चाहिए ठीक है और पानिपत का यूद में आपको बदाया हुआ है जी थी यह आपको दियां रखना है क्लियर होनी चाहिए कि क्लियर जी और बकसर का यूद्ध हुआ था 1764 के अंदर जिसमें कौन-कौन था मीर कासिम था कि शूजा दोला मीर कासिम शूजा दोला एंड वन मोर इज दा शूजा दोला एंड शा अलम दुट्या जो मूगल एम्परर घा यह लड़े थे लड़ा तक हेक्टर मुन्रों के साथ हेक्टर नहीं सब को हरा तु पारी कई है और उसके बाद Cha이랑 हुई थी अलाहबाद की संदी साइन हुई थी यहां पर कि समझ आया आप लोगं को कि तो अंसर इसमें बैटल ओवेंडी वाश में आपको याद कलो 1760 में उए थी अंग्रेजों और फ्रेंच के बीच में जिसमें अंग्रेज जीते थे और फ्रेंच हार गए थे है अंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका येला यस वैस बिल्कुल राइट अंसर चाहि है अê और चीज़ों को मत खराब किया अगर हो चीज़ें अच्छी नहीं लगती तुम स्टूडेंट बनके रहा करो अगर मैं बहुत अच्छे से बात कर रहा हूं आप से इसका मतल़ यह नहीं है कि कुछ भी वकवासवाजी आपकी चल जाएगी यहां पर ठीक है तो आपको पता है कि अगर में ने कहा है दिय पहली बात तो औरंगावाध डिस्टी के अंदर है औरंगावाध कहां पर माराष्रह ग्राइंदर अंसर इसमें औप्षण बनेगा करएक हैं संव हॉआ यह बुद्सम के साथ लेट करती है है एक सगेंद हाँ बुद्धिजम के साथ जो है रेलेट करती है ग्लियर हो गए आप लोगंको यह लोगं को इलोरा केव जो है आपकी टोटल कितनी है 34 केवस हैं थर्टी-फोर केव बिल्कुल थर्टी-फोर केव इलोरा और यह इसमें सत्रा जो है आपकी बुदिष्ट की है और बारा जो है हिंदों की है और पांच जो है आपकी जैन दर्म की है यह भी आपको पता होना चाहिए क्लियर हो गए जी आप लोगों को जी बिल्कुल ठीक है हा और आपसे पूछा जाता है कि जहन दर्म की हैं अश्री यह जंता के जो हैं आपकी यह बुद्धिस्म के लिए और यहां पर एक स्टोरी लिखी गई है जिसे हम क्या कहते हैं जातक टेल्स जातक कथाएं और यह क्या बताती है आपको प्रीविएस बर्थ ऑफ बुद्ध भग को क्यों देख रहे हो भाई क्यों यहां पर आ रहे हो तुम लोग पढ़ने के लिए तो अंसर इसमें सी ऑप्षन बनेगा करेक्ट अंसा सी ऑप्षन ठीक है तो यहां पर है अजंता एंड इलोरा गीस जो आपकी देखने को मिलते हैं महाराष्ट्र में तो क्यों पढ़ रह biggest is called क्या होता है बताइए झिए फटाफटा है अगर हम बात करते हैं फोकस को हम होdled क्या कहते है हुआ ज हाट केंधर है घ्रिच्पोटेशन में जाएगा अलग अलग-अलग-अलग डिरेक्शन में ऐसे फैलेगा focus के उपर जो सीधा topmost point होता है topmost point above the focus उसको क्या कहते हो epicenter कहा जाता है ऐसे तो इस question का answer क्या बनेगा epicenter this is very important clear यही question बूचा था कि यह focus के जो topmost point है उसको क्या कहते है epicenter कहते हैं और दूसरी बात यहां पर यह है कि focus का जो point है उसको और क्या कहते हैं हाइपो center कहा जाता है समझाए आप लोगों को तो answer इसमें क्या बनने वाला है आपका epicenter is the correct answer so answer इसमें c option बनेगा right answer समझाए आप लोगों को यह सी option is the correct one very important ठीक है चलिए जी आगे चलते हैं अगले को अच्छा एक कोशन आपको यहां से और निकालो यहां पर जो अर्थक्वेक की बात हो रही है अर्थक्वेक की बात हो रही है दो चीज़े आप से में नहीं डिसक्व र viviant ऐक आपको डिसक्त किया हूए एक आपको मैंने सिक्स किया हूँ क्लिक स्किल की ब्रिक्टर स्केल ओर मैजर करता है मेगनिटूड और मर्कली स्केल जो है intensity को मेजर करता है यह यह आपको ध्यान रखना है यह सारी चीजें को clear हो निचाहिए सो दिस इस वेरी इंपोर्टेंट क्लियर हो गया आप लोगों को येस और ग्राफ जो होता है वह सीज्मों ग्राफ होता है तो अंसर इसमें सी ऑप्षिन बनेगा करेक्ट अंसर कोशन देखो ध्यान से what is found when magnesium is burned magnesium को जब जलाया जाता है तो इसमें से क्या बनता है आपको दिखाता हूँ ओप्षन में पहले इसमें दिखाता हूँ फिर आपको पता लग जाएक मैगनिशियम की जब oxygen के साथ reaction होती है तो एक से जो है कई बार reaction भी पूछी जाती है यह वाली reaction भी पूछ लेते हैं magnesium जब oxygen के साथ मिलता है तो आपका magnesium oxide बनता है लेकिन जब हम burn कर रहे हैं तो प्रॉपर इसे से जो धुआ एश बन जाती है ऐसे तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका सी ऑप्शन बनेगा एश इस दा क्रेक्ट अंसर बाकि सबके फॉर्मूले हमने डिसस की होए हैं बेकिंग सोडा मैंने आपको बताया था सोडियम बाइकार्बोनेट कहते हैं कैल्शियम कार्बोनेट इस सी ए सी यो थ्री विनेगर इज़ा सी एच थ्री सी यो एच इथे परन वान दा मैरी स्टेम यह पढ़ो पहले कोशन कोशन पढ़ो और अंसर दो हम बताईए जी अगला कोशन का अंसर दीजिए फटाफट है ओके सत्रा है अब मैंने अभी कोशन करवाया था आपको एलोरा केविश का अभी मैंने कोशन करवाया था इलोरा केविश का जिसे में मैंने आपको 64 Best बताया था उसको एक पर किर्थ की जिये 17 जो है उसमें क्या है रिन्दू की है बारा जो है उसमें बुदिष्ट की है मैंने स्टिम्दल कलक लिए था और पांच जो है वह जैनिज्व में सस्क्रा जो है यह क्रेक्ट कीजिये फटा-फट पहले की है पहले को क्रेक्ट कर लीजे मैंने यहां पर ओर उल्टा लिख दिया था ऐसे बारां इधर लिख दिया था 17 इधर लिख दिया था हिंदूस की सबसे ज्यादा है यहां पर अजनता बिल्कुल सही है हमारा जो आपकी पूरी की पूरी बुरिष्ट के लिए है समझे ठीक है अब यहां पर देखो दा मैरी स्टम विच अकर्स बिच में जब मिचूर हो रहा है तो उसको क्या कहते हैं मैंने आपको बताया है वर्ड को तोड़ के याद कर लो दो चीजों इंटर कॉलेज कॉंपिशन दो चीजों के बीच में तो तो डैट मीज इस इस कॉल इंटर कैलरी तो इसमें बन ऑफिशन बनेगा राइट अंसर समझा आया आप लोगो समझा आप लोगो यास समझा आया अब यहां पर जो लेटरल है लेटरल वड़ का मतलब या हो गया ले मतलब इस साइट से बढ़ाना पेड़ अगर ऐसे बढ़ रहा है तो डैट इसकॉल लेटल एपिकल जब हाइट की ऊपर बढ़ रहा है प्लांट डैट इसकॉल प्राइमरी पार्ट का मतलब करा मतलब किया होता है कि यह डिफन डिफन टीशू बनाता यह चीज़ आएंगी तो डिफन प्राइमरी यहां पर चीज दे देखो go charger का मतलब यह हो गया कि दो मैच्योर टीशू के बीच में आना इसго इन्टर कैलरी इंटर वर्ड सी निकल आया रश्त नहीं दो चीजों के बीच में यहाँ पर उधी कूशेंऑ दो मैक्योर टीशू के बीच में अगर मैरिस्टी k Four उट वाला पार्ट होता पुछ होता है जहां पर चाहि डिवीजन होती है से ग्रोथ देखने को आपको मिलती है मैरी constim वह वाला। अगर की जो धक्रोथ जहां को यह द्यां रखना है यश कौन समझाया चेहले आगे घ्रिक्व करते हैं कि यह बताएए जी- surgical economic outlook कि रिपोर्ट जो होती है वो कौन देता है कि एककोण नामिक आउटलूग की बजन को बताना है कि हमारे विधे पूरे विरिव की आउटैल की रिपोर्ट आर्थिक सम्मण चीजे कैसे दिखती है वो आपकी कौन से अा decide प्रिश्लीना जॉर्जिवा का नाम है कि आई एमएफ वर्ल्ड एकनाविक आउटलूट तो देता ही देता है और ग्लोबल को फाइनेंशल स्टेबिलिटी रिपोर्ट भी कौन प्रोवाइड करता है था उनए ग्लोबल की बात करते हैं तो वल्ल assa हम में बदाता है वाल्ड डेवल मेंट ओफशेन रिपोर्ट है तो चीए आपको द्यां रखना है वॉर्ल डेवलेप्लमेंट यह बताता है आर्भी तो हमें पता है बाई कौन बताता है मोनइकरिप पॉलिसी की बाता है बताता है United Nation Conference on Trade and Development की अगर हम बात करते हैं यह यह हमें बताता है ट्रेड और development के बारे में कि कहीं पे भी अगर आठ ट्रेडर डेवलमेंट कर रहे हो तो उसकी रिपोर्ट कौन सी होगी जी डी फासनद demand कि Vals कि इन्वेंटा रिपोर्ट कौन बताता है हमें एंस्मेंड रिपोर्ट Kaye ul 또 yaz 2021 बताता है अब लोगं को को से क्लेर हो गया जी हां वाय रीड इन चीफ है उनका नाम क्या है डेविड मैल पास डेविड मैल पास है उनका नाप चीक है सो अंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका यह उप्षिन क्या सेंट यह हमेशा क्राइश कंट्र सक्राइश को और वर्ल्ड थर्ण फॉट कि इसको पैसे पैसे मों cum refund very important question चले जी आगे बताईए कोशन का अंसर फटाफट बताईए इसका अंसर क्या बनेगा आपका अगला कोशन देखे जी क्या कहता है है विच इस कंटेंट in the what is contained in the chlorophyll chlorophyll में इन में में से क्या निहित होती है chlorophyll के अंदर होता है आपका magnesium this is very very important और chlorophyll वहां वहां होता है जहाँ पर प्लांट का ग्रीन कोडर होगा वहां वहां पे क्या होगा आपका chlorophyll देखने को मिलेगा और जने और किचेशन औफ दाटर इसे कहते हूं और इसके अंदर डीन ने भी होता है और प्रुरुफिल काुसे साल के इcoming कोशिका के लंगे सब感ने में ऑफ्षीज बनेखा इन्जब और मैंगनीशों नहीं करना मेंगे या पीछ़्य गतने में इसमें सी ऑप्षिन बनेगा करेक्ट अंसर समझाया जी येस अगर आप से पूछा कि फोटो संथिटिक एक्टिविटी जो होती है वह 400 से 700 नैनोमेटर की लाइट में होती है क्योंकि यह आपका विजिबल स्पेक्ट्रम होता है सबसे ज्यादा जो होती है वह आपकी रैड होंती है और सबसे कम होती है वाइलेट कलार की लायट में देखने कोमिलती है मैक्सिमम्म फोनिग्ट ज्यक्रित्स और आपकी मीनिमम फोनौत ख quiénशल्य करेक्ट अंसर समझाय जी कि समझ आ गए आप लोगं को तो आंसर इसमें सी ऑप्षिन बनेगा राइट अंसर नेक्स्ट रिख अ यह कोशन एक्सपर में मैंने आपको आप ब्लूप कहा रहा हूं प्रिविस कोशन डिस्कस किया था उसमें मैंने explanation में आपको बताया था उसमें मैंने explanation में आपको बताया था कौन सा governor general जो है आपको बताता है कि English as a medium of instruction in India English as a medium of instruction in India मतलब English जो है आवा का माध्यम है यह कौन से governor general ने introduce किया था हमारे देश के अंदर तो बताएए इसका और मैंने आपको बताया था कि father of English education in India किसे कहते हैं वह मैं कॉले को कहा जाता है क्योंकि इसकी recommendation से हुआ था कौन से साल में 1835 में और विल्यम बेंटिंग जो है 1833 में बनने वाले हमारे देश के पहले गवर्नर जनल ऑफ इंडिया थे और इन्होंने 1839 में जब यह गवर्नर गवर्नर जनल थे आपके गवर्नर जनल थे आपके बंगाल के तो इन्होंने सतीप रथा खतम करी थी सतीप रथा ठीक है और लॉर्ड अलहौजी डिसकस कर लिया डॉक्ट्रेन ओफ लैप्स हडप्रिती के सिधान और इन्होंने पहली रियल चलाई थी 16 अपरल 1853 को 34 किलोमेटर टेर रन करी थी बॉंबेट उथाने ठीक है और पी डॉड डिपार्टम गई ता फचलाई गई इंके वपर रास विहारी बोश्न ये מחroell का इनके ऊपर बंस ने बंफेका था ल्ड बैले सले 1798 के अंदर इनों ने चलाया था सबसीडरी अलाइंस सा एक संधी चलाई थी जिसमें पहली स्टेट गैद्रावाद थी जो इसके साथ संबंद में आई थी समझाए आप लोगों को यास तो अंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका डी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर विल्यम बेंटिक इस दा करेक्ट अंसर यह वही सारी चीज़ी है जो मैंने आपको बताई है सेम एटो जैड वही चीज़े आ बहुत गराफाव मतलब इमेज तो यह जो है यह किसी है इंस्क्रिप्शन की शीला ला शीला लेग की इती होती अधिक के ग्या होते है लो मेंसटेमेटेग अरृफकनबल मैं औंफ इंडिया कि से कहते हैं बढ्रम इन व इंडिया हम कहते है एसलीम अलीजी ए और सलीम सलीम अलीबर रेंच कहां पहां पर है जलीम बर्ड संच यह पर को फिए कहां पर रखना है ठीक एash को कहा जाता है सिम को कहा जाता है तो यह आपकी एक एक इंशन नेंब्स है कौनसे रीजन का कामरूप जो है कौन सी स्टेट का नाम है यह आपको दिखाता हूं आपको फिर पता लगेगा सो यह आपका मैप है मैप में आप देख सकते हो कि कौन सा जगा कौन सी है तो मैप में जो है यह है आपका कामरूप यह कहां पर है यह असम को कहते हैं कामरूप कहते हैं और थानेश्वर जो था वो आपका हर्याना में था याद रखे तो यह आपका अंसर क्या बनेगा आपका असम इज़ा करेक्ट अंसर डी ऑप्शन असम की कैपिटल क्या है दिस्पुर असम के सीम कौन है सर्वनंदा सोनोवाल और यहां पे आपके जो है पांच नैशन पार्क है वो कौन कौन से दिब्रू साइकोवा अब कांची रंगल मानस ओरांग नामेरी यह आपके जो है पांच नैशन पारक आपको देखने को मिलते हैं यहां पर समझा आ आप लोग लोगो को यह हैं बिल्कुल बिल्कुल ठीक है और यहां पर फांच पांच यह नैशन पांग यहां पे और यहां पे मजूली आइलेंड भी है आपका मजूली आइलेंड जो रीवर आइन आइलेंड है यह किस रीवर के उपर है ब्रह्मापुत्रा के ऊपर इस वेरी इंपोर्टन कोशन अगेन समझ आए आप लोगों को येस अंसर इसमें क्या बनेगा आपका डी ऑप्षिन बनेगा राइट अंसर डी ऑप्षिन आए दाओ जीए अगला कोंशन बता इए कि पुलिजर आवार्ड जो होता है यह किसके दौरा मतलब कौन सी फिल्ड में दिया जाता है उन्यूик के अंदर अब बताइए इसमें कौन सी फिल्ड में दिया जाता है literature में journalism में magazine में journalism में musical company में US विसको देती है तो इस अंसर क्या बनेगा इसका बिल्कुल जी बिल्कुल डी option बनेगा राइट उससी COVID जो है आपका दिया जाता है literature और journalism में music composition में भी लिए जाता है magazine में भी आपको provide किया जाता है यह लिटरेचर में ऑंलाइन कोलंपिया यूनिवर्स्टी के सो नेख्स बताविए थे मद्यकारिल भारत के अंदर पहली बार आटिलरी का इस्त्माल किस ने किया था Central एंधिलरी मतलब गन का इस्तेमाल पहला करने वाला व्यक्ति में अंडर में आती थी मुस्तफा मुस्तफा और उस्ताद अली ठीक है मुस्तफा और उस्ताद अली के पास थी और इन्हों ने जो युद्धनिती अपनाई थी बाबर ने डैट वस तुगलमा तुगलमा युद्धनिती पनाई थी तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका ए ऑप्शन बनेगा बाबर आया कहां से था फर्गना डिस्ट्रिक अफगानिसान से देखने को मिला था आया था इंडिया में बारा साल का था जब बाबर राजा बैठा था सबसे कम एज में बाबर बैठा था इन्हों और तक है अपनी इ Dw весь तो चुंके बाबरी कैठ ब्रभी रहों कि की टीए याद रखना है और दूसरी चीजा आपको और याद क्या रखनी है की बाबर को दफनाय कहा पे गया था पहले इसको डवाबनाय था अगरा के अंदर फिर बहां वहां से निकाल के काबुल लेकर चले गए थे तो फिर एंड में काबुल में ही इनको दफनाया गया था ठीक है और शेशा सूरी की बात करते हैं शेशा सूरी सुर इंपाइर के संस्तापक फरीद इनका ओरिजनल नेम है और शेर खान की उपादी को मिली थी बाबर खान लोहानी ने इनको दी थी शेशा सूरी का टॉम कहां पर है सासा राम बिहार के अंदर है यह आपको याद रखना है पुराना किला जो दिल्ली के अंदर है वो किसने बनाया था शेशा सूरी ने बनाया था अकबर अकबर जो है 1600 में राजा बना था 1600 के अंदर जब राजा बना था तो सोला सो के अंदर जो है हमारे देश के अंदर बिटिश इस इंडिया कंपनी आई थी तब हमारे देश में अकबर राजा था अकबर का जो tom है वो कहां पे है सिकंदरा नियर आगरा सिकंदर नियर आगरा जो है अकबर का tom है मकबरा है तो answer इसमें ए option बनेगा right answer बाबर is the correct answer बाबर बताईए जी अगला बताईए जी टी रोड बग्यरा यह तो सब पता ही होंगे आप लोगों को अगला कोशन है जब हमारी अर्थ संसे बहुत जाधा great distance में हो जाती है तो उसको हम क्या कहते है तो उसको हम क्या कहते है पहली बात तो sun और अर्थ का जो distance होता है वह होता है 150 million km 150 million km देखने को आपको मिलता है और जब दूर हो जाए सबसे दूर हो जाए तो उस नहीं पर होता है 152.1 million km देखने को मिलता है जो distance आपका देखने को मिलता है चार जुलाई को maximum time पे ठीक है तो अंसर उसमें क्या बनगा आपका यह option बनेगा एप हिलियन is the correct answer और पैरी हिलियन होता है आपका जब जो है सन और अर्थ नजदीक हो जाएं तो यह होता है 147.1 million km में पैरी हिलियन होता है आपका तीन जनवरी को पास आने का समय जबी अभी आने वाला है पैरी हिलियन सीच्वेशन आने वाली है और एक होता है आपका धर्ती और मून का distance धर्ती और मून का distance होता है आपका तीन लाग 84,000 km 3,84,000 km अगर मैं कहूँ धरती और मून नजदीक आ गए है धरती और मून नजदीक आ गए है तो उसको हम क्या कहते है पैरी जी धरती और मून का situation जब नजदीक आ गए तो पैरी जी हो जाता है तो 3,64,000 km रह जाता है और अगर दूर चले जाएं धरती और मून दूर चले जाएं तो उसको हम क्या कहते है एपोजी एपोजी होता है 40600 km यह आपको ध्यां रख रहे है सारे के सारे context clear होगे आप लोगं को हाँ आज 3 जनवरी है तो आज हो गया भई यह पैरीलियोन का situation यह देखने को मिलेगा न्यूस्पेपर में देखना यह चीज़े आ देखो यह पांच जुलाई को होता है और यहां पर इन्हों ने लिखा हुए पैरीलियोन वैसे तीन जनवरी को होता है यह देट थोड़ा एक आदा इदर उदर हो जाती है तीन जनवरी चार जनवरी के रहांट इन्होंने लिखा है अराउंड चार जनवरी ठीक है वही सेम चीज़ जा तीन को होगा चार को होगा मतलब थोड़ा सा गयाब वगएरा हो सकता है कुछ भी चीज़ों के कारण जैसे हमने इको नकस वगएरा डिस्क्रस किये थे उस ट्रेमे उसमें भी मैंने आपको बताया था नेक्स्ट देखेसी क्या होता है अगर कोई परसन जो है color blind होगा अगर कोई person color blind होगा तो वह कौनसे color नहीं देख पाएगा दो color ने देख पाता red और green यह मेंन आपको बहुत बार बताया है red और green नहीं देख पाता है और यह बिपूचा जा सकता है कि color blind के अंदर आंखों के अंदर जिसके रेड़ और ग्रीन कलर नहीं देक पाता नेक्स देखेंसे कौन सा जो है यह नहीं है नौट टेन ऐलोई मिश्रव धातूं नहीं है लॉय होता गया है दो या दो से ज़र चीजिजों का मिश्रण जिसमें एक जो है मैटल जो डिसकवर करी गई थी और कॉपल जो डिसकवर करी गई थी वह उनके रह downs कि हमारी इंडिया में ठीक है बाखी हम यहां पर करते हैं जैसे मैं स्टेनलेश चील के साथ स्टेनलेस चील की जो है कॉंपोजिफ्टन आप से बहुत बाद पुछी जाती है iron chromium nickel और carbon यह composition इसकी देखने को मिलती है ठीक है जिसमें आपका content होता है 75 iron हो जाएगा ठीक है और 15 जो होगा chromium हो गया निकल 10.05 का carbon हो जाएगा और ब्राज जिसे आप पितल कहते हैं यह होता है आपका copper plus zinc 70 और 30 का ratio ब्रॉंज जिसे आप copper और tin का बना होता है 9010 और bronze age किसे कहते हैं इंडस वैली civilization को इंडस वैली civilization को और क्या गाहा जाता है प्रोटो historic period प्राव के तहासिक भी कहते हैं चीक है तो भाई अंसर इसमें क्या बनेगा आपका डी option बनेगा राइट अंसर येस डी option डी option बनेगा correct अंसर डिस इस कॉपर अटॉमी नंबर इस 29 नेक्स वद आई है यह हमारे देश में अभी देखने को मिल रही है जो हाल फिलार्मी जो situation है वो यह चल रही है हमारे देश में खास करके नौर्थ वेस्ट इंडिया में उत्तर पश्चिम में उत्तर पश्चिम की बिश्व इसको कहा जाता है तो अंसर इसमें वन ऑप्शन क्या बनेगा राइट अंसर बनेगा समझाया आप लोगो येस तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका हाँ मैं हूँ ऐसा बिल्कुल मैं हूँ ऐसा मैं केमिस्ट्री से केमिस्ट्री से मैं बाइलोजी में भी गुष जाता हूं केमिस्ट्री से मैं हिस्ट्री में भी गुष जाता हूं तो हूं मैं ऐसा ठीक है बिल्कुल करता हूं हम है बिल्कुल ता कि आपके कांड खुले रहे दिमार खुल जाए आपका में समझत और से तरक tweets के अंदर यह से मुस्त करते हैं यहां करते हैं यहांसि करती है यह चलती है यहां पर विंटर के अंदर बारिश आने का रिजन यही होता है वेस्टन डिस्रबेंस यह क्लियर होना चाहिए आपके दिमाग में और दूसरा पॉइंट यहां पे लिखा हुआ है नौर वेस्टर को हम और क्या कहते हैं काल बेशाक काल बेशाक भी इसको कहा जाता है ठीक है नौर वेस करो मत करो जैसे लू होती है जून के महीने में नौर्थ वेस्ट इंडिया में पंजाब रियाना के पास ठीक है इसके में देमें रूब बाट काफी लोग मर जाते हैं और बहुत जाधा दिक्कत होते इतनी गर्मी होती है डाडिजा लोकल आपका जो एरिया होता है लोकल म खेती के लिए घृती है important होते हैं और यह आपका को उता प्री मौन सु शावर होता है ये कहां पर होता है gero और कर्नाटक वाले पार्ट के रल और कarnakotक वाले पार्ट में mango mango shower देखने को आपको मिलता है जो आपकी मैंगो की खेती के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है समझाया कि समझाया आप लोगों को येस ये आपका पता होना चाहिए सो अंसर इसमें वन ऑप्षिन क्या बनेगा राइट अंसर वेस्टर डिस्रॉबेंसी इस दा राइट अंसर ये होगा जी करेक्ट अब मैं आपको बदाता हूं यह कोश्च जो मैंने पीछ पीछ डाले रहें यह दाले मैंने जो मेरा में पेड कोर्स यह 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 कोर्स टाइम लूप कट कट दा रिवर और पहले तो एक चीज दिखिए जो मेंडर होता है यह क्या दिखाता हूं मैं आपको चलो पहले कोशन पढ़ लो फिर हम देखते हैं इन कोर्स ऑफ टाइम दा मेंडर लूप कट्स फॉर्म दा रिवर एंड फॉर्म एक कट आफ ऑलसो कॉल डैस यह कोश्चन बात कर रहा है ठीक ह है यहां से इसने क्या किया यहां से वह क्या हो गया अलग हो गया मतलब यह अलग चल रही है यह अलग चल रही है अगर मैं कोंगी रिवर ऐसे चल रही है तो दिस इस कॉल मेंडर अगर यह अलग होगी ऐसे लेक होगी तो उसको हम क्या कहते हैं ऑक्सबो लेक कहा जाता है द this is a level of intelligence Bureau this is a level off joint level ट्यारी कर रहे हैं जो मैं आपको कह रहा हो कि जो डेना ही डेना है intelligence Bureau का यह मं कर रहे है आपको बहुत आसान लगें सब्सक्राइब और यह बनता जा रहा है और यह लूप घ्रक हो गया that is called oxbowlike क्लियर होगे आप लोगों को तो इस कोशन का जो अंसर बनेगा अंसर इसमें यह ऑप्शन बनेगा राइट अंसर ऑक्सबोर लेक इस लिखा हुआ है एक चीज देखता हूं मतलब क्या होता है किसी बंजर जमा बंजर जगा के ऊपर एक जाओ भूमी बंजर मतलब कोई बंजर मिले के चलता हूं अगर आपको याद हो एक वर्ड यूज किया था आमने ओएसिस ओफ सिंद के अंदर उपजाओ भूमी सिंद के अंदर जो है उपजाओ भूमी जो होती है वो कौन सी है डाड़ी दा मोहंजदारो मोहंजदारो ओएसिस ओफ सिंद जिसे कहते हैं मोहंजद का बीच जहां पर आपके और यहां ओर यह पर माथा फिंप्र तो पूरे घुर्डे रिओंअ पूरे गृप में घुडे हो जाते हैं मतलब पूरे गृट है ड्रह देखン नेस्टिंग करते हैं और लोग देखने आएंसको साइबेरिया से आते हैं यह ओलिवरी टर्टल वगएरा ठीक है यह याद रखना टेक्टोनिक मुवमेंट प्लेट टेक्टोनिक मुवमेंट होती रहती है यह तो हमने डिसकस किया हुआ बहुत बार जहाब आपके फोल्ड माउंटेंस बगएरा बनती है यह आपको ध्यां उर्वरता को बढ़ाता है मिट्टी की उर्वरता को बढ़ाता है किस चीज़ के लिए तो भाई यह बनता है आपका राइस की कल्टिवेशन के लिए यह दोनों क्या करते हैं नाइटोजन फिक्सिशन करते हैं जो राइस की कल्टिवेशन के लिए इंपॉर्टेंट होता है सो उसमें क्या बनेगा आपका यस राइट अंसर क्या बनेंगा आपका B option बनेगा राइट अंसर समझा आप लोगों को सो बी option क्या बनेगा correct answer बन जाएगा येस बी option is the right answer very very sorry the option is the right answer rice cultivation answer is d rice और wheat के लिए एक मिट्टी चाहिए वती है का इलूविल्ह जई है यह ख़ाते हैं जेलोड है आते हैं जो हमारे हिमाल्ययास के फूट हिल उसके पैरों में पोट हिल्हों वहां पर पाई जाती है आपकी टी यह घ्यंद होती है और जो उप जाओ भूमी respectable हमारे देश में इसमें क्या बनेगा आपका डी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर बताईए जी को कि अगला अगरोशन बताईए क्या बनेगा इसका अंसर एप्सुलूट जीरो जो होता है यह करता है वाट इस दा जो है एप्सुलूट 0 Absolute Zero का मतलब होता है आपका Zero degree Kelvin, यह वो चीज होती है, Zero degree Kelvin जहाँ पे सारे molecular motion जो है, आवनी गती, सब चीजों की बंद हो जाती है, तो अंसर इसमें One Option बनेगा, राइट अंसर, यह है वो चीज होती है जहाँ पे पूरी की पूरी गती बंद हो गई, तो अंसर इसमें one option क्या बनेगा राइट अंसर बनेगा समझा आया जी आप लोग को तो अंसर इसमें a option इसा राइट अंसर अब यहां पर देखो absolute zero कहां कहां पर है zero degree Kelvin यहां पर है इसको सेलसियस में जाते हैं तो माइनस 273.15 डिगरी और माइनस 490 45967 डिग्री माइनस में फार्ने हाइट पानी जो फ्रीज कर जाता है यह हम बात करता है कि 0 डिग्री सेल्सियस में करता है तो कैल्विन में 273.15 में करेगा और आपका फार्ने हाइट में 32 डिग्री की उपर आपका फ्रीज कर जाएगा पानी पानी बॉयल करता ह है 100 degree centigrade की उपर फार्नाहेट में 212 और यहां पर कैलिविन में 373 क्लियर हो गया आप लोगो को यस कि समझाया आप लोगो यहां सेल्सिस और फार्नाहेट ब्राबर कब हो जाते हैं आपके माइनस 40 की उपर ब्राबर हो जाते हैं यह सब को पता है यह सारी चीज़े क्लियर हो गया आप लोगो को समझाया जी यस अंसर इसमें क्या बनेगा आपका जीरो डिगरी केलविन जहां सारे मोशन बिल्कुल ब्राब मतलब क्या हो गए बंद हो गए चले जी अगला कोशन देखो जी क्या कहता है इन में से किस कंट्री को बोलते हैं अधी रात को भी संदिखता है यहां पर तो यह है आपका नौर्वे वाला पॉइंट अंसर इसमें वन ऑप्शन क्या बनेगा राइट अंसर बनेगा किवा इस अका आता है आपको लैंड और अफ संदित का ऊद्यंग जापान और जपान आपकी आपकी इस्टर मोस्ट कंट्री है जिसके खांद आ अपको लैंड ओफ राइजिंग साने हमारा आपशन पांटी है इंडिया में कौन फोस है को कि इस्टर ह Dir आ violलना आता है इंक कंडर आमक नोर्वे श्व्वीटन इनको बोला जाता है यह स्काक्सक्राइब गडबन नहीं करनी पर में आपने तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका ए ऑप्षिन बनेगा राइट अंसर तो यह जी नॉर्वे दा लैंड ओफ राइड अ मिडनेट सन नेक्स देखोई इन में से कौन सा ऐसा मैमल है जो अंडे देता है ओनली ले एक्स डस नॉट प्रड्यूस यंग वान्स इन में से कौन सा स्तंधारी है जो अंडे देता है मैमल यंग वन्स को प्रड्यूस करते हैं जैसे हम लोग हैं हमां हम कहां से अपने पेरेंट से तो विसली बात है हम स्टन्धारी है वह कौन कौन से हैं एक तो होता है डग बिल्ट प्लैटिपस डग बिल्ट प्लैटिपस और एक होता है स्पाइनी आंट इटर यह दो ऐसी स्पीशिज हैं जो अंडे देती हैं यह यंग वन को प्रड्यूस नहीं करती समझाया आप लोगों को हाँ क्लियर हो गया जी आप लोगों को तो यहां पर उप्शन ही नहीं तो जो इसका दूसरा नाम क्या है एकडीनिया तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका यह ऑप्शन बनेगा राइट अंसर एक लिए यंग वन्स को सीधा पर्डूस करती है कंगारू जो होते हैं यह मार्शूपियल का मतलब जो बॉड़ी के आगे ना बॉड़ी के आगे एक पाउच सा बनाके रखते हैं वह तो वह होते हैं ठीक है तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका यह लिख ले ना इंपॉर्टन है सारी यह जी कौन एकडीनिया डेट इस स्पाइनी आंटिटर स्पा करते हैं तो 324 से लेकर 329 तक आर्टिकल है हमारे सुनील अरोड़ा इलेक्शन कमिशन है यह तो लिखा हुआ जी फाइनेंस कमिशन के अगर हम बात करते हैं फाइनेंस कमिशन हमारा पंदरमा फाइनेंस कमिशन चल रहा है अभी एनके सिंग इसा चेर परसन और यह आर्टिकल 280 में लिखा गया है यह भी आपका प्रावदान दिया गया है पब्लिक सर्विस कमिशन के लिए 315 से लेके 323 नमबर तक आर्टिकल यह भी आपके लिखे गए हैं पब्लिक सर्विस कमिशन में UPSC के चेर्मैन कौन है जोशी परदीप कुमार जोशी परदीप कुमार जोशी है ठीक है यह आपको याद रखना है यस क्लिए आप लोगों को और इसमें प्रावदान किसका नहीं है प्लैनिंग कमिशन का कोई भी प्रावदान नहीं प्लैनिंग कमिशन का नाम जो है बना कप्था प्लैनिंग कमिशन 15 मार्च 1950 को और इसको चेंज किया गया एक जनवरी 2015 को चेंज कर दिया गया नीती आयोग में नेशनल इंस्यूशन फॉर ट्रांस्फॉर्मिंग इंडिया थिंक टेंक आफ दा कंट्री और इसके चेर परसन हमेशा प्राइम निस्टर रहेंगे वाइस चेर में कौन है अभी राजीर कुमार है और सीओ कौन है अमिताप कांत है यह भी आपको द्यान रखना है क्लियर हो गया आप लोगो यह क्लियर हो गया जी आप लोगो हां तो अंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर डी ऑप्शन तो यह है आपका प्लैनिंग कमिशन तो जो मैंने आपको बताया अभी चलिए अगला कोशन बताईए इन में से ऐसी कौन सी माउंटेन है प्रबलश शंकला है जो इंडिया को नॉर्थ इंडिया और सा लातों इनके बारे में इंडिया को डिवाइड कौन करता है विंद्या डिवाइड करती है यह वाली नौर्थ इंडिया में और आपका साउथ इंडिया में बिल्कुल सेंटर में पढ़ती है ऐसी ठीक है और विंद्या और सत्पुड़ा के बीच में यहां पर एक नदी आत आती है जबलपूर फॉट जबल पुल वर और जो है धुए दार फॉब बनाती है धुए-धार फॉबी कbuat यह दोफन घुए और यहां पर अर्ब सागर के अंदर और यहांपे बनाती है यह पहुरी साथर और अशुरी बनाने वाली चार नदिया है नर्मदा तापती और पापी भी कह देते हैं माही और सबरमती ये चार रिवज जो आपकी आपका नदी आगई क्रिश्ण गुदावरी कावेरी और ये सारी देल्टा बनाती है रही और ये बनाती है सहादरी जब आपकी साउथ वेस्ट मौन्सों यहां पर टकराती है तो यहां पर सबसे ज़्यादा बारिश होती है और इनसे टकराके जो बारिश होती है उसे क्या कहते हम औरोग्राफिक रेंफॉल जो परबतों से टकराके होती है डैडिस कॉल्ड ओरोग्राफिक रेंफॉल क्लियर हिमाल्यास का ओरिजिन जो है टैथे सी से देखने को मिलता है टैथे सी और हिमाल्यास की जो है यंग फोल्ड माउंटेन है आपकी यंग फोल्ड माउंटेन ओल्ड फोल्ड माउंटेन हमारी इंडिया में कौन सी है डैड इस दा अरावलीज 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 जा में बहुत जालते चला गया है बहुत जालते चला गया चलो यार कोई दिक्कत नहीं है आपको भी भागना है मेरे साथ भागते रहो जागते नहीं यहाँ भागते रहू चलो कोई दिखकत नहीं है दीरे-दीरे हो जाएंगे दीरे कर लेंगे याद रखिए ठीक है चलिए अगला अंसर बताइए क्या बनेगा कोशन है मोनोलिथिक जो है रोग श्राइन महाबली पूरम के अंदर है वो क्या है मैंने यहां पर पॉइंट लिखा हुआ है है मोनोलिथिक रोग का मतलब क्या होता है कि एक सिंगल लार्ज से आपका बना हुआ मंदीर है ठीक है सिंगल ARGE सटोन से बना हुआ कोई आपका मंदीर है महाबली पूरम group of monuments हैं दिखाता हूँ आपको कहा पे पहले तो यह है group of monuments यह एक ही पत्थर से बनाया हुआ है यह यह पूरा का पूरा इसको हम सैवन पगोडा कहते हैं सैवन पगोड़ा सेवन पगोडा कहते हैं यह किस ने बनाया था पल्लव राजा ने पल्लव के इंगने और पल्लव कौन सा नर्सीमा वर्मन नर्सीमा वर्मन वन ने बनाया था नर्सीमा वर्मन वन ने और इसको और क्या कहा जाता है ममाल है ममाल का मतलब क्या हो ग्रेट रैसलर रैसलर इनको बोला जाता है नरसिमा वर्मन बने बनाया था सेवन पगोड़ा इनको कहा जाता है अब कोशें यहां पर आप है कि यह मॉनलेथिक रॉक्व जो है यह क्या है वर इस दिस बताइए जी यह क्या है को हम बिल्कुल यह एक रत है 7 प्गोडा इस नोट राठस इस रत है अंसर इसमें क्या बने का वन आप्शन बनेगा राइट एक चीजह आपको और यहाद रखने है मेंने आपको बताया था कि यह 7 प्गोडा सबक्रिबर कौन सा है ब्लैक पगोड़ा है आपका कुनार्क टेंपल जो अचिकॉंडों है किौनार्क टैंबस पांपलों कहते हैं तो इसक हैं निस इस कॉझेश्न जो है महाबलीपूरं निहां बुरसर थे जो है। महाबलीपूराम गृ और दे स्थैंदर है वर्ल हेरिटेज साइट है यह ए्ट मता यह अगल बताइए फाटाफट क्या बनेगा लोगोशन बताइए कोशन बोल रहा है एई कौ अल्टरीट करण्ट को सब्सक्राइब कारन우े क्थ लिए सी करना कोड़ेक्रologist lin पूछ लिया जाए DC को AC में convert करना है तो इसके लिए क्या use करेंगे हम inverter DC को AC में convert करने हैं तो inverter use करते हैं AC को DC में convert करते हैं तो rectifier करते हैं transformer जो होता है ये क्या करता है high voltage to low voltage और low voltage to high voltage वाईसा वर्षा वाली condition अब meter जो होता है ये series में लगता है और ये current को को मेजर करता है a galvanometer भी करंट को मेजर करता है clear और यह बहुत छोटा करंट भी मेजर कर लेता है altenometer clear maintenance mean कर लेता है अब आपसे यह कोशन पूछा आता है क्या कि galvanometer को अगर हमने diameter में change करना हून एक wire लगती है जिसे हम कर चाता तो हमें शंट जो है वो कैसे लगानी पड़ेगी गलवेन अब मिट्रों को अगर हमने मेंट में चीज़ करना है तो वायर कैसे लगी तो वायर लगेगी पैरलल में और मेंने आपको बताय था gap award याद लख औरो आपको अंसल समझा जाएगा, गलवैनो मीटर को अमीटर में change करने, तो पैललिल शंट लगानी पड़ेगी, वायर पैललिल लगानी पड़ेगी, अगर गलवैनो मीटर को हमने वल्ट में change करना है, तो उल्टा कर दो, सीरीज में लगाएंगे हम इसको चीक है यह द्यान रखना कि समझा रहे हैं आप लोगों को कि समझाया जी आप लोगों तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका सी ऑप्षिन बनेगा राइट अंसर यूज किया जाता है जो बोल रहा है बच्चा गलत कर रहा है तो उस वह आप देखें जाके घर पे अपना ध्यान से पड़ें उसको और फिर मुझे कमेंड उसमें लिख देना इंस्ट्राग्राम की उपर अगर आपको लगता है घलत है कोई दिक्कत नहीं है मुझे आगे देखते हैं क्या कहते है ठीक है कोशन यह है आइस जो है आपकी 100 डास के अंदर मेल्ट नहीं होती क्यों नहीं होती देखें आपने देखा होगा जैसे घाएं बगार होती न वो उसको चूरा सा डालते हैं उसमें भी कई अल्ली जो होती पूरा उसको कवर कर दो तब भी वह पीगलती नहीं मतलब देर से पिगलती है क्यों ऐसा क्यों क्यों कि यह चीज ही नहीं रही है ठीक है मतलब क्या हो गया हीट यहां पर लगी नहीं उसको तो आइस पिग लेगी नहीं तो डेट मिस टैस एक्ट ऐसे बैड कंड़क्टर तो उसमें चाहरा बनेगा आपका सी ऑप्षिन बनेगा तो इत एक्ट आज बैड कंड़क्टर क्लियर हो गया यह जो भी है जो भी इंपाईर का ठीक है मं इज़ेनगर इंपाईर का जो डाउन25 मिला था सदाशीव सदा रप्राइम्निस्टर था जिसका नाम धा राम और यह अपनी पॉलसी जो है दक्षिन के राजाओं के अगेश्च ला रहा था और वो मुस्लिम थे तो उनकी डैकन की पॉलसी अच्छी नहीं थी तो उन्होंने क्या क्या ग्रूप बना के वो किसकी उपर टैक कर दिया सदाशीवराओ की उपर सदाशीवराओ को मार दिया औ बैसस बैटल ऑफ ताली कोटा तालीकोटा की ये लड़ाई थी एंसर में वी ऑप्शिन बनेगा रायट अफ ताली कोटा भी पूटा की लडाई होई थी उलसार को हां बिलकुल अच्छा यह भी कोशिन आ जाता है बैटल ओफ ताली कोटा को और खाते हैं बैटल ओफनीख गोटा को बोहते हैं बैटल ओफ राक्षसी और टंगड़ी अब बैटल आफ राक्षिसी एंड तंगडी भी कहा जाता है बिलकूल जी अंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका बी ऑप्षिन बनेगा राइट अंसर बी ऑप्षिन जो हुई थी खानवा की यह तो हुई थी आपकी डैड वाबर एंड राना सांगा के बीच में 1527 में पानिपत है और आपका किनारे पर यहें नेक्स बड़ा है यह टाइगर इस पूछ रहे है जी कहां पर है यह तेज को सबस्य किया नागर होल Jungle नगर नशी नाइश्ण पाग यह लड़ है ठीक है अंशी टाइगरिजर्ब कुद्रे मुखफ डिये आपके टाइगर इस रज़ा के अंदर जो है आपका Σमीली के शत्क्रावां से कमिली पाल सत्कोष यह आपके टाइगर इसर अपर तो अंसर इसमें क्या बनेगा पक सी ऑप्षिन मनें दंपा टाइगर रिजर्व इसन दा मिजोरम यह जी सारे के सारे टाइगर रिजर्व टिक मदब क्लिक लेने पिच्चर लेने ले लो अधर्वाइस आपको जितना जितना जो है याद करोगे उतना उतना ही समझेंगे ठीक है हाँ कि समझ आगया आप लोगं को इस चलिए जी अगला कोशन देखते हैं का कर्ऊ अगला कोशन देखिए जी क्या आ गयता है है कि मैंने आपको बताया था बजट के अंदर हमेशा कट लगाने के लिए कि बाते होती यहां लेकिन मैं कहूं कि एक रुपया अगर आपका कम हो रहा है तो उसको हम क्या कहते हैं डिसप्रूवल ओफ पॉलिसी कट उसको बोला जाता है टोकन कट होता है जब आपका यहां पर सो रुपे की कटोती हो रही हो ठीक है एकॉनमी कट वो होता है जब आपके एक कोई भी स्पेसिफिक अमाउंट यह अमाउंट मेंशन नहीं होती लेकिन कोई भी स्पेसिफिक अमाउंट अगर आपके कट कर रहे हो तो डाड़िस कॉल्ड एकॉनमी कट वोटन अकाउंट जो होता है वोटन अकाउंट जो है पहले चलता था अब तो इंटरियम बजट आने लग गया है वोटन निकलता कितना था जितना आपका बजट होगा उसका वन सिक्थ पैसा निकलता था एक वटा छे पैसा निकलता था बट अभी कोई भी इंटरियम बजट आगया तो वोटन अकाउंट की बात चलती नहीं है तो अंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा राइट अंसर डिस जाएगा तो कैसे किया जाएगा आएका पुनर वितनंग कैसे किया जाएगा हम कहते हैं कि हमारे देश के पास तक पर Şu यूस किया जाए उनको टेक्स को ऐसा क्या जाएगा कि हाँ आप ग्रोग्रेर्ट सिभ्ツ यह लोगों की उपर खर्च भी करो उनको othe उबिधाई आपका इस तरीके से पैसे का वित्रण किया जा सकता है टैक्स लो लेकिन लोगों की आपका और उब्र पर खर्च भी करो तो dat is called आपका progressive taxation combined with a progressive expenditure तो उस्समें क्या किया बनेगा option बनेगा राइट अंसर clear हो गया आप लोगंगो येच सो one option क्या बनेगा आपका correct answer बन जाएगा progressive taxation combined with a progressive expenditure you answer is one option नेक्स देखिए जी आप लोग घर में बैठके पढ़ रहे हैं मुझे घर जाना है समझाए आप लोग को मैं स्टूडियो में नहीं रहता मैं घर जाता हूं अपने इस क्लास को लेके मैं घर जाओंगा तो आपको इतनी चिंता क्यों हो रही है कि आप छोड़के मतलब आप सो हो जाइए मतलब क्या मतलब करें अब लोग अफ लोग मैं में वहां से घर से आए हैं यहां पे मुझे थंड़ यह बापिस जाना है फिर घर पे थोड़ा सपड़ो अप लोग इस चीज की कदर समझाए करो अभी चीजह मिल रही आपको ठीक है यह भी चीज़े मिल रही है फ्री में मिल रही है जब यूट्यूब में यूट्यूब बंद हो गया आजा यूट्यूब ने कभी ऐसा कुछ कर दिया कि हां मतलब अब सब कुछी पेड़ चलेगा फिर कहां से करोगे पढ़ लो भाई पढ़ लो मैं आपको बता रहा हूं ठीक है पढ़ा करो जल्दी से जल्दी कोशन देखे जी क्या गाता है ग्रेट बैरियर रीफ ग्रेट बैरियर रीफ जो है कहां पे लोकेट है पहली बात तो ग्रेट भी कहां पर रोशीला में वह फॉष्ट के उपर इसन इसन जैड़ के उपर ग्रेट बैरियर रीफ जो है आपका क्यूंसलेंड में देखने को अपको मिलता है कुईंसलैंड में और यह कहां पे अब ओशन की बात आगी तो ऑब्सलिवा यहां पर क्या बनेगा आपका पैस पैसिफिक उशन क्यों क्योंकि आपका उस्टेलिन साइड के ऊपर क्या है आपका पैसिफिक उशन के अंदर पैसिफिक उशन के अंदर पैसिफिक उशन के अंदर जो है आपकी सबसे बड़ी ट्रेंच है यहां पे और उस ट्रेंच का नाम बताएंगे बताएंगे आप इस ट सबसे ज़्यादा बिजिय को सबसे जदा नोचन है यहां पे समझे आप लोगो फायर में देखने को मिलती है अप्रस्टेट वर्छया को इसलिए कहते हैं यहां पर सब्से जला बिसनस सब्सेत ट्रेट देखने को आपको मिलता 저희가 है प्रेस्टieme क्लियर जी चलिए अगला कोशन देखते हैं आंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा राइट अंसर ऑस्टेलिया यह जी ग्रेट बेरे रीफ और इस्ट्रन साइड की उपर कुइंसलेंड वाला पार्ट है यह तो यहां पर देखो यह वाला पार्ट के इसमें आता है आपका कोशन आपको याद करना पड़ेगा वाई क्योंकि याद कर लो बस मैं यह कहूंगा ठीक है हाइग कोड के जज की जो रिटार्मेंट है वो 62 यह पहले साथ साल थी अब 62 कर दी गई थी यह कौन सी अमेंडमेंट करी गई थी यह कोशन सिर्फ याद करो बस याद ही करो मैं ए तो हाई कोड का जज अविसली बाद है सुप्रीम कोड जा सकता एजे जज की जज बन सकता है वहां पे ठीक है याद रखिए और हाई कोड जो है दो या दो से कॉमन दो यादो से ज्यादा अधिक राज्यों की कॉमन हाई कोड हो सकती है seven constitutional amendment act 1956 या निदर या जिखा गया था कि याद रखिए क्लियर होगे आप लोगों को तो अंसर इसमें क्या बनेगा सी ऑप्शन पंदर्वी अमेंड्मेंट थी यह फिफ्टिंथ अमेंड्मेंड्मेंड देखने को आपको मिली थी दिस वेरी इंपॉर्टन कोशन सुपर इंपॉर्टन यह कोशन जब अंग्रेजों का राज था तो अंग्रेज जो है मदरास के अंदर किस चीज को उगाने के लिए बोलते थे मदरास के अंदर जो है किस चीज को उगाने के लिए बोलते थे जबरदस्ती तरीके से जबर्दस तरीके से जो है किस चीज़ को उगाने के लिए बोलते थे मदरास के अंदर जो जूट होती थी यह वेस्ट बेंगॉल में टी होती थी असम में शुगर केन होती थी आपकी यूपी में राइस होती थी आपकी मदरास में यह जबर्दस्ति उगाते थे यहां पर मतल उगाने के लिए बोलते थे जबरदस्ति तरीके से समझाया आप लोगे को यैस इसमें क्या बनेगा इंहों agriculture बोला च्छा मदरास वाला पूछा था तो अंसर इसमें डे चैप सकता है तीट पूछ सकता है फ्यूघ्र के पोछ सकता है जयतं है अपको कोटन पूछ सकता है है तो dlatego इसमें क्या बनेगा आपका अंसर इसमें डी प्श नेगा ये रीवर सक्रोम रीवर और काली रीवर के बीच में नह다 है सब्सक्रा strips इसमें मैं आपको एक मैप दिखाऊंगा हिमालयास की जो डिवीजन है वो क्या है सो हिमालयास की डिवीजन जो है इस तरीके से है जो प्रोपर तरीके से पंजाब हिमालयास कुमाओ हिमालयास नेपाल हिमालयास और असम हिमालयास दो रिवर्स के बीच में हैं इंडस और सतलज रिव और काली रिवर के बीच में है कुमाओ हिमालयास काली रीवर और तीस्ता answer क्या बने गापका कुमाओ हिमल्याजीज ऑर राइट अंसर सी ऑफ्शन क्या बनेगा राइट अंसर बन जाएगा समझाया है समझाए आप लोगं को यास option बनेगा राइट ऑन्सर सी ऑप्शन जलिए ची आगे चलते हैं तो हिसमें c option बनेगा से यह राइग सर्थ फंगस से बनी थी यह वाली और यह बनी थी कहाँ से पैनिसीलियन पैनिसीलियन नौटेटम से बनाई थी ले रोगे आप लोगों को तो अंसर इस FERC सिघू बनेगा करेक्ट अंसर surprised यह आपको याद नहीं करना की प्रोसेस कैसा था बस याद रखे पैनिसलीन बनाई थी अलेक्जेंडर फ्लैमिंग ने कोशन देखेजी हमारी बॉड़ी के अंदर हमारी हुमंस के अंदर जो साउंड आती है वह कहां से आती है और वाइस बॉक्स कौन सा है हमारा डैट इस ले और डारी मीडे पाई से बियान पृटी क्या होता है इसी लिए कि आती है वह आप आपका रही होगा सवाली पाइप में चला गया सथाथ हाली में चला जिसके कारण जो हुआ वो आपका वा का चाहिए आपको अधर्वाइस क्या होता है जब आप खाना खा रहे हो ना तो एपिग्लॉटी सांस वाली पाइप को बंद कर देता है जैसे अभी आप करके देखो ऐसे करके अंदर को जब कुछ भी स्वैलो करते हो तो उसमें एपिग्लॉटीस क्या करता है रेस्पिर्टरी जो मारे खाने वाली Pipe होती है वो छिक है सो इसमें क्या बनने वाला है आपका बी ऑप्ष को कहा जाता है याद रखें यास लेरिंक्स दिस दाले है नेक्सट देखें यह कोशन याद करने वाला है कॉंटीनेंटर शेल्फ जो है महा सागर व्यापग महाद क्या शेल्फ किसकी बड़ी है सबसे जादा सबसे बड़ी जो है वाइडस शेल्फ किसकी है इन में से सबसे वाइडस शेल्फ जो है वो है आक्टिक ओशन की अंसर इसमें क्या बनेगा बी ऑप्शन इस दा करेक्ट अंसर आक्टिक ओशन की सबसे बड़ी जो है वाइडस शेल्फ देखने क आपको मिलती है और यह कहां पर कौन से कोष्ट के पास साइबेरिया साइबेरिया रश्या में सबसे बड़ी जो है आपकी कॉंटिनेंटर शेल्फ जो है सबसे वाइडेस्ट है अंसर इसमें बी ऑप्षिन बनेगा करेक्ट अंसर बी ऑप्षिन अगला कोशन बता हो फड़ावड में अगला कोशन बताइह जो आपकी रेड इस वाइल जो है आपकी यह कहां पर देखने को आपको मिलती है पहली बात तो रेड़ सॉयल का रेड कलर क्यों होता है आइरन के कारण अपे के कारण चीक है और एक चीज़ आपको बताता हूँ र लिचिंग अब यह बात है रेड़ आपको कहां पर देखने को मिलती है हमारे कौन से एरिया में देखने को मिलती है तो यह बदाता हूं आपको यह आपका दक्कन पठार यह वाला ठीक है और यहां के आपके यहां पे ठीक है और आपका यह देखने को मिलती है आपको रैड इसके अंदर जिसके कारण वो लाल लिखती है लीचिंग की होती है लीचिंग बहुत देखने को आपको मिलती है नेक्स देखेंजी। अगला बताइएः फटाफट man sådari system जो हमारे भारत में किसने पर्नारे शुरु करेति हैं दर एक सीना कर और राजा के दरवार में आर्मीखता करने परिंदर रखनी पड़ेगी तो डैड़ वास मंसभदारी सबसे ज्यादा मंसभदारी स्टार्ट किस ने करी थी अकबर ने और अकबर के पास सबसे ज्यादा मंसभदारी किसको मिलती थी डैड़ी जड़ परशन इस मान सिंग मान सिंग को सबसे ज्यादा मंसभदारी मिलती थी मान सबसे ज्यादा खड़ी करता था अक्बर के दरबार में तो रहते हैं तो यह पने हैं तो और यह ंचा प्रेयर करते थे लोग और इनहों दिने इलाही का धर्म स्टार्ट करवाया था दिने इलाही मैंने आपको बताया था जिसमें सभी धर्मों का मिश्रन था वो स्टार्ट करवाया था इन्होंने अकबर के दर्बार में सोला सो में सोला सो में जो है इंग्लिश इस इंडिया कंपनी हमारे देश में देखने को आपको मिली थी वह अकबर के दर्बार में आई थी अकबर का जो टॉम है वह सिकंद्रा नियर आगरा के पास अकबर के दर्बार में नवरतन रहते थे नौ हीरे नौ लोग थे जैम जिस हुमायू के ऊपर एक पुस्ते लखी गई है हुमायू नामा किया हो गया इसका कि वेट कीजिए गाइस एक मिनट कहाँ से चलेगा एक सेकन्ड वेट कीजिए अपर नहीं यहीं यह वाला कि दो वाला कि यह वाला कि एक सेकंड वेड़ कीजिए बस हमें एंडिंग पर ही है बहुत ज़्यादा जल्दी एंडिंग पर ही चलेंगे तो यह कोशन चल रहा था हमारा ठीक है यह कोशन चल रहा था तो मैंने आपको बताया कि अकबर नामा और आइने अकबर लिखी थी अबुल फजल नहीं लिखी थी और रहते थे हमायू के उपर एक पुस्तर लिखी थी हमायू नामा इनकी शिच्टर ने लिह सब्सक्ति नीं लिखी धिती डैड़्स गुल के दन बेगम। दोने लड़ाईयां हारे था और शेशा सूरी जीता था यह आपको द्यान रखनी है बाबर के बारे में डिस्कस कर चुके हैं जांगीर जांगीर जो आपका पेंटर किंग है पीके है यह पीके मतलब पेंटर किंग ठीक है और उसके बाद जो है आपका जांगीर जो है आपका यह लाहूर में सबसे रहता था और इसके दर्बार में एक सोने के जंजीर लगी होती थी जिसे हम कहते हैं नयाई की जंजीर the chain of justice chain of justice clear और आगरा के किले के बाहर लगी होती थी इसके this is very important question clear होगा आप लोगों को हाँ इस नस्र इसमें किया बनेगा आपका मंसबदारी प्षथा डि इस अकबर इस ना क Jahre अकबर तो बाई यह---- इस तरीके से होता कडा नेक्स बदाए लाइम स्टॉन जो हैा रा मटीरल है किस चीज के अंदर किस चीज के अंदर जो है लाइम स्टोन जो है आपका कि ठीक है लाइम स्टों जो है किसके अंदर यूज होता था कच्छा माल की तरह यूज होता है अब आपको दिखाते हैं यहां पर तो लाइम स्टों जो है पहली बात हुआ कि सिमेंट इंडस्ट्री के अंदर एक सेगेंड रुके कोशन यहां पर यह है कि सिमेंट इंडस्ट्री के अंदर काफी चीजी यूज होती है जैसे लाइम स्टों हो गया कोल हो गया जिप्सम हो गया आपका यह आइरन स्टों हो गया हो गया यह tha सबसे जयादा इंडस्टों का कोशन था तो अंस्राइंट ईंडस्ट्री बनाएंगे यह कूशन यहां पर यह पूछा था कि चीप्सम जो है हम सिमेंट के अंदर क्या डालते है इसले डालते है कि इसका जो सेटिंग रियक्शवं है सेटिंग रियक्शन जाने कि react करने की परिकिरिया वो कम हो जाए less हो जाए क्योंकि cement को पानी में डालते ही जम जाएगा ना तो cement को जमने से रोकने के लिए setting reaction को कम करना ज़रूरी होगा वो जिपसम करता है और दूसरी बात ये है setting time setting time को बढ़ाना increase करना वो किसके पास होता है आपका जिपसम के पास होता है setting time को भी बढ़ा देता है मतलब जमने के टाइम को भी बढ़ाएगा setting reaction को कम भी करेगा वो जिपसम दोनों करता है यह आपको द्यार रखना है तो यहां पर पूछा गया था limestone का material तो यह यूज होता है cement industry के अंदर तो अंसर इसमें c option बनेगा correct answer clear हो गया आप लोगों को और यह इसका उदेश्या जो है welfare of the state है और दूसरा social and economic democracy provide करना जाने के आपका समाजिक और आर्थिक लोगतंतर को बढ़ावा देना यह इसका पार्थ है यह दिया गया है हमने Ireland के constitution से हमने बोरो किया है answer इसमें c option बनेगा right answer Irish constitution से युउसस अषिए हमने जुडिश्री इंडिपेंडेट्स ऑफ जुलिष्री का ऑशह्चवाट प्रियंबल का ऑन सेथ hombres और इंगा ऑर और लृई आ च्रहें ठोबाइबफयअ कर terrible गया है जब्हाते पर seven Очень आदिस ऑडिया fraternity यह वर्ड जो है हमने कहां से लिए हैं फ्रेंच से लिए हैं तो इस कोशन का अंसर क्या बनेगा आपका आईरिश कॉंसिशन सी ऑप्षिन क्या बनेगा करेक्ट अंसर बन जाएगा समझाया आप लोगं को समझाए आप लोगं को येस आंसर इसमें सी ऑप्षिन बनेगा करेक्ट आंसर तो यह मैं आपको यहां पर डिसकुस नहीं करूंगा इसकी स्क्रीन शॉर्ट वगारा ले लो ठीक है गर्मेंट ऑफ इंडिया एक्ट से जो है 75% हिस्सा लिया था तीन बड़ा चार हिस्सा जो 35 क एक्ट से हमने लिया है नेक्स बदा यह कोई भी एक स्टार होता है तारा होता है उसका कलर क्यों आता है उसका कलर इसी लिए आता है क्योंकि उसके अंदर फ्यूजन चलती है उसके टेंपरेचर के कारण उसका कलर आता है मैं आपको अभी बता दूं आप चमकोगे तब करते हैं शारुक खान का स्ट्रगल तो आपको सब को पता है कि कैसे कैसे बंदेने स्ट्रगल करके अब आज बाश्या मना बैठा है ठीक है तपेगा तो ही कुछ बनेगा तो यही चीज है वही चीज कि जितना आप अपने आपको तपाओगे तभी आपका कलर उत्रा निखर के के आएगा जितनी महत्स आप करोगे उतने रिजल्ट आपको देखने को आपको मिलेंगे तो ऑंसर इसमें क्या बनेगा आपका C ऑप्शन बनेगा कर्यक्ट अंसर क्लेर होगे आप लोगों को तो टो तो यह है बाई ठीक है टेम्परेचर जो हो ए वह ही इंडिकेट करता है आपका color का red color है जो इतना degree Kelvin हो गया जी यह Kelvin यह हो गया यह Kelvin temperature की उपर जो है आपके differences देखने को आपको मिलते हैं समझाए आप लोगों को कि समझाए आप लोगों को येस क्लियर जी चलिए कोशन देखें जी क्या कहता है डायोड जो होते हैं यह किस का किस चीज के लिए यूज के जाते हैं डायोड डायोड जो होते है करंट को आपके पास करने के लिए यूज होते हैं सब समझाया समझाया आप लोगों को सब्सक्राइब अंसर इसमें ए ऑप्षिन बनेगा राइट अंसर ए ऑप्षिन यह ओते हैं डायोड इस तरीके से अब रेक्टिफिकेशन और एक्टिफायर में कन्फ्यूज मत कर ले ना जो रेक्टिफायर होता है यह मैंने आपको अभी बत करता है एनीमोमेटर किस चीज को मेजर करता है यह विंड की स्पीड को मेजर करता है अंसर इसमें बी ऑप्षिन बनेगा राइट अंसर से उपर आपको एक कोशन याद रखना है कि सैटलैट जो है कितनी हाइट की उपर हम छोड़ते हैं तो पेपर में 36,000 किलोमेटर भी आ सकता है तो एक्जेक्टिस 35,786 24 घंटे गूमते हैं यह और जैसे अर्थ गूमती है वैस्ट इस्टन डिरेक्शन में वैसी यह सैटलैट्स गूमती है तो इसमें बी ऑप्षिन बनेगा करेक्ट अंसर क्लियर हो गया जी यह जो है आपका एनियों मीटर है नेक्स देखे यह साथ बिमारिया कौन जिलिएं है डी पी यह आपको वैक्सिन भी पूछी आते है डी पी टी वैक्सिन भी पूछी जाती है दाइपफिरिया पटेशीज और टैटनस पटेफित को ब्रूबीं कफ बिका जाता है चौथी है पॉलियों पाँच वी चूबर गलॉसिस छटी है hepatitis B और साथ मीजल्स यह पूरी की पूरी बिमारियां जो हैं खतम करने के लिए बात करी गए थी यह इंद दुनुष आपका इंद दुनुष तो इसमें क्या बनेगा आपका यह यह बात करते हैं तो इसमें दी ऑप्शन बनेगा और इसमें पूरे के पूरी बिमारियों को मतलब बच्चों को वैक्सिनेट कर देना है 2020 तक इन्होंने जो है अपना टार्गेट रखा था अभी इसके बारे में कोई बात नहीं आई क्योंकि 2020 तो आपका पूरा का पूरा कोरोना वाइरस के अंदर चला गया है देखो क्या है इसकी next क्या आएक कब आएका तो आगे देखेंगे जब इसकी कोई डेट आगे आगेनोंने बताएगे तब next work i.pzemким और राजकोश्य निति किसके दोर्ण बनाई जाती फिसकल पॉलसी में क्या होता है टेक्स के साथ रेलेटेट चीज़े होती है टेक्स लेना देना और गळमेंट टेक्स करक्ट करती है गमेंट हमारे उपर खर्च करती है डाइइस आप आजी दिया सिफिकल्ड पॉलिसी डालया तो इसमें ची क्लूर्ट जी करेक्ट वंधन Kingdom दो की से हम कहते हैं planning commission चोड़ो से भी जो है आपका कि सेक्योर्टी एक्षेंज बोड़ ऑफ इंडिया कैपिटल मार्किट को रेगुलेट करती है और इस टाइम पे जो चेर परसन है हमारे सी बी के वो कौन है अजे त्यागी और 1988 में बना था से भी और इसको स्टैचुट्री पावर मिली थी 1992 में कानूनी शक्तियां 1992 के अंदर मिली थी क्लियर होगे आप लोगं को यास अंसर इसमें सी ऑप्षिन बनेगा finance ministry is the correct answer finance ministry तो यह है फिसकल पॉलिसी चलिए जी आगे नेक्स है salination of the soil मिटी का लवन जो होता है यह किसके कारण होता है मिटी का लवन जो होता है salination जो होती है यह किसके द्वारा करी जाती है salination का मतलब में आपको बताता हूं होता क्या है यह होता है salination जितना जितना पानी आएगा और पानी उड़ेगा भी evaporation भी होगा पानी बारिश आएगी पानी उड़ेगा भी नीचे क्या रह जाएगा नमक रह जाएगा तो इसका मतलग क्या होगा जितनी बारिश उतना पानी उड़ेगा और पीछे क्या छोड़ता आपका डैडिस नमक छोड़ता जाएगा और सेम प्रोसेस यही है इरिगेशन ज्यादा से ज्यादा सिचाई करोगे पाने उड़े गई उड़ेगा ठीक है इवेपोरेशन हो गई होगा और पीछे क्या रह जाएगा नमक रह जाएंगे तो सैलिनेशन ऑफ दा स्वाइल जो हो हमारे देश में इरिगेशन जो है सब्से ज्यादा कौन सी चीजुहसे करी जातिया ट्यूबयल से सबसे ज्यादा सिचाई करी जाती है हमारे देश में अंसर इसमें B option बनेगा तबार राइट अंसर एकसेस इरिगेशन चलो जी आगे चलते है कि वाटी इस मुद्र ऐस मुद्र स्कीम पुँधि यह आपकी 2015 में चलाई गई थी अ यह क्या थी our क्रूमों ओफशन बनेगा राइट व्क्रिचंच सीन तो सिन दिशिस टिवल्मेंट कि एंडर आती हैं ये सिदवी के कंटोल में आती है स्वार इंडिस्ट्रिल बेंके आती है अप लोगों को अनसरं गया पंड है आपका वाण ऑप्षिंद डेवलापनेंट औरमेंट एजनसिया कोई ऐगरी कल्चर पर साथ लेना देना नहीं है तो यह आपको ध्यान रखना है सो अंसर इसमें वन ऑप्षिन इस दा करेक्ट अंसर अब मैं आपको चीज बढ़ाता हूं कि मुद्रा स्कीम के अंदर जो है तीन टाइप के जो है लोन देखने को आपको मिलते हैं वह तीन टाइप के लोन कौन से होत कि शोर के अंदर पॉचास हजार से फचास हजार से अप टूवाइव लाग तकक का लोन मिलेगा ठीक है तरुंद चीघ्रवश के अंदर पांच लाट से स्टार्टिंग में सबर्साइब को शूंने फर्स लिवर्व से इनिमल वर कौन सा है हमारा हमारा जो राश्टिया जन्वर्वहेथ वह आपका गंजय डॉपिन अंसर के यर। जोब का सी उप्षिन बनेगा येस गीन्जै्टिक डॉल्फिन गीन्जैटिक डॉल्फिन का जो आपका मतलब साइन्टिफिक नेम क्या है डindest तो निस्ना प्लेटा निस्टा गंजाटिक का ब्लेटा तो गंजाटिक को सब तो नाशल अनिमल कों सा है में तो आधर पैन्थरा टिग्रेस पैन्थरा टिग्रेस ठीक है और अगर आपसे बर्ड पूच लिया पक्षी तो पक्षी है अपका पीकॉख सबको पता है और इसका नाम है पैवो क्रिस्टेटस ठीक है यह आपको याद रखना है और यहाँ पर एक option है Oliver े टर्टल का इस ऊलिव डिले टर्टल कच्छुआ ज़ो ज़ए तर्टल है यह क्या करता है गाहीर माथा बीच है हमारी उडिशा के अंदर नेस्टिंН करते हैं नेस्टिंग, clear ध्यान रखना, और एक चीज़ आपको मैं बता दूँ, यहाँ पर जो नेस्टिंग होती है, गृूप्स में होती है, मतलब बहुत ही अलगी दृश्य देखने को मिलता है, गृूपिंग में आपकी जो है यहाँ पर जो होती है, जो नेस्टिंग देखने को आ ठीक है, हाँ, ओके, तो आपको चीज़ और पतानी चाहिए, यहाँ पर एक तो आपको पताना चाहिए, वाइल लाइफ पोटेक्शन एक्ट का नाम, आपसे पूछा या सकता है, वाइल लाइफ पोटेक्शन एक्ट, कौन से येर में आय था, 1972 में, यह भी आपको याद रखने हैं, तो आंसर इसमें, C, option बनेगा, राइट अंसर, गंजयाटिक डॉल्फिन, जो इस प्रिक अनिमल, जो गंगा रीवर में मिलता है, गंगा रीवर डॉल्फिन, जिसे आप क्या कहते है, गंजयाटिक डॉल्फिन, गंजयाटिक डॉल्फिन, बिलकुल जी, चलिए अगला देखें जी कोस्शन क्या कहता है फटा फटा अंसर बताईए कि डीवैलिवीशन ऑफ दा करण्सी लीड स्टो जो आपका मुद्रक ऐस्या यह उससे क्या होता थै ज्यान से समझ एकर स्वयां को और श kep मतलब क्या होता है एसम मिनिंग उफullen एक devaluation का मतलब होता है जब आपकी local currency की value जो है वो घिर जाए वो down हो जाए और यह government of India दवारा करी जाती है अगर आपकी value को घिरा दिया गया है और इस word का मतलब दोनों का मतलब क्या होता है value कम होना लेकिन दोनों में difference है devaluation government of India दवारा करी जा रही है depreciation जो होता है इसके अंदर जो है market forces जिसमें आपकी demand and supply forces आती है वो आपकी value को कम करते हैं लेकिन यहां पर value को कम किया है government ने जाने कि एक डॉलर साथ रुपे का फिर एक डॉलर आपका 72 रुपे का कर दिया इसमें क्या होगा अगर मैं कूंगी मैं foreigner हूँ अगर मैं बाहर से आया हूँ तो मेरे पास एक डॉलर है पहले मैं 50 रुपे की ठाली खाता था अब मैं 70 रुपे रुपे वाली ठाली घांगा तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो सबजीयां जो होंगी ठाली के अंदर पहले मुझे 2 मिल रही हैं तो इसका मतलब 72 रुपे की ठाली मैं खाऊँगा इट मेरे तो एक ही डॉलर लगा ना तो इसका मतलग क्या होगा कि में ने समान जो है कंजूम ज़्यादा किया किस ने किया बाहर वाले बंदे ने कंजूम ज़्यादा किया जिसके कारण क्या हो रहा है डिमांड को डिमांड को क्रियेट किया जा रहा है और जिससे क्या होगा क जाद से ज्यादा थाली खाएंगे तो इससे क्या होगा अगर हम समान के पार Think या तो इसमें क्या होगा भाई ये ठीक है अनके 100 रूपई थे अमや 40 जा हो मुझे ती ती लेकिन अब मुझे कितने रूपए की मिलेगी वह 32 रूपे की तो मेरे बाहर समान बेजूंगा तो अगर मैं इंडिया से हूँ अगर मैं बाहर समान बेज रहा हूं तो मेरे के लिए मेरे उनके लिए सस्ता पड़ रहा है अगर मैं उनसे खरीद रहा हूं तो मुझे महंगा पड़ रहा है तो किसी भी देश के लिए एक्सपोर्ट क्या हो जाएगा जादा से जादा हो जाएगा लेकिन इंपोर्ट क्या हो जाएगा महंगा हो जाएगा तो इसके अंदर क्या होता है कि जिसमें आपकी डुमेस्टिक प्राइस जो होती है वह इंक्रीज हो जाती है डुमेस्टिक प्राइस इंक्रीज होने का मतल लेखे रहां बने को इसमें क्या पनेगा थियार को इसमें टोमेस्टिक प्राइस्क का कम हो नहीं है इसमें मुल्य व्यूक्ति किया करन्सी टेफ नहीं किया अगर करन्सी आता तो हो सकता था शायद बन जाता तो समझाए आप लोगों को क्या बनेगा ठीक है अब यहां पर देखेजी यही आपका एक effect है देधान से समझना क्या है देखो जब devolution होगा जब devolution होगा मैं export के उपर बात करता हूँ जो हमारे देश से बाहर चीज़े जाएंगी वो क्या हो जाएंगी सस्ती जब सस्ती हो जाएंगी तो इसका मतलब क्या होगा ज्यादा से ज्यादा हम चीज़े बेजेंगे जिसके लिएप अपका export बढ़ने से फिर आपका आजाएगा इमपोर्ट महंगा हो जाएगा इंपोर्ट मतलब जो चीज हम लेके आते हैं वह महंगा हो जाएगा वही चीज यहां पर बोल रहा है क्योंकि लोटेटी आपके क्या हो गया quantity वर्ड का मतलए यहां पर यह होजाता है कि जो चीजह की विए आज चीज़ करीड बरी हो पहले आप 50 चीज़ ख。 आप sas40 पाएंगे मतलब क्या हो गहां को चाया होगई कैंट कम हो जाएक जिसके कारण क्हाँट तीन बार 1949, 1966 एंड 1991 तीन बार हमारा डी वेलिशन देखने को मिला है करंसी का हमारे इंडिया के अंदर क्लियर हो गया जै आप लोगों को ठीक है हाँ सो अंसर आपका जो भी था जो भी ऑप्षिन था इसमें चले अगला बताइए फटा फट कई लोगों के दिमाग से उपर चीज निकल जाएगी क्यों क्यों कि वह समझ नहीं चाते जब पर में आएगा यही कोशन आपको आएगा यह ऑप्षिन चेंज होंगे लेक आपको समझ आ गया तो अंसर आपका है चलिया अगला बताईए फटा फटाफट अब बहुत बढ़िया जी जी बिलकुल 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 ठीक है शाबाश शाबाश तो अब बताईए जी इस कोशन का अंसर क्या वरेगा वेट लैंड डे कब होता है वट इस अव मतलब वट लैंड देस सेलेब्रेटेट बताईए जी होट है यह यह होता है आपका दो फर्बरी को, रिचंट अब बाइडवकर होता है तो फर्बरी को यह सेलेब्रेट किया जाता है और इस साल का जो थीम था दो हज़र बीस का वो क्या था वेट लैंड फोन केعد टोरियंड उड यैस औपको मैं बता लेता हूं सेया हमारी कौन सी रामसर कॉनודे का या COP अंदर 1971 में बना था और 1975 में हुआ था और हमारे किसे यहारे सिस्सक्राइब नशींडन हें अभिना गर्थर किया हमारी नियुकंतर तरह चुप है आप पहला जो है आपका कहां पर वेटलेंड था आपका लोनार लेक लोनार लेक जो हमारी मिट्योरिटिक लेक है जो उलका पिंडर से बने हुई लेक है हमारी महराश्टरा के अंदर इसको भी वेटलेंड का गोशित किया गया है इस साल ठीक है इसी साल गोशित किया गया है और है आपका सूर्श रोवर सूर्श रोवर जिसे आप और क्या कहते हैं की थम की थम लेक भी कहा जाता है की थम लेक और यह कहां पर है U.P. आगरा के अंदर है इसको भी wetland का status मिला है, clear हो गए आप लोगो, yes, ये दोनों sites include करी गई है, और total हमारी 41 sites हो गई हैं इंडिया के अंदर wetlands ही, हो सकता है कि जब आपका paper हो, जब हो सकता कि जब आप पढ़ो, एक आदी और add हो जाए, इस time पे at present की बात करो, 41 है, clear हो गए आप लोगो, ये आपक earth day, earth day होता है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है, clear हो गए जे आप लोगो, हाँ जी, बिल्कुल, answer इसमें B option बनेगा, दो फरबरी is the correct answer, तो यहाँ पे है जी, ये आपका दो फरबरी को दिन होता है, world's wetland day, ठीक है, और इस साल का theme wetlands and biodiversity, बड़ा important है, question पूछा है, लेकिन इसमें वो ही है, जो बंदा दिमाग लगाएगा, जो बंदा दिमाग लगाएगा, वो निकाल लेगा, जिसको पता ही नहीं है, ये क्या हो रहा है, वो इसको पता ही नहीं लगागा कि क्या चल रहा है, ध्यां से समन है question, how many meiotic divisions are needed to form hundreds spermatozoa, पहली बात तो ये क्य उत्री विवाजन जिसे आप कहते हैं, meiotic division, sexual reproduction के टाइम पर देखने को आपको मिलती है, ध्यां से समना, अगर मैं बात करता हूँ, ये question भूल जाओ, बस अभी पहले इतना ध्यां रखना, male के अंदर होता है, sperm, सबको पता है, female के अंदर क्या होता है, eggs, clear, जब ये दोरों को मिलाया जाता है, तो क्या बनता है, zygote, sperm और echo मिलाते है, तो क्या बनता है, आपका zygote बनता है, सबको पता है, ये simple question है, यहां तक तो, अब question यहां पर ही आ गया, अब हम question की तरफ चलते हैं, क्या, जहां से समना है, जब भी meiotic division होती है, meiotic division होती है, तो spermatozoa, अगर मै मेल से ले रहा हूँ, sperm मेल में आ गया, तो जब भी एक सेल डिवाइड करता है ना, तो sperm 4 produce होते हैं, क्या produce होते है, spermatozoa 4 produce होते हैं, एक सेल से 4 spermatozoa produce होते हैं, तो इसने क्या बोला है, कि by 100 spermatozoa बनाने हैं, तो कितने आपके division होनी चाहिए, एक division में 4 होते हैं, तो 25 division जब हो जाएंगी, तो क्या हो जाएगा, 100 आपके spermatozoa बन जाएंगे, समझ आ गया, क्योंकि एक से 4 बनते हैं, तो 25 चौक 100 बन गया, तो मतलग क्या हो गया, कि male के अंदर आपको division चाहिए 25, ताकि 100 पहुंच जाए, अब अगर ध्यां रखा, यहाँ पर यह बोल देता, कि यहाँ पर यह eggs की बात बोल देता, eggs की बात बोल देता, female category की बात बोल देता, तो females में क्या होता है, जब भी meiotic division होती है, तो एक egg से ही, एक आपका जो है, एक आगे, जो division होते हैं, एक ही होती है, मतलग क्या हो गया, कि जब भी एक division होगी, तो आगे चीज एक ही बनेगी, बिल्कुल, ठीक है, एक female cell के अंदर, egg के अंदर, जब एक division होगी, तो एक ही gamete बनेगा, clear हो गया, तो यहाँ पर क्या बन गया, एक gamete बनेगा, clear हो गया, अब अगर आपको यहाँ पर female का पूछ लेता, भाई, 100 spermatos, 100 उन्होंने gametes बनाने हैं, female gametes, तो कितने division चाहिए, तो female category के अंदर आती, 100, समझा है आप लोगों को, male category के अंदर, spermatozo बनाने के लिए, 25 meiotic division चाहिए, अर्द सुत्री बिवाजन, female के अंदर कितनी चाहिए, 100, अब यहाँ पर मैं question change करता हूँ, क्या, अगर मैं यहाँ पर बोल दू, how many meiotic division are needed to form the 100 zygote, अगर मैं 100 zygote बना देता, कि यहाँ पर मैं zygote लिख देता, और मैंने आपको क्या पता है था, स्वर्म और एग मिलते हैं, तो क्या बनते हैं, जाइगोट बनते हैं, अब लगा लो, 25 meiotic division male की, sword meiotic division female की, दोनों को मिलाएंगे, तो 125 बन जाएंगी, तो 125 meiotic division चाहिए होंगी, जाइगोट बनाने के लिए, 100 zygote बनाने के लिए, तीन तरीके के question में ने डिस्कस किया है, यहाँ पे कई लोगों का दिमाग खराब हो गया होगा, कि क्या हो गया है हमारे साथ, चिक है, male के अंदर, अगर 100 spermatozoa बनाने हैं, तो 25 division चाहिए, female के अंदर, अगर 100 female gametes बनाने हैं, तो आपको 100 ही division चाहिए वहाँ पे, अगर zygote 100 बनाने हैं, तो 25 तो male के होगे, 100 female के होगे, दोनों को mix करेंगे, तो क्या हो गया, 125 division होगी, clear हो गया, तो इस question का जो answer बनेगा, वो तो बनेगा 25, clear हो गया, इस question का answer क्या बनेगा, 25 ही बनेगा, होती है इस तरीके से, भाई अब थोड़ा सा आपको आईडिया लग गया, कि जो हमारे paid courses होते हैं, जब कैसे, मैंने तीन question में आपको hint दे दिया, बाकि तो आप देखींगे, हमारे paid classes के अंदर में, जो 1000 MCQ वाला course है, उसमें हम किस तरीके से चीज़ें को लेके आते हैं, नईनी चीज़ें और वगएरा वगएरा, जो exam में confusing होती हैं, और नईने questions होते हैं paper में, चलिए जी, अगला बताईए जी, फड़ा फड़ बताईए, question देखी जी क्या गयता है, electrical conductivity जो होती है, अट्मोस्फियर में, वो कौन सी layer में देखने को आपको मिलती है, electrical conductivity, जिसमें आपके ions बगएरा होते हैं, क्योंकि conductivity कौन करेगा, ions ही करेंगे, अनू करेंगे, बिल्कुल करेंगे, अब ionosphere और thermosphere ही कहते हैं, किसको कहते हैं हम, that means C option बनेगा, ion मंडल, ionosphere जो है, ion मंडल जा फिर आप इसको और क्या कहते हो, thermosphere के नाम से भी आप जान लेते हो, thermosphere, clear हो गया, यहाँ पे होती है भाई, आपकी electrical conductivity, तो answer इसमें C option बन जाएगा, correct answer, clear हो गया जी, अब यहाँ पे आपको एक चीज और बताना चाहूँगा, stratosphere, samtab मंडल, जहाँ पे आपके jet planes चलते हैं, हवाई जहाज वगयरा, और यहीं पे आपकी ozone layer भी देखने को आपको मिलती है, clear, कई बार यह भार यह भी question आ जाता है, कि अच्छा यह बताओ, वो सारा troposphere में देखा जाता है, बाकी सारी चीज़े जो है आपकी stratosphere में, jet planes वगयरा, mesosphere जो होती है, यह सबसे coldest layer है, सबसे ठंडी layer देखने को आपको मिलती है, हमारे atmosphere में, तो answer इसमें C option बनेगा correct answer, तो यहाँ पे भाई इस सरीखी का process चलता है, यहाँ पे जो है आपकी satellite वगयरा की जो है, radio frequencies वगयरा देखने को आपको मिलती है, low frequency, high frequency, waves, proper तरीके से यहाँ पे देखने को मिलती है, FM वगयरा signal जो होते हैं, आपके यहाँ से आते हैं, ionosphere से, this is super important question, clear होगा जी, चलिए जी, next बताईए, अगला बताईए जी, फड़ा फड़ा, अभी तो game स्टाट ही होई है, अभी तो तीसरा चोथा कोशन ही है, game तो बहुत लंबी है हमारी अभी, गंगा को किस नाम से बुलाया जाता है, कहां पे, कहां पे बुलाया जाता है, है गंगा को बांगला देश में किस नाम से बुलाए जाता है ये आपको बताना så क्यों यहां से आपकी जो है आपकी जो है जिस प्रैया से जो देव प्रियाग है आपका देव आपकी कौन सी अलकनंदा अलकनंदा और बागी रती ये दोनों रिवर्स मिलती है और आपका उरिजन होता है किसका गंगा रिवर का उरिजन होता है गंगा रिवर स्टार्ट होती है आपकी यूपी से ठीक है फिर आती है यहां से यूपी से क्रॉस करते आपके उत्तराखंड से स्टार्ट होती है देव प्रयागी दिन उत्राखंड उत्राखंड से स्टार्ट होके फिर आपका यूपी में आई यूपी से कहां गई आपके बिहार में बिहार से कहां पे चली गई है यह आपके जारखंड में चीक है जारखंड से बाद आपकी जो है यह प्रॉपर तरी के बैंगलादेश में गंगा रिवर का नाम हो जाता है पदमा क्या हो जाता है पदमा और बागी र holdersißt और भ्रह्मापुत्रा का एक है जिसको हम क्या कहता है जमुना จะ मुना जो है टृफ्योंorbिह सबसे सबसे बड़ा जाता है किसको यह बुलाया जाता है किसको यह बुलाया जाते हैं लेंद है 25-25 कि इंडिया की बड़ी लंबी रिवर युइ रहके में बनेगा नूब्रा वैले कहां जिन्दा लदाख नुग्रा वैली कहां पे है लदाख के अंदर है क्लियर हो गए आपको तो इस कोशन का अंसर क्या बनेगा पदमा इज्दाथ करेक्ट अंसर नेक्स बदाईए इंडियन फॉरन एक्षेंज जो होता है वो हम किस करंसी में रखते हैं इस इस वेरी इंपॉर् वात देख़ें हमारा फॉरन जब जहां पर पहांचे वह अलग बात है लेकिन अरवी जो होती है पास हमारा फॉरन रिजर्व होता है उसके पास रंप मिनीमम होना चाहिए उसको 200 करोड रुपया 200 करोड़ लेकिन 200 करोड में वह क्या करता है 115 क्रोड का तो गोल्ड रखता ह मिनिमम है यह इतना उसने रखना ही रखना है गोल्ड को हम हाड करंसी क्या देते हैं ठीक है हाड करंसी गोल्ड रखता है और दूसरा जो होता है आपका पचासी क्रोड का वो होता है आपका फॉरंड करंसी यह आपका जो है फॉरंड रिजर्व होता है अब फॉरंड करंसी मे वो अलग-अलग टाइप की करंसी रखता है जैसे कि US का डॉलर ठीक है और UK का पाउंड European Union का यूरो जापान का येन ठीक है जापान का येन हो गया और China का यूवान और Renminbi जिसे आप कहते है and one more करंसी IMF की करंसी IMF की करंसी जिसे हम कहते हैं पेपर गोल्ड और क्या कहा जाता है इसको पेपर गोल्ड के लावा SDR तो ये सारी की सारी हम इस 85 करोड के अंदर रखते हैं तो यहाँ पे जो कोशेन है वो देखे जी क्या है हमारी इंडिया का foreign exchange reserve किसमें होगा by gold में तो हो गई होगा SDR में भी होगा reserve trench position in the IMF बिल्कुल जी जो आप reserve IMF रख रहे हो वो भी आपका foreign exchange में आता है foreign currency asset बिल्कुल जी जो हमारे विदेशी मुद्रा संपत्तियां होती हैं वो भी और ये हमारी currencies होती हैं mail ली जो हम रखते हैं clear इसका मतलब answer क्या बनेगा आपका D option बनेगा correct answer समझ आया जी समझ आगा आप लोगों को यह सारी currencies रखी जाती हैं हमारे जो आपके आरबे के foreign reserve में तो answer इसमें D option बनने वाला है all of the above is the correct answer clear yes yes answer इसमें D option बनेगा चलिए अगला बताईए अगला बताईए कोशन यह कोशन भी बहुत बार रपीट होता है इतना रपीट होता है exam में बहुत ही ज़्यादा बार the green color seen in the fireworks is due to the presence of देखें जो पटाकों में हरा रंग उसको दिखता है बेरियम से मैंने आपको कोशन और याद करवाया हुआ है एक बेरियम सलफेट बेरियम सलफेट वहां पे पेपर में सिर्फ बेरियम भी आ सकता है अकेला ठीक है जब हमारे एंडोस्कोपी करी जाती है what is एंडोस्कोपी मैंने आपको बताया था एंडोस्कोपी का मतलब क्या होता है कि जैसे आपके माउथ के अंदर एक पाइप डालके पूरे इंटर्नल स्ट्रक्चर की फोटो ली जाती है आपके प्रॉपर तरीके से देखने के लिए कि हाँ वहें से मेडिसन दी जाती है वह क्यों दी जाती है क्योंकि एक्सरे मारते हैं तो क्या होता है की जैसे वहरी लॉरी होने लग श्रैल कारव ब्लर इमेज नाती है जिसके कारण हम को एजटे थी यह से ब्लर लग favorit करता है ऑप Trontium के कारण है आपको रैड कलर आता है रैड कलर लाल कलर देखने को आपको मिलता है समझ आए आप लोगं यह एक बच्छा वोल रहा है विश्णू विश्णू बोल रहा है टी आइ आंचिर का फिनोमीणा होता है बिल्कुल घी टी-ई-डा-ंटन forced अगला बताईए जी यह कोशन थोड़ा सा ट्रीकी लगा लो समझने वाला लगा लो अगर आप समझ रहे हो तो आप पता लग जाएगा आपका क्या इसका अंसर बनेगा बताईए जी फटा फट बताईए कोशन क्या कहता है कोई एक घनी अबादी वाला एरिया है डैंसली पॉपॉलेटेड एरिया है आपका चीक है तो डैंसली पॉपॉलेटेड एरिया के अंदर किस टाइप की फार्मिंग देखने को आपको मिल दी है अब एक चीज बताओ कि आप कमरे मैं बैठे हो ठीक है आप एक कमरे में बैठे हो और कमरा आपको छोटा है और उसमें ही मतलब घर वालों ज 버 Middle जा रहे हैं आपके दोस्त भी आ ये तो उस कमरे में आप बिल्कुल be माटाश कर चारऊ रहे हैं वहीं पर रहे हैं सारा खाना खहा रहे हैं वह будем सारी चीज़े सब करने लगे मतलब घूर उन्हart आपके लिए हो गई पढ़ने है तो इंटेंस लगे यह क्या करा रहा है क्योंकि नई-ने चीज़ें और और आपको दिमाग के घुसेंगी तो इसका मतलब यह होता है कि जब भी कोई चीज की ज्यादा चीज वहां पर आ जाए ठीक है क्योंकि फार्मिंग की बात हो रही है तो वहां पर से मिल जाएगी तो उस चीज को आप क्या कहते हो इन्तेंसीफ कर किा बर इन्टेंसीफ अटाएग्ट मिल जाए है जाहां कि SAM mitad कि यहां पर एंडिया पर मिल जाती है बहुत हं सते दां do और कल इंटेंसीफ के में और को सोंसार्म भ्रकोली और आप आप से पूछा जाए यह तो आपको मैंने बता दिया फार्मिंग के कंडेक्स में अगर आप से पूछा जाए इंडिया इस इंडिया क्या है इंडिया क्या है तो आप क्या कहेंगे इंडिया इस labor intensive labor intensive का मतलब क्या हो गया कि labor सस्ती मिल जाते labor बहुत सारी है और एक तो ये term हम use कर सकते है and India is capital extensive capital extensive का मतलब क्या है कि यार यहाँ पे हमारे देश में पैसा ही नहीं है मतलब हमारे देश में machine ही नहीं है कि हम अपना काम machine हों से करवा सके मतलब हमारे देश में machine ही कम है तो that's why India is a capital extensive capital extensive होता है लेकिन India is a labor intensive ये भी आपको word याद रखना है clear होगा आप लोगों को yes तो answer इसमें क्या बन गया ये वाला अब यहाँ पर farming की बात हो रही है ध्यान से समझना मैंने देश के context में बताया लेबर के context में बताया लेकिन अगर मैं कहूँ यहाँ पर extensive farming का word use क्या हुआ है extensive farming इसके अंदर क्या होता है इसका मतलब क्या होगा है कि इसके अंदर हम पैसा भी लगाएंगे fertilizer भी डालेंगे हम labor भी डालेंगे सब चीज़े डालेंगे intensive word का मतलब वहाँ पर labor से काम होगा extensive word का मतलब वहाँ पर आपकी मशीनों से काम होगा extensive farming का मतलब वहाँ पर मशीने काम करेंगी capital लगेगा fertilizer डालेंगे सब कुछ डालेगा अब आपको context समझा गया अगर कूँ एक agriculture इसे agriculture what is agriculture मतलब इसके context में agriculture इसे intensive farming मतलब farming farmers intensive कह सकते हो कि वहाँ पर farmers बहुत सारे काम करते हैं और capital extensive मतलब क्या हो गया capital extensive का मतलब वहाँ पर मशीने काम नहीं कर रही अगर मैं word यूज कर रहा हूं extensive farming extensive farming word यूज कर रहा हूं तो इसका मतलब वहाँ पर मशीने हैं clear हो गया तो यह context है आपको समझाए आप लोगं को ये ध्यान रखना ये वर्ड पकड़ने बहुत जरूरी है जो मैं बार बार रपीट कर रहा हूं आपको ये इदर उदर घुमाया इसलिए जा रहा है क्योंकि एक्जामिनर भी आपको गुमाएगा इदर ऐसे ठीक है वर्ड के साथ वो खेल देगा और आप भी खिल जाओगे फिर वहां पर ठीक है ये चीज ध्यान रखना ठीक है ये ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टन चीज़ें यह जो मैं आपको बता रहा हूं वह गुमाएगा आपको एक्जामिनर तो इसका अंसर क्या बनेगा आपका सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट अंस समझ आया जी बिल्कुल चल यह जी बताइए कोशन है गायत्री मंतर जो है वह किसको एड्रेस किया जाता एक संभोदीद कीया जाता है इन Amerika है और एक चीज़ मैं आपको और बदाना चाहोंगा हम आज आज बोलते हैं कि सरस्वती माता के लिए है लेकिन जब रिगवेद का टाइम था रिगवेद लिखा गया था प्रपत रेखे से उस टाइम पर सवित्री माता के लिए था और उस टाइम पर जो सरस्वती थी वह एक रीवर थी यह चीज़ द्यां रखना ठीक है उस टाइम पर सरस्वती एक river थी, clear हो गया, गल्ती नहीं करनी है आपको, गायत्री मंतर जो है सवित्री माता के लिए लिखा गया था, सरस्वती उस टाइम पे नदी थी, और आज कल हम बोलते हैं, गायत्री मंतर जो है सरस्वती माता के लिए है, यह clear होना चाहिए आपके दिमाग में तो answer इसमें D option बनेगा correct answer फिर यहाँ पर लिखा हुआ है बाकी gods की लिखे गए है चलो पहले मैं रिगवेद के बारे में बात करूँगा रिगवेद जो है आपका oldest text of the world है मतला सबसे पुराना जो है text है हमारे world का रिगवेद और इसके सबसे जादा जो भगवान को सुक्तियां मिली गई वो इंदर भगवान को 275 के अस्पास जो है इंदर भगवान जो है जिसे आप कहते है पुरंदर जिसे आप कहते हैं destroyer of the force मतलब महलों का तहस नहस करने वाला क्योंकि कहते थे वज्जर मारते थे और सब कुछ हो जाता था खतम वहीं पे और इंदर को बोलाया था और इनके पैरों में दो हीरन भी है यह भी आपको द्यां रखना है और वरुन जो यह भी अपके इंदर हो गए दूसरे बगवान जो है आपकी अगनी इस दा मैं अगुजर में बात करते हैं हम किसी भी परसंगी किसी की देथ होती है तो उसको जलाते हैं तो ऑविसली बात हम कहता हैं कि जो उनकी आत्मा है वो कहां पर मिल गई भगवान के पास इसके मतलब सीधी सी बात है आदमी एक व्यक्ति और भगवान के बीच में क्या है अगनी तो अगनी इसमें इसमें डी ऑप्शन बनेगा जी सावित्री इसमें गायत्री मंतर के अंदर सब्सक्राइब करते हैं इनका मुख से सबकुछ संबंदित है यहां पर ठीक है और यह थोड़ा सा आपको पता है कि जब भी कोई थोड़ी से वह बात होती है धार्मिक रिलीजिन मैं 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 पैनली चलाता हो था स्क्रीन के उपर तो वही है यह सारी चीज़े गायत्री मंत कि किस मिनरल को किस खनीच को एब्जॉब करवाता है जो है यह बदाइए जी फड़फड बदाइए वाइटमिन सी जो है आपका वाइटमिन सी जो है आपका यह कौन से मिनरल को कौन से खनीच को जो है एब्जॉब करवाता है किस खनीच का अप्शूशन करता है बदाइए फड़ा फड़ बदाए बड़ा important question है vitamin C जो है इसको हम और क्या कहते है ascorbic acid क्या कहते है ascorbic acid कहा जाता है जितने भी आपके पहली बातों यह अकेला ऐसा vitamin है जो सिर्फ और सिर्फ हमें plant food से मिलता है plant food से clear no animal source मतलब क्या होगा कोई भी ऐसी यह पशों से नहीं मिलता हमें no animal sources there तभी हम क्या कहते हैं जो milk होता है milk milk जो होता है दूद दूद को हम complete food नहीं कहते why complete food नहीं कहते क्योंकि उसके अंदर तो vitamin c होता है ना ही उसके अंदर iron होता है लोहा भी नहीं होता clear हो गया यह दोनों चीज़े नहीं होती दूद के अंदर बाकि सब चीज़े होती है जो भी आपकी body को चाहिए होती है तो vitamin c कौन से खनीज की absorption absorption करवाता है वो करवाता है भाई iron की लोहे की absorption करवाता है अंसर इसमें क्या बनेगा आपका येस सी ऑप्शन बनेगा जी करेक्ट अंसर बाकी जो हमारे मिनरल्स हैं वो कहां कहां पर चाहिए वो मैं आपको बता देता हूं यह तो लोहे का कॉंसेप्ट हो गया और हमारे ब्लड के लिए ब्लड के लिए हीमो पॉइसिस के लिए आरविसी फॉर्मेशन के लिए आपको आयरन चाहिए यह सबको बता है आइयोडीन किसके लिए चाहिए जो हमारा थायरट ग्लैंड हमारी अब्टू गरंथी हिंदी में कहते हैं थायरट ग्लैंड की प्रॉपर तरीखी से फंक्शनिंग के ल क्लीर कर दूसरा है काैल्षियम के लिए सब को पता है बॉन्स के लिए चाहिए मसल कंट्रेक्शन के लिए मास पेशों का संकूचन के लिए बी चाहिए होता है क्या that is कैलस्यम mtl muscle जो पंप करते है इस तरीगे से मसल contraction में आपकी दो चीजें और चाहिए होती है sodium और potassium भी चाहिए ओता है यह वह आपको ध्यां रखना एंठीक है फिर आगया phosphate आपका सिल्फ और सिल्फ बोन्स के लिए हडियों के लिए मुटा यह खी करते हैं क्लिर हो गए आपको तो आंसर इसमें सी ऑप्षन बनेगा आईरन इस दा करेक्ट अंसर आईरन लोहा क्लियर यह आज़िए देखो फूर्ट सोर्ट यह कि वाइटमिन सी के जितनी भी खटी चीज़े होती है वैसे वह होती है और हमारा फंक्शन क्या होता है हमारा vitamin C का immunity बढ़ाती है metabolism बढ़ाती है nerve conduction बहुत ज़्यादा अच्छे से होती है और skin को भी regulate करती है ascorbic acid इसको कहा जाता है so these जार्दा जो आपके vitamin C के source है citrus fruits क्या देते हैं हम इसको citrus fruits से यह हमें मिलता है अगर हम vitamin C की हमारी body में कमी हो जाए तो हमें क्या हो जा सकता है कौन सा रोग scurvy scurvy में क्या होता है जो gums होते है मसूडे gums मसूडे उसमें से blood निकलने लग जाता है bleeding होने लग जाती है तो यह आपको याद रखना है clear हो गया आप लोगों को yes चलिए जी अगला answer बताईए ध्यान से कोशन लंबा सोच के मत छोड़ देना ध्यान से पढ़ना answer निकाल लोगे आप लो हाँ बहुत बढ़िया ठीक है और काफी बच्चे मेरे को यहाँ पर बोल रहे है कि हमारी current affair की class कब होने वाली है जो best current affair thousand current affair की जो class है Monday को Monday को 9 बज़े class होगी 9 a.m. class होगी इसको जो है मैंने already event बना के रखा हुआ है उसको set reminder पे click कर देना नहीं तो Monday को 9 बज़े आप देख लेना आपको अपने आप पता लग जाएगा चलिए जी अगला बताईए फटा फट शाबाश हमें किसी से मतलब नहीं है मैंने हमेशा आपको एक बात बताई है कोशन पढ़ते रहो बाकी अंसर देते रहेंगे एक चीज ध्यान रखना आपको यहां पे बहुत distract करने के लिए लोग आएंगे कि हान मत पढ़ तिरको सब आता है तिरको नहीं आता इस तरीके से ठीक है कोई जाता है जाने दो कोई आता है आने दो बस अपना ध्यान रखो अपनी पढ़ाई के उपर एक्जाम में जब देखेंगे न यह सी चीजे देखने को मिलेंगे तो आप मुझे याद करते हो तब याद होता है यहां यार पढ़ लेते विपंसर से पढ़ लेते चलिए अगला कोशन देखेंजी क्या गयता है साउथ वेस्ट मॉनसून के लिए आपको जो है इन में से पिक करनी है चीज क्या important है इसमें से, इसमें से क्या important है, ये आपको बदाना है, इसमें से जो सही चीज है, वो कौन सी चीज है, इसमें से, पहली बात तो southwest monsoon जून को सेबंबर में आती है, ये आपका point बिल्कुल सही है, ये ही आपका monsoon का season है, ये ही आपका monsoon का season है, paper में ये भी आता है कि हमारे देश में सबसे रेनफॉल जो करता है वह साउधवेस्ट मौंसून करते हैं चोड़ वह मैं आपको आगे बताऊंगा मौंसून जो है मौंसून हमारी सीजनल सीजनल विंड्स है यह मौसमी है यह ध्यार रखना सीजनल सीजनल बारिश होती है मौंसून क्योंकि तभी सारा साल बहती है वह अलग बात सारा साल बारिश होती है ठीक है लेकिन सीजनल एक सीजन में आएंगी मौनसुन यह बाद में बात करेंगे साउथ वेस्ट मौनसुन का आगे concept क्या है वह आगे बताऊंगा पहला पॉइंट आपका बिल्कुल सही हो गया इस डिरेक्शन इस इसकी कोई भी ब्रांच नहीं है शाका नहीं होती यह गलत है बाई इसकी दो ब्रांच चीज़ होती है वह मैं आपको दिखा देता हूं बट अंसर इसमें पहले क्या लगाएंगे वन एंट थरी बनाएंगे अंसर इसमें क्या बनेगा आपका ए ऑप्शन बनेगा राइट समझा आया हां यह ऑप्शन बनेगा जिसको नहीं दिख रहा जो कह रहा है कि मुझे नहीं दिख रहा तो गाइस पदा क्या गरो अपने कोमेंट्स बंद करो और इस क्लास को इस मोड पर ले आओ ऐसे ले आओ ठीक है मेरी क्लास यहां पर मैं भी देखता रहता हूं कि कैसे सब्सक्राइब और खौणाता है चल रही है मेरे को बहुत ईजिली दिख रहा है अपनी लाइट वग्वाड बढ़ा लू ठीक है तोड़ा सा बढ़ा लो इसको जो बी आपकी लाइट होंती है प्रपर अच्छे से दिखता है यह फोन को ऐसे रखो ठीक है मेरी बात सुनो आपको कमेंट कमूट करने की जुरूरत भी नहीं होती ध्यान रखना है बाकि आपकी मर्जी है प्रेवन भी बन गया अब मैं आपको दिखाता हूं कैसे अग्यिका मैं थोड़ा सा कि मैं मेप भनाऊंगा हम साउथ इंडिया बनाएंगे यह वे शाल साउथ इंडिया में जिलिए यहां से यहां से आपका हीerd होती है rainfall और मतलब जो winds है वो उठती है और वो इधर आती है इस तरीके से clear यह direction होती है और वो direction होती है आपकी southwest monsoon की clear southwest अब क्या होता है यहाँ पर जैसी आते ना यहाँ पर इनकी दो branches बन जाते हैं एक तो यहाँ पर ऐसे that is called आपकी Arabian Sea की branch यहाँ पर ठीक है अरब सागर की branch और एक बन जाती है यहाँ पर डैड़ is called bay of Bengal branch ठीक है जो question था इसकी कोई branch नहीं होती यह दो branches होते हैं यह होती अरब सागर वाली branch और यह होती है बेयो बेंगॉल वाली branch फिर दूसरा point यह था कि सबसे जादा rainfall यह करते हैं बिलकुल सबसे जादा rainfall करते हैं क्योंकि यहाँ पर जो है इस वाले एरिया में जो आपको मैं यह बना रहा हूँ यह वाला पार्ण ठीक है यह वाला पार्ण यह पर नायud desaf one अटक है इसे हम क्या गएते हैं इस वाले पार्ट को हम क्या क्या गहते हैं जिसको मैंने ब्लेक कर दिया भी यह होता है आपका सहाधरी क्या बोलते हैं इसको सहाधरी यह copyright का मतलब क्या है यहाँ पे जिसे आप कहते हैं western casa पशिमी गाट और यह क्या है सारे माउंटेनियस रीजन है माउंटेन वाला पाठ है यहां पर यहां से टकराती है यहां पर सारी की सारी जो नमी होते है वो छोड़ देती है बारिश कर देती है और इस बारिश को यहां पर हम क्या कहते हैं ओरोग्राफिक रेंफॉल ओरोग्र औरवघ्राफिक का मतलब क्या हो गया जहां से पर्वटों से टक्राएं जो बारिश होती है उसे आप और ओरोग्राफिक रेंफोल आप कहते हैं क्लियर और लोगों थिख्ण है यहाँ परफर हो जाएगी प्रोपर तरीके से फिर यहाँ पर आ जाता है आपका राजिस्थान वाला पार्ट यहां से अरभ साउा अरावलीत आते हैं अगर सैपोस्किरों कि यह ह्वाएं जो चलती-चलती-चलती यहां तकरा गई तो बारिश आपके राजस्तान वगारा एरिया में भी देखने को मिल जाएगी लेकिन क्या है अरावली इसकी जो हाइट है वो छोटी है जिसके कारणी बिल्कुल पैरलली होके निकल जाती है तभी क्या होता है कि वहां से नमी को ले लेती है और आगे पंजाब व गएरा के अंदर जाके ठीक है तो इस पॉइंट को जो आपका कोशन था जो सारे पॉइंट से वह यहां पर आपके अंसर दगाल बता दिये मैंने क्लियर हो गया हां क्लियर हो गया आप लोगों को यह ध्यान रखना है आपको चलिए अगला बताईए को शन चलिए अगला ब इंक्लूजन क्या होता है वित्या समावेश कि वित्या समावेश क्या होता है फाइनेशल इंक्लूजन क्या होता है कि फाइनेशन इंक्लूजन क्या होता है यह आपको बताना है वित्या समावेश को हम क्या कहते हैं वित्या समावेश इसका मतलब क्या होता है सबको सबको लियाओ पैसे मतलब पैसा बताता हूं एक मिनट the financial inclusion मतलब ही होता है जैसे कि मेरे पास हुआ हुआ लेकिन उसके साथ ही दूसरा पर्शन है एक रेडियल वाला पर्शन जो सेक्शन परेजो पाइसा जो अपना पैसा प्रपरत प्रस सह ब्रोपर हो पाईगा जिससे क्या होगा कि सारा पैसा प्रोपर त्रीके से हो पाएगा पहली बात दूसरा यह है कि वह दूसरा बैंक के साथ अटेच हो जाएगा और उसको एक सेक्यूरिटी मिलेगी कि हां भाई मैं बैंक के साथ अटेच हो और सारे पैसे जो अपनी सेविंग वह रहा वो कर सकता है यह सारा प्रोसेस आता है आपका फाइनेशन इंक्लूजन झा तो यहां पर देखते हैं कि क्या है पॉइंट से यह ग्रेटर कंजूमर्ड परटेक्शन फॉर दा निवी इनकूड़ेड़ कस्टमर हैं यह बिल्कुल सही है जी आपका यह पॉइंट सही है कि हां प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना जो भी आपके नए मिल रहे हैं उनको financial literacy जाने की वित्या सक्षरता देना ये भी आपका बिल्कुल सही है तो मतलब तीनों के तीनों पॉइंट सही है तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका डी के अर्बे के हैड़कॉर्टर इनना मुंबई आर्बे कब बना था एक अपरल दो 1935 को बना था किसकी कमिशन की रिकोमेंडेशन से हिल्टन यंग कमिशन की रिकोमेंडेशन से जो आपका 1926 में बना था तो इस कोशन का अंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर डी ऑप्शन तो यहां पर देखेजी फाइनेशन इंक्लूजन का क्या है इंफ्रस्रक्टर बिल्डब करना लोगों को एकसेस देना कि भाई आप आओ यहां पर पैसे यूज़ेज ज्यादा से ज्यादा जो भी चीज़ें हैं बैंकों की च इस सोसाइटे का एक पार्ट है तो यह सारी चीज़ें जो है आपकी किस में आती है फाइनेशन इंक्लूजन में आती हैं तो इस वेरी इंपॉर्टन पार्ट क्लियर याद रखें ध्यान रखना है दिखो क्या होता है कि कभी भी ऐसा नहीं होता कि जो हम सीधा कोशन कर रहे हैं क्योंकि जब पेपर में नेक्स टाइम यहां से कोशन आएगा ना तो यह थोड़ा कि यहीं डालेंगे आसपास चीजों का कोशन डालेंगे ताकि आपके दिमाग को पता लगेगा कि हां भाई आप पड़ भी रहे हो या नहीं चलिए जी अगला देखिए इंटर स्टेट कांसिल इंटर स्टेट कांसिल जो है यह आप कब इस्टैब्रिश करी गई थी और इसके चेए पर्सन कौन होते हैं देखें जी इंटर स्टेट कांसिल जो है आर्टिकल two sixty three में दी गई है पर्मनेंट बॉड़ी है यह स्थाई ए यह ध्यान रखना है और interstate council जो है सरकारिय कमिशन की recommendation थे सरकारिय कमिशन आपको मैंने बताया था कि क्या था सरकारिय कमिशन 1983 में आया था जो center और state के relationship के लिए हमें बात करता है कि center और state का relationship कैसे होना चाहिए तो यहां पे जो है आपका interstate council center of state के लिए इन्होंने बनाया था interstate council और इसके chairperson हमेशा कौन होते हैं प्राइम निस्टर आफ इंडिया प्राइम निस्टर आफ इंडिया इस बी option बनेगा right answer 263 आर्टिकल में दिया गया है यह वाला part clear तो यहां पे देखे जी परधानमंत्री मोदी हैं interstate council की meeting थी यह चीक है 2016 की पिच्चर है बट अद्रवाइस आपको पता आना चाहिए नेक्स्ट बदाइए ध्यान से समझना है अच्छे से अंसर लगाना है क्या बनेगा कोशन है इन में से सबसे ज़्यादा जो energy है maximum energy अधिक्तम उर्जा इन में से कौन उत्पन कर सकता है maximum energy की बात आ रही है और मैंने आपको चलो बताया भी था बट देखते हैं storm तूफान हो सकता है यह जितनी भी समूद्र की लहरे होते हैं सबको मिला के हो सकता है nuclear bomb यह भी हो सकता है hydrogen bomb यह भी हो सकता है लेकिन सबसे ज्यादा strong बोला है इनोंने सारी strong है लेकिन सबसे इन में से कौन सा है hydrogen bomb क्यों strong है hydrogen bomb क्यों strong है वह मैं आपको बता देता हूं अंसर इसमें बनेगा पहली बात तो storm आपकी ठीक है वेव होगी nuclear bomb जिसे आप कहते हैं atom bomb आपको याद है मैंने आपको बताया था पिश्डी क्लास में भी जो परमानुबम होता है दो फेके गए थे कब 6 अगस्त को और एक फेका गया था 9 अगस्त को दोनों 1945 में फेके गए थे कहां पे 6 अगस्त को फेका गया था हिरोशीमा में और 9 को फे दोनों bomb क्या हैं दोनों bomb टूटे ठीक है और uncontrolled fusion की इन्होंने जाने के आपका विखंडन किया ना भी क्या विखंडन और वो भी uncontrolled वाला जिसको हम रोकी नहीं पाए अन्न कंट्रोल nuclear fusion इन्होंने करे नीकलर फीजन ठीक है विखंडन इसके अंदर क्या होता है कि इसके न्यूटरन अब भी हवा में घूम रहे हैं तो वहां पर अभी भी बच्चों हैं बच्चे टेड़े मेड़े पैदा होते हैं DNA में डिफ्रेंस हैं उनके क्योंकि उनकी बॉड़ी के जीन्स में चला गया है जीन्स में चेंज जाना तो ऑफिसली बात है इफेक्ट देखने क अब क्या होता है यहापका फिजन होता है लेगन यह वाला होता है आपका फ्यूज टिसे आप कहते हैं नपेख Exodus Sun Lion कहा जाता है और फ्यूज जो हैं इसलिए लिए पूर रहे हैं इसमें पहरो निकालेगा सन की बात करते हैं सन सन इसे स्टार स्टार्स क्या होते हैं स्टार्स के अंदर स्टार्स अपनी लाइट करते हैं वह लाइट क्यों करते हैं क्योंकि एनरजी है उसके अंदर वह एनरजी किस फॉर्म में आती है न्यूकलर फ्यूजन की फॉर्म में सनलेयन की फॉर hydrogen है hydrogen hydrogen मिलते बंते जाते मिलते जाते है और हिलियम बना लेता है सब्सक्राइब सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करें तर निकिल साथ Juneagen वो एक तरह का hydrogen bomb है वह एक तरह का hydrogen whaleu की yepdesva ङur है एनर्जी की डियक्षिन जो आ रही है वो फ्यूजन वाली आ रही है सनलेयन वाली आ रही है तो डैट्स वाइट इस डेंजरस अंसर इस डी ऑप्शन हाइड्रोजन बॉम इस प्रॉपर ठीक है वैसे आपको इतना ज्यादा पढ़ने की जुरूरत नहीं है कि क्या क्या है ये इसका अंसर क्या बनेगा sugac के पढ़ना है मने ठीक है और अरंघ पर हमारा योगग लिंबो कम्मेटी का एक जो क्मेंटी सिक्किम के अंदर है पहली बात हो सिक्कें के अंदर है क्मनेटी लिंबो कम्मेटी इसके अंदर एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है यह म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जो है वह कौन सा बजाते हैं वहां पर ठीक है म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जो है वह कौन सा बजाते हैं कौन सी कॉम्मूनिटी लिंबो कॉम्मूनिटी पता यह कौन सा यह आपका जो है इंस् सिक्र लिए अगर मैं बात करता हूँ पहले तो पहले हमारे इंडिया की और्गेनिक स्टेट है पहली और्गेनिक स्टेट है ये ठीक है और दूसरी बात करते हैं सिक्चिम जो है उपन टिक्शन जाने कि खुले में शॉच ना तरने वाला पहला राज्या बना था और नौर्थ एस्ट की ऊपर एक को अच्छा सिक्किम को हमने इंडिया का पार्ड कब बनाया था 1975 में 1975 में कौनसी अमेंडमेंट हुई थी पहले 35 अमेंडमेंट हुई थी तो हमने associate स्टेट का स्टेटस दिया था कि हां मारा एक राज्यल लगता है फुल स्टेट नहीं बोला था पैंतिसवे के बाद साथ के साथ ही 36 अमेंडमेंट होई तो हमने इसको कम्प्लीट स्टेट का जो स्टेटस है वो 36 अमेंडमेंट 1975 में दिया था दूसरी बात यहां पर यह है कि नौर्थ-east-i की उपर एक कुर्शन और बहुत-बहुत पूछा जाता है हॉरे बिल फेस्टीबल होर्नमिल फेस्टीबल जो है वो कहां का फेस्टीबल है यह नागालेंट का नागलेंड का और नागलेंड की ऊपर और पूछा जाता है बहुत ज्यादा पूछते हैं क्या कि नागलेंड की अंदर ओफिशील ईमकिर कौनसी है इंगलिश इंगलिश इजग की तो फिश्요 इंपॉर्डंट है दिमाग खोल के ध्यान से ध्यान से समझ के करना है गोशन बायोजिकल इंटरप्रेटर ऑफ जैनेटिक कोड इन में से कौन सा है जैनेटिक कोड का इंटरप्रेटर इसमें से कौन सा है बताईए जी फटफट बताना है क्या इसका अंसर बनेगा जैनेटिक क तोड़ का जो है इंटर्प्रेटर इसमें कौन सा है जिसमें क्या होता है कि जितने भी आपकी hopes your information होती है जितनी भी आपकी सूचणा है जेनेडिक इनलबर इन्फोर्मेशन है यह किसमें यह आ रही है कि इसमें जो interpreter है वो कौन सा है ज्यां से समना है interpreter GENETIC CODE का क्या है दिखें दो process होते है DNA होता है पहले DNA से हमारी body में क्या बनता है RNA RNA से हमारी body में बनता है protein clear और दिखें DNA से RNA बनने के process को आप क्या कहते है transcription transcription कहा जाता है और RNA से protein बनने के process को translation कहा जाता है सब को पता है यह चीज़ ठीक है तो अब यहां पे जो है interpreter इन में से कौन सा है दीखे पहला है transfer RNA बिलकुल यह genetic information जो है transfer करता है और दूसरा है अपका messenger RNA यह message पहुंचाता है ribosome तो RNA की ही बने होते हैं ठीक है तो इसका मतलब क्या हो गया यह ही genetic interpreter है genetic code के clear all of the above is the correct answer yes DNA RNA protein ribosome यह सब कुछ क्या है आपका genetic code का biological interpreter है बिल्कुल जी बिल्कुल अंसर इसमें D option बनेगा yes D option is the correct answer D option यह बताइए यह अभी मैंने आपको explanation में बताया था देखो मैंने आपको बताया था कि explanation से कैसे question निकाल लेते हैं वह ऐसी निकाल लेते हैं जैसे इन्होंने निकाल लिया अभी रामसर convention कहां पर होती है मैंने starting में आपको question करवाय था world wetland day दो फरबरी और उस explanation में मैंने आपको क्या समझाया था रामसर convention के बारे में बताया था 71 में हुई 75 में लगू हुई 41 wetlands हमारे इंडिया में है और दो अभी एंटर करीगी है लोनार लेक महराष्ट्रा के अंदर सुर्ष सरोबर लेक जो है आपकी आगरा के अंदर ठीक है तो यह आपका रामसर convention है तो इसमें क्या बनाएंगे हम answer is c option इरान इजदा करेक्ट अंसर क्लियर हो गया ठीक है जी इरान इजदा करेक्ट अंसर क्लियर जी सबको हाँ यह आपको ध्यान रखना है अंसर इसमें c option बनेगा चलिए अगला कोशन बताइए ध्यान से समझ के कोशन करना है दिमाग खोलने व ठीक है जबरदस्त कोर्स है तो यह देखिए क्या है तब इतना बच्चे प्यार करते हैं उस को क्योंकि बहुत बच्चों की सेलेक्शन होने वाले है उस कूर से इन in case rb wants to make it more expensive for the banks to borrow money it क्या करेगा ध्यान से समना है rb चाहता क्या है rb क्या चाहता है कि जो banks हैं अगर bank यह पैसा कहां से लेगा rb से लेगा लेगिन rb क्या है कि जब bank हमारे से पैसा ले उसको महंगा पैसा मिले मतलब महंगा पैसा का मतलब उसके उपर interest ज्यादा लगे उसके उपर interest ज्यादा लगे तो भाई वो पूछ रहा है कि इसमें interest ज्यादा लग रहा है तो वो कौन सी चीज़ follow करेगा इसका मतलब जब interest rate high कर रहा है ध्यान से समझो जब हम daily glasses में map को बताता हूँ interest rate high कर रहा है तो इसका मतलब क्या हो गया कि वो कौन सी policy follow कर रहा है dear money policy कौन सी policy dear money policy और यह कौन सी policy कर रहा है यह high rate वाली high rate इसका मतलब dear money policy dear money policy का मतलब tight money policy और contractionary money policy इस words के मतलब क्या होते हैं इस words के मतलब यह है कि वो bank को पैसा महंगा देगा महंगा देगा तो bank भी आगे जनता को महंगा देगी जनता को महंगा देगी तो जनता से तो पैसा उसने बोल रहा है कि जनता से पैसा खीचना है आरबी ने वो क्यों खीचना है क्योंकि जो जनता है वो क्या कर रही है पैसे की demand जदा कर रही है वो demand इसलिए कर रही है क्योंकि वो पैसा मार्केट में लगा रही है, मार्केट में अगर लगा रही है, वो इससे क्या होगा डिमांड पैदा हो रही है, तो ultimately RB का यहाँ पर उदेशया क्या है, कि उस डिमांड को कम कर दो, उस डिमांड को कम करने का मतलग क्या है, कि मुद्र सफिती inflation को कम कर दो that's why rb क्या करती है ये वाली policies follow करती है high rate वाली policy जिसमें वो बैंकों को ज़्यादा महंगा loan देगी जब महंगा loan देगी तो कौन सी चीज में महंगा loan देगी देखो जी आपको सारे points पता होने चाहिए क्या अगर मैं तरह है कहूं मonetry policy आगर वो बैंक रेट बढ़ा रहा है नकले अगर वह रभाइट जैनल सो पॉललसी ये पॉललव कर रहा है अगर वह रैपूर रेट बढ़ा रहा है तो भी ये formula कर यह होगा process CRR क्या है कि हमें कुछ cash form में पैसा बैंक को कुछ cash form में पैसा rb के पास जमा करना है तब यह policy होगी SLR का मतलब कुछ पैसा बैंकों ने अपने पास ही रखना होता है लेकि यूज नहीं करना होता तब यह policy होगी तो इस case में जो है आपका कौन सा process आएगा कौन सा process आएगा वह increase करेगा क्या रैपो रेट इंक्रीज करेगा समझाया क्योंकि रैपो रेट का मतलब क्या होता है यह क्या होता है जिसमें bank जो है rb से पैसे ले रहा है short term के लिए कम समय के लिए अगर वही रेट बढ़ा दिया तो मतलब क्या हो गया यह policy उसने फॉलो कर दी हाई रेट की फॉलो हो गई क्लियर हो गया आप लोगं को ठीक है हाँ यह ध्यां रखना बिल्कुल जी समझा है आप लोगं को यह सारा पॉइंट ध्यां से समने है यह जुतनी में मैंने explanation दी है इसको अच्छे से समने लेना अब पेपर में पेपर में क्या कर सकता है वह यह रैपो वर्ड ना देगे वह रैपो रेट ना देके वह क्या देगा आपको bank rate बढ़ाना चाहिए bank rate भ क्लियर होगे आप लोगों को ठीक है हाँ यह आपका ध्यां रखना है तो अंसर इसमें one option बनेगा correct answer one option तो वही यह process इसको मैं बहुत डिसकस नहीं करूंगा और डिसकस कर चुका हूँ यह वाला ध्यान से समझे इस question को और अंसर देने की कोशिश कीजिए ध्यान से समझना है question को और अंसर देने की कोशिश कीजिए जो foreign collaboration है अगर हम इंडिया के अंदर करते हैं तो वह कौन सी collaboration करी जाती है इन में से foreign collaboration अगर करते हो ध्यान से question को पढ़ना है ध्यान से ठीक है question देखके नहीं बागना कि यह क्या question बूछ लाए पेपर में भागोगे नहीं पेपर में तो करना ही पड़ेगा आपको ध्यान से समझना है अगर आप foreign collaboration कर रहे हो ठीक है उसमें हम कौन सी चीज को यूज करते हैं दिखें जी foreign collaboration का मतलब क्या होगा ट्रिपल पी का concept होता है यह ट्रिपल पी का मतलब पॉब्लिक प्राइवेट पार्टरशिप चाहे आपके गर्मेंट आप प्राइवेट परसन हो सकते हैं बाहर वाली जो country है वो आपकी प्राइवेट में आ सकती है तो इसमें क्या हो गया कि जिसमें आ कंपनी और भारतिया उपकर्मों के बीच में संजुक्त अगर एग्रिमेंट हो रहा है तो इस इस कॉल्ड फॉरन क्लाबरेशन क्लियर होगे आप लोगों को यह अंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट अंसर क्लियर जी जी बिल्कुल सी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट अंसर मैं आपको एक चीज़ बता दूं ठीक है आने लग गए हैं कॉमेंट्स आने लग गए हैं आपको भटकाने वाले मत ध्यान देना मत ध्यान देना मत ध्यान देना जब मेरी एनरजी हाई है तो आपकी इनरजी भी हाई होने चाहिए सिरफ लेक्टर में ठीक है आपको डिस्ट्रक्ट करने के लिए आएंगे अभी कमेंट आने स्टार्ट हो गए हैं क्योंकि आते हैं कि तुम्हारी सेलेक्षिन कैसे हो सकती है ठीक है तो यही आपकी फॉरंड कलाबरेशन जो हम बात करते हैं डोकुमेंट मतलब यह मतलब अंदर वाल बताईए जी बैक्टीरियल डिजीज इसमें से कौन सी है इन में से बैक्टीरियल डिजीज इन में से कौन सी है बताईए जी फटाफट बताईए बेक्टीरियल डिजीज इन में से कौन सी है जिवानु रोग इन में से कौन सा है ध्याद से जमना है 깔ूंजा जिसे आप फ्लु कहते हैं यह वाईरल है ठीक है वाईरस होता है यह मंस यह मंस क्या होता है यहां पर पेरोटीट ग्रन्थी उसकी इंफ्लामेशन होती है पेरोटीट ग्लाइन यह भी क्या है वायरल डिजीज है ठीक है यह तो आपका अंसर गलत हो गए मतलब यह बैक्तिरियल नहीं है !! så m tough यह स्मॉलपोँच यह वयॵड से पहली बिमारी थी जो वर्ड से ए्रेडिकेट करी गए ठी और यह एडवर्ड जीनर ने वेक्सिन दोन्नी थी आडवर्ड जीनर यह भी आपका जो है वाइरस से होती हैं स्मॉल पॉकस होती है और चिकन पॉकस बिजकर आपको होता है यह भी आपका गंडगा पोर्लियो पोरियो जोन शॉग क्या गूंघ यही है ole use फोगी जिसे आप weapon देते हैं यह भी आपका वाइरल डिजीज है तो इसमें सारी ही वाइरल हैं तो इसमें से D option क्या बन गया राइट अंसर बनेगा इन में से कोई भी ऐसी नहीं है जो आपकी bacterial disease है ठीक है अंसर इसमें D option बनेगा सारी की सारी जो है आपकी यह क्या है viral disease है यह आपका जो ब्रेइन होता है ब्रेंड की इंफ्लामेशन हो जाती है निमोनिया टीबी कॉल्रा डिसाइंटरी यह सारी क्या है आपकी बैक्तीरिया से होने वाली डिजीज हैं कलियर याद रखिए चलिए यह बड़ा इंपॉड़न कोशन है यह बड़ा इंपॉर्डटन थी याद है आपको यह मैंने आपको कोशन करवाया था चंद्रगुप्त मोर्या जो है वो बद्र बाहू के साथ साथ इंडिया के अंदर चले गए थे क्योंकि नॉर्थ इंडिया के अंदर जो है आपकी बाड़ वगार आगी थी और वहां पे रहने के लिए चीज़े ठीक न के आफरी इनकी अखरी सांस लिथी इनुने चंद्रगुप्त मोर्या ने चंद्रगुप्त मोर्या जो है चंद्रकपटरी लिए लवह को पर इनिन के अंदर जो है एक मूरत भी है बाहू बली कि यह बनेगा आंसर इसमें सी ऑप्श्ण बनेगा और करेक्ट जो आपकी काली करांती थी काली करांती थी जो ब्लैक रेवलुशन था वो इन में से किस चीज के लिए था फटफट बताना है आपको ब्लैक रेवलुशन किस के लिए था एरिया ऑफ ब्लैक रेवलुशन इन में से कौन सा था डैडिस फॉर दा पेट्रोलियम परड़क्शन ओविसली बात है इसमें रंग काला किसका है आपका पैटॉलियम काई कॉड़न के अगर मैं बात करता हूं कपास की यह आपका सिल्वर फाइबर इस सिल्बर फाइबर ठीक है और अभी आज मैं अग्रिकल्चर के लेक्टर रिकॉर्ड करके हूं हमारे पेड कोर्स के अंदर जोग्रफी के उसके अंदर भी यह कोशन में ने करवा था फिश रेवलूशन फिश रेवलूशन जो है वो ब्लू रेवलूशन है निली करांटी ब्लू रेवलूशन ओयल सीट्स के लिए क्या था येलो पीली करंगती ठीक है तो अंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका डी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर पेट्रोलियम प्रडक्ट्स तो भाई यह सारे सारे के सारे रेवलूशन है याद करने है देखे ब्लू मैं आपक के लिए है हनी के लिए है होटी कल्चर बागवानी के लिए है लेकिन इसके साथ ही आपको आता है गोल्डन फाइबर वैरी वैरी इंपॉर्टन गोल्डन फाइबर आता है जूट प्रडक्शन के लिए और जूट हमारे देश में सबसी आदा कहां पर मिलता है वेस्ट यह वगेरा के लिए क्लिया rainbow evergreen revolution पूरी की पूरी एग्री कल्चर के अंदर development करवाना रेड रेवलुशन टोमैटो और मीट के लिए round revolution पोटैटो के लिए silver revolution एग और पोल्टी परड़क्शन के लिए silver fiber जो पेपर अभी कोशन में आपको बताया था cotton production के लिए white revolution milk production के लिए white revolution को हम किस और के साथ जानते हैं operation flood के साथ operation flood के साथ who is the father of operation flood doctor Varghese Curian Varghese Curian कहते हैं ठीक है yellow revolution coil seed production के लिए तो these are very important facts clear याद रखना यह बिल्कुल चलिए नेक्स देखते हैं क्या कहते हैं तो अगला कोशन देखेजी ध्यान से समझना है मैंने आपको बताया कि कोशन देखके मत भागना पकड़ना है कि मेरे को कैसे नहीं आ रहे हैं ठीक है ध्यान से समझ के करना है टिक करने की कोशिश करना option देखके यहां पर कैसे अंसर बनेगा इसका जी बिलकुल शाबाश ऐसी बस पूरा जोर शोर से पढ़ना है हमने कोशन है और गैनिक फार्मिंग के गश्टक के ऊपर और गैनिक फार्मिंग मैंने आपको भी बताया था कि हमारी पहली जो थी डिए ड़ाड वज सिक्किम और एकनिक स्टेट में और ओर्गैनिक फार्मिंग क्या होता कि अप खाद की चीजे यूज करते हो फर्टिलाइजर वगरा नहीं यूज करते हैं नैच्रल चीजे यूज करते हो डीकंपोजर यूज करते हो और मैंबनाते हो तभी जो सब् घरों में थोड़ा सा बागवान नहीं कर लिए वहीं पर अपने सब्सक्राइब लगा दिया आपने अच्छे तरीके से आपने और गैनिक फार्मिंग कर लिए आपने घरमी बना लिए एक बागसा तो उसमें आप कर रहे हैं ठीक है लेकिन आप बेचने के लिए बहुत कम है अब इंडिया में लेकिन जागरुकता आएगी अभी दिरे दिरे क्लियर ध्यान रखना तो यहां पर कोशन क्या कहा रहा जी और गैनिक फार्मिंग के लिए पहली बात तो हम इसके अंदर कोई फर्टिलाइजर वगरा यूज नहीं करते कोई भी चीज यूज नहीं करते हम हम सिर्फ हर्भी साइड वगरा को यूज करते हैं जो कीट नाशक वगरा होते हैं उनको यूज करते हैं जो आपकी मैनियोर होती है खाद होती है वो यूज कर जाती है यह तो पॉइंट गलत हो गया ठीक है और दूसरा है दीकंपोजिंग एंड फैलूइं लगातार यह द्याय था पैस्टीसाइड यूज करके हमिस करते हैं यह भी पॉइंट छहीं है और यहां पर चीज दियां रखना यह दियां रखना कि हम इस चीज के उपर फोकस नहीं करते जाधा यह दूसरा और तीसरा पॉइंट सही है यह पर हैक्टिएर यह ज़रोरी नहीं है कि वह productivity पर हेक्टेर जादा होने लग जाएगी यह आपका कुछ लेना देना नहीं है clear हो गया तो बी और सी बनेगा बी और सी बनेगा इसका मतलब इसमें अंसर क्या बनने वाला है सी ऑप्शन बनेगा सी ऑप्शन यह अगें मैं आपको बता दूँ यही सेम कोशन मैंने आज रिकॉर्ड किया है आप मारे पेड़ ग्रूप के लिए अग्रिकल्चर के टॉपिक में वो कल अप्लोड होंगे उनके लेक्चर बट यहां पर ध्यां रखना है तो यह दूसरा और करना है भागना नहीं है और बस अंसर देखे टिक करके भागना नहीं है चीजों को समय ना है मैंने बोला स्वाइल की बड़ेगी प्रक्टिविटी के ऊपर थोड़ा सा डाउट है ठीक है तो यह दूसरा और तीसरा ऑप्शन बनेगा सही अंसर चलिए अगला बताईए यह इस पिशली कोशन में भी हमने किया था जो हमने पिशली मैरतन ली ती उसमें भी सिख़न में ने में आपको बताया था पुज के अंदर आगर मॉस्कडों को समय आना है तो कौन सी फिश को आप कंट्रोल करते हैं बताइए जी हाँ बिल्कुल 10,000 mcq कोर्स के अंदर मैंने कंप्लीट किया है उसको है तो यहां पर मॉस्किजद को आपने क세요 का है तो कौन सी फिश को आप बैजंगे डैने 1997, ट ये बनेगा गैंबूजिया फिश येस येस इसमें डी ऑप्शन बनेगा अंसर इस गैंबूजिया फिश इसको कहते हैं मॉस्किटो फिश क्लियर यह मेल वाली है और यह फिमेल मचली है गैंबूजिया फिश मस्किटों को कंट्रोल करती है नेक्स बदाए कुछ मखन कोश्चन भ नेपोलियन ओफ इंडिया जो टाइटल है यह किसको मिला था नेपोलियन ओफ इंडिया नेपोलियन जो है फ्रेंच रेवुलूरिशन के साथ लिंक करता है जी फ्रेंच पर्सन है ठीक है और नेपोलियन इस दा चाइल्ड आफ फ्रेंच रेवुलूरिशन भी कहते हैं नेपो को समुद्र गुप्त को हम और क्या कहते हैं कवी राज कवी राज भी बोला याता है ठीक है और इनकी एक इंस्क्रिप्शन है अभी लेख है कौन सा प्रियाग प्रशस्ती प्रियाग प्रशस्ती इंस्क्रिप्शन अभी लेख ठीक है प्रियाग प्रशस्ती इंस्क्रिप्श है इसकी हरी सेden की चीक है तो इसमें लिखा गया है समुदर गुप्ट के बाएं tao इसमें लिखा गया है आपका डी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर क्लिए अब चंदर गुप्त की बात करते कुमार गुप्त कौन है बिल्कुल झी सही है आप प्षिन आपने बोला है नालंदा युनिवेस्टी को इन्होंने बनवाया था घ्लिकान लेकिन लेखन परackन adventure युनिवस्टी बिहार के अंदर है एक आपकी युनिवस्टी यहां पर विक्रम शिरा विक्रम शिरा युनिवस्टी यह भी कहां पर है बिहार गें और यह दोनों जो हैं यह दोनों जो हैं आपकी किस के लिए इस कौन से धर्म के लिए थी बुदिष्ट धर्म के लिए सबतार खिल जी वह है जई यह है कमानडर इन चीफ सेनी अपती है किसका कुतुब दिन एबगक किसका गुलाम था मुहमद गोरी का फिलार मतलब उसका गुलाव आके यहां पे उसका commander-in-chief आगे उन्हें यह तहस-नहस किया था नालंदा युनिवस्टी कुमार गुप्ट के साथ लिंक करती है और विक्रम शीरा युनिवस्टी जो है पालवंश के साथ बिलोंग करती है पालवंश का कौन सा राजा धरम पाल धरम पाल के साथ लिंक करती है समझा है आप लोगों को अंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका दी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर समुद्र गुप्ट इस अ करेक्ट अंसर यह है जी दर नेपोलियन ओफ इंडिया समुद्र गुप्थ चलिए अगला कोशन बताईए फटाफट कोशन द्यां से समना है नर्मदा रिवर जो है आपकी नर्मदा रिवर यह क्या पश्चिम की तरफ बैती है यह सब को बताजी वेस्ट की तरफ बैती है लेकिन जितनी भी बड़ी साउथ इंडिय की बड़ी बड़ी रिवर्स हैं वो इस्ट की तरफ बैती है वो क्यों बैत जैका। मैं आपको इक्ते बतानांचाऊंगा के साथ आपकी दो-ती विवर्ज के साथ और यह कहते हैं माः सभर कि यह चार रीवर्ज वेस्टन डिरेक्शन में और यह क्या बनाती है एश्टूरी जितनी भी बाकी बड़ी-बड़ी नदियां है जो पूर्वी डिरेक्शन में जाती है वो क्या बनाती है डेल्टा जैसे कृष्णा गोदावरी, माहा नदी, कावेरी ये सारे डेल्टा बनाती है अब कोशन यहां पे क्यों ऐसा होता है ये ध्यान देना है कि क्यों ऐसा होता ह कि यह होता है पहला point देखें किक्ता है टॉकुन रिफ्ट वैली कि बनाती है這個 बनाती है इस सलोप यह बनाती है मतलब से लैंड की एसे डिरेक्षण में बना इस बनाई हुई है कि वो उधर को बहती ही चली जाती है, western direction में बहती ही चली जाती है, यह point बिल्कुस सही है, पहला point, ठीक है, दूसरा है आपका, it flows between the windeas and satpuda, देखें ये question ध्यान से समझाना है, ये point ध्यान से समझे, ये no doubt कि windeas और satpuda के बीच में बहती है, but this is not the reason कि वो पश्चिम direction में चल रही है, इसन क्योंकि उसकी जो land है, क्योंकि जो उसकी land की slope है ना, वो central India में पश्चिम की तरफ जुकी हुई है, तभी वो पश्चिम की तरफ गिर जाती है, तो ये दोनों point आपके सही है, मतला ये reason है, ये reason भी सही है कि windeas और satpuda के बीच में है, कि आपकी नर्मदा river बैती है, but this is not the reason कि हाँ, वो आपकी western direction में जा रही है, ये point सही ऐसे है कि windeas और satpuda के बीच में चल रही है, but this is not the reason कि हाँ, विंदेas और satpuda के बीच में चल रही है, तभी वो पश्चिम direction में गिर रही है, ये reason नहीं बनेगा, इसका answer बनेगा आपका 1 and 3, 1 and 3 बनेगा इसका ध्यान से समना है question को, गलती मत करना, so answer इसमें क्या बनेगा, आपका 1 and 3 is the correct answer, नहीं, C बनेगा, घ्यान से समझो इस question को, वो बहती जरूर आपकी windeas और satpuda के बीच में है, बट इसका मतलब ये थोड़ा है कि हाँ, वो western direction में इसलिए पर चलेगी, ऐसा कुछ भी नहीं है, अगर मैं कहू अगर मैं कहूं, जो दामोदर रिवर है, कोसी रिवर है, वो एक डिरेक्शन में चल रही होगी, लेकिन क्या होता है, उसका river course change हो जाता है, तभी हम कोसी रिवर को क्या कह देते हैं, कि the, that is the sort of Bihar and दामोदर को the sort of Bengal, वो क्यों कहते हैं, क्योंकि river course change होता है, ठीक है, इसी लिए, लेकिन ये तो नहीं कहेंगे न, कि हाँ, वो उदर की डिरेक्शन में जाती है, वो उस मंत में जाती है, ऐसा थोड़ा point बोलेंगे, river course change हो रहा है, वो अलग सीन है, बट यही point आपका नरमदा के लिए है, कि विंद्याज और सत्थपुड़ा के बीच में चलती है, बट यह reason नहीं है, इसका कि वो western direction में चलेगी, clear हो गया, तो गडबड मत करना paper में, यह ध्याँ रखनी है आपको, गडबड मत करना paper में, clear हो गया, तो ध्याँ रखिए जी, answer इसमें C option बनेगा, correct answer, next बदाईए जी एकला question, यह इतना simple question है न, लेकिन आपको इतनी सारी इस जो है, यह publish कौन करता है, IUCN, यह उल्टा लिखा हुआ है, this is called IUCN, International Union for Conservation of Nature and Natural Resources, clear, तो यह जो है, आपको red data book यह publish करती है, इस list के अंदर हम क्या चीज़ों डालते हैं, इस list के अंदर हम क्या चीज़ों करते हैं, कौन सी vulnerable species है, कौन सी endangered है, कौन सी endangered है, vulnerable है, threatened है, कौन सी खतम plant and animals के बारे में बताया जाता है, कि जिनको खतरा है, बस, वो चीज़ों के बारे में बात करते हैं, ना ही हम बात करते हैं, ना ही किसी area के अंदर पर जाती है, वो नहीं हम बात करते हैं, ना ही हम यह बात करते हैं, ना ही हम यह बात करते हैं, हम बात करते हैं, सिरफ और बात करे जाती है clear होगे चाहिए आप लोगे को यास झाह अरदयार रखना किसकी खत्रें वाले जो छाarta हो सकते हैं उनकी बात करते हैं और किसी की बात नहीं करते है कि कि नक्स बदाइए الا क्योंट यह कर अबाह सकते हो और बहुत सिंपल कोश्टिम भी लगा सकते एक trophy ऐसी है, जो उस खेल के साथ संबंदित नहीं है, बाकी तीन trophy जो है उस खेल के साथ संबंदित हैं, तो बठाए जी इसमें से कौन से trophy जो है कौन कौन से cup के साथ है, दूरंट cup की बात करते हैं, ये किस के लिए है वाई आपका, बताए है Yes, football के लिए, रंगस्वामी कप icking सवामी ऊप्षिंद में आप मार successor पैंट को क्यों हुमिद्ट के लिए कोर्म स्वामी डाट कि चंप्येंशिप क्लिया चले है ऑज आप भी कहेंग्गि सर आप क्यों हमें मारनी के तरफ चले गोई है कि हम Kathy आपको नहीं है कि ऐसे से कोशन डालके लेगन आपके concept अगर देखो अगर आप मेरे से ना डेली पढ़ रहे हो ना तो आपको यह बिल्कुल भी बच्चे जैसे कोशन लगेंगे बच्चे जैसे क्यों क्यों क्योंकि explanation अगर आप ढंक से सुन रहे हो चलिए जी बताइए इसका अंसर क्या बनेगा फटावड बताइए दिसंबर और जनवरी के अंदर उत्तर भारत में उत्तर भारत में ठंड ज्यादा हो जाती है वो क्यों हो जाती है रीजन क्या है मैंने आपको बताया था उत्तर भारत में रीजन यह होता है क्योंकि एक तो वेस्टन डिस्टर्बेंसिस आती है पश्मी जो होती है घटाएं वगरा आती है ठीक है जिसके कारण जो है आपके वहां पर क्या हो जाता है ठंड पड़ जाती है क्लियर होगे क्या बनता है कि वहां पर जो है आपका नो डौट की Continental type of climate देखने को आपको मिल जाता है ठीक है और वहां पर नॉर्थ इंडिया में आपका होता है high pressure, high pressure और low temperature भी देखने को मिलता है देखो, temperature अगर कम होगा तो ही तो ठंड होगी, ठीक है, सिधा सा ऐसे भी concept समय सकते हो, लेकिन ठंड कम क्यों हो रही है, क्योंकि pressure वहाँ पे high है, clear, तो इस चीजों का effect पड़ता है आपके वहाँ पे तो यहाँ पे देखते हैं, पॉइंट क्या बनते हैं, पहला पॉइंट देखें जी क्या कहता है, पहला पॉइंट देखें जी क्या कहता है, पहला पॉइंट कहता है, these areas are far away from the moderating influence of the sea experience continental climate, बिल्कुल जी सही पॉइंट है, यहाँ से sea तो है समुद्र तो ही नहीं, जो समुद्र है जो सी वाला पार्ट है, वो महाराष्टा, गुजरात वाले इलाकों में है, तभी वहाँ पे गर्मी सर्दी एक बराबर सी रहती है, लेकिन नॉर्थ हिंडिया के अंदर सर्दी इसलिए पढ़ जाते हो कि सी का एफेक्टी नहीं पड़ता है यहाँ पे तो बिल्कुल सही पॉइंट आए, दूसरा यह है कि the cold wind coming from the sea waves कैस्पेंस हैं तुर्कमेनिस्तान cold waves आती है और नॉर्थ हिंडिया के उपर आती है, बिल्कुल western disturbances आती है पश्चमी घटाएं आती है यह पॉइंट आपका बिल्कुल सही है तीसरा है लो pressure develop ओवर नॉर्थ इंडिया गलत पॉइंट की प्रेशर तो लो नहीं होगा प्रेशर हाई होगा और temperature आपका लो होगा यह पॉइंट आपका गलत होगा तीसरा कि समझाया आप लोगं को यह सी option बनेगा करेक्ट अंसर सी ऑप्षिन बनेगा राइट अंसर भाई कोशन लंबे हैं तो आपको करना पड़ेगा मैनेज थोड़ा सा इसको ऐसे देख लो ना तो अपनी स्क्रीन के उपर लगा लाप टॉप पे लगा लो अगर आपको कोशन नहीं दिख्ञा तो फोन को टेडा रखो ऐसे ठीक है तो यह पर आते हैं तो उसको थोड़ा हम कॉंट्रैक्ट कर सकते है हैं तो कोशन लंबे हैं तो आपको पढ़ने तो पढ़ेंगी जिस तरीके से मर्जी ठीक है चलिए जी अंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर चलिए अगला बताइए फटाफट अगला बताइए जी फटाफट शाबाश यह आपके जो हैं थर्मल पावर प्लांट्स हैं कहां कहां पर कौन सा थर्मल प्लांट है यह आपको बताना है ठीक है यह आपको बताना है करनाटक के अंदर कौन सा है जी इन में से कागा कैगा यह बनेगा दूसरा ठीक है तमिल नाड़ू के अंदर जो है कुंडा कुलम य ये बनेगा 3, तो क्या बन गया, 2, 4, 1, 3, अंसर इसमें क्या बनेगा, ये वाला, 2, 4, 1, 3, 2, 4, 1, 3, बनेगा, राइट अंसर, अंसर इसमें B, ऑप्शन बनेगा, 2, 4, 1, 3 is the correct answer, ठीक है, जी बिलकुल, 2, 4, 1, 3, ठीक है, ठीक है, अंसर इसमें B, ऑप्शन बनेगा, भाइट तुम्हारी खुद की प्रॉग्लम्स है, अगर फोन तुम्हें चलाना नहीं आता, या तुम अपना डेटा खतम ही नहीं करना चाते, तो अलग बाद है, अब मैं उसमें कुछ नहीं कर सकता, चलिए अगला देखे, क्या कह देखे और सरयों को आपने क्लम में लगाना है, की क्या क्या पॉइंट बनेंगे, किस किस तरीके से बनेंगे, दीखे जी, उन्होंने क्या क्या बोला हुआ है, की कोशन क frays wanna suffering, उन्सक्रूस प्राइना की तुमें को यह नहीं मिल रहा, मेरे को यह नहीं भी है वो दुख का कारण का है आपकी desire आप चाहते हो कि मेरे को ये मिले ठीक है आपकी desire लेकिन उस दुख का निवारन भी हो सकता है मतलब उसको हम खतम भी कर सकते हैं लेकिन वो खतम कैसे करेंगे एक सही direction में चलके धरम चक्कर परिवर्तन एक middle path को अपना के एक धरम धार्म area को अपना के कि जिसे हम चलते जाएं और हमारे सारे दुख खतम हो जाएंगे तो यह लौड बुद्ध की टीचिंग से तो उसमें आपको लगाना है कि कॉलम में कौन कौन सी चीज़े लगानी है ठीक है तो बताइए तो देखें जी क्या है there is a suffering बिल्कुल there is a suffering one point और इसक को हम खतम भी कर सकते हैं यह बनेगा दूसरा ठीक है और कैसे आप उस मिडल पाथवेग को फॉलो करके धर्म चक्कर परवरतन के फॉलो को करके 1423 बनेगा राइट अंसर कहां पर आई यह यह बनेगा one option 1423 is the correct answer clear हो गया आप लोगो येस अंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा 1423 is the correct answer चलिए अगला बताईए फटाफट अगला बताना है फटाफट क्या बनेगा इनमें से कुछ एथनिक पीपल है अंडेमान निकोबार आईलेंड में रहते हैं वो इनमें से एक ऐसी रेस है जो अलग है इनसे अलग है इनसे अलग है वो कौन सी ही रेस जो है अलग है दे पाड़ेमान की बात करता हूं तो यहां पर जो रहते हैं लोग कि आपके नग्री रहते हैं निग्रो ट्राइबर रहते हैं और निग्रुचरड ड्राइबर में बहुत सारी आते हैं जैसे के ऑंग आ गया अ कि 55 जराबाफ चानावे अगे कि और अधश्यागे ओनू भड़ निकोबार में रहते हैं मॉंगलॉयडूडू। ठीक है mouvement रहते हैं और इसमें जो आते हैं वह आते हैं शौम्पमेन यह आपки ट्राइबल हैं अंडेंब हैं और निकोबार में इसमें कैप बोला है कि इस different कौन सा है अब आप खुद देख लो ओंग जरावा सेंटेलेडिस यह कहां पर अंडेमान में रहते हैं लेकिन मोंगलोईड के अंदर शौंपेंड है यह कहां पर रहते हैं निको बार के अंदर तो जरावा ऑंग सेंटेलेडिस किसका पाट होगी अंडेमान के तो शौंपें हैं मंग लॉयड और यह बाकि जो उपर वाले हैं यह क्या है आपके निग्रिटो ट्राइब सैं क्लियर होगा आप लोगं को यस हाँ अंसर इसमें क्या बनेगा आपका डी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर शॉमेंड इस आ राइट अंसर डी ऑप्शन तो भाई यह आपकी निगरिटो ट्राइब जो वहां पर रहती है कहां पर डैट इस दा अंडेमान निकोबार आइलेंड सूपर इंपोर्टन गोश्च क्योंकि इनका काम सिर्फ बोलना है वह कहते हैं कुछ तो लोग कहेंगे लोगों का काम है कहना वो आएंगे जाएंगे जब उनकी तरफ कोई ध्यान नहीं देगान अपने अप चले जाएंगे तो बस आपको यहां पर ध्यान देना है जो एक्ट्र में बच्चा पढ़ रहा है कमेंट की तरफ ध्यान मत देना कि कौन क्या बॉल रहा है कोई फंवे में में बोल रहा है अगर मंजाग कर रहा हो तो मेरे साथ ही मंजाग करना है मैं ही मजाग करूंगा त्व क्लास बहुत इंपौर्डंत जो आने वाले एक्ζाम मेन उसमें देखने को मिलेंगे यह को ध्याद रखना ज्यां से सब्जे कोशन क्या耗ता है बारी दिवाब बारी दिवाब बारी दिवाब का मतलब क्या होता है what is the meaning of Dua, Dua word का मतलब क्या होता है कि जहां पे दो rivers आके मिलती है Dua वाला जो part होता है बहुत जदा fertile उपजाओ वाला part होता है ठीक है, अब यहां पे बारी दुआ मतलब B, A मतलब क्या हो गया ब्यास, R, I मतलब रावी ब्यास और रावी दुआ आपको आपको आप कहते हैं ब्यास और रावी, तो अंसर इसमें A option बनेगा correct answer रावी और ब्यास को आप कहा जाता है ठीक है, ध्यान रखना है आपको, yes अंसर इसमें क्या बनेगा आपका A option बनेगा correct answer, yes A option is the right one आपका दो आब पार्ट नेक्स प्लास्टिक को अगर आप गरम करते हो और उस टाइम तो मैं कहूंग बने कि 10-15 साल पहले इतनी इंवार्मेंटल प्रॉब्म चलती थी ठीक है अब तो बहुत सारी है तो नहीं बन करना चाहिए और पहले बात तो स्किन के उपर लग सकता है बहुत डेंजरस है ठीक है और दूसरी बात यह है कि गैसे बहुत सारी निकलती है हामफुल गैसे निकलती है वो गैसे कौन सी निकलती है यह आपकी गैसे कौन सी निकलती है जो प्लास्टिक को जब हम गरम करते है ठीक है बहुत सारी केमिकल्स हाइड्र क्लोरिक एसिड सलफर डायकसाइड हैवी मैटल्स और सबसे ज्यादा जो बनिंग प्लास्टिक से निकल इसमें क्या बनेगा डायोक्सिन इस दा करेक्ट अंसर येस ऑप्शन बनेगा राइट अंसर तो भाई यह यह डायोक्सिन ठीक है इस तरीके से बस दिखाया आपको पढ़ना कुछ नहीं है इसमें पिच्चर-बुचर कुछ नहीं आई आई आपको नेक्स देखें गदर पार्टी के जो हैड़कॉर्टर है वो कहां पे हैं गदर पार्टी के जो हैड़कॉर्टर है वो कहां पे हैं ध्यां से समझें गदर पार्टी जो है 1913 में बनी थी 1930 में और इसको हम क्या कहते हैं पैसिफिक कोस्ट हिंदोस्तान एस्सोशेशन भी कहा जा वहां पर इसके headquarter बने थे लेकिन दो तीन चीज़े आपको यह पता आने चाहिए कि गदर पार्टी के अंदर जो है इनके प्रेज़जेंट कौन थे सोहन सिंग बाखना जो है इनके प्रेज़जेंट थे लेकिन इस पार्टी का जो उदेश्या था पार्टी को बनाया किसने इनके सेक्रेटरी थे वह कौन थे लाला हरद्याल की मदल से यह पार्टी बने थी लाला हर्द्याल की मदल से और इनका पेपन था पंजाबी में चपता था ढब और गघर ऑंडर इंडिया में आए थे पंजाब में आए थे परचार करने के लिए उस चाहिम पे बहुत छोटे थे ठीक है बहुत सिंग ने करतार सिंग सराबा को देखा था तब जाके उनके अंदर जो है ये करांतिकारी की चीजें उनमें जागरित हुई थी तो मैं यहीं कहूंगा कि उनकी लाइफ का इफेक्ट बहुत बहुत ज्यादा भगसिंग की लाइफ की उपर पड़ा और बगसिंग के बाद तो बहुत सारे बगसिंग खड़े हुए हमारे देश को आजाद करवाने के लिए ठीक है तो इसमें क्या बनेगा जी आपका बी ऑप्शिन बनेगा येस सेंट फ्रैंसिस्को इस गदर पार्टी के सारे बंदे जो जिन्होंने देश की आजादी लड़ी है तो ऑल अर्थ सिक ठीक है सिक फैमिली से बिलॉंग करते है यह जुरूरी नहीं सिक फैमिली से बहुत सारी डि important question, clear होगै अपने ठीक है चलिए अगला बताईए फटा-फट बताना है इसका इसका गापने का बनेगा पताईए इसका अंसर क्या बनने वाला है कोशन ध्यास से समगना है और अंसर देना है हिमालयास जो है यह कौँ से टाइम पे आपको देखने को मिले इनमें से हिमालया इसका जो origin है वो कौन से टाइम पर देखने को आपको मिला तो पहली बात तो मैं आपको बताऊंगा कि जो हिमालया जैंका origin होता है आपका टैथे सी से क्या और्ट दूसरी बात यहां पर यह है कि हिमालया जैर यंगफोंड मांटें यंग फॉल्ड मांटें इसको कहते हैं यंग फोल्ड मांटें क्लिहा वह लोगे तो यह आपको याद करना है यह वाला पार्ट आपको याद करना है और यहीं पर आपके दो प्लेट्स ऐसे टकराती है और नीचे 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 ऐसे उपर-उपर होती जाती है और हाइट बढ़ती चली जा रही है प्लेट टेक्टोनिक मोमेंट देखने को मिलती है हमारे इंडिया के अंदर एक ओल्ड फोल्ड माउंटेन है ओल्ड फोल्ड माउंटेन में कह रहा हूं ध्यां से समना मैं वर्ड क्या यूज कर रहा हूं ओल्ड फोल्ड माउंटेन क्लियर हो गया ओल्ड फोल्ड माउंटेंज जो है वो कौन सी है अरावली जो है ओल्ड फोल्ड माउंटेंज है इसके सबसे उची चूटी है डैडिस गुरु शिकर गुरु शिकर कहां पर राजस्तान में क्लियर यह आपको याद रखना है अंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट अंसर कार्बोनी फेरस पीरियर्ड क्लिया नेक्स बताइए अंसर बताइए जिए फटाफट अंसर बताना है क्या अंसर बनेगा इसका इसका कोश्चन द्यान से समझे इंटरनेशन बॉडिज हैं अंतर राष्टियां मतलब कुछ आपके मुख्याल बताने हैं उनके अंतर प्रिक्स बेंक ग्राजील रश्या इंडिया चाइना साउथ अफ्रीका इसके हैड़कॉर्टर शंगाई के अंदर हैं यह आपका पॉइंट बिल्कुल सही है इन्होंने कुशन क्या पूचा है इसमें गलत बताना है पहला अप्शन आपका सही है इसके हैड़कॉर्टर मॉ नु यॉक के अंदर हैं नु यॉक के अंदर इसके हेड़कॉरftर हैं यह आपका गलत हो गया यह बेना का बंधनेगी सी कह च्यूरओं थो और दोनों रॉंग के सी और डी दोनों रॉंग है ठीक है सी और डी दोनों रॉंग है आपके अंसर इसमें क्या बनेगा आपका सी और डी क्लियर सी और डी दोनों रॉंग है सी भी रॉंग है डी भी रॉंग है दोनों अंसर है आपके सी और डी दोनों अंसर बनेंगे यह रॉंग पेर हैं आपके नेक्स बादाए ये खगोल वीड़ू ने एक अनुमान लगाया है कि ब्रमांड के अंदर हमारी कितनी गलेक्सी से कि एक हप्य आपके डिलेक्स का मंतलब कैφο ओता है जहां प्रहएं आपके मिलियोण औध स्टार्ज और बिलियों ऑ स्टार्स देखनेक आपको मिलते हैं हमारी जो दयां नहीं axaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxoxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxaxax ग्लैक्षी कितनी है हमारी टोटल गैलेक्सिerson यह 100 USA 1 Turinfit 10 के और मिलेक्सिस स्टार कितने इतने तो पूंचे बन जाएंगे 10 की फार 22 स्टार बन जाएंगे तो आप कोश्चंण यहां पर दिया रखना के बोल रहा है हो गलेक्सिर की प्र बात कर रहा है तो वह गलेक्सी कितनी है हमारी तो गलेक्सी अगर पूछा तो आपकी 100 बिलियन गलेक्सी हैं अगर आपसे पूछा स्टार कितने हैं तो आपका अंसर्व क्या बनेगा दस की पावर 22 स्टार देखने को आपको मिलेंगे तो अंसर इसमें ए ऑप्शन मिलेगा गोगी गलेक्सी के उप हो रही है nearest galaxy कांट सी है andromeda andromeda is the nearest galaxy तो इस question का अंसर क्या बनने बाला है आपका a option बने गा a correct answer Yes one option क्या बनेगा आपका right answer बनेगा hundred billion galaxy is the correct answer one option is the right one चलिए जिए आगे दिखते हैं और नहीं कि दिखना हो गया काम इसका गाइज एक मिनट वेड कीजिए एक मिनट वेड कीजिए थोड़ा सा पता नहीं हो गया इसका ठीक है एक सेकंड वेड करना है कि मैं खोलता हूं इसको अभी कि मैं एक सेकंड रुकिया जी एक सेकंड रुकिया अभी स्टार्ड करते हैं फोड़ा सा कई बार हो जाता है कोई दिक्कत नहीं है कहां गया हमारे स्टार कहां गए स्टार गुम गए हमारे स्टार कहां पे हैं हमारे स्टार यह आगे स्टार हमारे बापिस आज चुके हैं ठीक है चलिए अगला गोशन करते हैं अगला कोशन है सुभाश चंद्र बोस ने अपनी जो प्रुविंशल गौर्मेंट है फ्री इंडिया की वो कहां पर इस्टैब्लिश करी थी हमारे जो सुभाश चंद्र बोस हैं उन्होंने प्रुविंशल गौर्मेंट जो है कहां पर अपनी बनाई थी ठीक है तो फटा- इसमें क्या बनेगा आपका बी ऑप्षिन बनेगा सिंगापूर इजदात कारेक्ट एंसर क्लियर क्योंकि क्योंकि क्याप्टन मोहन सिंग ने यहां पर इंडियन इंडिपेंडन्स लीक से पर बाद में इसको इन्होंने आजाद इंद फोज बना ली थी और पहले इसमें क्या बनने वाला है आपका बी ऑप्षिन बनेगा करेक्ट अंसर येस समझाए आप लोगं को हां तो अंसर इसमें बी ऑप्षिन बनेगा सिंगापूर इस दा करेक्ट अंसर लेकिन यहां पर एक चीज दिया रखनी है कि सिंगापूर जाने से पहले इंडिया के अंदर इन्होंने कमेटी बनाई थी 1949 के अंदर 1939 के अंदर डैट वास फॉरवर्ड ब्लॉक कमेटी इन्होंने बनाई थी इनके ऑटो बाइग्राफी इंडियन स्ट्रगल इंडियन स्ट बात करवाया था तो अंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट अंसर क्लियर हो गया जी यस बाकी वह तो ठीक है हरी पूरा तरी पूरा सेशन जीते थे गांदी जी के साथ डिफ्रेंस बने थे वो सारे पॉइंट्स आपको पता है बेसिक पॉइं कि अकिने देखेंजी हाईए स्पीक ओफ ऐसंसर घाट एसरन घाट की सबसे जो है उची चोटी का नाम था था है तो बताई जी इन में से बादो वैस्टरन घाट ईस्टोर मिया इच्जाण और सब आदे पश्यम घाट की सबसे उची चोटी का नाम बताना है इन में से कौन सा था पहले मैं आपको दिखाता हूं फिर आम बाकी पॉइंट भी डिसक्स करेंगे तो यहां पे यह आजी यह है आपका वेस्टन घाट वाला पार्ट यह वाला ठीक है और इसकी सबसे उची चोटी है अन सबस्थन इसकी सबसे आपके सबसे उची चोटी का मौशे है और यहां पे लिखा हो है यहां पे यहांन पर पेटा यहां या इस्ट की सबसे उची चोटी का नाम क्या है तो यह आपके प temas याद रखने आप Martineau यहां रखने आपको तो अंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका अनाई मूडी is a correct answer अंसर इस B option दोधा बेटा आपको मैंने बताया कि ये आपका नीलगिरी माउंटेंज सबसी उची चोटी है काल सुभाई जो है आपका गुजरात के अंदर है जी चलिए अगला बताईए फटा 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 बताना है अंसर क्या बनेगा इसका ये कोशिन आप गलत करोगे लेकिन क्यों गलत करोगे क्योंकि आप कोशिन इन्हीं डंग से पढ़ोगे ये कोशिन गलत इसलिए करोगे क्योंकि आप अंसर देने की कोशिश करोगे लेकिन इसमें आप जो है कोश्चन धंक से पढ़ोगे नहीं इसलिए आपका कोश्चन यह गलत होगा जहां से जमना जो मैं बार-बार आपको यह बोल रहा हूं कोश्चन क्या बोल रहा है से बी को स्टैचुट्री पावर स्टेट पहली बात तो एक चीज़ आपको बताना है क्या कि जब यह बना था सीवी वह 1988 में बना था उसके पास पावर वगरा कुछ में नहीं थी लेकिन बात करते हैं ओर्डिनेंस की तो और्डिनेंस कब जारी करी गई थी और्डिनेंस जारी करी गई थी 30 जनवरी 1992 को जब इनको पावर देने की बात करी गई थी यह और्डिनेंस जारी करने की डेट है क्लियर हो गया आप लोगो जब इनको पावर दी थी फिर उसके बाद आया इनको स्टैचूटरी पावर स्टैचूटरी बॉड़ी जाने के एक विदाई शक्तियां जो है आपकी स्टैचूटरी इसको हमने बनाया एक्ट कानून बनाया और एक कानून को सी डेट को बना था एप्रल चार फोर एप्रल 1992 को चार सो ए ऑप्षन को टिक करेंगे हम राइट कलियर यहां पर ध्यान रखना है ए ऑप्षन बनेगा करेक्ट वान हां से भी स्टॉक मार्केट को रेगुलेट करती है शेयर मार्केट को गंडूल करती है से भी के हड हैं जो हैंपके मुम्बई में हैं अजित यागी जो हैं इनके छेयर पर सोनफ उंक Slim9 गंफ लों यहां पर देखे जी जो 31 तारीक को आपकी डेट एक्ट पहलए टो इस तरीके से और इनके चार रिजिनल ऑफिस हैं नियू डैली कॉलकाता चिनई एंड एहमदाबाद और में हेड़कॉर्टर आपको पता ही है कहां पर मुंबई के अंदर अजी त्यागी इस चेर पर संग अगला बताइए जी एक कोशन ये कोशन बड़ा सिंपल सा कोशन है ये कोशन अदा दिन निकल जाता है दोपहर का दिन हो जाता है 되면 बारा बन जाते हैं तो 21 मार्ट चायम पे एंडल कितना होता है है जब दर्थी के ऊपर रीजबती है पहली बात्त है हुट्टा कि बात करें Page 26 सप्टंबर की çat और यह इन दे 보시면 पर नहीं होता है कि जब हमारी अर्थ होती है अर्थ की जो आपकी रेज जो ओती है बिलकुल ऐसे वर्टिकली पढ़ रही होती है कहां पे 0 डिगरी की ऊपर हैंड वट इस जीरुडिगरी यहां पे ऐक्वेटर इसको कहा जाता है ऐक्वेटर ठीक है विशुव रेखा की उपर बुमध्या रेखा की उपर पढ़ रही होती है और इस दिन लगते हैं आपके Equinox क्या लगते हैं Equinox ओक्योंक्स का मतलब जो आपका दिन और रात ब्रबर बारा बारा गंटे का दिन बारा गंटे की राथ clear और उस टाइम पर आपकी जो किरने वोगे यह तो है और आपकी जो है आपकी 90 डिगरी पोलर इयरिया वाला पार्ट होता है समर स्वास्राइस और विंटर स्वास्राइस को मैंने डंग से समझाना है अभी सिर्फ आप इकोइनोक्स का याद रखो बारा गंटे दिन बारा गंटे रात क्लियर हो गया यास ए ऑप्षिन बनेगा जी राइट अंसर नेक्स बताइए अगला बताइए फड़ाफट क्या बनेगा फड़ाफट बताना है इसका अंसर क्या बनेगा अगला वोशन है फूड प्राइस इंफलेशन की बात कर रहा है फूड प्राइस इंफलेशन की बात कर रहा है तो फूड प्राइस इंफलेशन जो है इस वर्ड का मतलब क्या होता है what is the meaning of food price inflation food price क्या होगा कि फूट कि यह au बढ़ रहे हैं रहे हैं भो कब बढ़ रहे हैं दूसरी चीज़ों से जदा बढ़ रहे हैं मतलब दूसरी चीजें कहों सि जो भी आप दूसरी खाने की चीजों से इलावा चीजे खरीद उसके comparison में खाने की prices बढ़ रही है that is called food price inflation clear होगा आप लोगो तो यहां पर देखें जी क्या होगा it is a sharper increase in the price of the food article relative to the those of the manufacturer and all other non-food items so answer इसमें one option बनेगा correct answer clear होगा जी आपको yes जी बिल्कुल a option बनेगा correct answer a option is the right one ठीक है जी हाँ food prices की जो है food prices बढ़ रही है as compared to the other prices clear answer is one option is the correct one food price inflation one option is the right one यहां पर लगाई जी question इसको tick करना है कि कौन सी जो tributaries किसके साथ जुड़ती है कि यह tributaries उसके साथ जुड़ती है नहीं जुड़ती कौन सी जुड़ती है बताना ना है आपको ठिक है गंगा रीवर की बात करता हूँ तो गंगा रीवर की ट्रिब्यूटरी जो है अपना गंगा के अंदर पानी कौन कौन सा डालती नहीं से वो डालती है गोमती और कोसी यह बनेगा fourth option ठीक है इंडस रीवर के अंदर की बात करता हूं इंडस रीवर के अंदर जो है आपकी चिनाब और सतलुच डालती है पानी यमना की बात करते हैं यमना के अंदर जो जालते हैं चंबल और केन डालते हैं यह बनेगा one गुदावरी के अंदर जो डालते हैं यह वेन बन जाएगा समझाए आप लोगों को जी बिल्कुल चार तीन एक दो बनेगा करेक्ट अंसर डी ऑप्शन इस दा राइट अंसर यह ट्रिब्यूटरी इस हैं यह कुछ आपके प्रोजेक्ट्स हैं ठीक है कुछ प्रोजेक्ट्स है डैम वगरा हैं कौन-कौन-कौन-कौन-कौ को हैं कौन-कौन-कौन-सी जगा की उपर देखने को आपको मिलते हैं बाखड़ा नंगल डैम हिमाचर परदेश में सत्लज रिवर की उपर है यह बनेगा फॉर्थ ऑप्शन ठीक है दुलहस्ती जिसे आप चंद्रा रिवर कहते हैं और चिनाव रिवर भी कहते हैं यह बने करेक्ट अंसर इसमें सीजिए ऑप्शिन बनएगा करेक्ट अंसर फॉ ठीटू बनेंगा यह बनेगा बड़ा इंप्टा इंप्र्टल को नहीं क्या होता है कुल टोटल फर्टिलिटी रेड वर्ड का मतलब क्या होता है ध्याँ से Самना है इस वर्ड का मतलब यह हो होता है total fertility एक बच्चा कौन देगी एक और देगी ठीक है एक विमें जो जो है और जो है एक लड़की जो है अपने जीवन काल में कितने बच्चों को जनम दे सकती है इंटायर लाइफ उसकी टोटल फटिलेटी रेट उसको क्याते हैं that is tfr clear इसका मतलब क्या हो और ध्यां रखना वह बच्चे जो है नियूबन होने चाहिए जीवित बच्चों की बात कर रहे हैं यहां पर जीवित बच्चे अधर नमबर ऑफ द लाइफ बर्ट बाइब डूरिंग रहर इंटायर रिप्रटक्टिव ए पिरियर्ड तो यह बनेगा टोटल फटिलिटल रेट कहा जाता है और हमारी इंडिया में टूटल फटिलिटल रेट कितना है 2.1 परसेंट त्व पॉइंट मंपरसेंट यह आपके सेंसे के कोड़िंग है तूपॉइंट वटबर सेंट क्लिए हो गया और एक चीज आपको बताना चाहूंगा आपका जो इन में से कोहां से जनरेट की जाती है सुनामी हमारे इंडिया में कैसे जनरेट की जाती है सुनामी जो है एक word है Japanese word है Japanese word है और ये आपकी tidal waves होती है जो आपकी दीरे-दीरे चलती है लेकिन जैसे किनारों की उपर पहुंचती है यह हाइट में बहुत बड़ी हो जाती है और बहुत इंटेंस प्रेशर से जो है धर्ती के उपर गिरती है लेकिन सुनामी को रोकने के लिए मैंने आपको बताया है कि हमारे मैंगरूव प्लांट्स लगे होते हैं कोश्टल एरियस के अंदर अब कोश्चन यह है कि कैसे जनरे बनेगा सबी कारणों से जो है आपकी सुनामी आ सकती है अंसर इसमें डी ऑप्षिन बनेगा करेक्ट अंसर डी ऑप्षिन ऑल अव दा अबव इसार आइटंसर देखें जैसे मैं आपको बताये था यहां पे पानी दीरे-दीरे चलता है वो सीधी डिरेक्शन में चलता है औ कैसी कोशली एरिय में बड़ा यह इतनी हाइट लेके चला जाता है और धर्ती के उपर गिरता है और नुकसान बहुत करता है ठीक है नेक्स देखिए जी यह बड़ा इंपॉर्डन कोशन है ध्यान से समझना आए कोशन आपको इन्नेट इमिनिटी जो होती है वो कैसे होती ह , what is the meaning of innate immunity innate immunity का मतलब यह होता है कि जब आप बच्पन में जनम लेते हैं जनम जनम जात से तो आपकी रक्षा कौन करता है जैसे हम कहते हैं कि विमन का जो मिलक होता है वह production करता है privilege इंटिबाडिज फोती है उसके अंदर जो हमें मैंने देने के लिए बच्चे को जोहेद की देने के लिए इंफेक्शन के लडने के लिए और कि आती है वह कहां से आती है और कहांすご क्लियर अब यहां पर एक चीज देखिए एंटीबॉडी पहली बात तो एंटीबॉडी प्रडक्शन जो है वो दूद के अंदर अलग चीज है लेकिन आपका बच्चा जो है वो खुद एंटीबॉडी नहीं बन सकती एंटीबॉडी जो अगर वो बना रहा है तो वह डैट इ इंटीबॉडी कहाता है जिसमें आपके बी सेल और आपके लड़ने के लिए बी सेल आपके हल्प करते हैं क्लियर और सबस्क्राइब करते हैं इंटीबॉडी परडक्शन वगरा भी करते हैं लेकिन पूछा दन नहीं है तो ऑबिसल बाद यह ऑप्शन नहीं बनेगा इंट यह बॉडी के अंदर वाइरस अगर गुज जाता है तो उसके लड़ते जो हैं वह इंटरफिरॉंस लड़ते हैं कॉंप्लिमेंट प्रोटीन आप बाहर से भी देते हो मदर के मिल्क में भी होते हैं फैगोसाइट्स आपके डब्लू बीसी फैगोसाइट्स का रोल प्ले कर अब गरते हैं तो सारे प्रोट है इसमें आते हैं लेकिन तक इन्यट इमीरीटिटी का पार्ट होता है क्लियर ओ गया यह वे यह जो हम बाहर से लेते हैं वह कौन से सेल होते हैं बी और टी सेल होते हैं साइटो काइन कीमो काइंस एंटी बॉडिव यह जो है आपके एकवाइड इमुनिटी का पार्ड बनते हैं कलियर होगे आप लोगों को यह ध्यान रखना है आपको ऐसे नहीं कुछ भी पढ़ लिया आपने द्यार रखे यह बड़ा इंपोर्टन कोश्चन है यह चलिए अगला कोश्चन देखते हैं क्या कहता है ध्यां से समझे इस कोश्चन को और अंसर टिक करने की कोशिश कीजिए हाँ थाइमस होता है वो खुद एंटीबाड़ी प्रडक्शन कर रहा है वह आपके कॉंप्लिमेंट प्रोटीन प्रोवाइड करता है यहां पर ध्यार करें कि इनियर जनमा है अभी बच्चा बच्चर विजनमा है उसकी इम्मिनटी इतनी जैपार पड़े वह आपके प्रोटीन पगरही लड़ते हैं थाइमस परड़क्शन करता है थाइमस अभी एक दिन का भी बच्चा नहीं है पांच मिनट का बच्चा हो आभ दो जाए इसका चलिए अगला बताईए उसका क्या बनेगा question क्या गहता है आपने new state बनानी है ठीक है new state अगर आपने बनानी है new state अगर आपने बनानी है तो इसमें से जो चीज है वो आपकी क्या चीज होगी new state अगर आपको बनानी है जी बिलकुल पढ़ो यार पढ़ो ध्यान से समझो question को concept को ध्यान से समझो concept important है आपके new state बनानी है अगर आपके सविधान के अंदर लिखा गया है Parliament के according तो वो कौन सी amendment के according कौन सी majority के according हम चीज़े सारी चीज़े change करते हैं पहली बात तो new state बनानी के लिए आपको कोई भी amendment की जुरुत नहीं होती पहली बात तो ठीक है new state अगर आपने बनानी है वो simple majority से आपका amendment आपका article 368 के अंदर लिखा ही जाएगा बट एक चीज दिया रखना आपको यह चीज दिया रखनी है कि इसके अंदर जो है एक simple majority से bill pass होता है अंडर article 107 और 108 के अंदर तब जाग यह चीजें देखने को आपको मिलती है साधारन बहुमत से यह bill pass हो जाता है clear होगे आप लोगों को yes साधारन बहुमत से bill pass हो जाता है a option बनेगा भाई a option बनेगा a option समझाया हां a option बनेगा बिल्कुल भाई a option बनेगा correct answer a option बनेगा simple majority से bill pass हो जाता है आपका simple majority से special majority नहीं आती article कुछ नहीं आता 368 majority of the total member यह कुछ याद करने की जूरत नहीं है simple majority से आपका bill pass होगा यह आपका ऐसे बना दिया जाता है simple majority से under article 178 में bill pass होता है तब जाके आपकी new state बनाई जाती है answer इसमें one option बनेगा correct answer clear हो गया देखे एक चीज़ आपको और बताता हूं कि amendment वहां आपको कोई बाहर की state हमने इंडिया में लेके आए जांडिया की स्टेट हम बाहर कोई देते हैं तब आपकी जो है amendment होती है जैसे कि अगर हम बात करें कि हमने कुछ पार्ट पार जो वेस्ट वेंगॉल को वेस्ट फेंगॉल का पार्ट जो हमने बंगलादेश explained को हमने इंडिया में डाला था थिक है सिक्किम को यह अमेंडमेंट हुए थी अधर्वाइस कोई अमेंडमेंट ऐसे नहीं होती कि कोई राज्या बनाया इसके लिए अमेंडमेंट होगी अगर आपने कोई बाहर की स्टेट को इंडिया में लेके आए हो तब जाके सब्रूप निमन में से कौन सा चीज नहीं होती देखें आपका इसमें आपका जो पॉइंट है वो क्या बनने वाला है डिग्रेडेशन ऑफ ग्लोबल इंवार्मेंट का अगर लॉस हो रहा है इनमें से कौन सी चीज नहीं होती देखें बाइडवस्टी लॉस जैविक विवि स्टैटो स्फियर के अंदर बढ़ जाएंगी यूवी रिडिशन का एक्सपोजर होगा बिल्कुल सही क्योंकि जो आपकी स्टैटो स्फियर के अंदर जोन लेयर है वह आपको मतलब खराब होने लग जाएगी यह भी सही है लैंड फिल्स भूमी बरन यह कुछ नहीं होता बैं यह कुछ भी नहीं है तो यह इसका पार्ट नहीं है को इसने पूछा था नोट दो भी आप्शन बनेगा लैंड फिल्स आर णोट पार्ट यह वाला पार्ट डीयर्यस और यह नेक्स देखिए और यह आपके क्लाइमेट चेंज का जो इफेक्ट है स्टेटो स्फियर में देखने को मिलती है डिजर्टिफिकेशन जो आपकी रिगिस्तान बन जाते हैं जमीने खराब होने लग जाती है अग्रिकल्चर प्रडक्टिविटी की उपर असर पढ़ने लग जाएगा प्लूशन एयर प्लूशन मैलनूट प्लूशन पॉबर्टी जो है यह सारी चीज़े देखने को मिलेंगी बाइडवस्टी लॉस देखने को मिलेगा फ्रेश वाटर का पानी का नुकसान होने लग जाएगा यह सब चीज़े देखने को आपको मिलेंगी जब आपका ग्लोबल इंवार्मेंट खराब हो का डिजास्टर जो है इन में से कौन सा है नए पैपिलर मसल जो है आपकी यह कहां पर देखने को मिलती है पैपिलरी मसल जो है पैपिलरी मास पेश्य जो हैं आपकी कहां पर पाई जाती है यह बताएए फटा-फट फड़ा पड़ बताईए जो बच्चे फालतू की बाते करते रहते न मेरे को पहली बात तो पसंद नहीं है और मैं उनका जवाब भी नहीं देता ठीक है और इग्नोर करता हूं उन चीजों को और काफी बच्चे बोलते हैं सर ये कमेंट सेक्षन क्यों लिखा है ये जवाब भात नहीं करना जाते बात इसलिंग करना जाता जो बच्चा पड़ रहा है ढंग से पड़ रहा है वह को जवाब और बांप छाब हर ने're च्वाण को बताएं चीजगा चलेजी यह कहां पर पाए जाते हैं बाई बताइए जी पैपिलरी मसल जो है कहां पर पाए जाते हैं पैपिलरी मसल हमारे हार्ट के अंदर पाए जाते हैं लेकिन हार्ट में कहां पर वह आपको दिखा देते हैं यह है आपकी पैपिलरी मसल्स तो इसे डिवाइड होता है इस तरीके स से तो ऊपर वाला प्पाट नीचे य ऑले पार्ट क्या होते हैं अपके कहां पे हैं वेंट्रिकल में पाएजाते हैं आपके पैपिलरी मसल क्लियर क्या होता है कि आपका स्डिव बॉड के इंदर हक हाथ जो हैं कंदर ब्लैक coronary artery हमारे हरीदे तक blood लेके जाती है अगर coronary artery में दिक्कत आ जाती है कुछ भी तो किसी परसन को heart attack हो सकता है coronary artery में खास करके ध्यान रखना ये important है clear होगे आप लोगे आप लोगे को so answer इसमें क्या बनने वाला है इस question का ये बनेगा ventricles of the heart के अंदर इसका answer बनेगा c option clear c option बनेगा correct answer ठीक है जी बिल्कुल सही c option बनेगा correct answer very good c option the ventricles of the heart is the correct answer दिल के ventricles में देखने को आपको मिलता है c option इन में से natural disaster बताईए कौन सा है प्राकिर्थिक आपदा प्राकिर्थिक आपदा जो है इन में से कौन सी है दिखेंगे सीदी सी बात है अर्थ कुछ भी हो सकता है साइकलोन भी आ सकता है अपने आप चक्रवात बगारा लैंड स्लाइड भी हो सकती है इसमें डी ऑप्षिन बनेगा राइट अंसर डी ऑप्षिन क्लियर होगे आप लोगो यह सारे के सारे जो है नेच्रल डिजास्टर का पार्ट बनते हैं अगर मैं आपसे पूछता मैनमेड बताईए पहले मैं आपको दिखा तो मैं पिच्छल लगाई इसमें हाँ तो यह है आपके मैनमेड यह जो है आपके डैडिज दा डैडिज दा डैडिज दा नेच्रल वन नेच्रल वन है मैं आपको मैनमेड भी बताता हूं यह नेच्रल वाले हैं सुनामी आगई वालकैनिक इरफ्षन होगी इन्वार्मेंट के अंदर पुलिशन बढ़ने लग गया लेकिन एक होते हैं मैनमेड जो आदमी खुद करते हैं जैसे कि आपने ग्राउंड वाटर कॉंटैमिनेशन कर दिया पैसिसाइड पैसिसाइड फर्टिलाइजर वगिर आप बहुत सारा यूज करने लगे क्लियर हो गया तेल के अंदर जो है आग लगी ओयल स्पेल्स फायर फायर तो अपनेफ लगे जाती है ठीक है फोरेस्ट फायर तो अपने हप लगी दर आप आप जला रहे हो जंगलों को तो वह सकता है ठीक है 2012 इंप्रेंद sup क्लियर याद रखिए चलिए अगला बताइए फटाफट इसका अंसर क्या बनेगा अगला बताइए फटाफट क्या अंसर बनने वाला है नियाग्रा फॉल्स जो है यह कहां पे देखने को आपको मिलते हैं नियाग्रा फॉल्स का जो पार्ट होता है वो डड़िज ओंटारियो यूएस का नियॉयोक वाला पार्ट इसके बीच में होते हैं आपके फॉल्स ड़िज नियागरा फॉल्स क्लियर हो गया और अगर बात पुछी जाए यहां पर इन्होंने रिवर्स की बात पुछी है तो रिवर्स आपकी कौन टाइडा में और स्रील बनती है यहां पर आपके फॉल्स बन चाते हैं यहां रखे अगला उच्फिटेέλ बनेगा कोशन बोलता है ऐसी बताई यह झो धर्ती के अंदर आपकी हीट एनरजी एकर स्टोर हो रही है छो है एनरजी जो है आपकी साइप घर्मी जैसे हमारे इंडिया में मनिकर्ण साहिब जो है गुर्द्वारा जहां पर हिमाज्चल प्रदेश में वहां पर जीओ थर्म नर्जी पैदा होती है टाइडल नर्जी टाइडल पूर्ट है हमारा कांडला पूर्ट जो गुजरात में है जिसका नाम अभी क्या है दीन द्याल क्लियर वहाँप्र आपकी टाइडल नर्जी पैदा करते हैं थर्म ंर्जी इंडिया के अंदर अगर आपसे पूंचा सबसे चलेडा परफल नर्जी को इत distinguish करी जाते हैं यंद्ल को रॉकल से clear न्युक्ल व सीनर्जिण आपके जो यो मैं आपको बताया था यह न्युक्लickets फीजन वगईरा करते हो द बूकल रिक्तर में आपकी न्युक्ल अनर्जिर पैदा करी जाती है ह step रोगे आप लोग Над सब्सक्राइब को तो ओंसरा इसमें सो डी ऑप्षिन बनेगा राइड अंसर क्लियर आपका अंसर बनेगा डैडिस जियो थर्मिल नर्जी नेट ठीक चल रहा है दिखे एक बड़ इधर फोन का नेट रूख रहा था ना सही है अगला कोशन देखते हैं तो बाई यह होता है आपकी जी ओथर्मिल नर्जी का प्रोसेस पूरा का पूरा धरती से इस तरीके से एनर्जी निकल के आती है क्लियर चलिए next देखेंजी question क्या गयता है यह important question है अगर आपको DNA के structure की effects आप को पता है तो आप अंसर निकाल दोगे इसमें से बोल रहा है कि false statement बताईए इनमें से गलत statement कौन सी है Watson and Crick model की Watson and Crick model जो है आपका यह DNA का structure है यह double standard structure होता है double standard और यह right-handed structure है right-handed clear आपको याद रखना है right-handed structure है clear होगे आप लोगों को अब मैं आपको दिखाता हूँ इसमें जो आपके features होते हैं यह इस तरीके से भाई आपकी chain होती है यह double sugar और phosphate जो है यह backbone बनाते हैं इस तरीके से clear और बीच में आपके nitrogen bases ऐसे जुड़े होते हैं और यह आपके ऐसे attach होते हैं इसमें जो base होते हैं वह होते चार एड़नीन गवानीन साइटोसीन और आपका थाइमिन क्लियर हो गया और इसमें क्या होता है होते है पॉसमें और सी और जुड़े होते है अपस में क्लियर होते हैं और होता है और आपकी lider च्रॉंभ होता हूं क्लियर होग क्लियर होते हूं पॉसमें पर लोग तो 3.4 एंक स्टॉं प्लेयर ये 2 में चिएर। अब अगर मैं आरेने की बात करने तो अरेने में शैंकल और मुन ये MTEr में100 ब्लेश को होता है किसके साथ यूर tackle के साथ लिए से समझे Élit ze डिप होता है वाइड मेंजर ग्रूफ और जैलो नरू घुरूफ जोते हैं यह मैंदध को दिखाता हूं यहाँ आपके ग्रूफ होते हैं यह मैंजर ग्रूफ हैं यह मैंजर गूफ और माइनर फॉन होते हैं तो पहला पॉइंट आपका बिल्कुल और चलते हैं यह भी आपका पॉइंट सभी यह विल्कुल ढोनों और चलते ही रहते हैं आपको Mixon Is है इनकी जो एक complete turn है वो 34 एंग्स्ट्रॉम में complete होता है यह भी point सही है 34 एंग्स्ट्रॉम की जगह के उपर वह कितना डाल सकते हैं .34 nanometer भी डाल सकते हैं तो यह आपका point बिल्कुल सही है चीक है hydrogen bond यह आपके hydrogen bond देखने को मिलते हैं तो इसमें क्या बनेगा आपका D option बनेगा ऑर T co अंट देखने को मिलते हैं तो D option आपकी पॉल स्टेट्मट है इस लिए अंसर इसका बनेगा कि한데 स्क्राइब नियुक्त क्राइब है अगलांसर बताइए फट अफट ऐफट क्या बनेगा है छी स्केड़ूल बैंक है अनुसूचित है इन वे से अन पर शुको की क्या होती है दिखेंगे जितने से म्रेंडिया के अंदर सारे के सारे maximum क्या है schedule bank है दो fact आपको याद करने है इसमें से क्या schedule bank के अंदर दो चीज़े याद रखने है एक तो वो second schedule of RBA के अंदर दिये होते है RBA Act 1934 में RBA Act 1934 में दिये होते है और दूसरा point आपका ये आता है क्या कि उसके पास minimum capital कितनी होनी चाहिए पांच लाक रुपे की minimum paid up capital होनी चाहिए clear तो ये दो fact है आपके schedule bank के तो point देखते है क्या कि banking regulation act 1949 गलत banking regulation act आपका RBA Act 1934 में होना चाहिए गलत है ये economic policies कोई भी लेना देना ही है second schedule of RBA Act 1934 ये आपका point बिल्कुल option बनेगा right answer clear देखे जी आपको एक चीज़ और आईए देखो पांच लाक रुपे आपको minimum paid up capital और 34 के एक्ट में ये दो main feature आपको याद रखने है चले अगला बताईए देखो मैं आपको चीज़ बताता हूं किसी की तरफ focus मत करना कि क्योंकि जिसने सोना है उसने सोना है ठीक है और जिसने पढ़ना है उसने पढ़ना है जिसको पता है कि मेरी तो की जिन्दगी की लड़ाया आई है कि मुझे कुछ हासिल करना है तो वह जागेगा जिसको लगा है कि मेरे को कुछ जिन्दगी के गेम गोम रही है यहां पे तो जिसको पढ़ना है उसको पढ़ना ही पढ़ना है तो पढ़ते रहना जो जाना है जाए अपनको कोई मतलब नहीं है और आपको पता है कि हम इसमें ध्यान भी नहीं देते तो मैं सिर्फ आपको लिए कहता हूं कि आप थोड़ा सा नियोंति मैं पढ़ाऊंगा जाते जाते 200 बच्चे भी रहा जांगे तब भी मैं पढ़ाऊंगा बर बात तो यह मेरे को तो 200 सी मतलब है फिर वो 200 बच्चे सेलेक्शन जब लेके आएंगे ना तो मुझे 200 दिखेंगे वो ना कि यह 15-1600 दिखेंगे कि इतने बच्चे बैठे नहीं करता यह आपको बताना है ठीक है तो बताइए जी बताइए जी इसमें कौन सी चीज़ को आपका प्रोहिबिट नहीं करता देखेंगे जी आर्टिकल 23 जो है वो बात किसके लिए करता है आपकी जो अगर जबर्दस्ती आप बिखाया मतलब बीख मंगवारे हो बीख के लिए फोर्स नेबर के लिए ट्रैफिकिंग इन ट्रैफिकिंग आप मानव को ही परसन कोई बेची चलिए आ रहे हो यह इन चीजों के लिए प्रोहिबिट करता है वन थ्री डी वन सी डी तो आपके सही पॉइंट है इसने पूछा था कौन सी चीज को इसलिए अंसर क्या बनेगा वी ऑप्षन बनेगा राइट अंसर clear होगे आप लोगओ को बी-अप्षन बनेगा राइट अंसर और आपका एक आर्टिकल 24 है 24 किसके लिए बात करता है बच्चे को अगर कोई बच्चा 14 साल का बच्चा है उसको जबरदस्ति हम forceful लेवर नही करवा सकते clear होगे आप लोगं को हां उसको फैक्टरी वगएरा में नहीं बेच सकते यह आपको ध्यां रखना है जी बिल्कुल उसको फैक्टरी वगएरा में हम नहीं बेच सकते ठीक है जी चलिए answer इसमें बी option बनेगा राइट अंसर यहां पर देखें जी क्या है यह देखें फोर्स फूल लेबर और ट्राफिकिंग वगएरा आप रोकते हो आर्टिकल तेश के अंदर जिसमें आपका यह आर्टिकल जो है पीपल को लोगों को प्रोहिबिट करता है तो डू स्टेट कैन फोर्स पीपल टू एक सेकंड रुकिए एक सेकंड रुकिए हाँ इसमें बोल रहा है कि आप प्रोहिबिट करता है क्या trafficking in human beings and forced labor ये आपकी प्रोहिबिट होती है लेकिन साथ के साथ ये भी बोला गया है कि अगर state country बोले लोगों को कर सकती है वो forcefully labor करवा सकती है और compulsory service करवा सकती है public services के लिए ये करवा सकती है country चाइल लेपर एक्ट आपका 24 में दिया गया है clear हो गया आप लोगों को yes कि clear हो गया जी आपको हाँ अंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका जी बिल्कुल ठीक है चलते हैं आगे 90 East रिज एक सम्मिरिन ब्रिज है ये किस कहां पर है 90 East ब्रिज जो है एक रिज है ये कहां पर देखने को आपको मिलती है दिखाता हूं आपको पिच्चर 90 रिज की यहां पर है इस इस दा 90 East रिज और यह कहां पर है इंडियन ओशन के अंदर क्लियर इंडियन ओशन के अंदर हिंद माहसागर में और एक और याद करवा तो आपको Mid Atlantic Ridge, ये भी पूछा याता है, ये Atlantic Ocean के बीच में है, clear, ये देखो, Middle Atlantic Ridge, clear हो गया, चीक है, ये आपको याद करना है, तो answer इसमें क्या बनेगा, Indian Ocean is the correct answer, हिंद मास अगर के अंदर देखने को आपको मिलती है, C option क्या बनेगा, correct answer बनेगा, चीक है, yes, C option is the correct answer, Indian Ocean, और यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो है, आपके सबसे ज़्यादा business है, इसका मतलब क्या कि यहाँ पर trade वेगरा सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है, pacific ocean सबसे बड़ा ocean है, यहाँ पे भी देखने को मिल रहा है, यहाँ पे भी, क्योंकि इसको हम ऐसे represent कर रहे है, otherwise धरती तो क्या है, गो कहां पे Siberian वाले पार्ट में, Siberia रश्या में Arctic Ocean की continental ship सबसे बड़ी, सबसे बड़ी widest, मतलब चौड़ी सबसे ज़्यादा है, clear, याद रखना है आपको, दिस इंपर्डरन कोशन, यह बड़ा इंपर्डरन कोशन है भाई, यह सुना भी नहीं होगा, बहुत कम लोगों ने सुनाओगा यह कोशन, बहुत कम लोगों ने सुनाओगा, whose concept was non-aligned movement NAM गुर्टनरिपेक्ष आंदोलन किसका था नाम movement जो है वो किसकी थी ये उस ताइम पर हमने start करी थी जब पूरा देश पूरा वर्ल्ड जो है दो हिसों में तूटा हुआ था जा तो रश्या को support कर रहा था जा फिर यूएस को support कर रहा था हम दोनों के साथ थी नहीं रहे हम ना तो रश्या के साथ रहे ना ही यूएस के साथ हमने एक middle path भी अपनाया that is हम किसी के साथ नहेंगे तो that is na movement clear ये na movement जो concept था ये जो हला नहरू जी का था बट मैं आपको दिखाऊंगा इसके statements आपको बहुत important question है तो ये answer इसमें क्या बनने वाला है आपका ना movement is d option जो हला नहरू जी का ये concept था बिल्कुल हां बिल्कुल जी बिल्कुल लेकिन इसमें सारे लोग involved थे लेकिन concept किसका था जो हला नहरू जी का अब दिखाता हूं आपको तो ये लोग सारे के सारे जो आला नहरू is here चीक है ये सारे लोग थे different country से belong करते थे अब ये different country कौन कौन सी है वो दिखाता हूं आपको ये जो है आपकी conference हुई थी इस बान्यूंग conference 1955 के अंदर और आपका ना movement established किया गया था बेलग्रेट के अंदर यूगोसलाविया के अंदर establish कर दिया गया था 1961 के अंदर उस टाइम पर इंडिया के प्राइम मिनिश्टर का यह concept था जो आला नहरू जी का और गानियन प्रेजजेंट डाइस नकरूमा इंडोनेशन प्रेजजेंट सुकर्णो एजिप्टियन प्रेजजेंट डाइस गमाल नसीर और यूगोसलाविया के प्रेजजेंट टीटो तो यह लोग आपके पूरे के पूरे किसमे यह लोग थे इंडवाल आपके ना मुवमेंट बनाने के लिए डाइस डाइस नौन अलाइन मुवमेंट तो यह नाव आपको याद रखने बहुत ज़रूरी है आपको इस कोशन को मैच ओधर फॉलिंग में पूछा जा सकता है यह प्रेज़ किसका था आपका बिल्कुल कॉंसेप्ट जो था यह ज्वाला नहरू जी का था क्लियर हाँ यह इनिशेटिव जो है दो लोगों द्वारा लिया गया था मेल ली ज्वाला नहरू जी द्वारा और टीटो द्वारा लिया गया था यूगोसलाविया के प्रेजिट्ट टीटो भी बड़े इंवाल थे दो में परसं थे जो आला नेरू एंड टीटो प्लियर ये दो लोग में थे चलिए जी आगे देखते हैं अगला कोशन मैं आपको करवाता हूं यह बड़ाई के अंदर सबसे लॉंगस डे कब होगा यहां पर सबसे जादा सनलाइट यहां पर पड़र रही होगी सबसे बड़ा दिन होगा इसंबर को सबसे बड़ा दिन होगा कहां पर Capricorn की उपर क्योंकि यहां पर सनलाइट इदर पड़ेगी और Australia जो है आपका बिल्कुल South continent के अंदर South Hemisphere के अंदर Southern Hemisphere के अंदर लाई करता है डैट स्वाइब अश्रेलिया के अंदर अभी गर्मी पड़ रही है अभी इस टाइम पर गर्मी पड़ रही है ठंड पड़ने लग जाएगी तो आपसे पूचा जाता है कि North Hemisphere में 22 दिसंबर को क्या होता है आपके ठंड पड़ रही होती है क्योंकि सन की रिस Capricorn के उपर पड़ रही है क्लियर होगे आप लोगो इसमें सी ऑप्षिन बनेगा राइट अंसर जून 21 की बात करते हैं 21 जून की बात करते हैं तो कैंसर करकर एका की उपर यहां पर संलाइट आती है और यहां पे सबसे लंबा दिन होता है और समर सॉल्स लगता है समर स्ट्रायज नोर्थ हमिस्पेर में इकोिणोक्स मैं इपको बताओ थिया था ठीक है हाँ दिकर एक चीजस मैं आपको बाता हूं एक चीज आपको बताता हूं आपको ये चलती जाती है तो flow flow में कुछ हो सकता है क्योंकि live classes में ऐसा हो जाता है क्योंकि recorded classes में अलग चीज होती है यहां पर कुछ लग चीज होती है क्योंकि आपके साथ इंट्रेक्ट करना पड़ता है थोड़ा बहुत तो क्या होता है कि हो सकता है कि कहीं पर हमने कुछ गलत बोल दि तो आप मुझे Instagram के उपर message पक्का करना है आपको Instagram Facebook के उपर, कहीं थी message आप मुझे कर सकते हो, कि सर मुझे लगता है कि यह statement ऐसी होनी चाहिए, जो भी आपको doubt लगता है, मुझे वहां पर send कर दो क्लियर अगर आपके कोई पेपर हो रहे हैं जा कोई पेपर आ चुका है हो चुका है तो आप मेरी इमेल आईडी की उपर अपना डाउट सेंड करो ठीक है और अगर आपको लाइव लेक्टर के अंदर कोई दिक्कत लगती है कि हाँ यहां पर कुछ श्रेटमेंट गलत हो गी ह बताईए जी यह बोलाया था किस को ठाई दैनल को इसमें ड ऑप्शन बनेगा राइट डंस और यह इंडोनेशिया है आइलेंड कंट्री मैंक Kumum नमबर आफ islands clear answer is Film two option बनेगा राइट एक्ष्यड वनेगा राइट अज़िजग मिए डी उप्षिन बनेगा राइट अउसर थाइव जब लिंड बंड्रण इस्टाइब डान टीमान वॉइट इंपोरड नेक्स्द देखिए जे क्या बनेगा इनKevin से कौन सी ऐसी greenhouse gas mention नहीं है United Nation Conference Framework Convention on Climate Change के अंदर कौन सी mention नहीं है ये बोल रहे है six greenhouse gases की बात करी गई थी छे greenhouse gases gases की कौन कौन सी carbon dioxide methane nitrous oxide N2O और sulfur hexafluoride hydrofluorocarbon और यहां पर फ्लोर कारपन तो यहां पर तो किसकी बात नहीं करी गई यहां पर डैडिस carbon monoxide की बात यहां पर नहीं करी गई थी carbon dioxide को करी गई थी biogas का पार्ट बनती है यह gas ठीक है methane is CH4 damp gas marsh gas भी इसको important the silent killer carbon monoxide is a silent killer clear होगे आप लोगों को यह carbon monoxide एक ऐसी गयस है जिसकी 200 time capacity है ब्लड के साथ combine करने की blood के साथ combine करने की 200 time capacity होती है carbon monoxide की next बताईए अगला बताईए फड़ा फट कोशन क्या बनेगा इन में से ऐसा कौन सा स्मूद्र है कौन सा ऐसा सी है जिसमें जो है आपकी कोई भी कोश्ट लाइन नहीं है कोई भी कोश्ट लाइन नहीं है वाइट सी जो है यह आपका पढ़ता है रश्या के अंदर इसकी तो कोश्ट लाइन होगी होगी ठीक है इसकी तो कोश्ट लाइन होगी तस्मानियन सी जो है आपका ये साूथ पैसिफिक ओशन का पार्ट बनता है खास करके ये और न्यूजिलैंड के बीच में देखने को आपको मिलता है और आपका जो है सारगासो सी ये आपको देखने को मिलता है नौर्थ अट्लांटिक ओशन के अंदर जैप जैपान सी जपान में देखने को आपको मिलेगा जपान के बीच में थीकर है तो बहाँ यां पी क्या घारा कि जिसकी तट्या रेका है आपका सार गासो शी यहां पर कोई तट्या प्रांस से हमने इसको बोरो किया था इसमें एक्वायर किया थे बी आप्शन क्या बनेगा यह रिखा नहीं देखने को आपको मिलती तो वैरी वैरी इंपॉर्टंट है नौर्थ अमेरिका में नौर्थ अट्लांटिक ओशन के एक पार्ट बनता है आंसर इसमें सी ऑप्षिन बनेगा सारगासो सी इस दा कारेक्ट अंसर क्लियर सी ऑप्षिन इस दा राइट वान नेक्स्ट रफाइल जो है हमने कौन सी कंट्री से एक्वाइर किये थे रफाइल जो है हमने कंपनी थी डसॉल्ट क्लियर डसॉल्ट कंपनी थी और कौन सी कंट्री से फ्रांस से हमने इसको बोरो किया था अंसर इसमें एक्वाइर किये थे बी ऑप्षिन क्या बनेगा राइट अंसर 36 राइफल रफाइल की बात करी गई थी और कितने अमाउन में 59,000 क्रोड में 59,000 क्रोड के अंदर जो है हमने इस टीज को खरीदा था एग्रिमेंट हुआ था हमारा फ्रांस के साथ बिलकुल जी क्लियर होगे आप लोगं को अंसर इसमें बी ऑप्षिन बनेगा करेक्ट अंसर यह हैं जी रफाइल, दा गेम चेंजर सबसे ओल्डेस रॉक्स जो है कहां पे मिलती है यहां पे ध्यां रखना सबसे ओल्डेस रॉक्स पूचा है चटाने पूचा है, इसने ये नहीं पूचा, ओल्ड फोल्ड माउंटेन बताओ ध्यां रखो कोशन का, यहां पे ओल्ड फोल्ड माउंटेन का कोशन नहीं है यहां पर question क्या है आपका oldest rock का question है clear rocks का question है तो वो आपकी धारवार reason करनाटक के अंदर धारवार reason है यहां पे सबसे ज्यादा जो है आपकी पुरानी वह मिलती है डाड़िस चटाने मिलती है करनाटक reason के अंदर और यहां पे जो अरावली हैं वह आपकी fold mountain है ध्यां रखना हि किवालिक आपकी mountainous reason का Himalayan mountainous reason का पार्ट है तो अंसर इसमें देखो गलत कर रहे हो ना सारे गलत कर रहे हैं सारे बच्चे गलत कर रहे हैं इसका अरावली इंसर टिक करके हमकब करते हैं। हंदी को लेंग्विश को पर्मोट करने के लिए 2006 से हमने से सलिबरेट करना और यहाँ घंवरि G10بةdid का दिन होता है थैं हम सेलिब्रेट करते हैं हिंदी दिवस जो हमारा इंडिया में सेलिब्रेट किया था नैशनल हिंदी दिवस यह सेलिब्रेट करते हैं 14 सेप्टमबर को सेलिब्रेट किया जाता है यह जो हिंदी दिवस बच्चे को हम education provide करते हैं under article 45 जो है इसमें हम age of 40 age of 6 years तक जो है हम इसको education provide करते हैं age of 6 year को क्योंकि 86 amendment तीन चीज़ों के साथ जुड़ती है एक तो आपका ग्यार्वी fundamental duty के साथ 11 fundamental duty जिसमें 6-14 साल के बच्चों को पढ़ाना पेरेंट्स की duty होती है और 86 सांशोधन आपका आर्टिकल 21 ए भी आ है राइट व एजुकेशन वाया छे से 14 साल के बच्चों को पढ़ने का राइट है और साथ के साथ 45 आर्टिकल में भी लिखा हुआ है जो DPS में इसका पार्ट है कि आप 6 साल तक के बच्चों को free education वाहां पर प्रोवाइड करोगे अपने schools के अंदर तो answer इसमें क्या बनेगा आपका बी option बनेगा age of six year is the correct answer clear होगा आप लोगगो yes बी option बनेगा right answer B option sound के लिए इन में से statement जो है वो गलत कौन सही कौन सी है सही पूछ रहा है सही statement इन में से कौन सी है clear sound के लिए धवने के लिए statement कौन सी सही है sound waves आधा transfer waves ये point गलत है जी ये आपकी जो है अनुप्रस तरंगे नहीं होती ये longitudinal होती है अनुधैग्रेया होती है ये longitudinal अनुधैग्रेया ठीक है ये आपकी longitudinal waves होती है ये point आपका गलत हो गया पहला और दूसरी बात को sound को travel करने के लिए एक medium की जरुरत होती है इसी कारण इसको यांत्रिक तरंगे भी कहते है mechanical waves भी इसको कहा जाता है clear होगा आप लोगं को तो इसी 20 किलो हर्ट से उपर होती है गलत point है जी ये 20 हर्ट से लेके 20 किलो 1000 हर्ट तक होती है 20,000 हर्ट तक देखने को आपको मिलती है clear range उसे 20,000 KHG बोला है यहां पर किलो हर्ट है यहां पर ध्यान रखो किलो का मतलब 20,000 हर्ट की बात कर रहा है ये point गलत हो गया sound waves को medium चाहिए उसको travel करने के लिए point सही है जी तब ही तो हमने कहा कि ये mechanical waves होती है और non periodic sound waves जो होती है उनको noise कहते है ये भी आपका point बिलकुल सही है तो answer इसमें क्या बनेगा आपका D option बनेगा 3 and 4 is the correct answer clear जी बिलकुल 3 and 4 क्या बनेगा आपका statement correct बनेगा right answer D option बनेगा right one ठीक है 3 and 4 बाकी आपके point गलत है नेक्स बदाएं इन में से कौंसा statement correct नहीं है किसके लिए बुकम के लिए अर्थ के के लिए कौंसा statement इन में से correct नहीं है तो यहां पर point देखे जी ध्यान से समझे क्या गयता है it is caused by the endogenic forces of the earth बिलकुल earthquake जो होता है अंदर आपकी play tectonic moment होती रहती है तब होता है वो डिक्टर स्केल के द्वारा मेजर किया जाता है यह भी point सही है damage जो होता है मर्कली स्केल से measure करिया जाता है जिसमें हम intensity को measure करते है यह भी आपका point बिलकुल सही है epicenter जो होता है point deep under the ground where it actually begins यह point आपका गलत होता है क्योंकि जहां से begin होता है start होता है उसको हम focus के उपर ह हाली साइड पर होता है epicenter clear focus को हम और क्या कहते हैं hypo center focus को हम और क्या कहते हैं hypo center तो answer इसमें क्या बनने वाला है आपका d option बनेगा correct answer epicenter is the point deep under the ground यह गलत है epicenter is the point above the ground above the focus clear answer इसमें d option बनेगा right answer clear हो गया जी यह d option बनेगा right answer यहाँ पे देखे जी यहाँ पे है focus यह आपका focus यह center वाला पार्ट यह focus clear focus के ऊपर की बात करते हैं यहाँ पे आपका epicenter this is the epicenter clear so this is the earthquake वाला part next देखे जी क्या है इनमें से ऐसा कौन सा rate है जो bank द्वारा rb द्वारा मेजर नहीं किया जाता not determined by the RBI CRR यह भी पताया था मैंने किया जाता है SLR भी किया जाता है प्राइम लेंडिंग रेट नहीं किया जाता प्राइम लेंडिंडिंग रेट क्या होता है जिसमें आपके अरे बैंक के लिए अच्छे साबित होंगे जो ट्रस्ट वर्दी परसन होते हैं और बैंकों के तो वह इसमें जो है प्राइम लेंडिंग रेट में इसको पैसा मिलता है तो अंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका डी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर प्राइम अप्शन बनेगा गलती से गलती मत करना कन्फ्यूजन दी हुई है यहां पे आपको पार्ट फॉर फिफ्टीवन फंडामेंटल डूटी हमने फॉर्टी सेगंड अमेंडमेंडमेंट एक्ट 1976 के अंदर हमने एड करी थी क्लियर हो गया और फंडामेंटल डूटी का आर्टि अमेंडमेंट एक्ट टू थाउजन टू के अकॉर्डिंग श्यासीवां संशोधन दोहजार दो के अकॉर्डिंग क्लियर होगे आप लोगो तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका डी ऑप्शन बनेगा गलती करोगे क्योंकि 4A भी आना चाहिए 51 आर्टिकल जो है आपका व बहुत बार मैं डिस्कस कर चुका हूं इन में से ऐसी कौन सी स्टेट है जो नहीं बाइसक्ट होती ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से कौन सी स्टेट जो है बाइसक्ट नहीं होती ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से आठ स्टेट बाइसक्ट होती है स्टार्ट गुजरात गुजरात के बाद आता है राजस्तान राजस्तान के बाद MP 36 जारखंड वेस्ट बेंगॉल चीक है और उसके बाद त्रीपुरा और उसके बाद मिजोरा तो यह आपकी आठ स्टेट होती है यहां पे मेरे को मुझवानी याद है तो आपको भी मुझवानी याद होना चाहिए तो इनमें से आठ आपकोकी ड्रॉप आपकी अफंसर को इंडिया में मद्या प्रदेश के अंदर एकी रीवर है जो दो बार कारती है ट्रॉपिक अफंसर को इन ट्रॉपिक रॉप कैंसर सिर्फ एक रीवर एक पूरे वर्ल्ल रेंड एक जगहा पे करती ऑगला जहां पना प्रद 2760 chau rolling plan क्या होता है rolling plan क्या होता है rolling plan जो है यह जंता government ने दिया था उसव्यम्laugh Одसना पर्यंतम पर मुराजी दिशाई आपकी सरकार थी मुराजी दिशाई वा फ्ल्यून प्रवय पहले क्या होते था पांच साल के plan बनाई राते थे फांच साल का result आता था और को हम देखते थी result देखके result देखके उसमें कम्यां देखके next five year का plan बनता था rolling plan में क्या बोला गया था एक साल का हम plan बनाएंगे एक साल के बाद जो भी इसमें गलतिया होई होंगी उसको मतलब उसको assess करेंगे उसका result देखेंगे फिर उसके बाद plan that changes its target and allocation every year so हर साल का plan हर साल आपके टार्गेट चेंज होना हर साल जो है आपको नया पैसा एलोकेट होना तो यहां पर बच्चे क्या बोल रहे हैं बी ऑप्शन भी बोल रहे हैं एलोकेशन तो ठीक है बाई मैंने आपको क्या बताया इसको assess करेंगे रिजल्ट देखेंगे target set करेंगे फिर अगला साल फिर टार्गेट अगला साल इस तरीके से किया जाएगा इसमें अंसर डी option बनेगा यह बाकिए points confusion करने के लिए आपको डाले गए ऐसे confusion करने के लिए डाले गए हैं कि आपको गुम्रहा करने के लिए कि आप अंसर वहां पर टिक कर दो अंसर इसमें डी option बनेगा कि समझाए आप लोगं को गलती नहीं करने हमने paper में यहीं गलती कर लो paper में गलती नहीं करनी उसमें देखो मैंने हमेशा आपको बात बोली है कि आपको paper आता होगा जो हम कर रहे हैं वह चीज़ आती होगी आपको लेकिन आप क्या करोगे जबर्दस्ती गलती से गलती करोगे जाने के अगर आप कहोगे कि हाँ यह कोशन मुझे आता कवेक्षण आपने लड़ना है आजकल 54 के अंत्र प्रेजिजरेंट के इलक्षण के बारे में लिखा गया है को एक कौन्सी कॉलिफिकेशन उसकी जो वें नहीं होती इनक्रेक्ट बॉला है इन में से ुप इंडिया होना चाहिए यह पॉंट तहीं है उसके पास औफिस आगे深 अपुर्पा कि पीपल जाने कि लोकसभा की जितनी होनी कि घुलीयना गलत है पॉंट आपका वो 30 साल का ना होके 35 साल का होना चाहिए 35 यह का होना चाहिए सो अंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर अगें एज का आपको मैंने बताया है 18 और 18 प्लस वाले वोट कर सकते हैं 21 साल वाले पंचायक मुनिसे प्लिटिक एलेक्शन लड़ सकते हैं 25 साल वाले जो है विदान सभा का विदान सभा का और लोक सभा का एलेक्शन 30 साल वाले जो है विदान परिशद राजे सभा का एलेक्शन 35 साल वाल प्रेजिएंट वाइस प्रेडेड़ और गवर्णर का इलेक्शन लड़ सकते हैं तो उसी में यह क्या बनने वाला आपका डी प्षों बनेगा राइट अंसर क्लियर और ऑज आपको कि याइस कि अगला पता यह फटाफट का अंसर बनेगा new question है इनमें से कां सा ऐसा हॉर्ण्य हे हमारी बॉड़ी के अंदर थे हमारी बॉड़ी के अंदर जो है आपका like in hormone कर का कौन सी चीज़ है ब्लड कैल्शिंगी में फॉस्टेद को रेगॉलेट करती है वह कौन्सा हॉर्वण करते हैं यह थायरट हर्मोन यह अबже दो चीजे होती है अब क्या होता है केल्सीतोनीन होर्मोन निकलता है कैल्सी टोनिन कैल्सी टोनिन क्लियर और एक निकलता है पैराथायरड होर्मोन जो है तब निकाला जाता है जब हमारी बॉड़ी के अंदर कैल्सी टोनिन निकलता है लेकिन कैल्सी टोनिन तब निकलता है जब हमारी बॉड़ी के अंदर कैल्सी टोनिन निक लेगा रेगुलेट करने के लिए तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका सी ऑप्षन बनेगा वही कोशन यह पूछ रहा था अगर यहां पर पूछ लेता कि कमी हो रही है कैल्शियम की तो कौन सा तो कैल्सी टूनिन इसका अंसर बन जाता एक यह आपका गेंगा रोग वाइट इस बरती चली जाती है जीसे आप कहते हैं तो ठीक है और अगर थोटी अड़े निकल आएं तो डवार्फिजम खोटा बोनापन जिसे आप कहते हैं और अगर कहीं होता है चिंद भी वार को है मतलब ठोड़ी भी बाहर को है उसको प्रते आप अपर बनता है सो मैट से पैंक्रिया से अगनाशिया से और अलफा सेल निकालते हैं यह यह कब निकलता है जब आपकी बॉड़ी के अंदर जो है ग्लाइकोजन ज्यादा हो जाए और आपकी शरीर को जुरुरत हो गुलुकोज की यह क्या करता है ग्लुकागॉन होर्मन ग्लाइकोजन टू ग्लुको से मिनने आपको बताया था पैरा थार्ड ग्लैंट से पैरा थार्ड हॉर्मोन निकलता है तब जब आपका कैश्यम और फॉस्वेट को रेगुलीड करना हो ठीक है और प्लस आपका कैलसी टोनिन इसके बारे में लिखा नहीं है बट चलो मिनने आपको बताई दिया था कैलसी ग्रोथ के अंदर जो है कौन सी चीज़े बनती है कोशें यहां पर ध्यां से समयना है ग्रोथ का मतलब यहां पर यह है कि आप सबोस करो कि आप एक्जाम दे रहे हो एक्जाम आपका क्लियर हो गया तो आपकी ग्रोथ हो रही है ना आपने एक नेक्स टेप आगे कर लिया फिर आप एक नेक्स टेप आगे बढ़ रहे हो डिपार्मेंट पेपर देगे या कुछ करके तो ग्रोथ इस तरीके से आपकी ब Multim queria के भिष्ण होुआ कि हमारे चलडु की यह कर से जदा कंपकनी के लिए वहाँ पहुंच आ तो आपकी growth हो रहे है वह growth कैसे टीपेंड करेगी आपकी performance के उपर अगर आपकी performance अच्छी हो रहे है तो समझ आया विए इंडिया की country कीिadhuद करेगी प्रफॉरमेंस की ऊपर प्रफॉर्फ्रसकिस की economy इकनोमिक प्रफॉर्मैंस कहाँ से देखी जाती यापकी GDP से देखी जाती है GDP का मतलब क्या होता है कि एक साल के अंदर आप कितनी फाइनल चुछ गुड्स पर्डूप्ड कर रेक साल के अंदर डाइड़िस अपकी यूऊणिक प्रफॉर्मेंस क्लियर और एकनोमिक प्रफॉर्मेंस के उपर डिपेंड करती है आपकी एकनोमिक ग्रोथ लेगें ध्यार रखना एक होता है आपका एकोनोमिक डेवलप्मेंट एक होता है क्या होता है कि लिए आपकी पर प्रकेपीटा इंकम के साथ मतंब प्रतिव मतलब करते है क्या है लूक्त ऑले ठली में कवाना खाता नहीं अब यो है अग is my development clear कि मेरी development हुई है growth is performance development is मेरे में improvement क्या रही है अगर मैं पहले जो है एक normal shirt पहन लेता था आज कल थोड़ी से मैं अच्छी shirt पहन रहा हूं that means my development improvement होना आपके अंदर improvement technical technology changes आना that is called improvement clear यह दिया रखना so this is called development and growth and development का concept आपके सामने आ चुका है clear हो गया आप लोगं को यह ठीक है तो यहां पर यह आपका फेक्टर जो मैंने बताया है छोड़ो इसको आगे देखो green revolution जो है green revolution आया था इसमें इंडियन agriculture के अंदर farmers के उपर farmers किसके उपर depend हो गए है देखे green revolution जो आया 66 67 में आया विलियम गैड ने यह टर्म दी थी विलियम गॉड गैड कुछ भी कह देते हो आप नॉर्मन बर्लोग वाज़ा परसन जिन्हों ने जिनको बोला आता है father of green revolution में स्वामी नाथन इनको बोला आता है father of green revolution in India green evolution सबसे ज़्यादा rice और wheat के उपर असर पड़ा था गेहूं और चावल के उपर rice वाले जो बीज आये थे hyb seed आये थे वह आये थे कहां से फिलिपिन से अधिक उपजाउता वाले बीज और गेहूं वाले आये से कहां थे वह आये थे मेक्सिको से ठीक है तो क्या होता है कि इसका dependent हमें किसकी उपर बन गए हम किस चीज की उपर इसकी उपर dependent बना दिया हमें उल्वरक और कीट नाश्यक की उपर फर्टिलाइजर और पैस्टिसाइड की उपर dependent बना दिया अंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर येस बी ऑप्शन इस अ करेक्ट वान बी ऑप्शन नेक्स्ट बताईए जी हीमन बॉडी के अंदर सबसे बड़ी जो है आपकी ब्लड वैसल कौन सी है लार्जेस्ट ब्लड वैसल रक्त वाहिका इन में से सबसी ज्यादा कौन सी है डैडिज ए ओटा महा ध्रमनी जिसे आप कहते हैं एओटा इस लार्जेस्ट ब्लड वैसल ए is pulmonary artery, renal artery के अंदर जो है आपका ये किसके साथ जुड़ती है kidney के साथ, और coronary artery में आपको बताया था, coronary धमनी ये हमारी heart की muscles तक जो है, आपके blood पहुंचाती है, अगर coronary artery में कोई घड़ बड़ तो heart attack भी हो सकता है किसी भी person को, तो answer इसमें क्या बनेगा, आपका b option बनेगा, aota महा धमनी is the correct answer, clear, aota महा धमनी, तो देखो ये आपकी branches हैं, aota की, यहाँ पर बड़ी बड़ी, ठीक है, aota branches हैं ये, clear, याद रखना, चले जी, अगला question देखते हैं, ecosystem term जो है, ये पहली बार किसने use करी थे, ecosystem का मतलब होता है, biotic और non-biotic components का आपका relationship, clear, environment के साथ relationship आपारा, तो that is called आपका ecosystem, समझाया, तो ये ecosystem का जो word use किया था, वो tensley ने पहली बार use किया था, tensley ने पहली बार use किया था, answer इसमें क्या बनेगा, आपका, c option बनेगा correct answer, yes, c option is the right one, tensley is the correct one, ecosystem word जो है, basic unit of आपका nature है, tensley ने बताया था, ecological system भी इन्होंने word use किया था, clear होगे आप लोगों को, इन्होंने बताया था, कि जो nature है, वो एक system की तरह काम करती है, जिसमें organs और communities जो है, वो influence होते हैं, non living environment के साथ, और ऐसा ही non living environment आपका संबंदित किसके साथ है, आपका living part के साथ संबंदित है, clear, ये ध्यान रखना important है, चलिजी, अगला बताया ये फट अफट कोशन क्या बनेगा, how do most insects respire, जो सबसे ज़्यादा अधिकांश कीट होते हैं, ये श्वसन कैसे करते हैं, सबसे ज़्यादा insects के सरीके से respire करते हैं, ये आपको बताना है, तो इसका जो answer बनेगा, वो बनेगा आपका, that is by trackle system, ये आपको याद कर लेना है बाई, ये कुशन आप याद कर लीजे, trackle system द्वारा, चीक है, insect की study को हम क्या कहता है, entomology, entomology कहा जाता है, क्या entomology, very very important answer इसमें C option बनेगा, correct answer, entomology, तो भाई इस तरीके से tracklea होते हैं, ये सांस लेते हैं, यहाँ से सांस आती है, आपको चलिए, next बदा ये, amendment होती है, सविधान के अंदर कहां से start की जाती है, amendment मतलब change in the constitution, अगर आपने सविधान के अंदर कुछ चेंज करना है, और ये कौन से article में है, 368 में लिखा जाता है, और आपका part 20, पार्ट 20 के अंदर, और हमने amendment का procedure लिया था, South Africa से, clear होगे आप लोगों को, तो ये amendment अगर आपने कुछ भी change करना हो, सविधान के अंदर change करना हो, तो किसी भी सदन से bill start हो सकता है, किसी भी सदन से, तो that means, by the introduction of bill in the either house of the parliament, संसत में किसी भी विदेग पेश करने से, जो है, आपके किसी भी house में bill पेश कर सकते हैं, और आपका proper तरीके से जो है, जो है amendment हो सकती है, अंसर इसमें D option बनेगा, right answer, clear, very important, part 20, South Africa, article 368, super important question आई वाला, यह वोशन बड़ा important है, बताई है इसमें, इसमें answer क्या बनेगा, इसमें बोल रहा है, विजिन अगर इंपायर का जो downfall देखने को मिला था, वो किस कब देखने को मिला था, विजिन अगर इस टाइम पे 31st टेट बनी है, हमारी गोशित की गई है, करनाटक के अंदर है ये, ठीक है, अभी आज की न्यूज बता रहा हूं, मतलब आज की नी, मतलब अभी की न्यूज है, कुछ दिन पहले ही, विजिन अगर को 31st डिस्ट्रिक गोशित किया गया था, कहां का, करनाटक का, विजिन अगर का नाम है हमपी, और ये तुंग बद्रा रीवर के किनारे के उपर है, तुंग बद्रा रीवर के उपर, क्लियर, हरी हरे एंड बुका ने स्टार्ट किया था, लेकिन बात यहां पे है कि डाउन फॉल की बात कर रहे हैं, तो वो कौन सी लड़ाई थी, तालिकोटा की लड़ाई थी, तालिकोटा, और इसको बैटल आफ राक्षसी एंड तंगडी की लड़ाई भी इसको कहा जाता है, क्यूंकि एक सदा शिव राव, एक राजा था, जिसका प्राइम निस्ट्र था, आपका, डैडिस रामा राया, प्राइम निस्ट्र रामा राया की जो पॉलसी थी, वो साउथ के अंदर, जो आपके लोग थे, मुस्लिम इंपायर था, उनके लिए अच्छी नहीं थी, तो जिसके कारण मुस्लिम लोग जो है, भड़के हुए थे, मुस्लिम लोगों ने एक ग्रूप बनाया वहाँ पे, तो जो लड़ाई लड़ी गई तालिकोटा की राक्षेसी और तंगडी की लड़ाई काते हैं, तो इसमें सदाशी वराओ को हरा दिया गया था, मार दिया गया था, और इस तरीके से पूरा पूरा भीजे नगर इंपायर खतम हो गया था, प्लियर हो गया आप लोगों को, तो अंसर इसमें क्या बनेगा, बैटल ओफ ताली कोटा, ये कभी लड़ाई करी लड़ी थी, 1565 में, 1565 के अंदर ये लड़ाई लड़ी गई थी, क्लियर हो गया आप लोगों को, येस, जी बिल्कुल, ठीक है, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, ठीक है, अगे देखते हैं, बैटल ओफ कानवा, बैटल ओफ कानवा का युदक, जो है, 1527 इसमें में हुआ था, इसमें बाबर और राना सांगा के बीच में, और पानिपत की तो तील लड़ाई होई हुई है, 1526, इब्राहिम लोधी, बाबर की, और 1556, हेमू, और बैरम खान की, 1761, एमशा, अब्दाली, और मराठा की, मराठाओं में थे, सदाशिव राव, भाव, तो इसमें जो अंसर बनेगा, बैटल ओफ ताली कोटा, इसमें जो अंसर बनेगा, राइट अंसर, ताली कोटा, 1565 के अंदर लड़ाई हुई थी, 26 जनवरी 1565 की दिन था, 26 जनवरी 1565 का दिन था, तो इस इस वेरी इंपॉर्टन कोशन, क्लियर, विजे नगर इंपायर, खतम, एंटिबॉइटिक जो है आपका पैनिसलीन, ये कहां से लिया जाता है, फटवट बदाईए, एंटिबॉइटिक जो पैनिसलीन है, ये कहां से आप अप्टेन करते हैं, पहली बात तो पैनिसलीन जो है वो डिस्कवर कहां से किया गया था, पैनिसलीन नोटेटम से, पैनिसलीन नोटेटम से जो है इसको बनाया गया था, और पैनिसलीन जो बनाया था वो अलेक्जेंडर फ्लैमिंग ने बनाया था अलेक्जेंडर फ्लैमिंग ने क्लियर याद रखिए अलेक्जेंडर फ्लैमिंग ने इस वेरी इंपॉर्टेंट सो यह कहां से बनाया गा जी फंगसे बनाया था कुकर मुता अंसर इसमें क्या बने नाइक्स देखें, जो है लाल मिटी कहां पर देखने को मिलती है, लाल मिटी लाल इसलिए जूँगी उसके अंदर फीरों देखने को आपको मिलता है, कौन से रीजन में देखने को आपको मिलती है, बताइए जी, कौन से रीजन, कंट्री का कौन सा पार्ट होता है, जहां पे आपकी ये देखने को मिलती है, खास करके, तमिल लाडू के अंदर बात करी जाए, करनाटर के अंदर, आंदर प्रदेश, च्छतिसगर महाराष्ट्रा उरिश्या के अंदर बात करी जाए तो लाल मिटी देखने को मिलती है तो यह पर दिखा देते हैं आपको लाल मिटी चीक है तो यह आपकी लाल मिटी यह थोड़ा सा आपका मध्यापरदेश का भी पार्ट टच कर जाता है यहां पर तैलेंगना उरिशा वाला पार्ट और थोड़ा बहुत महाराष्ट्रा वाला पार्ट और यह जो रिजन है आसपास जो है यहां की अंदर जो है देखने को मिलती है आपकी लाल मिटी और यह रिजन कौन सा है आपका जो डैट इस अश्रन एंड अड आपका देकन प्लेटू इस और डैकन के इस्टन डिरेक्शन में और साउथ डिरेक्शन में देखने को मिलती है क्या लाल मिटी इस इंपॉर्डन वान क्लियर ऐसी निटिक करना ध्यांसे एफ्यक्ट को ध्यांसे समझ के हां बिल्कुल जी बिल्कुल ठीक है और यहां पर सबसे अधिक उपजाओ वाली यह क्या करते हैं रिवर्स आती है यहां से सारी मिटी लेकर आती है यहां पर पूरी इंडिया में 40% एरिया के अंदर आपकी डैडिज एलूवियल इन स्वाइल जिलोड मिटी होती है तब ही देखा होगे कि नौर्थ इंडिया के अंदर इन स्टेटों के अंदर ही अग्रिकल्चर क्यों जाता है क्योंकि मिटी इतनी पुझाओ भूमी है यहां पर क्लियर हो गया यह चलिए अगला कोश्चन देखिए बस थोड़े से कोश्चन रहे हैं ज्यादा कोश्चन नहीं रह देंगी यहां पर जमीन मिल जाएगी तो इस जगह को संभालेगा तो तूझे क्या करना है कि जितने भी वहां से पैसा इकठा होगा वह तेरा है ठीक है लेकिन तेरे को भूमी तेरी पुष्टों को नहीं जाएगी कहने का मतलब कि तरी जनेरेशन ट्रांसफर नहीं होगी जैसे उस बंदे की डैथ होगी वह पूरी की पूरी भूमी राजा के पास फिर आ जाएगी क्लियर सो मनसफदारी सिस्टम अच्छा और एक चीज़ और है कि उसको जो भी पैसा मिलता था उसके साथ साथ उसको क्या करना पढ़ता था आरमी खड़ी करनी पढ़ती थी किंग प्रिख लिए क्लियर यह भी आपको द्यान रखना तो मनसफदारी पिता जो है वह मेंली चली थी अकबर के टाइम पे अंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा और सबसे ज्यादा मनसफदारी मिलती थी राजा मान सिंग को प्लियर वेरी इंपॉर्टन है और उसमें सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट अंसर येस क्लियर जी येस सी ऑप्शन बनेगा और बाबर की बात करते हैं तो बाबर की तो बाहरतम डिसक्यर्फ सकते कि कितनी लड़ाई लडई लडई इसने बाबर को दफणाय कहां पे गया था पहले पहले जो है आगरा के अंदर अराम बाग पींदर जो body है काबुल में लेके जाई गई थी दो राजा ऐसे हैं मुगल्स के अंदर जिन्हों ने अपनी ओटो बाइग्राफी लिखी है एक बाबर और एक आपका जांगीर इन्हों ने लिखी है तुजु के बाबुरी इन्हों ने लिखे तुजु के जांगीरी जांगीरी इन्हों पेंटर किंग इसको कहा जाता है हुमायू की लड़ाई लड़ी थी शेर्शा सूरी के साथ शेर्शा सूरी के साथ बैटल ओफ चौसा बैटल ऑफ कन्योज 1549-1540 और दोने लड़ाईओं में कौन हा रहा था हुमायू हा रहा था और पूरा का पूरा राज सब नेचर ऑफ जौब के उपर डिपेंड करता रैंक मिलता था मनसब दा जो है भूमी को जो होल्ड करता था इस तरीके से क्लियर आफ्टर हिस डैथ दा जो भी सारी चीज होती थी वह सारी किंग के पास चली जाती थी चलिए अगला बताए फटाफट अगला बताए जी फ सिमन्ट के अंदर इसमी कई बनेगा सी ऐप्षण बनेगा लाइम्स्टों और क्ले को यूज किया जाता है सिमेंट के निदर और इसके अंदर डाला जihat सम sub stop डाला जाता है अब को ह Lori यहां पर ध्यांसे समना कि अगर आपसे पूछा कि जिपसम हम क्यों डालते हैं सिमेंट के अंदर जिपसम सेटिंग टाइम को इंक्रीज करने के लिए इंक्रीज दा सेटिंग टाइम सेटिंग टाइम को इंक्रीज करने के लिए आपका जिपसम डाला जाता है ठीक है और आपकी setting reaction को कम करने के लिए जाने के reaction जल्दी ना हो तो reaction को कम करने के लिए reduce करने के लिए reduction करने के लिए ये gypsum डाला जाता है ये भी important question है तो answer इसमें क्या बनेगा आपका C option बनेगा, cement के अंदर डाला जाता है answer इसमें C option, तो आप समझ पा रहे हैं कि हमारे 10,000 जो MCQ course है उसकी value क्या है वो पैसा पैसे की तरफ आप बागते हो बहुत जादा हो कि 2000 रुपया खर्च करना पड़ेगा, लेकिन 2000 रुपया आपकी जिंदगी चेंज कर सकता है मैं आपको बता दूँ, ठीक है, क्योंकि उसमें एसे कोश्चन बता ने कितने डिसकस की है मैंने क्योंकि YouTube के उपर मैरे पास time limited होता है, आपको भी पता है, मैंने कितनी बार आपको बता है, कि YouTube के उपर मैं इतना काम नहीं कर सकता, क्योंकि app हमारी है, पेड, सारा खर्चा हमारा है उसके उपर ठीक है हमारी कंपनी कर रही है सब कुछ खरजा तो उसमें मेरे पास टाइम लिमिट कोई निया जितना मर्जी में पढ़ाना चाहता हूं पढ़ाता हूं और दबा के पढ़ाया जाता है वहां पे तो यह बनेगा जी आपका सी ओप्शन इस दा करेक्ट आंसर क्लि जिबसम आइरन स्टोन यह डाले जाते हैं सिमिंट के अंदर चलिए अगला बताएए अगला बताएए फटा फट गरीब कौन होता है बढ़ाई पैसे से एक बंदा गरीब नहीं है मैं आपको अब भी बता दूँ सोच से बंदा गरीब रह जाता है तभी हमारे देश में ज मैं आपको बढ़ा दूं ठीक है अधर्वाइस बहुत सारी लोग हैं जितनी आप कहानिया सुनते हों कि हां यह बंदा इतना बड़ा बना सोच से बंदा गरीब नहीं था यह गरीब अमीरी की जो बाते करने लग जाते हो ना आप लोग ठीक है उसमें वो चीजे तुम्हारी गुम जाती है समझाया और एक चीज़ और बताता हूं कि स्टूर क्या होता है कि हम जितना भी पढ़ा लेना जितना भी पढ़ा लें आपको तेरी तो ड्यूटी थी यह सुनने को एंड में मिलता है जिसमें यह उत्तम साब जो भी थे बात कर रहे थे यह काफी टाइम से ठीक है अगर बाकी था ना तो तुम बाकी लेक्चर भी कि सुन रहे हो वो भी सुनी रहे हो मेरे सी सुन रहे हो ठीक है तो जो भी आपकी जो बकवास वाजी जो बीच में चलती रहती है ना कि मैं अपनी सोच से इतना बढ़ा हूं बाई मैं बहुत मतलब मिडल इंकम फैमिली से बिलॉंग करता हूं मैं बिल्कुल हिंदी में मैं पढ़ा हुआ उस्टूडेंटों मैं बहुत आगे जाके बाद में इंग्लिश चेंज हुआ मेरा मेनत करिए यहां पर पहुंचने के ल कि अगला कोशन देखते हैं क्या कहते हैं चलिए अगला बताइए है दा मोस्ट अबंदेंट मैटल इंद अर्थ करस्टेज जल्दी बताइए जिए फड़ा फड़ा बताना है दा मोस्ट अबंदेंट मैटल इंद अर्थ करस्ट इस को कई हां बहुत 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 रहें पर दिख रहा है मुझे शचेट में दिख रहें बहुत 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 रहें हैं लेकिन पक है सिना पर क्या है मैटल की दातू की तो दातू में सबसे ज्यादा मिलती है कौन HipCan स्6 ऑप्शन बनेगा अब जिनको मैंने बोल दिया ना वो क्या कर लेक डिस लाइक रो शेर नहीं और इस io गोदेश्णाइक कर ल कर्णाइंट स्लाइक करो आए मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता ठीक है अंसर इसमें सी ऑप्षिन बनेगा राइट अंसर और अलमीनियम की और आपको याद कर लेनी है बॉक्साइट होता है ठीक है और कॉरंडम यह दो आपकी ओर्स हैं किसके अंदर इसमें सी क्शिन बनेगा राइट अंसर घ्रणी सिलिकॉन है बात करेशे मैटल्क यह मैटल की तो दूसरा मेटल आपका आता है डैटीज तो डैटीज आपका आइरन ठीक है आइरन इस अ करेक्ट अंसार क्लिवर होगे आप लोगों को कि सोच सोच बहुत सही गया है तुम कि सही आप सही बात है सही बात है कि साथ इन में से कौन सी टम मैच नहीं करती इस नौट एस्ट विद्धा साउंड वेव पल्लो बस बहुत हो गया ठीक है तो अंसर इसमें क्या बनेगा जी कौन से टम घो है यह पॉइंट सही है ऐसीपल आवनेस की यूनिट होती है यह भी सही है मैक नॉमबरन Ciao सौर्स की साउंड और और मिडियम की साउंड को डिवाइड करते हो तो मैट निकाला जाता है अगर मैक नंबर gon टो इसमें जो आप्षिन नहीं है वह आपका कैंड़ला आप्षिन नहीं तो करते हैं ऐसी चीज़ें वह ठीक है बहुत ज़्यादा बाहर मुझे भी दिख रहा है सुन रहा है मुझे भी कुट्टे बॉंक रहे तो इसमें क्या बनेगा आपका सी ऑफ्षिन बनेगा राइट अंसर चैंडला इस दा करेक्ट अंसर बट आपको बियर करना पड़ेगा हमें कुत्तों से मैटर नहीं करता जो बाहर बाउंक रहे हैं लेकिन हमें क्लास की तरफ ज्यादा देना है तो पता नहीं क्यों आवाज पता नहीं कैसे पहुंच रही है तो इसमें क्या बनेगा आपका यह सी ऑप्षिन बनेगा राइट अंसर कैंडला इस दा करेक्ट वन ठीक है तो यहां पे भाई यह आपके जो हैं इंटेंसिटी की यूनिट होते हैं चलिए जो होती है यह क्रेक्टरस्टिक फीचर किसका है आप किसका क्रेक्टरस्टिक फीचर है यह इंदो का मतलत है कि जिसकी पता ही लगती वो एक आपका हॉर्मोनल चेंजिजिस होते है खासकरके वह उसक्रों क्यों साहल को साथ संबंदित होता है तर्ण सिंड्रूम के साहल संबंदित है प्यूप्षिन बनेगा राइटन साह स जो प्र फीट वोड़ी के लिए जाता है जाने के टोटल आपके 45 ख्रोमोजों यहां तो से इस तरीके से फीमेल बारी के अंदर देखने को मिलता है यहां पर क्लीव होगे आप लोगं को यह येस तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका टर्नर सिंड्रोम विजा करेक्ट अंसर यह आपको मैं फीचर दिखा देता हूं ठीक है इस तरीके से फीमेल बॉड़ी के अंदर देखने को मिलता है हाइट छोटी रह जाती है हेला इस जो आपका लो हेलाइन होता है यह आपका छो नहीं आप आते हैं यहां पे तो इसका मतलब जब यह नहीं हो पाता तो इसका मतलब बच्चा भी नहीं पैदा कर पाएंगी यह ठीक है यह आपको ध्यान रखना है अब लोगं को इसमें बी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर क्लियर बी ऑप्शन डाउन सिंड्रोम की अगर हम बात करते हैं तो डाउन संड्रोम क्या होता है 21st क्रोमोजम के अंदर चेंजिस आते हैं और इसको हम मंगोलीजम भी कहा जाता है ठीक है और 21st क्रोमोजम में एक्स्ट्रा क्रोम कहते हैं ठीक है और one more is the clean filter clean filter में क्या होता है 44 plus xxy हो जाते हैं तो 47 chromosome हो जाते हैं जिसमें एक लड़के के अंदर लड़की के characteristic feature आ जाते हैं जैसे किनर्स बगरा होते हैं उनकी बात कर रहा हूं गेईजम is not the syndrome गेईजम is a hormonal changes ध्यान रखना clean filter syndrome किनर्स होते हैं 44 plus xxy मतलब मर्दाना बॉड़ी भी हो सकती है और मतलब जो आपकी female body भी होती है और male body भी उसमें देखने को मिलती है दोनों फेक्टर देखने को मिलते हैं syndrome क्या होता है what is cry-do-chat syndrome clear इसमें क्या होता है कि जो आपका तो cry-do cry-do-chat syndrome जो है मैं बताऊंगा आपको कि क्या बात पर असरा था मैं एंड में बताऊंगा ठीक है cry-do-chat syndrome यह आपका fifth chromosome होता है ठीक है पांचवा क्रोमोजोम होता है उसकी छोटी शौर्ट आम जो है वो ड्रीट हो जाती है क्योंकि देखिए क्या होता है क्रोमोजोम इस तरीके से होता है एक इसकी छोटी आम होती है यह पांचवा पांचवा है यह यह डिलीट हो जाता है यहां से डिलीट हो गया तो जब यह रोता है आदमी भी रोत है न तो ऐसे लगता कि बच्चे की अवाज आ रही है तो दिस दा क्राइडू चैट स्रिंड्रॉम क्लिर हो गया होट પने भूंगने बंद हो गयते कुछ चाना के लिए फिरा आ गए हैं कहं तो भई गर सकते हैं कुट्टों का काम में बहुंग रहा है तो मेरे को भी लग रहा है कि ज्यादा क्लास लेट तो नहीं हो गई है अभी तो सब्सक्राइब तक लेते हैं तो पढ़ लो अब यहीं कह सकता हूं तो ठीक है और जिन अब को थोड़े सी दिक्कत हो रहे है तो तो भागजाई है यहां से वहारा तो कहने का लौजिक बनता है ठीक है지만 कákणि जो है आपकी मध मकी यहां पर गलत है मधु मखी के काटने से प्रड़ पर जाता है ना ठीक है तो उसके बाद जो है रेडिश पॉइंट हो जाता है उसके अंदर एसिट चला जाता है एंड डैट इस कॉल्ड आपका डैट इस कॉल्ड आपका मिथेनौइक एसिड और इसको फॉर्मिक एसिड भी कहा देते हैं अ च्छान करेखर एंदर तो अंसर इसमें क्या बनेगा तो अंसर इसमें अप्शेटिक लिकूड एसटिक लिकुड एक अमलीया तर्ल है अंसर वान उप्शन बनेगा ठीक है क्लियर हो गया जी आपको yes answer is one option is the correct one चलिए जी यह है भाई आपका जो वास्प स्ट्रिंग होता है वह एलकलाइन होता है जो बी स्ट्रिंग होता है वह एसडिक होता है यह आपको ध्यान रखना है वैरी वैरी इंपोर्टन विनेगर सिर्का होता है जिसे आप कहते हैं CH3 COH इ थैनोई कैसे बेकिंग सूटा सूडियम बाइकार्मोनिट कहते हैं इसको लोगे आप लोगों को यह आपको याद रख लेना है कि भाई पढ़ लो यार पढ़ लो ठीक है पढ़ लो चलिए जी नेक्स देखिए जी क्या गयता है कोशन क्या गयता है अगर हमने स्केडूल ट होती है यह बता रहा है आपको हां यहां पर ध्यां रखना क्या दिखें जो भी आपकी पावर है एक्स्क्लूजन इंक्लूजन की वह नो डाउट करते हैं नो डाउट प्रेजडेंट करते हैं बट यह पार्लेमेंट के थ्रू चलता है अंडर आर्टिकल 351 342 के अंदर चलत प्रेजडेंट के पास होती है लेकिन सब कुछ जो होगा चीज होगी वह पार्लेमेंट कानून बनाती है अगर प्रेजडेंट कर सकते थे प्रेजडेंट कर सकते दें क्योंकि प्रेजडन ही दो अजलेंट करता है सारे चीज़ें ठीक है लोड डाउट इसमें क्या बने आपका यैस बी अप्षिन बनेगा कश्ट अंसर बी ओप्ष्यन बनेगा राइट अंसर नेक्स देखेंजिए सन की आउटर मोस लेयर क्या है? झाल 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 यह भी दोई है सुनो सुनो एक बर अब आज आ रही है सुनके देखो पहले है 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 ओके चले जी स्टार्ट करते हैं तो मैं यहां पर बोल रहा था क्या कि क्रोना जो है आउटर लेयर देखने को मिलती है कब जब सूर्य लगता है प्रइला है क्रोमोस्फिर जह होती है यह सैकिनले रोती है दूसरी और जो हमें गलोइंग सर्फिस रिखता है जो सूर्या का गलोइंग सर्फिस जो हम सब देखता है सामने देखते हैं डैडिस क्लë फोटो सफियर क्लियर होगे है आप लोगं को तो अंसर इसमें क्या वनेंगा आपका डी ऑप्शन गवनेंगा राइट एंसर क्लीर ओगा जी येस डी ऑप्शन और बाहर वाला पार्ट जो है यह वाला जो ग्लोइंग सर्फिस दिखता है यह आपको दिखता है यह आपको दिखता है बाहर देखने से क्लियर इसमें आपको याद करने क्या ऐसी याद करने लेडरे यह यह आपको और Cromiya को यह आपको Stack 세qth ہوتी है मैं क्लियर हो गया आप लोगों को जी चले आगे चलते हैं आगे है किकलकत्ता कों मं कॉस्ट करी गया थे कलकत्ता से दिल्ली करी तो वह προś क्ल्कत्त को नृक्ट के ऑन्नांस किया गया था चीक है लेकिन एक्चुली शिफ्ट का वाका था 1912 सिफ्ट करी गया ध्यान से समना है 1911 में सिर्फ अनौंस किया गया था शिफ्ट हुई थी 1912 में को ध्यान से पढ़ना तब जाके टिक करना 1912 वाला कॉंसेप्ट क्लियर और उस टाइम पे जो गवर्नर जनरल वाइसरा था वो था हमारा लॉड हाडिंग टू लॉड हाडिंग दुट्य यह परसं थे रास बिहारी बोश ने यहां पर बंफेका था जो हमने डिस्कुस किया था इंडियन इंडिपेंडेंडेंस लीग के प्रेजिट जो आजा जनगन मन गाया था उनके लिए गाया था कि आप भगवान हो आप सब कुछ हो इस तरीके से तब इन्होंने यहां पर बंगल पार्टिशन कैंसल कर दिया था और इन्होंने बोला कि हम कलकत्ता से कैपिटली शिफ्ट करेंगे दिल्ली की तरफ तो यह बातें करी गई थी उस करेक्टर यह सब यहां पर बोला जाता है इनके लिए पहली अगर कॉपी छापोगे अपनी लैंगोज में पहला निउसपेपर मेरे पास आएगा आमजक्ट इन्होंने लगाया था दोनों 1878 में लगाए थे वह 1878 में ठीक है तो वर्नेकुलर प्रेस अक्ट में आपको बता की क्लियर और लॉड क्लाइव जिसने बैटल अफ प्लासी का युद्ध लड़ा था प्लासी का युद्ध 1757 में किसके लड़ा था सिराजु दोला के लड़ा था क्लियर हो गया जी ठीक है तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका बी ऑप्शन बनेगा लॉड हाडिंग टू लॉड हाडिंग टू तो यहां पर देखो जी डिल्ली दर्बार दिल्ली दर्बार से जाए गया था 12 दिसंबर 1911 के अंदर जो क्यों फिफ्ट और जो जो जॉर्ज फिफ्ट और क्वीन मेरी आये थे यहां पे ठीक है तब यहां पर जो है यह किंग्स वेंपे उपर जो है तरीके से यह ऐसे किया गया था और शिफ्ट करी गई थी कैपिटल बाद में इस वेरी इंपॉर्टन कोश्चंट नेक्स बताइए गलवैनोमीटर को अगर आपने यह कोशिन आपके उपर है यह कोशिन आप डूंड के लेके आना ठीक है आप अंसर देना अगर नहीं टूं अगर आपने वोल्ट मेंटर में चेंज करना है तो यहां पर वही कोशिन है तो हमें चैन करना इस भी कहारी देना dome ऐसे तो इसे महीं बताइव हुए नहीं यहां पे लिखा रहना लिए न आप अपनी कॉपी में जूरूर लिख देना चीक है कि इसमें अंसर कौन सा बनेगा चलिए यह आपका कोश्चन है नेक्स देखते हैं रिंग फायर अगनी का वल्लीय समाननेत्या कहां पर पाया जाता है जो होता है यह होता है जहां पर आपके सबसे जो गहराई ट्रेंच कौन सी है that is Mariana Trench, Mariana Trench is the deepest one, clear, मतलब इनकी Trench जो है ओह आपकी Mariana Trench है, answer इसमें वन ओप्षन बनेगा Pacific Ocean सबसे बड़ा ओशन है, यह सारा मिने आपको अभी Ocean वाला टॉपिक सारगास तो सी वाला जबाए था तो मिने आपको सारा बता दिया था इनके ब the ring of fire super important चलिए जी आगे नेक्स बदाईए इन में से कोड फिजीशन जो है कोड फिजीशन कनिश्क के कौन थे कनिश्क के कोड फिजीशन कौन थे यहां यहां पर ठीक है यह बताना आपको देखेजी वासुमित्रा की बात करते हैं तो इन्होंने फोर्थ बुदिश्ट कौणसिल करवाई थी चेर पर्सन थे कनिश्क के दरबार में होई थी यह कनिश्क के टाइम पर सौरी कनिश्क कश्म यह कोई दरबारी जो है उनके चिकस्टक नहीं थे चरक बिलकुल सही है जी चरक समीता इन्होंने लिखी थी ये बिलकुल पॉइंट सही है पतंजली ने योगा के कॉंसेप्ट आपको बताये थे पतंजली ने एक बुक लिखी थी डैड वाज महा भाश्या महा भाश्या पर कमेंटर लिखी गी थी महा भाश्या और वो पतंजली ने लिखी थी तो अंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका डैड मिंस ऐप्षन बनेगा राइड अंसर यह कोड फिजिशन नहीं कोड फिजिशन जो है चरक थे बाकी कोड फिजिशन नहीं थे clear हो गया जिए आपको clear हो रहा है जी आप लोगं को yes answer इसमें c option बनेगा right answer कनिश्क को हम और क्या कहते हैं बाई कनिश्क को हम क्या कहते हैं दूसरा अशोक भी कहा जाता है clear दूसरा अशोक भी कहते हैं next देखते हैं अगला गोशन जो station tube जो है वो हमारे किस organ के part of the organ के साथ जो है आसशोकेट करती है। gestation tube वोती है कहां पर काण में यक्या करती है काण में जो pressure है उसको maintain करके रखती है आपके काण के अंदर clear हो गया ठीक है समझा आप लोगह को एसमें अप्र शरा-उस बं स्राइट बंच कं पी और यहां पर आपके तीन बोन होती है डैड इस मेलियस, incus और stepes कहां पे है, यहां पे steps नहीं बोट कोई बात नहीं, मेलियस, incus और steps, जो हमारी body के लिदे सबसे छोटी बोन है, वो है steps, clear और सबसे बडी बोट क्यों सी है, femur, femur कहां पे होती है आपकी, that is thighs' bone, young मे, thigh bone जिसको आप कहते हैं, femur is the largest and strongest one, next बनाई सबसे longest है not strongest one which part of the brain plays an important role in the motor control motor control का मतलब क्या है कि आपके body के अंदर सारे sensory और motor function करना senses को जो है लेना और उसके बद जो है आपके काम करना तो यह जो है आपका किसके साथ समद्धित होता है motor regulation किसके पास है जिसे आपका बोड़ेक्स फटा फटा इकदम से ऐसे हैं और वो कौन करता है आपका सेरी बैलम करता है सेरी बैलम को हम और कहते हैं लिटल ब्रेंड जो शराब होती है शराब वह हमारे ब्रेंड के उपर सब से ज़्यादा इफेक्ट डालती है लेकिन एलकोहल जो होती है सबसे ज़्यादा डालती है किसके उपर सेरी बैलम के उपर इसमें क्या बनेगा बी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर और सेरी बैलम बनेगा मैंने सेरी ब्रम को टिक कर दिया यहां पर ध्यां रखना सेरी बैलम बनेगा लेकिन से टिक हो गया था सेरिवलम इस यह आपका सबसे बड़ा पार्ट होता है जितना भी आपकी मेमरी है नौलेज है थिंकिंग वह सेरिव्रम की उपर डिपेंड करती है मैदूला अब लॉंक्टा जो है जितने भी हमारी इनवोलेंटरी activities होती है involuntary का मतलब क्या हो गया कि जो हमारे control में नहीं है वो आपका medulla के पास होती है तो answer इसमें one option बनेगा right answer one option ठीक है तो भाई यह है आपका पूरा का पूरा part brain का ठीक है जो हम बात कर रहे थे चलिए अगला बताईए इन में से ऐसे कौन से आपका जो है रिचुल्स फॉलो किया जाते हैं कहां पर कौन से वेद के अंदर कौन से वेद के अंदर जो है आपका समझाया तो वेद जो है आपके लो है वह रिचोल्स कौन फोलो करता है यहां पे कशेपी वेद में वह होते हैं यहां पर होते है और इसका जो अला यह उपावेद है ती धनुर्वेद क्लिए और इसको पड़ने वाला person कौन था that was I forgot every time जज़ुरवेद को पढ़ने वाला पंडित होत्री उद्गात्री अद्वर्यू अद्वर्यू जो पढ़ने वाला पंडित होत्री जो वर्ल्ड की सबसे ओल्डेस टेक्स्ट है वर्ल्ड का that is रिगवेद सामवेद संगीत के लिए अधर्वेद जिसमें आपके ब्लैक मैजिक काला जादू लिखा होता है शिल्प वेद जो है आपका उपवेद है यहां पे जो आर्किटेक्चर के लिए बात करता है तो अंसर इसमें क्या बनेगा बाई आपका बी ऑप्शन जजुर्वेद इस दा करेक्ट अंसर क्लियर होग बताना इस क्लास के बारे में ठीक है और हमारी जो हर घर शिक्षा कैंपेंग चल रही है जिसमें आप मेरे पेड कोर्सी जो हैं जस्ट 499 रुपीज में आप परचेस कर सकते हैं 26 जनवरी जो है इस कोर्स को परचेस करने का लास्ट डे है और इसमें आपको कोड यूज करना आपको मिल जाएंगे बाकी सब जिंक जो वगेरा होते हैं वो टेलिग्राम चैनल की उपर आपको मिलते हैं इस्ट्राग्राम की उपर सब कोर्सी के लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में पिंड होते हैं तो वहां से भी आप देख सकते हैं और एक कोर्सी है क्या ये हमारे courses है, 10,000 M's की course और GS course, Study IQ, AppQ पर ये available है, तो वहाँ से आप जाके खरी सकते हैं, नहीं, तो आपको comment section और description box में इस चीज़ के जो है, link आपको मिल जाएंगे, तो आपको ये 10,000 M's की course, जिसमें chapter wise, topic wise question है, previous questions हैं यहाँ पे, बहुत सारे box test देखने को मिलते हैं, यहाँ पे, daily updates वगएरा, कुछ ना कुछ मैं यहाँ पे डालता हूँ, वो भी आपको मिलता है, GS course में हमारा theory course है, बिल्कुल basic topic wise चीज़े study करी गई है, इन courses की price जो है, मैंने आपको जैसे बताया ना, 2500 रुपीज के आसपास है, ना ना करके 2500 तक तो है, ठीक है, मदर discount वगएरा, उपन गोड़ लगागे वगएरा, otherwise अगर आप जो code लगाते हैं, कौनसा VIP 499, यह code आप लगाते हैं, तो यह course आपको 499 में मिल जाएगा, यह भी आपको 499 में मिल जाएगा, code दोनों का सेम है, तो यह लगा के अपना course purchase करो, preparation को आगे बढ़ा, clear, so I hope आप लोगों को एक class अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा है, तो like और share करना, और एक और marathon जो है exam से पहले मैं और और लेके आऊँगा आँगा आपके लिए, चीक है, all the very best, good luck, take care, bye-bye, jahil, thank you so much.